हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सभी लोग? एम आई ऑडिबल? क्या मेरी आवाज आप सभी लोगों तक पहुंच पा रही है? फटाफट से चैट में टाइप वन अगर मेरी वॉइस आप सभी लोगों को एकदम क्लियर दिखाई दे रही है, प्लीज टाइप वन। यस यस, तो भाई सभी लोग अटेंडेंस लगाएं फटाफट। So all of you are ready? Mahavir, Himanshu, Navneet, Hrithik, Praveen Tiwari, Kota memory, Sujal Dwivedi. Okay nice, wonderful. मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग डिनर करके आए हुए हैं और मेरी आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आज की ये जो यात्रा है ये थोड़ी लंबी रहेगी, तो सभी लोग अपनी सीट बेल्ट को बांध करके प्रॉपर तरीके से अपनी सिटिंग पोजीशन में आ जाएं, क्योंकि सफर काफी लंबा चलने वाला है। तो अच्छा, फटाफट से पहले पूछ लेता हूं, ऐसे कितने लोग हैं जो आज इस session को एंड तक अटेंड करने वाले हैं? मुझे पता है अभी आपका जोश बहुत हाई है, लेकिन जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता जाएगा आप लोगों का जोश जो है वो धीरे धीरे ठंडा होता जाएगा। So how many of you जो यहां पे मुझे प्रॉमिस करते हैं कि सर जब तक ये session चलेगा तब तक हम मैदान में टिके रहेंगे और लास्ट मोमेंट तक आज इस पूरे session को अटेंड करने वाले हैं? प्लीज प्लीज टाइप वन अगर आप लोग लास्ट मोमेंट तक टिकने वाले हैं। एक जनाब पूछ रहे हैं कि सर कितने नंबर ऑफ आवर्स का ये session रहेगा? भाई सफर शुरू हुआ है, you have to enjoy this journey. मुझे भी नहीं पता कि ये सफर कब तक रहेगा, लेकिन मैं ट्राई करूंगा कि आज के से, session में बहुत कंसाइज तरीके से जो मुद्दे की बात है, जो कॉन्सेप्चुअल चीजें हैं, उनको जल्दी जल्दी आपको रिवाइज कराऊं और उन पर लास्ट थ्री टू फोर इयर्स में जेईई मेंस में जो पीवाईक्यूज आए हुए हैं उनमें भी वो इफेक्टिव पीवाईक्यूज जिनको करने से हमारे कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो, उसको जल्दी जल्दी अपन लोग कवर करेंगे। So all of you are ready? बोलिए भाई, धमाकेदार session के लिए तैयार हैं? और प्लीज मेरी आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट और है, वो रिक्वेस्ट क्या है मैं बता देता हूं कि भाई प्लीज कॉपी पेन निकाल करके बैठिएगा। देखिए मैं आपके session में क्या-क्या कवर करने वाला हूं वो सभी को बता देता हूं। Circular motion, work power energy, centre of mass and rotational mechanics, ये वो चार चैप्टर्स हैं जो कि आज इस session में कवर किए जाएंगे। डन। इसमें क्या रिवीजन जल्दी से कॉन्सेप्ट्स का और फिर उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स करेंगे। Done done, all of you are ready? हाँ भाई चौहान साहब क्या हालचाल है आपके? हर्ष आहूजा, निर्भय राज सिंह, फटाफट से अटेंडेंस लगाइए भाई। <clears throat> और अपने भाई बंधु जो इस समय आपके सो रहे हैं या जो इस session के बारे में जिनको अपडेट नहीं है, प्लीज आप उन सभी को भी अपडेट कर दीजिएगा, क्योंकि आज हम one shot में mechanics के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को कवर अप करने वाले हैं। तो आज के इस एंटायर session को अटेंड करने के बाद जो भी स्टूडेंट्स इस समय JEE Mains 2024 पे फोकस कर रहे हैं या इस समय क्लास 11th में, उनका इफेक्टिवली बहुत ही शानदार रिवीजन होने वाला है। तो चलिए सफर शुरू किया जाए। बोलिए भाई, all is good, good evening, good evening. तो चलिए आज इस सफर को शुरू करते हैं। <clears throat> रोहित कुमार सर हमें भूल गए क्या? अरे भाई किसी को नहीं भूले भाई, एकदम तैयार हैं सभी लोग। ओके डन, नाइस। फटाफट तो जल्दी से फटाफट सब लोग रेडी हो जाइए, कॉपी पेन लेकर के बैठ जाइए। जब मैं कॉन्सेप्ट्स आपको बताऊं तो उन कॉन्सेप्ट्स को ध्यान से सुनिएगा, फोकस होकर के सुनिएगा, लिखने पे ज्यादा फोकस मत करिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे जो भी डिस्कशन करूंगा उसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन जब मैं क्वेश्चंस आपको कराऊंगा तो मेरी सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरे साथ साथ पैरेलली आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, क्योंकि आपको पता है कि Live session का 100% एफिशिएंसी के साथ अगर हम यूज करना चाहते हैं तो वो यूज हम तभी कर पाएंगे जब पैरेलली आप मेरे साथ मेरे पेस के साथ मिलकर के चलेंगे। और मान लीजिए ड्यूरिंग द session अगर कोई ऐसी चीज जो आपको समझ में ना आ पाए या कोई ऐसा क्वेश्चन जिसको आप ना समझ पाए तो आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, उसको वहां पे मार्क करिएगा और आगे बढ़ जाएगा। मतलब सफर आगे चलता रहेगा, अप एंड डाउन्स आते रहेंगे, लेकिन कितने भी चैलेंजेस आए, कितने भी हर्डल्स आए, लेकिन we have to move further, we have to move further. Clear है ये बात? बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है किसी को। Okay so let's start the session. तो मैं आपको बता दूं कि मैं अभी यहां पे स्टार्ट करने जा रहा हूं from the circular motion. Circular motion आपको पता है कि circular motion से डायरेक्ट जेईई मेंस में तो बहुत ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं, लेकिन circular motion के जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनका आगे के जो चैप्टर्स हैं उसमें बहुत ज्यादा यूज आता है। जैसा कि जनाब आप सभी को पता होगा rotational mechanics में सर्कुलर का कितना ज्यादा यूज है। Work Power Energy जब हम चैप्टर पढ़ते हैं तो वहां भी हमें इसी के कॉन्सेप्ट्स को देखने को मिलता है। बोलो क्लियर है भाई? हाँ, तो देखिएगा जरा ध्यान से। मैं आपको बता दूं कि circular motion को हमने यहाँ पे दो हिस्सों में डिवाइड किया होगा। Circular motion में एक होगा सबसे पहले काइनेमेटिक्स, और इसके बाद हम कवर करेंगे जनाब क्या पता है, डायनामिक्स। काइनेमेटिक्स में हम फोर्स एनालिसिस नहीं करेंगे, फ्री बॉडी डायग्राम्स नहीं बनाएंगे, लेकिन जब हम डायनामिक्स की बात करेंगे तो हम फोर्स एनालिसिस करेंगे, फ्री बॉडी डायग्राम्स बनाएंगे और फिर वहां पे इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे, ठीक। तो ये दो सेक्शंस हैं जो कि टॉपिक वाइज टॉपिक अपन लोग कवर करेंगे, ठीक है, डन।
ओके नाइस, वंडरफुल। चलिए देखिए कुछ चीजें जो कि आपको ऑलरेडी पता होंगी वो मैंने स्क्रीन पर लिख करके रखी हुई हैं, जल्दी जल्दी से फटाफट मैं आपको बताता चाहता हूं। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, Circular Motion क्या होता है ये बात सभी को पता है, बोलो पता है या नहीं पता है? आपको पता है कि जब कोई पार्टिकल सर्कल में घूम रहा होता है तो पहली बात तो ये समझ में आनी चाहिए ये एक प्लेनर मोशन होता है, मतलब circular motion is example of what, one D या टू डी मोशन? जल्दी बताओ ये एग्जाम्पल किसका है, वन डी या टू डी मोशन का? टू डी मोशन का। मतलब मोशन प्लेन में इस तरीके से हो रहा है कि उसका एक फिक्स पॉइंट से जो डिस्टेंस है वो हमेशा कांस्टेंट है। उस फिक्स पॉइंट को क्या कहते हैं, सेंटर, बोलो क्लियर। और उस फिक्स पॉइंट से ये जो डिस्टेंस होता है इसे क्या कहते हैं बेटा, रेडियस। क्या कहते हैं, रेडियस। और हम यहां पर ये कह सकते हैं अगर फिक्स पॉइंट से उसका डिस्टेंस हमेशा कांस्टेंट है तो इसका मतलब ये जो वेलोसिटी वेक्टर है, और अगर मैं इसको पोजीशन वेक्टर कह दूं, क्या बोल दूं बेटा, पोजीशन वेक्टर कह दूं, तो जल्दी बताइएगा वेलोसिटी वेक्टर और पोजीशन वेक्टर के बीच का एंगल क्या होगा। यहां पे जब मैं पोजीशन वेक्टर बोल रहा हूं तो ये पोजीशन वेक्टर ऑफ पार्टिकल है, लेकिन किसके रिस्पेक्ट में, विद रिस्पेक्ट टू सेंटर। मतलब इस पोजीशन वेक्टर का जो टेल है वो सर्कल के सेंटर पे होना चाहिए। बोलो सहमत हो? तो एक बात बताना, क्या ये एंगल 90 होगा? क्या ये एंगल 90 होगा? कैन आई से दैट कि जब Circular Motion हो रहा है उस समय वेलोसिटी वेक्टर और ये जो पोजीशन वेक्टर है इसका डॉट ऑलवेज जीरो रहेगा? बोलो यस और नो, हाँ मैं या ना मैं जवाब दीजिएगा। बोलो डन, पक्का, बहुत बढ़िया। ध्यान से सुनिएगा, यहां पर Circular Motion में हम एक नए तरीके की काइनेमेटिक्स पढ़ते हैं and that kinematics is related to angle. तो यहां पर हमारे लिए एंगल की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा होती है। मैं आपको बता दूं कि आपने ये रिलेशन सभी ने पढ़ा होगा, ये क्या लिखा हुआ जल्दी बताइए, एस बराबर आर थीटा, या एस क्या लेंथ ऑफ आर्क, आर क्या है रेडियस, और थीटा क्या है एंगल। मतलब हम यहां पर ये कह सकते हैं जैसे कि एक पार्टिकल यहां से घूमते हुए सपोज यहां पहुंच गया, तो इसने ये डिस्टेंस जो ट्रेवल किया है ये, ये है S. S is a length of arc या distance travelled by the particle. और यहां पर इस एस की वैल्यू को हमने क्या लिखा जल्दी बताओ, R into theta. Be careful, एक बात का ध्यान रखिएगा, यहां पे जब आप थीटा लिखें तो थीटा किसमें होना चाहिए, डिग्री या रेडियन में? थीटा किसमें होना चाहिए, डिग्री या रेडियन में? रेडियन में होना चाहिए। This term is very important, be careful. S यहां पर बताइए क्या है, एस इज अ डिस्प्लेसमेंट और अ distance, S is a displacement और a distance, S is a distance, be careful. तो हम यहां पर कह सकते हैं कि अगर हम डिस्टेंस कैलकुलेट करना चाहते हैं और हमें यह पता है कि एक पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर कितना एंगल रोटेट किया है, तो उसको मल्टीप्लाई करके थीटा से क्या हम आर फाइंड आउट कर पाएंगे? देखिए अभी धीरे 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 पेस बढ़ेगा, अच्छे कॉन्सेप्ट्स को भी डिस्कस करेंगे। अभी सफर शुरू हुआ है, थोड़े से वक्त के बाद अपना इंजन गर्म होता जाएगा भाई, और जैसे जैसे इंजन गर्म होता जाएगा पेस बढ़ता चला जाएगा। बोलिए डन, ओके।
हाँ, आपको ये बात पता होगी कि एंगल जो है वो डायमेंशन लेस क्वांटिटी है, इसकी एसआई यूनिट क्या है, रेडियन है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे आप लोग ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे, जरा ध्यान से देखिएगा, क्या आपको स्क्रीन पर ये लाइन दिखाई दे रही है क्या? फटाफट से बताइए, क्या ये लाइन जो नीचे की तरफ लिखी हुई है क्या ये सभी को दिखाई दे रही है? Circular motion is analogous to 1D motion of kinematics because in this only two directions are possible. देखिए मैं आपको बता दूं कि जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आप सभी को बताया, क्या बताया कि हम यहां पर एंगल से रिलेटेड काइनेमेटिक्स पढ़ेंगे, तो हम यहां पर एंगुलर वेरिएबल्स पढ़ेंगे। एंगुलर वेरिएबल्स मतलब angular position, angular displacement, angular velocity, angular acceleration. और जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, ये टू डी मोशन है। कैसा मोशन है? टू डी मोशन। तो जितने भी एंगुलर वेरिएबल्स अभी मैंने बताए, उस एंगुलर वेरिएबल्स के सिर्फ दो ही डायरेक्शन पॉसिबल हो सकते हैं। नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। एंगुलर वेरिएबल्स का डायरेक्शन हमेशा जिस प्लेन में मोशन हो रहा है उस प्लेन के परपेंडिकुलर ही होगा। मतलब मैं यहां पर अगर कोई मुझसे पूछे एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर एक्सेलरेशन या एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन क्या होगा, तो मैं ये कह सकता हूं कि वो डायरेक्शन हमेशा जिस प्लेन में मोशन हो रहा है उसके परपेंडिकुलर होगा। बी केयरफुल, हमेशा इस बात को याद रखिएगा कि एंगुलर वेरिएबल परपेंडिकुलर होते हैं। And the most important point is this कि प्लेन के परपेंडिकुलर दो ही डायरेक्शन है, या तो प्लेन के बाहर या प्लेन के अंदर। बोलो मानते हो इस बात को? और वन डी मोशन में भी तो ऐसा होता है, जब पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में चल रहा होता है तो उसका वेलोसिटी और एक्सेलरेशन जो है वो अलोंग द मोशन हो सकता है, या तो वेलोसिटी के डायरेक्शन में हो सकता है या वेलोसिटी के अपोजिट हो सकता है। इसीलिए यहां पर यह टर्म बोला गया है, क्या बोला गया है? It is a analogous to one D motion. बोलो डन, क्लियर है? याद रखिएगा इस बात को। इसी के साथ मैं आगे बढ़ूंगा भाई। हम्म, हम्म, एंगुलर पोजीशन, आई होप कि एंगुलर पोजीशन आप समझते होंगे। जैसे कि आप आज से पहले जब भी वन डी मोशन पढ़ा करते थे काइनेमेटिक्स में, और वहां किसी की पोजीशन बताते थे, क्या बताते थे? पोजीशन। जब आप पोजीशन बताते थे तो सबसे पहले आपको एक रेफरेंस एक्सिस और ओरिजिन बताना होता था। रेफरेंस एक्सिस मतलब what is your x, what is your y and what is your z axis, as well as आपको ओरिजिन बताना होता था। उसी तरीके से यहां पर जब भी हम Circular Motion की बात करेंगे तो यहाँ पोजीशन से ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए एंगुलर पोजीशन होती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक पार्टिकल अगर घूम रहा है और मान लीजिए पार्टिकल इस पोजीशन पर है, तो मैं उसकी अगर एंगुलर पोजीशन बताना चाहता हूं तो मैं यहां पर क्या करूंगा पता है? एक रेफरेंस लाइन लूंगा, मैं सारे एंगल इस रेफरेंस लाइन से मेजर करूंगा, फिर मैंने यहां पे ये पोजीशन वेक्टर बनाया, डन, और फिर मैं ये चेक करूंगा कि इस रेफरेंस लाइन के साथ ये एंगल क्या है।
ये जो एंगल आपको दिखाई दे रहा है ना, ये इसकी एंगुलर पोजीशन होगी। बोलो क्लियर है? मतलब आप एंगुलर पोजीशन देख करके तुरंत बता सकते हैं कि पार्टिकल इस समय कहां पर है। देखिए अब आपको लग रहा होगा कि why there is a need to define angular position. हर चीज को डिफाइन करने के पीछे बहुत बेसिक लॉजिक होते हैं कि हम चीजों को सिंप्लीफाई करना चाहते हैं। अगर एक पार्टिकल प्लेन में घूम रहा है और आपने कहा ये टू डी मोशन है और आप अगर उसकी पोजीशन बताना चाहते हैं तो टू डी मोशन अगर कोई पार्टिकल कर रहा है तो उसकी पोजीशन बताने के लिए कम से कम तुम्हें दो कोऑर्डिनेट चाहिए होंगे, एक्स और वाई, बोलो चाहिए होंगे। लेकिन आज अगर तुमने एंगल डिफाइन कर दिया, आज तुम यहाँ एंगुलर पोजीशन की बात कर रहे हो, आज तुम्हें यहां पर दो वेरिएबल नहीं जरूरत पड़ेगी, आज सिर्फ एक से तुम्हारा काम हो जाएगा। अगर मैंने ये कहा कि पार्टिकल की एंगुलर पोजीशन 240 डिग्री है, क्या तुम्हारे भेजे में जा रहा है कि मैंने क्या बताया आपको? अगर मैंने ये बोला कि पार्टिकल की एंगुलर पोजीशन 240 डिग्री है, मेरे को जल्दी बताना पार्टिकल कहां होगा। 240 डिग्री जैसे ही मैंने बोला, क्या तुम्हारे दिमाग में तुरंत क्लिक कर गया कि it should be in the third quadrant, मतलब इसका मतलब पार्टिकल इधर कहीं होगा। और 240 का मतलब ये वाला एंगल कितना होगा भाई, 60 डिग्री। सिर्फ एक इंफॉर्मेशन आपको पार्टिकल की एग्जैक्ट लोकेशन बता रहा है। मैंने आपको बोला था ना, हर चीज को डिफाइन करने के पीछे बेसिक लॉजिक है चीजों को सिंप्लीफाई करना, अपनी इंफॉर्मेशन को बेस्ट वे में कन्वे कर पाना। तो that is the main reason, that is angular position. Now come to the angular displacement. Be careful, displacement is not a angular displacement, these two are two different physical quantities. Displacement एक लीनियर वेरिएबल है और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट जो है वो एक एंगुलर वेरिएबल है। फॉर योर सिलेबस आप ये कह सकते हैं कि in a case of circular motion angular displacement अगर कोई आपसे पूछता है तो आप कहेंगे कि पार्टिकल का जो पोजीशन वेक्टर है वो कितना एंगल रोटेट हुआ। बोलो क्लियर है? जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं अगर आपके सामने यहां पर ये डायग्राम बनाता हूं, बनाया, अब मैंने यहां पर बोला कि पार्टिकल यहां पे था और वो यहां से Circular Motion करना शुरू करता है भाई, क्या करना शुरू करता है, Circular Motion. अब वो पार्टिकल इस तरीके से जा रहा है, जा रहा है, पार्टिकल ने पूरा एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट कर लिया, सफर जहां से शुरू किया था वहीं पर अंत कर दिया। What about the angular displacement, बताइए, what about the angular displacement, फटाफट से जल्दी से बताइए, क्या एंगुलर डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा? अगर आपका जवाब जीरो है तो जनाब मैं आपको पहले ही बता दूं कि आप एकदम गलत हैं, आपका आंसर जीरो नहीं होगा। जीरो जो आप सोच रहे हैं ना वो डिस्प्लेसमेंट होगा, क्योंकि displacement is a final position minus initial position. बोलो सहमत हो? अरे बोलो भाई सहमत हो? तो डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा, लेकिन अगर आप एंगुलर डिस्प्लेसमेंट यहां पे पूछेंगे तो पता है एंगुलर डिस्प्लेसमेंट इज क्या बोला था मैंने, जल्दी बोलो, एंगल रोटेटेड। कितना एंगल रोटेट किया? टू पाई। कितना रोटेट किया जनाब? टू पाई। तो भाई एंगुलर डिस्प्लेसमेंट आपका टू पाई रेडियन होगा। डन डन डन, बोलो सहमत हो? यस। लेकिन अगर आप डिस्प्लेसमेंट की बात करोगे तो डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा।
And the next point, what about the direction? How will you decide the direction of angular displacement? You should use a right hand thumb rule. Particle जिस सेंस में रोटेट किया है उस सेंस में आप अपनी फिंगर्स को कर्ल करिए, थंब जिस डायरेक्शन में आएगा that will tell you the direction of angular displacement. अभी बताइए कैसे घूम रहा है, कैसे घूमा, जल्दी देख करके बताइए, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज? बोलो जल्दी बोलो, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज? क्या आपको एंटी क्लॉकवाइज दिख रहा है? और अगर एंटी क्लॉकवाइज है तो एंटी क्लॉकवाइज में चाहे आप लेफ्ट हैंड ही हो फिर भी राइट हैंड को ही टर्न करना है। फिंगर्स को टर्न करिए, थंब कहाँ आया? बाहर। तो इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि जब मैं यहां डायरेक्शन लिखूंगा तो इसका डायरेक्शन पता है क्या लिखूंगा, के कैप, अगर ये एक्स वाई प्लेन है तो। बोलो डन, बोलो डन, समझ आया कि नहीं आया? बोलो क्लियर है? अच्छा एक और चीज बताएगा, मैं एक और चीज आपसे पूछता हूं। फॉर एग्जाम्पल ध्यान से सुनिएगा, मान लीजिए पार्टिकल ने यहां से अपना मोशन शुरू किया, this is the initial position, this is the initial position. Particle यहां से घूमते हुए, देखिएगा देखिएगा ध्यान से देखिएगा, पार्टिकल यहां से घूमते हुए यहां पहुंचा, ठीक, ये लो यहां पहुंच गया। मान लीजिए ये कितना घूम गया, 120 डिग्री घूमा। कितना घूमा भाई, 120 डिग्री। यहां पे पहुंचने के बाद पार्टिकल ने यहां पे टर्न लिया और यहां से टर्न लेने के बाद पार्टिकल वापस लौटा और फिर पार्टिकल यहां पाया गया, उसी रेडियस में घूम रहा है, मैंने थोड़ा सा बाहर से बना दिया है, बोलो क्लियर है? यहां पहुंच गया, मतलब मैं ये कह सकता हूं पहले ए से बी गया और फिर बी से सी आया। If someone will ask you, यहां देखिएगा जब इसने टर्न लिया है तो कितना घुमा है, ये टर्न लेने पर घुमा है बेटा 30 डिग्री। कितना घुमा है, 30 डिग्री टर्न लेने के बाद। मुझे बताइए what about the total angular displacement, बताइए। हाँ भाई निर्भय राज सिंह बताइए what about the total angular displacement, इस केस में बताइए क्या होगा, बोलो। Shruti pi by two, nice wonderful, बहुत बढ़िया। तुषार ने बताया 90 डिग्री, ग्रेट। देखिए भाई ए से जब बी गया, ए से बी गया तो पहले तो आप ये देखिए ए से बी कौन सा सेंस है, कौन सा सेंस है, anti clockwise. Anti clockwise sense में फिंगर्स को कर्ल करो, थंब कहाँ आएगा, बाहर की तरफ, बाहर की तरफ आया तो मैं यहां पे कह सकता हूं कि ए से बी में जो आपका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होगा वो आपका जनाब होगा टू पाई बाई थ्री रेडियन और बाहर की तरफ के कैप। लेकिन जनाब जब उसने टर्न लिया, आप देख पा रहे हैं बी पॉइंट पे जाकर के उसने अपना सेंस चेंज किया और बी से सी जब गया है तो उसका सेंस क्लॉकवाइज है। और जनाब अगर सेंस क्लॉकवाइज हो गया तो जब आप उसके एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की बात करेंगे तो जब वो 30 डिग्री टर्न किया, कितना टर्न किया, 30 डिग्री टर्न किया, तो यहां पे पता है क्या लिखेंगे, मैग्नीट्यूड तो आपका पाई बाय सिक्स होगा, लेकिन डायरेक्शन इस बार माइनस ऑफ के कैप होगा।
बोलो ऐसा क्यों बोला? राइट हैंड को यूज करिए, just curl the fingers of your right hand. क्या थंब इनसाइड आ रहा है? और अगर थंब इनसाइड आ रहा है तो इसका मतलब एंगुलर डिस्प्लेसमेंट इस बार नेगेटिव होगा। जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, it is just a analogous of kinematics 1D। दो ही डायरेक्शन पॉसिबल है, अंदर या बाहर। जैसा कि आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, अगर एंटी क्लॉकवाइज तो बाहर और क्लॉकवाइज तो अंदर। तो जल्दी बताइए टोटल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ए से सी में कितना है? क्या मैं डायरेक्टली बोल सकता हूं this is pi by two? इन दोनों को ऐड कर दीजिए, बताइए ऐड करेंगे तो कितना आएगा? Pi by two k cap. This is a total angular displacement. लेकिन अगर कोई आपसे ये पूछ ले कि टोटल एंगल कितना रोटेट हुआ, बताइए, ये क्वेश्चन सेम है क्या? एंगुलर डिस्प्लेसमेंट और total angle rotated, both things are same और डिफरेंट? प्लीज आस्क, प्लीज प्लीज बताइए <clears throat> कितना एंगल रोटेट करेगा मेरे भाई? Shubham Kumar, Yashvardhan Singh, Raghav Goyal. Total angle rotated अगर आप देखेंगे तो 120 डिग्री ऐसे और 30 डिग्री ऐसे, तो टोटल एंगल रोटेट किया है 150 degree. Total angle rotated is just a analogous to distance. जैसे काइनेमेटिक्स 1D में आपको एक बात बताई गई थी कि डिस्टेंस कभी भी टाइम के साथ डिक्रीज नहीं करता। अगर एक पार्टिकल आगे जा रहा है और टर्न लेकर के पीछे आने लग जाए तो उसका डिस्टेंस तो अभी भी बढ़ेगा, लेकिन डिस्प्लेसमेंट कम होने लग जाएगा। अगर आप उस एनालॉजी से कंपेयर करें तो देख के आपको समझ में आ रहा होगा कि जब पार्टिकल ने टर्न लिया तो उसका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कम होगा, लेकिन अभी भी टोटल एंगल रोटेटेड बढ़ता चला जाएगा। बोलो डन। तो यहां पे अगर टोटल एंगल रोटेटेड पूछा जाता, सुन लीजिएगा ध्यान से, अगर यहां पे टोटल एंगल रोटेटेड पूछा जाता तो आप यहां पर बोलते 150 डिग्री, या इसी को क्या लिखते, 5 टाइम्स ऑफ पाई बाय 6 रेडियन। कंफ्यूज मत होना, इस पर कई बार सवाल पूछे गए हैं। लोगों को लगता है सेम ही चीज, तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट एक अलग चीज है और टोटल एंगल रोटेटेड एक अलग चीज है। जब भी टोटल एंगल रोटेटेड पूछा जाए then you have to check, कहीं ऐसा तो नहीं कि ड्यूरिंग द मोशन पार्टिकल बीच में अपना सेंस चेंज किया हो, पहले एंटी क्लॉकवाइज आ रहा था और पता चले बाद में क्लॉकवाइज आ रहा है। बोलो डन डन डन, बढ़ो आगे, ऑल इज सेट, बहुत बढ़िया। तो देखिए ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की कहानी आपको मैंने बता दी है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ और भी फिजिकल क्वांटिटीज के बारे में पढ़ने वाले हैं। जरा जल्दी से देखिएगा स्क्रीन पे अब क्या लिखा हुआ है, एंगुलर वेलोसिटी, स्टार मार्क कर लीजिएगा। मुझे उम्मीद है कि सभी को पता होगा कि एंगुलर वेलोसिटी क्या होती है। It is a rate of change of angular displacement. Displacement define किया तो उसका रेट ऑफ चेंज डिफाइन करेंगे। बोलो क्लियर है? तो rate of change of angular displacement is omega. I hope कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट को ये बात पता होगी। अगर आप ये कहें कि सर फील नहीं आ रही है, इसकी परिभाषा बताइए, तो बताइए भाई, मेरी प्यारी जनता में से ऐसे कितने लोग हैं जो मुझे ये बता पाएंगे कि एंगुलर वेलोसिटी को आप कैसे डिफाइन करेंगे? बोलिए।
मैं ये कह सकता हूं हर एक सेकंड में पार्टिकल का एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या है, दैट इज ओमेगा। और इसकी एसआई यूनिट आप समझ पा रहे होंगे रेडियन पर सेकंड। क्या होगी भाई एसआई यूनिट, क्या होगी? रेडियन पर सेकंड। यहां पर इसके अलावा भी दो यूनिट्स हैं जो बहुत ज्यादा फेमस रहती हैं। आप लोगों ने कभी न्यूमेरिकल सॉल्व किए हो तो आपने देखा होगा रेडियन पर सेकंड के अलावा एक मोस्ट फेमस यूनिट जो है that is RPM. RPM is revolution per minute. देखिएगा ध्यान से, one revolution, one revolution is equal to what? 2 pi radian, and 1 minute is equivalent to 60 seconds. तो ये जो कन्वर्जन है कि आरपीएम ऑफ रेडियन में, भाई इस कन्वर्जन को नोट करो फटाफट, साथ साथ सारे काम की बातें लिखते जाइएगा, बहुत ही काम आने वाली हैं। मतलब अगर मेरे पास यहां पर रिवॉल्यूशन पर मिनट दिया हुआ है और मैं उसे अगर रेडियन पर सेकंड में कन्वर्ट करना चाहता हूं तो मुझे वहां पर पाई बाय थर्टी का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इसी तरीके से एक और यूनिट है आरपीएस। आरपीएस का मतलब बताइए क्या है? आरपीएस का मतलब है रिवॉल्यूशन पर सेकंड। क्या है? रिवॉल्यूशन पर सेकंड, और रेडियन में कन्वर्जन है 2 पाई रेडियन पर सेकंड। मुझे उम्मीद है सभी को पता होगा। Direction, direction of angular velocity is same as the direction of angular displacement. क्या करना है? पार्टिकल जिस सेंस में घूम रहा है उस सेंस में राइट हैंड की फिंगर्स को कर्ल करो, थंब जिस डायरेक्शन में आए वही डायरेक्शन एंगुलर वेलोसिटी का। यहां से देख करके तुम्हें एक बात समझ में आ रही होगी, अगर पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है तो उस प्लेन के परपेंडिकुलर ही डायरेक्शन आएगा एंगुलर वेलोसिटी का। मैंने क्या बोला, क्लियर है? आज के बाद जब भी पार्टिकल घूम रहा है तो तुम्हें सिर्फ ये चेक करना है उस मोमेंट पर पार्टिकल का जो सेंस ऑफ रोटेशन है with respect to the centre वो क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज। अगर आपको पता चल गया क्लॉकवाइज तो क्लॉकवाइज सेंस में फिंगर्स को कर्ल करोगे, क्या आपको डायरेक्शन एंगुलर वेलोसिटी का पता चल जाएगा। मुद्दे की बात, एंगुलर वेलोसिटी प्लेन के परपेंडिकुलर होगी। बोलो क्लियर है? जैसे for example if I say that कि यार जो बॉडी का ओमेगा है ना वो 5 रेडियन पर सेकंड है। क्या बोला मैंने? 5 रेडियन पर सेकंड है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बताओ, इसका मतलब क्या समझ रहे हैं आप? इसका मतलब है कि मैं ये कह सकता हूं कि इस मोमेंट पर बॉडी एक सेकंड में कितना एंगल रोटेट करनी चाहिए, 5 रेडियन। या मैं ये कह सकता हूं कि अगर बॉडी का ओमेगा यही रहा, अगर बॉडी का एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट रहा, तो एक सेकंड के बाद वो जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होगा वो उसका 5 रेडियन होगा। बोलो डन, यूनिट याद है? चलिए आगे बढ़ेंगे, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, फटाफट। नेक्स्ट इज एंगुलर एक्सेलरेशन। आप एंगुलर एक्सेलरेशन को कैसे डिफाइन करेंगे? भाई एंगुलर एक्सेलरेशन को डिफाइन करने का तरीका क्या है? रेट ऑफ चेंज, बताओ किसका? Rate of change of omega with respect to time. मानते हो? याद रखिएगा alpha is not the acceleration. आधी जनता को तो यही कंफ्यूजन रहता है कि alpha is acceleration. Alpha is not angular acceleration. First thing, this is a angular variable and this is a angular acceleration. How will you define the alpha? आप अल्फा को कैसे डिफाइन करेंगे? तो मैं आपको बता दूं कि यहां पे अल्फा को डिफाइन करने का तरीका है d omega by d t.
This is the rate of change of omega with respect to time. जैसे वेलोसिटी को चेंज करने की जिम्मेदारी एक्सेलरेशन के पास है, उसी तरीके से ओमेगा को चेंज करने की जिम्मेदारी अल्फा के पास है। अगर ओमेगा चेंज हो रहा है तो अल्फा होगा। बोलो क्लियर है ये बात? दोबारा रिपीट करूं मैंने क्या बोला? अगर ओमेगा चेंज हो रहा है तो अल्फा होगा, मतलब ओमेगा को चेंज कौन करेगा? अल्फा करेगा। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि अगर आज के बाद कहीं तुम्हें क्वेश्चन में ये लिखा हुआ दिखाई दे जाए particle is moving with a constant angular velocity, मतलब क्या बोला, ओमेगा अगर कांस्टेंट बोल दिया जाए कहीं, तो इसका मतलब चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि बेटा अल्फा क्या होगा, जीरो होगा। अब देखिए रेट डिफाइन कर रहे हैं तो रेट दो तरीके से डिफाइन की जा सकती है, एक एवरेज और एक इंस्टेंटेनियस। अगर मैं यहाँ पे एवरेज की बात करूं तो एवरेज एंगुलर एक्सेलरेशन लिखने का तरीका क्या होगा, delta omega divided by delta t. What about the delta omega? This is omega final minus omega initial divided by delta t. इसी तरीके से अगर इंस्टेंटेनियस की बात की जाए, किसकी बात की जाए भाई, इंस्टेंटेनियस की बात की जाए तो उसको सिंपली क्या लिखेंगे, d omega by d t. जब भी एवरेज पूछा जाएगा तो इंटरवल में पूछा जाएगा, इंस्टेंटेनियस किसी इंस्टेंट पे पूछा जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको ऐसा नहीं लग रहा होगा ना कि कोई नया फॉर्मूला बताए, ये सिर्फ एक तरीके से आपका क्विक रिवीजन चल रहा है किस चीज का, जो आपने फॉर्मूले पढ़े हुए हैं। ये लाइन जो मैंने बताई है प्लीज इस बात को याद रखिएगा, एंगुलर एक्सेलरेशन, इस बात को पॉइंट डाउन करें, एंगुलर एक्सेलरेशन जो है वो ओमेगा को चेंज करता है, ना कि वेलोसिटी को चेंज करता है। बोले डन डन, बहुत बढ़िया, नोट कर लीजिएगा इस बात को फटाफट। चलिए अब सर इसका डायरेक्शन क्या होता है, एनी वन ऑफ यू, मेरे भाई लोग जो इस समय इस session को अटेंड कर रहे हैं उसमें से कोई बता पाएगा कि how will you decide the direction of alpha? Yes Sonu Gupta, मुझे जल्दी बताइए कि आप यहां पे अल्फा का डायरेक्शन कैसे डिसाइड करेंगे। बोलो बोलो, वन डी मोशन पढ़ा है? बोलो पढ़ा है तुम लोगों ने। मैंने थोड़ी देर पहले जब मैंने स्टार्ट किया था ये session, मैंने कहा था it is analogous to one D motion. मेरे भाइयों एक बात बताना, अगर एक पार्टिकल एम मास का वी वेलोसिटी से आगे जा रहा है और अगर मैं ये कह दूं कि इसकी वेलोसिटी जो है वो इंक्रीज कर रही है, मतलब स्पीड इंक्रीज कर रही है, इसका मतलब क्या होता था? इसका मतलब ये होता था कि एक्सेलरेशन भी उसी डायरेक्शन में होगा जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी। एक्सेलरेशन भी उसी डायरेक्शन में होगा जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी। मतलब हम ये कह सकते हैं कि इस केस में एक्सेलरेशन आपके आगे होता। पहला केस, बहुत बढ़िया। अच्छा अगला केस देखिएगा ध्यान से। अगर मैं ये कहता कि पार्टिकल आगे की तरफ मूव कर रहा है, देखिए भाई पार्टिकल जिस डायरेक्शन में जा रहा होगा वेलोसिटी उसी डायरेक्शन में होगा, लेकिन मान लीजिए कि इसका मैग्नीट्यूड डिक्रीज कर रहा है, मतलब पार्टिकल की जो स्पीड है वो स्पीड डिक्रीज करती चली जा रही है, और जनाब अगर स्पीड डिक्रीज कर रही है तो what will be the direction of acceleration? आप ये कहेंगे वन डी मोशन में जो एक्सेलरेशन होगा वो वेलोसिटी के अपोजिट होगा।
बोलो ये बात कितने लोगों को पता है? क्या वन डी मोशन की एनालॉजी सभी को याद है? अगर ये एनालॉजी आप सभी को याद है तो जनाब अब आपको बिल्कुल एफर्ट्स करने की जरूरत नहीं है। जब भी आपको अल्फा का डायरेक्शन देखना हो ना, तो आप सिर्फ ये देखिए कि ओमेगा की वैल्यू बढ़ रही है या घट रही है। अगर मान लीजिए एक पार्टिकल है और वो इस तरीके से चल रहा है, दिख रहा है, मान लीजिए एक्स वाई प्लेन है, मैं अगर आपसे कहूँ कि पार्टिकल इस समय एंटी क्लॉकवाइज सेंस में रोटेट कर रहा है, then what will be the direction of omega? तो आप यहाँ पर कहेंगे कि सर ओमेगा का जो डायरेक्शन है वो के कैप के अलोंग होगा, क्योंकि फिंगर्स को कर्ल करें, थंब कहाँ आएगा बाहर, आउटसाइड द प्लेन, और बाहर का मतलब क्या है, प्लस के कैप। अब अगला सवाल, अगर मैंने आपसे अल्फा पूछा तो जरूरी नहीं है कि अगर एक पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है तो अल्फा होगा ही होगा। अल्फा तब आएगा जब ओमेगा चेंज होगा। मतलब इसी बात को हम ये कह सकते हैं ओमेगा को चेंज करने के लिए जन्म लिया है अल्फा ने। और अब अल्फा का डायरेक्शन अगर आपको देखना है तो अगला सवाल जो आपके जहन में आना चाहिए वो ये है कि ओमेगा की वैल्यू इंक्रीज कर रही है या फिर डिक्रीज कर रही है। इफ आई से दैट कि इन दैट सिचुएशन यार जो ओमेगा की वैल्यू है ना वो डिक्रीज कर रही है, तो आप ये कहेंगे अगर ओमेगा डिक्रीज कर रहा है तो इसका मतलब जो अल्फा है वो ओमेगा के अपोजिट होगा। मतलब हम ये कह रहे हैं कि अगर ओमेगा इस सेंस में है तो अल्फा इस सेंस में होगा, और अल्फा अगर इस सेंस में है तो उसका डायरेक्शन, सेंस तो कोई डायरेक्शन नहीं है, सेंस के करस्पॉन्डिंग डायरेक्शन निकालने के लिए हम किसका यूज करेंगे, राइट हैंड रूल का। अपने फिंगर्स को कर्ल करिए, थंब कहां आया, इनसाइड द प्लेन, बोलो यस और नो। और अगर थंब इनसाइड द प्लेन आया तो जनाब हम यहां पर कहेंगे कि जो अल्फा है, क्या है अल्फा, वो होगा माइनस ऑफ के कैप। मेरी सारी बातें आपको बहुत बेहतर तरीके से समझ आ गई होंगी। मतलब हम यहां से ये कंक्लूड कर सकते हैं कि अगर ओमेगा इंक्रीज करेगा तो ओमेगा और अल्फा का डायरेक्शन सेम होगा, बोलो यस और नो। और अगर ओमेगा डिक्रीज करेगा तो ओमेगा और अल्फा का डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट होगा। डन, बहुत बढ़िया। एक मिनट भाई, मार्कर उठा लो। चलिए भाई डन, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, आगे बढ़ूँगा फटाफट फटाफट, सारे कॉन्सेप्ट एक एक चीज को कवर कर रहा हूं, आप देखिए, लेकिन बहुत जल्दी जल्दी मूव करेंगे भाई, मूव ऑन। हाँ भाई आ जाइए आ जाइए। देखिए अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपके साथ एंगुलर वेरिएबल डिस्कस किए, किए या नहीं किए, जिसमें मैंने angular displacement, angular velocity, angular acceleration के बारे में चर्चा करी। अब मैं बात करने जा रहा हूं what is a relation between the linear and angular variables. Please इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। यहां पर आकर के मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को circular motion में चैलेंज आता है। क्या आता है? चैलेंज आता है। आपको वो चैलेंज नहीं आना चाहिए। इसके लिए आपको क्या करना है, सुनिएगा मेरे भाइयों, एक बात बताना, एस बराबर आर थीटा सभी ने पढ़ा है, इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, ds बाई डी टी बराबर आप क्या लिखेंगे, r into d theta by d t. बोलो हाँ या ना। ds बाई डी टी क्या है, ये क्या है बताओ, इसको क्या बोलोगे, rate of change of distance, rate of change of distance, बोलो सहमत हो।
तो ये एक्चुअली में जो है rate of change of distance, यही तो बेटा स्पीड है ना। तो आप ये कहोगे, इसको लिखोगे v बराबर r d theta by d t, rate of change of angle, that is omega. This is a scalar form, मतलब v बराबर r ओमेगा। यहाँ पे v याद रखिएगा स्पीड है, r आपका रेडियस है और ओमेगा आपकी एंगुलर स्पीड है। मैं आपको इसका एक वेक्टर फॉर्म भी बता देता हूं। ये तो मैंने स्केलर फॉर्म लिखा है, जब हम इसे वेक्टर फॉर्म में लिखते हैं तो वेक्टर फॉर्म में इस तरीके से लिखा जाता है, v वेक्टर बराबर omega vector cross r vector. ये कोई नॉर्मल क्रॉस नहीं है भाई, this is a cross product of two vector quantities. जब आप एंगुलर वेलोसिटी का क्रॉस प्रोडक्ट पार्टिकल के रेडियस वेक्टर के साथ करेंगे तो इसका क्रॉस आपको v देगा। यहां से देखने के बाद तुम्हें शायद एक चीज समझ में आ रही होगी, मुझे पता नहीं कि आप सोच पा रहे हैं कि नहीं, ये तीनों vector in case of a circular motion आपस में परपेंडिकुलर होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं ये कहता हूं कि एक पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है, ठीक, और इस समय ये पार्टिकल यहां पर है, जब ये पार्टिकल यहां पर है तो उसका वेलोसिटी वेक्टर यहां पे होगा, बोलो मानते हो, और ये पार्टिकल का रेडियस वेक्टर होगा, वेलोसिटी वेक्टर ऊपर की तरफ, रेडियस वेक्टर इस तरफ। मुझे ये बताइएगा what will be the direction of omega, how will you decide the direction of omega. Omega के डायरेक्शन के बारे में आपको कैसे पता चलेगा बताइए। जिस सेंस में घूम रहा है उस सेंस में फिंगर्स को कर्ल किया, थंब आपका बाहर की तरफ आ गया, बोलो क्लियर है। इसका मतलब मैं यहां पर यह कह सकता हूं कि जो ओमेगा है वो बाहर की तरफ होगा। तो अब आप यहां पे क्रॉस प्रोडक्ट में डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, ओमेगा बाहर की तरफ, चलिए चलिए राइट हैंड सब लोग बाहर निकालिए, बिल्कुल बिल्कुल बताइए ओमेगा किधर है, बाहर की तरफ, और रेडियस वेक्टर किधर है, इधर। कर्ल करिए जरा, ओमेगा से रेडियस वेक्टर के डायरेक्शन में जाने पे थंब बताइए किधर आ रहा है, क्या वेलोसिटी की तरफ आ रहा है, बोलिए बोलिए आ रहा है या नहीं आ रहा है। मुद्दे की बात यह, in case of a circular motion ये तीनों आपस में एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। जरा देख करके बताइएगा क्या वेलोसिटी वेक्टर इस समय वाई एक्सिस के अलोंग है या नहीं, क्या रेडियस वेक्टर एक्स एक्सिस के अलोंग है या नहीं, और अगर वेलोसिटी और रेडियस वेक्टर अगर आप देख चुके हैं तो ओमेगा का जो डायरेक्शन है क्या वो जेड एक्सिस के अलोंग है या नहीं। बी केयरफुल, क्रॉस प्रोडक्ट में ऑर्डर भी इंपॉर्टेंट होता है कि पहले ओमेगा आएगा या पहले आर आएगा, क्योंकि आप जानते हैं this is not a commutative, A cross B की वैल्यू बी क्रॉस ए के बराबर नहीं होती। जेईई मेंस पे ऐसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत होती है कि आपको चार ऑप्शंस दे दिए, एक ऑप्शन में दे दिया आर क्रॉस ओमेगा, एक ऑप्शन में दे दिया ओमेगा डॉट आर, एक ऑप्शन में दे दिया आपको <clears throat> ओमेगा क्रॉस आर, एक में आपको दे दिया आर क्रॉस ओमेगा, एक दे दिया नन ऑफ दीज। तो पॉइंट इज दिस, ऑर्डर याद रखिएगा, यहां पे जो ऑर्डर है उसमें ओमेगा पहले आएगा और आर वेक्टर बाद में आएगा।
चलिए आगे बढ़े इसी के साथ। हाँ चलिए फटाफट फटाफट आगे बढ़ते जाते हैं, जल्दी से इस कॉन्सेप्ट की तरफ आते हैं, equations of motion in terms of angular variables. देखिएगा ध्यान से, मुझे उम्मीद है कि सभी ने इक्वेशंस ऑफ मोशन पढ़ी होंगी वन डी मोशन में, लेकिन मैं आपको बता दूं कि वो इक्वेशंस ऑफ मोशन तभी वैलिड होती थी जब आपका एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता था। उसी तरीके से यहां पर ये इक्वेशंस ऑफ मोशन तभी वैलिड होगा जब आपका अल्फा कांस्टेंट होगा। अगर अल्फा कांस्टेंट, जरा ध्यान से देखिए, omega final is omega initial plus alpha t, theta is angular displacement, omega initial t plus half alpha t square. इसी को मैं दो फॉर्म में और तोड़ के लिख सकता हूं। ये दोनों फॉर्म भी अगर आपको पता है तो वेल एंड गुड, नहीं पता तो प्लीज नोट डाउन करिएगा। सेकंड इक्वेशन को आप ऐसे भी लिख सकते हैं और आप ऐसे भी लिख सकते हैं। और ये है आपके पास थर्ड इक्वेशन। तीनों इक्वेशन में खास बात यह है कि हर इक्वेशन में टोटल नंबर ऑफ टर्म्स चार है और कोई एक टर्म मिसिंग है, जो आपकी हेल्प करेगा जब क्वेश्चन आप पढ़ेंगे तो ये डिसाइड करने में कि मुझे कब कौन सी इक्वेशन यूज करनी चाहिए। जैसे आपके पास टोटल नंबर ऑफ यहां पर टर्म्स कितने हैं, theta angular displacement, omega initial, omega final, alpha and t is a time interval. अब आप देखिए कोई भी इक्वेशन देख लीजिए, चाहे पहली या दूसरी या तीसरी, किसी भी एक इक्वेशन को ऑब्जर्व करिए, हर इक्वेशन में टोटल नंबर ऑफ टर्म्स चार यूज हो रहे हैं और उन चार में कोई एक टर्म ऐसा है जो आपका मिसिंग है। जैसे अगर मैं यूज करूं फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, तो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन में देखिए आपका क्या मिसिंग है, बताइए, थीटा मिसिंग है। सेकंड का अगर ये वाला फॉर्म देखें आप तो यहां पर फाइनल ओमेगा मिसिंग है। अगर ये वाला फॉर्म देखें तो इनिशियल ओमेगा मिसिंग है, और अगर आप ये वाला फॉर्म देखें तो आपको देख के समझ आ रहा है यहाँ अल्फा मिसिंग है और थर्ड इक्वेशन में यहाँ पे टाइम मिसिंग है। इक्वेशन ऑफ मोशन सभी को पता है, लेकिन जब सवाल हमारे सामने आता है तो सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारे सामने आता है वो क्वेश्चन ये होता है कि हमें किस इक्वेशन को यूज करना चाहिए। तो हमेशा याद रखिएगा कि जब भी कोई क्वेश्चन दिया जाएगा तो हो सकता है कि आपको आउट ऑफ these terms कोई तीन टर्म्स दिए हों और चौथे टर्म के बारे में आपसे पूछा जाए। बोलो क्लियर है? तो आज के बाद मुझे उम्मीद है कि जब भी क्वेश्चन आपके सामने आएगा तो क्वेश्चन को देखने के बाद आप बहुत बेहतर तरीके से समझ पाएंगे कि कब मुझे कौन सी इक्वेशन यूज करनी है। डन, बढ़े आगे। बी केयरफुल, एक बात का जरूर ध्यान रखिएगा, अगर अल्फा कांस्टेंट है तभी ये इक्वेशन यूज होगी, क्योंकि अगर अल्फा कांस्टेंट नहीं है तो हम इसका यूज नहीं कर पाएंगे। फिर क्या यूज करेंगे? फिर हम मैथमेटिकल टूल्स का यूज करेंगे। कौन कौन से मैथमेटिकल टूल हमारे पास है? Omega is equal to d theta by d t and alpha is equal to d omega by d t. इसके अलावा इसका एक और फॉर्म है जो काफी ज्यादा यूज होता रहता है, omega into d omega by d theta. Please note down this. ठीक है भाई, डन, आगे बढ़े इसी के साथ। ओके नाइस, वंडरफुल, यस। अब मुद्दे की बात स्टार्ट होती है भाई। अभी शुरुआत में जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला था कि अभी session स्टार्ट हुआ है तो एकदम से हम काम की बात पे फोकस नहीं कर सकते थे, लेकिन अब यहां पर जो मैं बताने जा रहा हूं ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Acceleration of a particle performing a circular motion. जैसे कि एक पार्टिकल है और वो circular motion कर रहा है, ठीक।
सुनना ध्यान से। और मान लीजिए पार्टिकल इस पॉइंट पर आपको पता है उसका वेलोसिटी वेक्टर इधर होगा, ठीक। अगर कोई मुझसे कहे कि पार्टिकल का एक्सेलरेशन का डायरेक्शन क्या होगा, तो बताइए आपका जवाब क्या होगा, बोलिए। यस, कौन जवाब देगा? रॉकिंग बॉय सर, मेरी फिजिक्स आपकी वजह से अच्छी हुई है। ओके नाइस। <clears throat> क्विक रिवीजन, जल्दी बताइए। मैं कहूँगा कि एक्सेलरेशन का डायरेक्शन वो होगा जो नेट फोर्स का डायरेक्शन होगा। और ये तो तय है कि अगर एक टू डी मोशन हो रहा है तो नेट फोर्स हमेशा प्लेन में ही आएगा, कभी भी नेट फोर्स प्लेन के बाहर नहीं आ सकता, क्योंकि अगर नेट फोर्स प्लेन के बाहर है तो पार्टिकल फिर प्लेनर मोशन करेगा ही नहीं। तो इतना तो तय है कि नेट फोर्स प्लेन में आएगा, और इतना भी तय है कि जो नेट एक्सेलरेशन होगा वो भी इस प्लेन में ही होगा। और मान लीजिए मैंने यहाँ पर इस मोमेंट पर यह बोला, सुनिएगा ध्यान से, कि जो एक्सेलरेशन है वो सपोज इस डायरेक्शन में है, this is a net acceleration, और यहाँ पर ये जो एंगल है वो है थीटा, वो कितना है थीटा। अब आपको यहाँ पर एक बात पता होनी चाहिए कि मैं यहाँ एक्सेलरेशन को दो कंपोनेंट्स में रिजॉल्व कर सकता हूँ। एक्सेलरेशन का एक वो कंपोनेंट जो वेलोसिटी के अलोंग है और एक्सेलरेशन का एक वो कंपोनेंट जो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है। तो ये वाला जो कंपोनेंट इस समय आप देख पा रहे हैं, this is a sine theta, बोलो मानते हो? और ये वाला कंपोनेंट बताओ ये क्या है, ये आपका होगा ए कॉस थीटा। बेटा इस ए कॉस थीटा को ए टी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? A T. A T का मतलब समझते हैं क्या होता है? ए टी का मतलब जनाब होता है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। क्या होता है? Tangential acceleration. और यहाँ पर ये जो टर्म लिखा हुआ है इसे बोला जाता है एसी, और एसी पता है क्या होता है? Normal acceleration. इसके नाम बहुत सारे हैं, कुछ लोग नॉर्मल एक्सेलरेशन कहते हैं, कुछ लोग इसी को सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कहते हैं, और कुछ लोग इसी को रेडियल एक्सेलरेशन भी कहते हैं। बोलो डन। अब यहाँ पर कंपोनेंट्स करने के बाद हमें चीजों को समझना आसान हो जाता है। आप ये जानते हैं कि किसी भी वेलोसिटी वेक्टर को चेंज करने के लिए दो तरीके हो सकते हैं। आप जब आप वेलोसिटी वेक्टर लिखते हैं तो भाई एक तो उसका मैग्नीट्यूड होता है और दूसरा उसका डायरेक्शन होता है। आप मैग्नीट्यूड को चेंज करके भी वेलोसिटी चेंज कर सकते हैं और डायरेक्शन को चेंज करके भी वेलोसिटी चेंज कर सकते हैं। और एक बात आपको पता है, अगर एक पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है तो डायरेक्शन तो चेंज होगा ही होगा, बिना डायरेक्शन चेंज किए Circular Motion नहीं हो सकता। और यहाँ पर मैं ये कह सकता हूँ कि एक्सेलरेशन का वो कंपोनेंट जो इस समय सेंटर के टुवर्ड्स है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है to change the direction of velocity vector. मतलब ये एसी जो आपको दिखाई दे रहा है ना बेटा, सुनेगा ध्यान से, इस एसी की जिम्मेदारी है वी कैप को चेंज करना, मतलब डायरेक्शन को चेंज करना, और ये जो आपको एटी दिखाई दे रहा है ये किसको चेंज करता है, इसको चेंज करता है। मतलब हमने रिस्पॉन्सिबिलिटीज को डिवाइड कर दिया। जब रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिवाइड हो जाती हैं तो चीजों को समझना हमारे लिए आसान हो जाता है। हम ये कह रहे हैं कि एक्सेलरेशन के दो कंपोनेंट कर लिए। एक बात तो तय है, इनमें से एक ऐसा कंपोनेंट है जो कभी जीरो हो ही नहीं सकता। बताओ कौन सा है, एसी या एटी? अगर एक पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है तो इन दोनों में से ऐसा कौन सा कंपोनेंट है जो जीरो नहीं हो सकता, वो है एसी। बिना सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के पार्टिकल Circular Motion नहीं कर पाएगा। बोलो क्लियर है ये बात? तो जनाब हम यहां पर यह कह सकते हैं कि भैया हमने एक्सेलरेशन के दो कंपोनेंट कर दिए, यहां पर एटी और एसी। मुद्दे की बात, काम की बात यह है कि एटी और एसी कोई दो अलग-अलग एक्सेलरेशन नहीं है, वो नेट एक्सेलरेशन के ही दो कंपोनेंट हैं। और हम यहां पर यह कह पाएंगे कि एटी जो है वो किसको चेंज करेगा, मैग्नीट्यूड को, और एसी जो है वो किसको चेंज करेगा, डायरेक्शन को। अब हमारे लिए अंडरस्टैंडिंग और बेहतर हो जाएगी। आज के बाद आपको चीजों को देखने में बहुत आसानी होगी। बोलो ये बात क्लियर है? एक्सेलरेशन किसको चेंज करता है, जल्दी बताइए। एक्सेलरेशन चेंज करता है वेलोसिटी को। जब भी किसी भी गिवन क्वेश्चन में आपसे यह पूछा जाए कि find the acceleration of a particle, तो आप ये मत पूछना कौन सा वाला, कौन सा वाला का क्या लॉजिक है भाई। एक्सेलरेशन का मतलब है you have to find the net acceleration. Be careful, this acceleration is different from your angular acceleration. Angular acceleration omega को चेंज करता है और एक्सेलरेशन वेलोसिटी को चेंज करता है। अगर कोई कहे कि एक्सेलरेशन की डेफिनेशन क्या है, तो मैं कहूंगा ये वो फिजिकल क्वांटिटी है जो जिम्मेदार है वेलोसिटी को चेंज करने की, और ये मत पूछना कौन सा वाला, बाय डिफॉल्ट समझ जाना कि you have to find net acceleration, और उसके लिए आपको एसी और एटी की वैल्यू को फाइंड आउट करना पड़ेगा। मतलब अगर मेरे पास एटी और एसी की वैल्यू है तो मैं नेट एक्सेलरेशन के मैग्नीट्यूड को बताओ फटाफट क्या लिख सकता हूं, AT square plus AC square. बोलो क्लियर है? और साथ ही साथ अगर ये एंगल निकालना चाहते हो टेन थीटा, तो बताना यहाँ पे टेन थीटा की वैल्यू क्या लिख सकते हो, जल्दी बोलो फटाफट। यहां पर तुम टेन थीटा की वैल्यू क्या लिख पाओगे, जरा ऑब्जर्व करना। यहां पर टेन थीटा बराबर इसका ये कंपोनेंट है एटी और ये कंपोनेंट है एसी, तो मुझे देख के समझ आ रहा है कि ये जो थीटा एंगल होगा perpendicular, that is AC divided by क्या होगा, एटी। बोलो डन। ये दो रिजल्ट आपके लिए काम आएंगे, याद रखिएगा। ये आपका रेडियल एक्सेलरेशन है। मैं इसी के साथ आगे बढ़ूंगा और थोड़ी सी डिटेल में चर्चा करूंगा। जल्दी बताइए भाई, आनंद आ रहा है, समझ में आ रहा है? स्पीड बढ़ाई जाए या स्पीड कम की जाए? अगर आपको लगता है स्पीड बढ़ाई जाए जस्ट टाइप वन, और अगर आपको लगता है स्पीड कम की जाए तो जस्ट टाइप टू। फटाफट quick, <clears throat> yes yes quick quick move on.
कुछ लोग कह रहे हैं स्पीड बढ़ाई जाए, कुछ कह रहे हैं स्पीड घटाई जाए। <clears throat> ओ हो हो, वन वाले काफी वोट आ रहे हैं। ठीक है ठीक है, स्पीड देखते हैं भाई, आइए आइए आइए, फोकस फोकस, नाइस। चलिए सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन की वैल्यू मैं आपको बता दूं वी स्क्वायर बाय आर होती है। अगर आपको स्पीड पता है तो स्पीड का स्क्वायर करके डिवाइड बाय आर कर दीजिएगा। याद रखिएगा ये जो आर है ये आपका रेडियस ऑफ सर्कल होगा। क्या होगा भाई? ये रेडियस ऑफ सर्कल होगा। और इसी चीज को आप ऐसे भी लिख सकते हैं ओमेगा स्क्वायर इंटू आर। ये होप, अ, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि बेटा ये तो जानते हो ना वी बराबर आर ओमेगा होता है। तो यहाँ पे वी की वैल्यू पुट कर दो। तो कई बार क्या होता है कि क्वेश्चन में ओमेगा दिया होता है तो ओमेगा स्क्वायर इंटू आर करके एसी निकाल सकते हैं, और अगर हमें स्पीड दी हुई है तो वी स्क्वायर बाय आर करके हम एसी निकाल सकते हैं। जैसा कि मैं आपको थोड़ी देर पहले बता चुका हूं, this is a component of force. ये एफ जो है this is a force, action नहीं है भाई, ये चेंज कर लेना, टाइपिंग एरर है। Acting towards the centre. AC is responsible to change the direction of velocity vector. Be careful, it is always towards the center and AC must be non-zero. इस बात को जरूर याद रखिएगा कि अगर एक पार्टिकल Circular Motion कर रहा है तो उसका एसी कभी भी जीरो नहीं हो सकता। Yes, next is AT. AT is a tangential acceleration. जैसा कि थोड़ी देर पहले बताया था rate of change of speed, क्या बोला था? Rate of change of speed. अब देखिए यहां पर मैंने किस तरीके से लिखा है, वेलोसिटी वेक्टर का मॉड लगाया, मॉड लगाने का मतलब स्पीड, और स्पीड का रेट ऑफ चेंज है एटी। इसका मतलब कभी भी अगर आपको स्पीड दी हुई है, क्या दी हुई है? स्पीड, तो स्पीड का डेरिवेटिव करके क्या आपको एटी मिल जाएगा। और इसी चीज को आप यहां पर ऐसे भी लिख सकते हैं, एटी बराबर आर अल्फा। मतलब यहां पर ये दो फॉर्मूले हमारे पास निकल करके आए हैं जो कि हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो भैया एटी को या तो आप ऐसे लिख लो rate of change of speed, याद रखना ये वी जो है वो स्पीड होगा, या फिर आप एटी को क्या लिखोगे, आर अल्फा। अच्छा एक बात बताओ, अगर एक पार्टिकल Circular Motion कर रहा है, क्या एटी का होना जरूरी है? क्या जरूरी है? हो भी सकता है और ना भी हो, ऐसा भी हो सकता है। क्योंकि अगर पार्टिकल यूनिफॉर्म Circular Motion कर रहा है, यूनिफॉर्म Circular Motion का मतलब पार्टिकल सर्कल में इस तरीके से घूम रहा है कि उसका speed throughout the motion constant है। अगर स्पीड कांस्टेंट है तो एटी का वैल्यू जीरो होगा, लेकिन एसी का वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होगा। मतलब हम ये कह सकते हैं in case of uniform circular motion AT का वैल्यू जीरो होता है। जैसा कि आपको थोड़ी देर पहले बताया, it is a component of acceleration along the velocity vector. AT is responsible to change the speed, और डायरेक्शन ऑफ एटी क्या होगा, टेंजेंट टू सर्कल और अलोंग द वेलोसिटी वेक्टर। हाँ, जब मैंने बोला अलोंग द वेलोसिटी वेक्टर तो बात ये आती है कि सर ये वेलोसिटी वेक्टर के पैरेलल होगा या वेलोसिटी वेक्टर के एंटी पैरेलल होगा, दोनों पॉसिबिलिटी हो सकती है। पैरेलल भी हो सकता है और एंटी पैरेलल भी हो सकता है। वो डिपेंड करेगा कि पार्टिकल का स्पीड बढ़ रहा है या घट रहा है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहां पर यह कहूं कि एक पार्टिकल है वो इस डायरेक्शन में जा रहा है, और इसका जो वेलोसिटी है वो इंक्रीज कर रहा है। अगर इसका वेलोसिटी मैंने कहा इंक्रीज कर रहा है तो बाय डिफॉल्ट मैं यही कहना चाह रहा हूं कि स्पीड इंक्रीज कर रहा है, और स्पीड अगर इंक्रीज करेगा तो बताओ क्या कहोगे, तो आप यहां पर यह कहोगे कि जनाब यहां पे जो एटी है क्या वो एटी इसी डायरेक्शन में होगा। उसी तरीके से अगर मैं कहूं कि पार्टिकल इसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है लेकिन उसका जो स्पीड है वो डिक्रीज कर रहा है, अगर मैंने कहा कि स्पीड डिक्रीज कर रहा है तो इसका मतलब जो एटी होगा वो जस्ट इसके क्या होगा, अपोजिट होगा। बोलो डन। मतलब दोनों पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। मतलब मेरे सामने ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि ये थीटा की वैल्यू जीरो आ जाए। ये कब आएगा, जब स्पीड, स्पीडिंग अप की कंडीशन होगी, और ये वाली कंडीशन क्या आएगी, जब स्पीडिंग डाउन होगा। बोलो डन, बोलो हाँ या ना। देखना मेरे को एक बात समझ में आ रही है यहां से, एक मिनट, ये कुछ ब्लर सा आपको दिख रहा होगा ना आई थिंक, एक मिनट रुकिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, हाँ, यूनिफॉर्म Circular Motion. एक मिनट मैं यहाँ पे एक पीपीटी ऐड कर लेता हूँ। हाँ ये बता दिया, ये हो गया, ये हो गया, यहाँ पे एक ब्लैंक स्लाइड और ऐड करते हैं। यस, फाइनली मैं कंक्लूजन निकालने जा रहा हूँ, काम की बात, मुद्दे की बात, जो कि तुम्हारे लिए क्वेश्चंस को सॉल्व करने में आपकी हेल्प करेगी। मैंने कहा कि एक्सेलरेशन वेक्टर, याद रखिएगा एक्सेलरेशन वेक्टर को लिखने का तरीका होता है, this is rate of change of velocity vector. क्या होता है, rate of change of velocity vector. हम यहां पर यह कह सकते हैं कि इस वेलोसिटी वेक्टर को हमने दो कंपोनेंट में तोड़ा, क्योंकि वेलोसिटी वेक्टर को लिखने का तरीका है उसका magnitude multiplied by v cap. तो हम यहां पर यह कहेंगे कि यार इसके मैग्नीट्यूड को जो चेंज कर रहा है that is A T, this is the rate of change of speed, और इसकी वैल्यू होगी आर अल्फा, और इसके डायरेक्शन को जो चेंज कर रहा है दैट इज ए सी, और ए सी की वैल्यू होगी वी स्क्वायर बाय आर, या ए सी को मैं बोलूंगा ओमेगा स्क्वायर आर। तो जनरल अगर एक्सप्रेशन लिखूं तो नेट एक्सेलरेशन का एक्सेलरेशन मैं लिखूंगा square root of A C square plus A T square. And be careful, यहां से जनाब क्या लिखा जा सकता है, वी स्क्वायर बाय आर का whole square plus R alpha का whole square. This expression is very much important for all of you. इस पे कई बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं। They will ask you net acceleration. बताइए कि पार्टिकल का नेट एक्सेलरेशन क्या होगा, और अगर आप पार्टिकल का नेट एक्सेलरेशन फाइंड आउट करना चाहते हैं तो आपको ये रिजल्ट यूज करना पड़ेगा। डन, बोलो क्लियर है? ये मैंने जनरल एक्सप्रेशन आप लोगों को बता दिया है, ठीक, ओके नाइस। यहां पर ये स्क्रीन पे थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा है। यूनिफॉर्म Circular Motion, अगर यूनिफॉर्म Circular Motion होता है तो याद रखिएगा यूनिफॉर्म का मतलब क्या है। अगर मैंने कहा कि भाई यूसीएम हो रहा है तो यूसीएम का मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट है या स्पीड कांस्टेंट है। देखो यार पार्टिकल अगर सर्कल में घूम रहा है तो वेलोसिटी तो कांस्टेंट हो ही नहीं सकती। यूसीएम का मतलब याद रखिएगा कि इसका मैग्नीट्यूड मतलब स्पीड कांस्टेंट है।
और अगर स्पीड कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन जीरो नहीं होगा, एक्सेलरेशन का वो कंपोनेंट जीरो होगा जो वेलोसिटी के अलोंग है। मतलब हम यहां पर कहेंगे कि इस केस में एटी जीरो होता है और एसी तो अभी भी आपका वी स्क्वायर बाय आर ही होगा। और अगर कोई पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है तो उसका एक्सेलरेशन हमेशा टुवर्ड्स द सेंटर होगा। मतलब अगर मान लीजिए पार्टिकल की वेलोसिटी इधर है तो उसका एक्सेलरेशन इधर होगा, पार्टिकल की वेलोसिटी इधर है तो उसका एक्सेलरेशन इधर होगा, पार्टिकल की वेलोसिटी इधर है तो एक्सेलरेशन इधर होगा, इधर है तो इधर होगा। ये आपको एक्सेलरेशन के डायरेक्शन दिखाई जा रहे हैं, क्योंकि आपको एक बात देखकर के बहुत क्लियरली समझ में आ रही होगी कि यार एटी की वैल्यू जीरो हो गई और सिर्फ एसी बचा, तो इस केस में जो नेट एक्सेलरेशन है क्या वही एसी है या नहीं। कैन आई से दैट कि in case of uniform circular motion अगर कोई मुझसे कहे कि वेलोसिटी और नेट एक्सेलरेशन का डॉट प्रोडक्ट बताइए, क्या मैं कह सकता हूं जीरो होगा? कैन आई से दैट कि वेलोसिटी वेक्टर और नेट एक्सेलरेशन का प्रोडक्ट जीरो होगा? क्योंकि हर एक मोमेंट पर बेटा ये परपेंडिकुलर है। क्या है? परपेंडिकुलर है। बोलो क्लियर है? तो यूनिफॉर्म Circular Motion में तो मस्त रहिए, यूनिफॉर्म Circular Motion में तो आपको ज्यादा एफर्ट्स करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। लेकिन जब हम बात करते हैं नॉन यूनिफॉर्म Circular Motion की, भाई आप लोग समझ में आ रहा है? <clears throat> सर मैं थोड़ा लेट हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हाँ भाई समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है ये बताओ, पता चले कि मैं यहाँ पे बढ़ता चला जा रहा हूं, आपको हवा भी ना लग रही हो। यस पानी पी लिया जाए भाई। हाँ चलिए बहुत बढ़िया। अब मैं बात करने जा रहा हूं non uniform and non uniform circular motion. देखो यहां पे दो पॉसिबिलिटी हो सकती है। नॉन यूनिफॉर्म का मतलब क्या है? नॉन यूनिफॉर्म का मतलब ये हुआ कि जो स्पीड है वो वेरिएबल है, और अगर स्पीड वेरिएबल है तो एटी होगा, और एटी की वैल्यू क्या होगी? आर अल्फा। तो यहां पर आप ये भी कह सकते हो कि ये वो वाली सिचुएशन होगी जिसमें अल्फा भी आपका नॉन जीरो होगा, और जबकि आपको पता है Circular Motion में जब यूनिफॉर्म होता था, क्या होता था? यूनिफॉर्म, तो यहां पे आप ये भी कह सकते थे कि अल्फा भी जीरो था। तो अब यहां पे दो केस बनेंगे ना। पहला केस ये बन सकता है, मान लो पार्टिकल यहां पर है और वेलोसिटी इधर है, और ये वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है, क्या कर रही है? इंक्रीज। तो अगर वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है, पहली बात तो बताओ एसी तो हमेशा सेंटर की तरफ होगा, और जो एटी है वो किधर होगा? वेलोसिटी के पैरेलल या वेलोसिटी के एंटी पैरेलल? जल्दी बताओ, वेलोसिटी के पैरेलल या वेलोसिटी के एंटी पैरेलल?
सर मैं शशांक के फोन से, भैया फोन वोन मत करो भाई। हम्म, इस समय मैं कहूँगा कि वेलोसिटी के पैरेलल ये 80 होगा, और अगर ये एसी है ये 80 है, इसका रिजल्टेंट इधर आएगा नेट एक्सेलरेशन। अच्छा एक बात बताना, ये वाला एंगल एक्यूट है, क्यूट नहीं बेटा एक्यूट है ना, बोलो है या नहीं? तो क्या आई से दैट कि यार वेलोसिटी वेक्टर का अगर आप नेट एक्सेलरेशन के साथ डॉट करेंगे तो इस केस में ये डॉट प्रोडक्ट आपका पॉजिटिव आएगा, इस केस में आपका ये डॉट प्रोडक्ट पॉजिटिव आएगा। क्या ये बात आपको क्लियरली समझ में आई? वहीं पर ये वाली वो सिचुएशन मैंने आपके साथ डिस्कस करी है, एक मिनट, अरे भाई ये कहाँ चला गया, आ, कहाँ से मूव करेगा? यस, ये, ये तो मूव ही नहीं किया, अंडू कर लेते हैं, एक मिनट रुकिएगा। हम्म, इससे मूव करेगा लगता है, लेकिन इससे तो ये पूरा ही मूव कर रहा है। चलिए कोई ना। हाँ भाई कहाँ पे थे, वापस लौटते हैं। यस, तो मैं यहाँ पर ये कह रहा था, दूसरी कंडीशन आपके सामने ये हो सकती है कि पार्टिकल जब घूम रहा है तो उसका मान लीजिए यहाँ पर वेलोसिटी वेक्टर इस डायरेक्शन में है, लेकिन धीरे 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 उसकी स्पीड कम होती जा रही है। अगर स्पीड कम हो रही है तो इसका मतलब एटी इसके अपोजिट होगा और एसी टुवर्ड्स द सेंटर होगा, इन दोनों का रिजल्टेंट इधर आएगा कहीं, और इसका मतलब नेट एक्सेलरेशन और वेलोसिटी वेक्टर के बीच का जो एंगल होगा वो एक्यूट होगा या ऑब्ट्यूज होगा? ऑब्ट्यूज होगा। और अगर ये ऑब्ट्यूज है तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि वेलोसिटी वेक्टर और नेट प्रोडक्ट का जब एक्सेलरेशन का डॉट करेंगे तो वैल्यू ये नेगेटिव आएगी। तो मतलब यहाँ से देखने के बाद तुम्हें एक बात तो समझ में आ चुकी है कि ये वाली सिचुएशन या फिर ये वाली सिचुएशन, ये दो ही सिचुएशन पॉसिबल हो सकती है। इसके अलावा नॉन यूनिफॉर्म Circular Motion में और कोई केस तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता। या तो उस मोमेंट पे पार्टिकल की स्पीड बढ़ेगी या उस मोमेंट पे पार्टिकल की स्पीड घटेगी। तो यहाँ पर कभी भी अगर आपको ये बात समझ में ना आ पाए कि वो स्पीडिंग अप कंडीशन है या स्पीडिंग डाउन कंडीशन है, तो आप इस तरीके से डॉट करके आगे बढ़ सकते हैं। चलिए तैयार, तो ये थे basic concept uniform Circular Motion और नॉन यूनिफॉर्म Circular Motion के। फटाफट एक मिनट में क्विक रिवीजन करेंगे जो भी अभी तक हमने पढ़ा है। सभी लोग तैयार हैं? बताइए, सारी चीजों को रिकॉल करना है within 1 minute. All of you are ready? बोलो भाई कौन कौन रेडी है? Just type 1 in the chat.
Yes, Ayush Singh, Rohit Chaudhary, Sujal Dwivedi, okay wonderful. तो तैयार हैं? बहुत तेज बोलूंगा, क्विकली बोलूंगा, ध्यान से सुनिएगा। <clears throat> अगर एक पार्टिकल Circular Motion कर रहा है तो उसके एक्सेलरेशन के दो कंपोनेंट हो सकते हैं, मतलब उस एक्सेलरेशन को हम दो कंपोनेंट में तोड़ सकते हैं। एक एक्सेलरेशन का वो कंपोनेंट जो वेलोसिटी वेक्टर के परपेंडिकुलर होता है उसे रेडियल एक्सेलरेशन कहते हैं। एक्सेलरेशन का वो कंपोनेंट जो वेलोसिटी वेक्टर के अलोंग होता है उसे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कहते हैं। रेडियल एक्सेलरेशन जिम्मेदार होता है डायरेक्शन को चेंज करने के लिए, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जिम्मेदार होता है किसको चेंज करने के लिए, मैग्नीट्यूड को चेंज करने के लिए। जो एसी है उसकी वैल्यू होती है वी स्क्वायर बाय आर, या इसी को लिख सकते हैं ओमेगा स्क्वायर बाय आर, और इसका डायरेक्शन हमेशा टुवर्ड्स द सेंटर होता है। जब हम बात करते हैं एटी की, किसकी बात करते हैं, एटी की, इसका जो वैल्यू है वो होता है rate of change of speed. Speed का डेरिवेटिव करने पे आपको एटी मिलता है, या फिर हम एटी की वैल्यू को आर अल्फा भी लिख सकते हैं। अगर एक पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है तो एटी की वैल्यू जीरो भी हो सकती है, वो डिपेंड करेगा कि पार्टिकल का मोशन यूनिफॉर्म Circular Motion है या फिर नॉन यूनिफॉर्म Circular Motion है। अगर यूनिफॉर्म Circular Motion हुआ तो एटी का वैल्यू जीरो होगा, और अगर नॉन यूनिफॉर्म Circular Motion हुआ तो एटी का वैल्यू नॉन जीरो होगा। क्या क्लियर है? एटी वेलोसिटी वेक्टर के पैरेलल भी हो सकता है और वेलोसिटी वेक्टर के एंटी पैरेलल भी हो सकता है। वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि पार्टिकल का स्पीड बढ़ रहा है या पार्टिकल का स्पीड घट रहा है। इसके अलावा जितने भी हमने एंगुलर वेरिएबल्स पढ़े, like angular velocity, angular acceleration, angular displacement, ये सारे के सारे प्लेन के परपेंडिकुलर होते हैं। लीनियर वेरिएबल और एंगुलर वेरिएबल भी रिजल्ट होता है, मतलब रिलेशन होता है, v बराबर r ओमेगा, उसी तरीके से at बराबर r अल्फा। क्विक रिवाइज हो चुका है सब कुछ, बोलो डन? यस, चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चंस प्रैक्टिस। पहला सवाल आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे आ चुका है। <clears throat> जेईई मेंस 2020 में यह सवाल पूछा गया था। देखिएगा क्या है। A bead of a mass m, question पढ़ लीजिए सभी लोग, एक मिनट। <clears throat> क्या सभी को क्वेश्चन दिख रहा है क्या? मैं यहाँ स्क्रीन पे ओपन कर लेता हूं, बताइए आंसर क्या आ रहा है आपका। Just tell me what is your answer. Yes yes, देखिए भाई क्वेश्चन देखिए। ये लो भाई साइड में हो गया, दिख रहा है ना क्वेश्चन? अच्छा अच्छा, मैं साइड में हो जाता हूँ। ये लो भाई, अभी सभी को दिख रहा है?
यस, आंसर टू बताया जा रहा है। लेट्स सी, देखते हैं। Rotating with angular speed omega, what is the value of omega? जैसा कि क्वेश्चन में बोला गया है, a bead of mass m stay at point A comma V on a wire bent in a shape of a parabola and rotating with angular speed, the value of omega. देखिए भाई, पार्टिकल यहां पर है, इसको ऐसे घुमाया जा रहा है, इसका मतलब पार्टिकल इस तरीके से सर्कल में घूम रहा होगा, बोलो मानते हो? और क्वेश्चन में बहुत क्लियरली बोल दिया गया है कि ये जो पार्टिकल है, हाँ भैया, हाँ ये तो चलेगा, रात भर चलेगा, हाँ ठीक, हाँ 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 कोई दिक्कत नहीं, ठीक, <clears throat> हाँ जी भैया, यहां पर ये इस तरीके से घूम रहा है भाई, ठीक है। तो पॉइंट इज दिस कि अगर ये इक्विलिब्रियम में है, किसमें है, इक्विलिब्रियम में, तो इस पर नेट फोर्स जीरो होना चाहिए। अब यहां पर अगर आप ऑब्जर्व करें, एक मिनट, ये मुझे ऐसा लग रहा है कि क्वेश्चन थोड़ा बाद में आना चाहिए था ना, क्योंकि ये क्वेश्चन तो मेरे हिसाब से फोर्स एनालिसिस का हो गया है, पहला ही क्वेश्चन फोर्स एनालिसिस का आ गया है, तो इसको अभी होल्ड कर दें क्या, <clears throat> थोड़ी देर में वापस लौटेंगे इस क्वेश्चन पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, क्योंकि वो क्वेश्चन जो है फोर्स एनालिसिस का है, थोड़ा सा मैं डायनामिक्स पढ़ा दूं उसके बाद कराऊंगा। Yes, come to the next question, ध्यान से देखिए अगला सवाल आपके सामने क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए भाई फटाफट। The angular speed of a wheel is increased from 900 RPM to 2460 RPM in 26 seconds. The number of revolution by a truck engine during this time. JEE Mains 2021 में ये सवाल आ चुका है भाई। This question is from JEE Mains 2021। आपसे यहां पर क्या पूछा गया जल्दी से देखिए, नंबर ऑफ रिवॉल्यूशंस पूछे गए। मेरे भाइयों ये आपको जो दिया हुआ है ये क्या है बताइए, क्या ये इनिशियल ओमेगा है और ये आपके सामने फाइनल ओमेगा लिखा हुआ है। क्या मैं यहां पर ये कह सकता हूं इनिशियल ओमेगा की वैल्यू 900 है, फाइनल ओमेगा की वैल्यू 2460 है। बोलो सभी लोग सहमत? जब इसका ओमेगा चेंज हो रहा है तो 26 सेकंड्स में यहां से यहां तक पहुंचने में जो टाइम लगा वो है 26 सेकंड्स। तो आपसे यहां पे पूछा है number of revolution, which formula should I use, कौन सा फॉर्मूला हमें यूज करना चाहिए जल्दी से बताइए। क्या मैं यहां पर ये फॉर्मूला यूज कर सकता हूं, थीटा बराबर omega initial plus omega final by two multiplied by time. थोड़ी देर पहले मैंने जब आपको इक्वेशंस ऑफ मोशन बताया था तो मैंने आपको बताया था कि हमें कौन सी इक्वेशन कब यूज करनी चाहिए वो इस बात पर डिपेंड करता है कि हमें कौन कौन से पैरामीटर दिए हुए हैं।
जरा ऑब्जर्व करिए कि आपको इनिशियल ओमेगा पता है, क्या आपको फाइनल ओमेगा पता है और टाइम पता है। तो ऐसी कौन सी इक्वेशन है जिसमें ये चार टर्म आते हैं आपके, इनिशियल, फाइनल ओमेगा, टाइम और थीटा। क्या ये आपको, आपको यूनिट चेंज करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। कुछ लोग क्या करते हैं, तुरंत आरपीएम को कन्वर्ट करना शुरू कर देते हैं रेडियन पर सेकंड में। जल्दी बताओ ऐसे कितने लोग हैं जो इस समय यहाँ बैठ करके आरपीएम को रेडियन पर सेकंड में कन्वर्ट कर रहे हैं। सवाल तो पढ़ लो भाई, सवाल देखो क्या लिखा है, क्लियरली लिखा है नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन। मतलब आपको जो थीटा बताना है वो रेडियन में नहीं बताना, उसमें आपको नंबर ऑफ रिवॉल्यूशंस ही बताने हैं। तो भाई रेडियन पर सेकंड में क्यों कन्वर्ट कर रहे हो, सीधे वैल्यूज को पुट कर दे। 900 प्लस 2460 डिवाइडेड बाय 2 और इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए आप 26 से। तो देखिए ये हो गया 13 <clears throat> और यहाँ पे ये है 2460 और दिस इज 900। तो बताइए फटाफट कितना आ रहा है, 0631 3360, कितना आ रहा है 3360। <clears throat> क्या सही चल रहा है भाई एकदम? <clears throat> Yes, टाइम इज 26 सेकेंड्स, परफेक्ट। तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू जब लिखूंगा तो मैं लिखूंगा 3360 मल्टीप्लाइड बाय 13। यस, व्हाट इज योर आंसर, बताइए जल्दी। 728। <clears throat> हाँ बिल्कुल, बी केयरफुल, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। जो टाइम आपके सामने लिखा हुआ है बेटा ये 26 सेकंड्स लिखा हुआ है और ये है रिवॉल्यूशन पर मिनट। तो जब आप टाइम की वैल्यू पुट करेंगे तो it should be in the minute. तो डायमेंशंस का ध्यान रखना होगा, यहाँ पे आपको 60 से भी डिवाइड करना होगा। मतलब फाइनल जब आप रिजल्ट लिख रहे हैं तो बेटा यहाँ पे डिनोमिनेटर में 60 भी आएगा और 0 से 0 कटेगा, तो ये वैल्यू आपके सामने बनेगी 56 और 56 इंटू 13, क्या सभी का आंसर 728 आ रहा है? देखिए भाई चेक करिए, 728 will be the correct answer. बोलो क्लियर है? फटाफट आगे बढ़ सकता हूं क्या? बस थोड़ा सा हमें यूनिट्स का ध्यान रखना हुआ क्योंकि टाइम हमें मिनट्स में नहीं दिया होता, टाइम हमें किस में दिया होता, सेकंड में दिया हुआ था। Okay done, okay nice, 728 will be the correct answer. चलिए फटाफट move to the next question, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। यहां पर the particle move in a horizontal circle, ये भी आगे का सवाल आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, यस आ जाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करिए ये वाला। हम्म, देखिएगा क्वेश्चन क्या है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, फटाफट पढ़िएगा। <clears throat> ऑब्जर्व करिए द ऑब्जेक्ट वेलोसिटी, क्वेश्चन देखिएगा यहां पर बहुत क्लियरली मेंशन है कि पार्टिकल की जो पोजीशन है वो x बराबर 2 है। देखो पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है, पार्टिकल जिस पोजीशन पर है वो है x बराबर 2 और अभी इसका वेलोसिटी इस पॉइंट पर माइनस फोर जे कैप दिया हुआ है। माइनस का मतलब इस पॉइंट पर पार्टिकल की वेलोसिटी बेटा नीचे की तरफ 4 होगी, समझ आ रहा है। और इस समय इस पार्टिकल का कोऑर्डिनेट कितना है, two comma zero. The object's velocity and acceleration when the particle at x equals to minus 2 meter.
<clears throat> 728 करेक्ट आंसर है बेटा। क्या हुआ भाई? सर नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन पूछा है तो बेटा सही तो किया है भाई आंसर में। ये देखो कैसी बातें कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि सर उसको टू एन पाई के बराबर तो कर देते। ये जो 728 निकला है ये आपके नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन ही तो है। ये आपके सामने 900 क्या लिखा हुआ था, ये ऑलरेडी 900 रिवॉल्यूशन लिखे हुए थे पर मिनट। तो भाई जब ये 900 रिवॉल्यूशन पर मिनट लिखा हुआ है तो अब तुम उसको क्यों मल्टीप्लाई करोगे? आंसर बताओ इस केस का। पार्टिकल जब x बराबर माइनस टू पे पहुँचा तो पार्टिकल की वेलोसिटी ऊपर की तरफ होगी, ठीक है, बहुत बढ़िया। वेलोसिटी अगर ऊपर की तरफ है तो इसका मतलब है वेलोसिटी ऊपर की तरफ मतलब four J cap. What about the acceleration? अगर आपने क्वेश्चन बहुत क्लियरली पढ़ा हो, जैसा कि मैंने बोला था बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आते हैं, कांस्टेंट स्पीड लिखा हुआ है बेटा, अगर स्पीड कांस्टेंट है कैन आई से दैट कि सिर्फ और सिर्फ सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा? और अगर सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है तो बताओ यहाँ पर सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन क्या सेंटर की तरफ होगा और उसकी वैल्यू क्या होगी? V square divided by R. V की वैल्यू चेक करके बताइए फटाफट से क्या है। V की वैल्यू आपके सामने 4 है तो 4 का square divided by the radius, और रेडियस होगा 2, तो 16 बटे 2, यहाँ पर आंसर आ रहा है 8। लेकिन डायरेक्शन देख लीजिएगा, डायरेक्शन इस समय एक्स एक्सिस के अलोंग होगा। तो बताइए कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है? 4 J cap and 8 I cap. कितने लोगों का एकदम सही जवाब है? S J gaming and Kirti Priya, बहुत बढ़िया बढ़िया बढ़िया, शानदार। क्या आगे बढ़े? जेईई मेंस 2023 में सवाल आ चुका है भाई। देखिए कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, direct formula based. Now move to the next question. हाँ, मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन यहाँ पे काइनेमेटिक्स के नहीं है, ज्यादातर क्वेश्चन यहाँ पे डायनामिक्स के हैं। तो एक बार हम डायनामिक्स भी फटाफट पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे भाई। Clear, done, okay nice. अब आते हैं डायनामिक्स ऑफ circular motion पे भाई। डायनामिक्स ऑफ circular motion का मतलब अब हम यहाँ पे फोर्स एनालिसिस करने जाएँगे। और जनाब जब हम डायनामिक्स के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे हमें कुछ बेसिक चीजें पहले से पता होना जरूरी है। जैसे कि यहाँ पर एक पार्टिकल अगर प्लेन में घूम रहा है और वो एक सर्कल में चल रहा है, तो हम यहाँ पर ये कहेंगे, सुनिएगा ध्यान से, ये प्लेन है जिस प्लेन में घूम रहा है, हमें फोर्स एनालिसिस अगर करनी है, मान लीजिए एक पार्टिकल यहाँ पर है और उस पर एक फोर्स इधर लग रहा है एफ वन, एक फोर्स इधर लग रहा है एफ टू, एक फोर्स मान लीजिए नीचे की तरफ लग रहा है एफ थ्री।
पार्टिकल इस तरीके से ऊपर की तरफ वी वेलोसिटी से जा रहा है। ये एंगल आपको अल्फा दिया हुआ है और ये एंगल आपको बीटा दिया हुआ है। तो देखिए हमें डायनामिक्स में फोर्स एनालिसिस करनी होती है तो फोर्सेस को तोड़ना पड़ता है, और जब हम फोर्सेस को तोड़ते हैं ना तो हमें सबसे पहले ये डिसाइड करना होगा कि हमें किसे एक्स एक्सिस लेना है, किसे वाई एक्सिस लेना है और किसे जेड एक्सिस लेना है। तो हमेशा याद रखिएगा आपकी एक एक्सिस हमेशा ये वाली होनी चाहिए, इसको बोलते हैं रेडियल एक्सिस। क्या बोलते हैं? Radial axis. एक एक्सिस आपकी टेंजेंशियल होनी चाहिए और एक एक्सिस आपके प्लेन के परपेंडिकुलर होनी चाहिए। तो जो नेट फोर्स होता है ना सेंटर की तरफ, नेट फोर्स सेंटर की तरफ बताओ यहाँ पे क्या होगा, जल्दी बताना फटाफट। नेट फोर्स आप सेंटर की तरफ लिखोगे F two sine beta, sorry F two cos beta. वो फोर्स जो सेंटर की तरफ है उसको पॉजिटिव लेना और वो फोर्स जो सेंटर से अवे है उसे नेगेटिव लेना। तो F two cos beta minus F one cos alpha, ये है नेट फोर्स। पता है ये क्या लिखा हुआ है आपके सामने, पहले तो इस बात को समझो। ये है नेट फोर्स टुवर्ड्स सेंटर। इसका एक और नाम होता है, कौन बताएगा? सेंटर की तरफ जो नेट फोर्स होता है उसका क्या नाम होता है? उसका नाम होता है सेंट्रीपिटल फोर्स। सेंट्रीपिटल फोर्स कोई नए तरीके का फोर्स नहीं है भाई। अगर आप ये सोच रहे हैं कि यहां पर मैंने कोई एक नया फोर्स इंट्रोड्यूस कर दिया है, जैसे टेंशन और नॉर्मल फोर्स हुआ करता था, बिल्कुल भी नहीं है। इस बॉडी पे जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं, हो सकता है इसमें से कोई एक फोर्स टेंशन हो, कोई एक फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स हो, कोई एक फोर्स नॉर्मल फोर्स हो। उस बॉडी पे जितने भी नेट फोर्स लग रहे हैं उन नेट फोर्सेस का ये वो रिजल्टेंट है जो सेंटर के टुवर्ड्स। तो जो नेट रिजल्टेंट सेंटर के टुवर्ड्स होता है ना, उसी को हम सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं। पॉइंट ये याद रखना कि वो फोर्स जो सेंटर की तरफ लग रहा है उसे पॉजिटिव लेते हैं और वो फोर्स जो सेंटर से अवे लग रहा है उसे नेगेटिव लेते हैं। This is a net force और ये वैल्यू किसके बराबर होगी? एम इंटू ए सी। और आप ये जानते हैं कि ए सी की वैल्यू क्या होती है? We square by are. कुछ लोगों के दिमाग में ये मिथ होता है कि M V square by R एक नया फोर्स है। मेरे भाई जल्दी से बताना, क्या M V square by R कोई नया फोर्स है क्या? नहीं, नेट फोर्स जो सेंटर की तरफ है, दिस इज अ कॉज और ये उसका इफेक्ट लिखा हुआ है, उसकी value mathematically M V square by R के बराबर होती है। So be careful, M V square by R कोई नया फोर्स नहीं है। आज के बाद हमेशा इस बात को याद रखना, ये गलती नहीं होनी चाहिए। तो देखो ये इक्वेशन हमने लिखी है सेंटर के टुवर्ड्स रेडियल डायरेक्शन में। किस डायरेक्शन में लिखी है भाई? रेडियल डायरेक्शन में। बोलो क्लियर है? ये होगी रेडियल डायरेक्शन में इक्वेशन। <clears throat> बहुत बढ़िया। इसी तरीके से टेंजेंशियल डायरेक्शन में हो सकता है कभी जरूरत पड़े और कभी ऐसा भी हो सकता है जरूरत ना पड़े, क्योंकि अगर यूनिफॉर्म Circular Motion होगा तो टेंजेंशियल डायरेक्शन में नेट फोर्स जीरो होगा। जैसे इस केस में अगर मैं आपसे पूछूँ टेंजेंशियल डायरेक्शन में बताइए नेट फोर्स क्या है, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं F2 का और F1 का दोनों का कंपोनेंट करेंगे। बताइए इक्वेशन क्या लिखेंगे, F2 sine beta plus F1 sine alpha minus F3, this is a net force in the tangential direction. और ये नेट फोर्स पता है किसके बराबर होगा, m इंटू ए टी के बराबर होगा। Net force towards the centre बराबर m इंटू ए टी। ये इक्वेशन हमने टेंजेंशियल डायरेक्शन में लिखी है। इसकी जरूरत कब पड़ेगी, जब मोशन कैसा होगा, नॉन यूनिफॉर्म Circular Motion. फटाफट बताना क्या तुम्हें यहां से फटाफट इक्वेशन लिखना आया कि नहीं आया, बोलो हाँ या ना। क्या तुम्हें इक्वेशन लिखना आ गया? <clears throat> चलिए बहुत बढ़िया। The point is this, now come to the <clears throat> ये देखिए सान्या सिंगल सर क्या आपकी सच में पैकेज इतना है? बहुत कम सोच रहे हो यार, आपकी सोच बहुत कम है, फोकस कर लो बेटा यहाँ पर। <clears throat> हाँ भाई, तो मैं यहाँ पर ये बता रहा था कि जैसे कि मैं आपके सामने एक सिचुएशन देता हूं। अब मेरे को मान लीजिए ये ब्लॉक है और ये इस तरीके से घूम रहा है, ये कोनिकल पेंडुलम का एग्जाम्पल है। अगर मैं आपसे ये कहूं कि इस ब्लॉक का एफबीडी बनाइए तो बताइए फटाफट से इस ब्लॉक का एफबीडी बनाते समय कितने फोर्सेस लगाएंगे। मैं यहां पर कहूंगा दो फोर्स लगेंगे, एक टेंशन फोर्स और एक लगेगा एमजी फोर्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। ये एंगल थीटा और ये लेंथ एल। अब मैंने कहा कि आपको इसके लिए डायनामिक्स में इक्वेशन लिखनी है, तो हमेशा याद रखिएगा सबसे पहला स्टेप ये होता है कि आप जिस बॉडी का एफबीडी बनाने जा रहे हैं वो सिस्टम डिसाइड करिए, वो जिस प्लेन में घूम रहा है वो प्लेन फाइंड आउट करिए। जैसे कि यहां पे अगर मैं आपसे पूछूं कि इस समय ये पार्टिकल जब Circular Motion कर रहा है तो किस प्लेन में घूम रहा है, जल्दी बताइए, क्या ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है? अगर आपको प्लेन पता चल गया तो डेफिनेटली आपको सेंटर पता चल गया, मतलब हम ये कह सकते हैं ये इसके अबाउट घूम रहा है। अगर आपको सेंटर पता है, पार्टिकल पता है, तो आपको रेडियस भी पता चल गया। ध्यान से देखिएगा बेटा, सेंटर ये नहीं होगा, सेंटर ये होगा। और इस केस में अगर मैं रेडियस की बात करूं तो रेडियस ये वाला डिस्टेंस होगा, जो कि आपको देख के समझ आ रहा है, this is L sine theta. Dynamics के प्रॉब्लम में ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि हमें रेडियस का पता होना जरूरी है, और रेडियस तभी पता चलेगा जब आप रिकॉग्नाइज कर पाएंगे कि what is a plane of Circular Motion. अब क्वेश्चन ये है, अच्छा कौन बताएगा कि मुझे टेंशन का कंपोनेंट करना चाहिए एमजी का?
जल्दी बताओ, टेंशन का कंपोनेंट करूं या एमजी का? फटाफट। ये बहुत बड़ा मिथ है, कई बार लोग समझ ही नहीं पाते कि सर आपका मन करता है तो टेंशन का कंपोनेंट करते हैं, आपका मन करता है तो एमजी का कंपोनेंट करते हैं। नहीं नहीं भाई, मैं अपने मन के हिसाब से नहीं करता, हर चीज के पीछे एक लॉजिक है। यहाँ पे अगर आप ऑब्जर्व करें बहुत ध्यान से, तो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि रेडियल डायरेक्शन देखिए, रेडियल डायरेक्शन क्या आपका ये होगा, और ये वाला जो डायरेक्शन आप देख पा रहे हैं ये वो डायरेक्शन है जो इस प्लेन के परपेंडिकुलर है। और हमेशा याद रखना कि जब भी कोई पार्टिकल Circular Motion में घूम रहा होता है तो प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में नेट फोर्स हमेशा जीरो होता है। यहां आप एमजी का कंपोनेंट नहीं करेंगे क्योंकि एमजी ऑलरेडी एक्सिस के अलोंग है। यहां आप कंपोनेंट करेंगे तो टेंशन कंपोनेंट करेंगे, कंपोनेंट उसका करेंगे जो एक्सिस के अलोंग नहीं है। तो आप यहां पर ये कहेंगे कि अगर ये एंगल थीटा तो ये भी एंगल थीटा, और आप बताइए जल्दी से ये वाला कंपोनेंट क्या होगा, टी कॉस थीटा, और ये वाला कंपोनेंट जो सेंटर की तरफ है ये क्या होगा, टी साइन थीटा। बोलो क्लियर है? तो हम यहां पर ये कहेंगे कि टी का कॉस थीटा कंपोनेंट ऊपर वाला फोर्स बराबर होगा नीचे वाला फोर्स। बोलो समझ आया कि नहीं आया? क्योंकि प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में नेट फोर्स जीरो करना है और सेंटर की तरफ सिर्फ एक ही फोर्स लग रहा है जो कि इस समय टी साइन थीटा है। बेटा इस टी साइन थीटा को टेंशन का वो कंपोनेंट जो सेंटर की तरफ है इसी का नाम है सेंट्रिपिटल फोर्स। और ये टी साइन थीटा की वैल्यू पता है किसके बराबर होगी? ये बराबर होगी M V square by R. Now these two equations, I hope कि आप इन दो इक्वेशंस को सॉल्व करके अपने आंसर्स तक पहुंच सकते हैं। बोलो समझ आया? अगर मैं यहां पर इसको बोलता हूं बेटा इक्वेशन नंबर वन और इसको बोलता हूं equation number two, second equation में से पहली इक्वेशन को अगर आप डिवाइड करेंगे तो आप लिखेंगे sine theta divided by cos theta बराबर V square upon R G. तो यहां से वी स्क्वायर की वैल्यू आती है आर जी टेन थीटा। बोलो समझ आया कि नहीं? वी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आती है, आर जी टेन थीटा, और आप चाहें तो आर की वैल्यू यहाँ पुट कर सकते हैं, मतलब मैं यहाँ पे वी की वैल्यू लिख सकता हूँ square root of R G tan theta. कितने भाई लोगों को समझ में आया कि मैंने टेंशन का कंपोनेंट क्यों किया है? क्या सभी को क्लियर है? <clears throat> यहां पर कुमार अनुप पूछ रहे हैं कि सर एमजी का क्यों नहीं किया। बेटा थोड़ी देर पहले मैं आपको यही बता रहा था इस वाले पेज पर कि हम जब एक्सिस सेलेक्ट करते हैं तो एक्सिस में एक रेडियल एक्सिस लेते हैं और रेडियल एक्सिस इस समय ये है और एक एक्सिस ये ली है, तो आप देख पा रहे हैं एमजी तो ऑलरेडी इस एक्सिस के अलोंग है ना, तो कंपोनेंट उसका करते हैं जो एक्सिस के अलोंग नहीं होता। तो यही बात यहां पे लिखी हुई है। देखिएगा यहां पे कुछ बेसिक स्टेप्स लिखे हुए हैं। अगर ये basic steps of dynamics of circular motion के अगर आपने याद रखे तो आप Circular Motion के डायनामिक्स के किसी भी सवाल को अप्रोच कर सकते हैं। सबसे पहला स्टेप देखिए क्या लिखा हुआ है, डिफाइन द सिस्टम। क्या लिखा हुआ है? डिफाइन द सिस्टम। सिस्टम पता चल गया। Recognize the plane of the motion, center and the radius of a circle. This is the most important thing. भैया पता होना चाहिए। और उसके बाद एफबीडी बनाइए और एक्सिस सेलेक्ट करते समय देखिए एक एक्सिस रेडियल डायरेक्शन में, एक टेंजेंशियल और एक लेनी है normal to the plane of motion.
डन, क्लियर है? चलिए आगे बढ़ता हूं, देखिएगा भाई। <clears throat> मेरे एक और सवाल, मान लीजिए मैं यहां पे आपके सामने ये सिचुएशन देता हूं और ये ऐसे घूम रहा है, ठीक, ये समय एंगल थीटा है। बताइए इस समय क्या इक्वेशंस लिखने वाले हैं। पहले तो ये बताइए कि इस गिवन बॉडी के ऊपर कितने फोर्सेस लग रहे हैं, how many number of forces on the given particle. जल्दी बताइए फटाफट, क्विक, कितने नंबर ऑफ फोर्सेस यहां पे लग रहे हैं? एक, दो या तीन? कितने लोग कहते हैं कि दो फोर्स लग रहे हैं? Yes, how many of you, just type two. जितने नंबर ऑफ फोर्सेस लग रहे हैं उतना नंबर टाइप कर दीजिए भाई चैट में। रोहित चौधरी कहते हैं दो, आदित्य कह रहा है दो, कुशल बंसल कह रहे हैं दो, किसी को ऐसा भी लग रहा है क्या तीन लग रहे हैं? सिर्फ दो ही फोर्सेस लग रहे हैं। ये तीन वाले भैया कौन है भाई? विभू विक्रम कह रहे हैं तीन लग रहे हैं। भाई सभी लोग बता रहे हैं दो ही फोर्सेस लग रहे हैं। बिल्कुल आप लोगों के कॉन्सेप्ट काफी सही लग रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया यार, मजा आ गया। दो ही फोर्स हैं बेटा, टेंशन और एमजी। ये तो नहीं सोच रहे एमवी स्क्वायर बाय आर लगेगा। अबे एमवी स्क्वायर बाय आर कोई फोर्स नहीं होता। अच्छा एक बात बताओ, इस समय क्या ये ऐसे घूम रहा है? क्या ये प्लेन है? ये कौन सा प्लेन है, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल? क्या ये वर्टिकल प्लेन है? अगर ये वर्टिकल प्लेन में घूम रहा है, जल्दी से बताना, ये जिस सर्कल में घूम रहा है उस सर्कल का सेंटर कहां पर है? उस सर्कल का सेंटर यहां पर है या यहां पर है? यहां पर है। और अगर सर्कल का सेंटर यहां पर है तो जरा ऑब्जर्व करिएगा यहां पर, क्या आप ये कहेंगे कि, कि आपकी एक एक्सिस ये होगी? इसे बोलेंगे radial axis. Always select one of the axis in a radial direction. और अगली एक्सिस यहां पे जो आप सेलेक्ट करेंगे वो बताइए क्या लेंगे? Your next axis will be in this direction. और ये एक्सिस आपकी होगी कौन सी बताओ जल्दी बोलो भाई, टेंजेंशियल। मेरे भाइयों जल्दी बताइएगा, क्या इस बार आप टेंशन का कंपोनेंट करेंगे या एमजी का कंपोनेंट करेंगे? सोच समझ के बोलिएगा जल्दी से फटाफट। क्या आपको दिखाई दे रहा है टेंशन ऑलरेडी रेडियल डायरेक्शन में लग रहा है, और जो ऑलरेडी एक्सिस के अलोंग लग रहा है उसका कंपोनेंट नहीं करते, तो बताइए टेंशन या एमजी? यहां पर आप कंपोनेंट करेंगे एमजी का। देखिए अगर ये एंगल थीटा तो ये एंगल भी थीटा, और यहां पर एमजी का ये वाला कंपोनेंट क्या होगा, एमजी कॉस थीटा, बहुत बढ़िया। और ये वाला कंपोनेंट क्या होगा, एमजी साइन थीटा। बताइए नेट फोर्स सेंटर की तरफ क्या है? जो फोर्स टुवर्ड्स द सेंटर है उसको पॉजिटिव लेते हैं, और जो फोर्स अवे लगता है उसे हम नेगेटिव लेते हैं। तो यहां पर जब मैं पूछूं नेट फोर्स सेंटर की तरफ क्या है, तो आप क्या लिखेंगे, tension minus M G cos theta. This is the net force towards the centre. क्या सभी लोग सहमत हैं? क्या मेरे भाई बंधुओं, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? कहीं आपको जो कंफ्यूजन पहले था कि सर आप अपने मन से किसी भी फोर्स का कंपोनेंट कर देते हैं, क्या वो लॉजिक समझ में आया? पिछले वाले सवाल में मैंने क्यों ऐसा किया था कि टेंशन का कंपोनेंट किया था, और इस सवाल में मैंने ऐसा क्यों किया कि एमजी का कंपोनेंट किया? बोलो क्लियर है?
बोलो बोलो फटाफट, बहुत बढ़िया। Net force toward the centre ये है और ये बराबर हम लिखेंगे m इंटू ए सी और ए सी की value v square by r. What is r? Centre अगर ये है तो ये लेंथ है और यही लेंथ है तो यही तो रेडियस है ना भाई। पहली इक्वेशन बोलो क्लियर है? पहली इक्वेशन क्या सभी को क्लियर है? बिल्कुल फंडामेंटल तरीके से क्लियर हो चुकी है। वर्टिकल Circular Motion में इस इक्वेशन को हम कई बार यूज करते रहते हैं। क्या इस बार टेंजेंशियल डायरेक्शन में भी इक्वेशन बनेगी क्या? यस बिल्कुल बनेगी, क्योंकि mg के आपने दो कंपोनेंट किए, एक कॉस थीटा और एक साइन थीटा। जो साइन थीटा वाला कंपोनेंट है क्या वो टेंजेंशियल डायरेक्शन में है? तो इसका मतलब इस समय ये वाला जो मोशन आप देख पा रहे हैं ये एक यूनिफॉर्म Circular Motion होगा या फिर नॉन यूनिफॉर्म Circular Motion होगा। जल्दी हाँ या ना में जवाब दीजिए, यूनिफॉर्म या नॉन यूनिफॉर्म? यूनिफॉर्म जो लोग कह रहे हैं वो वन टाइप करिएगा और नॉन यूनिफॉर्म जो लोग कह रहे हैं वो टू टाइप करिएगा। फटाफट से बताइए, ये जो मोशन है जनाब ये नॉन यूनिफॉर्म Circular Motion होगा। कैसा मोशन होगा? क्या बोला मैंने? नॉन यूनिफॉर्म। कौन एक्सप्लेन करेगा? एनी वन ऑफ यू जो मुझे बता सकता है कि मैंने यहां पर नॉन यूनिफॉर्म Circular Motion क्यों बोला। मैंने यहां पर नॉन यूनिफॉर्म इसलिए बोला क्योंकि जरा ऑब्जर्व करिएगा, टेंजेंशियल डायरेक्शन में mg sin theta को कैंसिल आउट करने के लिए कोई भी नहीं है और जो mg sin theta force लग रहा है क्या वो टेंजेंशियल डायरेक्शन में है? तो मैं यहां पर टेंजेंशियल डायरेक्शन में इक्वेशन लिखूंगा mg sin theta and that should be equal to m into at and this is the second equation. मतलब इस समय पार्टिकल के पास रेडियल एक्सेलरेशन भी होगा और साथ ही साथ यहां पे आप ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे कि उसके पास टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी होगा। अगर सवाल में यह पूछ लिया जाए कि ये बताइए कि इस समय पार्टिकल का नेट एक्सेलरेशन क्या होगा, तो जनाब नेट एक्सेलरेशन पता है कैसे लिखूंगा, एसी का स्क्वायर प्लस एटी का स्क्वायर। बोलो क्लियर है? बोलो कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? बहुत बढ़िया, माहौल set, all of you are ready, great. तो एक बात बताइएगा, आपको दिख रहा है एसी इस डायरेक्शन में है और एटी इस डायरेक्शन में है, तो इन दोनों का रिजल्टेंट इधर कहीं आएगा, क्या वो आपको नेट एक्सेलरेशन दे देगा? क्या वो आपको आज के बाद नेट एक्सेलरेशन देगा या नहीं? तो आज के बाद कोई भी क्वेश्चन आ जाए क्या फटाफट इक्वेशन लिख पाएंगे? कोई भी क्वेश्चन आ जाए क्या फटाफट इक्वेशन लिख पाएंगे क्या? ओके नाइस, चलिए कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं भाई, अभी पता चल जाएगा कि आपके कॉन्सेप्ट्स कितने क्लियर हो चुके हैं। जेईई मेंस 2020 का ये सवाल, जेईई मेंस 2020 का ये सवाल देखिए, मुझे बताइए इसका आंसर क्या आ रहा है। क्या आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा है? जस्ट टेक योर टाइम, समय आपका शुरू, आप लीजिए दो मिनट भाई, पहला सवाल है इसलिए ज्यादा समय दे रहा हूं, प्लीज टेक योर टाइम और आंसर बताइए क्या आ रहा है। हाँ जी भाई, हाँ जी बोलिए।
सागर पूछ रहे हैं सर कितनी देर चलेगा, अभी तो सफर शुरू किया है। आंसर बताइए, answer, what will be your answer? Yes yes, चलिए मुझे लगता है कि मैं भी आपके साथ सॉल्व करना स्टार्ट कर देता हूं। मैं आपको क्वेश्चन पहले एक्सप्लेन कर देता हूं कि क्वेश्चन क्या है। एक पार्टिकल है जो एक स्प्रिंग से कनेक्टेड है, स्प्रिंग की नेचुरल लेंथ आपको एल दी हुई है। अब इस पार्टिकल को यूं घुमाना शुरू कर दिया। जब आप पार्टिकल को घुमाना स्टार्ट करेंगे तो शायद आपको ये बात समझ में आ रही होगी कि जो स्प्रिंग है उसकी लेंथ चेंज होने लग जाएगी। मतलब मेरे सामने ये सिचुएशन कुछ ऐसा होगा, देखिएगा कि ये रहा पार्टिकल जिसका मास m है और ये रहा सेंटर, और ये पार्टिकल इस तरीके से घूम रहा है। अगर मैं आपसे पूछूं इसका रेडियस क्या होगा, तो इसका रेडियस आप L नहीं कह सकते, क्योंकि जब हमने इसे घुमाना शुरू किया तो इस स्प्रिंग में एक x का इलोंगेशन भी तो आ गया, तो यहाँ पे जो रेडियस है उसे हम बोलेंगे L प्लस एक्स। और अगर मैं आपसे पूछूं कि इस पे फोर्स बताइए, तो आप ये कहेंगे कि इस डायरेक्शन में जो फोर्स है वो है के एक्स। क्या सेंटर की तरफ सिर्फ के एक्स फोर्स लग रहा है? तो देखिए सवाल खत्म हो चुका है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कई सारे लोग जवाब भी दे चुके हैं, समय भी समाप्त हो चुका है। बहुत बढ़िया शिवांगी, मनीष कुमार, आंसर लोगों का दो आ रहा है भाई, आंसर दो आ रहा है, ग्रेट ग्रेट। तो बताइएगा यहां पर मैं ये लिख सकता हूं सेंटर की तरफ जो फोर्स है दैट इज के एक्स, और ये बराबर आप क्या लिखेंगे m omega square into R. और बेटा जल्दी बताओ आर की वैल्यू क्या लिखोगे, एल या एल प्लस एक्स? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार, एल प्लस एक्स, लेंथ जो है वो टोटल एल प्लस एक्स होगा। तो यहां पर के x minus m omega square into x बराबर मैं लिखूंगा m omega square into L. तो यहां से एक्स की वैल्यू आएगी m omega square L divided by k minus m omega square. क्या देखिए फटाफट कौन सा ऑप्शन आपका मैच कर रहा है, एम ओमेगा स्क्वायर एल। क्या सभी का टू आ रहा था क्या? बहुत बढ़िया, <clears throat> नाइस, वंडरफुल। क्या अगले सवाल की तरफ बढ़ा जाए? तैयार हैं अगले सवाल के लिए? चलिए come to the next question. अगला सवाल आपके सामने यहाँ स्क्रीन पे आ चुका है, please try to solve it. समय शुरू। इस बार आपको मात्र मिलेगा एक minute. You have only one minute for this given question. Please start हो जाइए भाई, समय आपका शुरू हो चुका है। बताइए आपका आंसर क्या आएगा।
हाँ भाई, आदित्य वर्णवाल, श्रुति शर्मा, रोहित चौधरी, बेटा जवाब दो, जवाब। यहाँ चैट में टाइम पास मत करो। अनुभव बेटा यहाँ टाइम पास मत करो अपना, ठीक है। <clears throat> बताइए सर, मैं स्टूडियो के बाहर खड़ा हूं, तो बाहर ही खड़े रहो भाई, स्टूडियो में अलाउड नहीं है। टू बताया जा रहा है बेटा, सोच लो आराम से, हर बार आंसर टू नहीं आता है। Last only four, three, two, one, time's up. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। इस प्रोफाइल के क्वेश्चन जेईई मेंस लगातार दो से तीन बार पूछ चुका है। मुझे बहुत ही आसान क्वेश्चन लगते हैं, लेकिन मैंने देखा है generally most of the students को यहाँ पे दिक्कत आती है। क्वेश्चन पढ़िएगा, यहाँ बोला गया है a fictitious force is inversely proportional to R cube. Question में क्लियरली मेंशन है बेटा यूनिफॉर्म स्पीड है। अगर स्पीड यूनिफॉर्म है तो इसका मतलब ये तो समझ आ चुका है कि पार्टिकल के पास सिर्फ और सिर्फ सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन ही होगा। तो ये जो भी नेट फोर्स लग रहा है ये सेंटर की तरफ लग रहा होगा। एक बात बताइएगा, क्या मैं यहां पर ये बोल सकता हूं नेट फोर्स बराबर के कोई कांस्टेंट अपॉन आर क्यूब? बोलिए, ऐसा मैंने क्यों लिखा? क्योंकि क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन है कि force is inversely proportional to this, this is a force, और ये बराबर आप किसके लिखेंगे? एम, सुनिएगा ध्यान से, ओमेगा स्क्वायर इंटू आर। अब आपको लग रहा होगा कि सर आपने एम ओमेगा स्क्वायर आर क्यों लिखा, क्योंकि बेटा यहाँ पे टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन की बात की गई है और टाइम पीरियड का मतलब होता है पूरा एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने में जो समय लगा। तो आप समझ पा रहे होंगे कि टाइम पीरियड होता है टू पाई बाय ओमेगा। तो यहाँ पर अगर मैं ओमेगा की वैल्यू पुट कर दूं तो काम चल जाएगा। तो यहां से जरा ऑब्जर्व करिएगा, ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आपके सामने क्या आ रही है। ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आएगी के divided by M multiplied by R की पावर फोर। यहां से अगर आप ऑब्जर्व करें तो बेटा ओमेगा की वैल्यू आती है one upon R square into square root of K by M. और इस ओमेगा की वैल्यू को यहां पे आपको पुट करना है। तो बताइए टाइम पीरियड जब लिखेंगे टू पाई अपॉन ओमेगा, और ओमेगा की वैल्यू पुट करिए, बताइए क्या आया, M by K multiplied by R square. Answer will be one. First answer आ रहा है भाई, कितने लोगों का आया? सीतू कुमार, पैरासाइट, राघव गोयल, भाई इतने लोगों का आंसर आ रहा है। T is proportional to R square आ रहा है। चेक कर लीजिए भाई, answer will be the one. कितना आसान सवाल है, ऐसे सवाल कई बार पूछे गए हैं। मुझे उम्मीद है कि आज के बाद ऐसे सवाल मेंस लेवल के आपके सामने आएँगे तो आप फोड़ के आ पाएँगे। बोलो क्लियर, डन। अगले सवाल की तरफ बढ़े, बढ़ते जाइए बढ़ते जाइए भाई। <clears throat> बहुत ही शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, बताइए। Yes yes, next question, your time starts now. रुकना नहीं है, सफर में आगे बढ़ना है भाई। क्वेश्चन प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, सिर्फ थ्योरी पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होगा। बताइए, क्वेश्चन पढ़िए फटाफट। यस, टाइम अप, घंटी बज चुकी है भाई, टाइम अप। ये क्वेश्चन मुझे काफी ज्यादा पसंद है और उसके पसंद के पीछे मेन रीजन है कि most of the student question पढ़ करके यही नहीं समझ पाते कि हमें क्या गिवन है। क्या आपके साथ भी बिल्कुल ये सेम चैलेंज आ रहा है क्या? क्या आप भी पढ़ करके नहीं समझ पा रहे हैं कि क्या हो रहा है? देखिए सिचुएशन को समझने का कोशिश करिए। यहाँ पे एक कार है, क्वेश्चन में क्लियरली एक बात मेंशन है कि car is moving with speed v, मतलब इतना तो तय है कि यूनिफॉर्म Circular Motion हो रहा है। लेकिन जब ये कार घूम रहा है तो यहाँ पर अगर मैं इस कार का एफबीडी बनाऊं भाई, तो यहाँ से नॉर्मल लगेगा, नीचे एमजी लगेगा, लेकिन साथ ही साथ क्वेश्चन में जैसा कि आप ऑब्जर्व करें यहाँ लिखा है magnitude of a negative lift. Negative lift का मतलब समझे, लिफ्ट का मतलब होता है ऊपर की तरफ, और नेगेटिव लिफ्ट का मतलब है कि यहाँ पे एरोडायनामिक्स की वजह से, जैसे जो रेसिंग कार्स होती हैं उनकी एरोडायनामिक ऐसी होती है कि जब वो बहुत तेज चलती हैं तो एयर की वजह से उनके ऊपर फोर्स ऊपर नहीं लगता, नीचे लगता है। तो उस एरोडायनामिक की वजह से हम ये कह सकते हैं ये फोर्स नीचे की तरफ लग रहा होगा। तो अगर आपसे यहाँ पे कोई पूछे नॉर्मल की वैल्यू में क्या चेंज आएगा, तो भैया एरोडायनामिक इस तरीके से डिजाइन की जाती है कि नॉर्मल बढ़ जाए, नहीं तो पता चलेगी फॉर्मूला रेसिंग कार की स्पीड बढ़ी और ये जो लिफ्ट है वो ऊपर की तरफ है, और पता चले कि आपकी फॉर्मूला कार प्लेन बन के हवा में ही आ गई।
तो आ-, इसलिए आपने देखा होगा कि वो जो कार्स होती है वो कार की आगे वाली सरफेस को फ्लैट रखा जाता है, जिससे कि एरोडायनामिक फोर्स उस पर नीचे की तरफ लगे। क्वेश्चन पे वापस लौटते हैं। नॉर्मल की value can I say that कि एमजी और एफएल का रिजल्टेंट होगा। और जब ये कार घूम रहा है तो आपको ये बात समझनी होगी यूनिफॉर्म Circular Motion है, और इस प्लेन में अगर आप ऑब्जर्व करें तो प्लेन में सिर्फ और सिर्फ एक ही फोर्स है, दैट इज फ्रिक्शन। और बताओ फ्रिक्शन किधर लगेगा? ये फ्रिक्शन लगेगा बेटा सेंटर के टुवर्ड्स। किधर लगेगा? सेंटर के टुवर्ड्स। मतलब हम ये कह सकते हैं कि फ्रिक्शन इधर लग रहा होगा और उस फ्रिक्शन की वैल्यू होगी म्यू एस इंटू नॉर्मल। तो यहां पर जो फोर्स सेंटर के तरफ लग रहा है उसकी वैल्यू को चुपचाप से आपको किसके बराबर करना होगा, M V square by R के। यहां पे स्पेस कम है, मैं अगले पेज पे लिख देता हूं। मैं लिखूंगा सेंटर की तरफ ये फोर्स होगा और ये फोर्स होगा एम इंटू ए सी, और ए सी की वैल्यू क्या लिखेंगे, V square by R. Mu S multiplied by normal force, normal force की वैल्यू क्या होगी बेटे, M G plus F L, और ये बराबर आप क्या करेंगे, M V square by R. Question पढ़ लीजिए। क्वेश्चन में जैसा कि आपको क्लियरली देख करके समझ भी आ रहा होगा कि आपसे यहाँ पे मैग्नीट्यूड ऑफ नेगेटिव लिफ्ट पूछा गया है, मतलब they are asking you F L. तो यहां से अगर हम सिंप्लीफाई करें तो म्यू इंटू एफ एल की वैल्यू को मैं लिखूंगा M V square by R minus mu M G, और यहां से म्यू को डिवाइड कर दें तो एफ एल की वैल्यू क्या आ रही है, M V square by R into mu minus of M G. Check करिए कौन सा ऑप्शन आपका मैच कर रहा है, जल्दी फटाफट। कोई ऑप्शन है क्या? एम को अगर कॉमन बाहर निकालना है तो मेरे हिसाब से two will be the correct answer, two will be the correct answer. क्या आपका आंसर यही आ रहा है? बहुत ही आसान सवाल, लेकिन क्वेश्चन की लैंग्वेज इस तरीके से डिजाइन की गई है कि कई बार आसान क्वेश्चन भी हमारे लिए डिफिकल्ट हो जाते हैं। चलिए चूरन सवाल, अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे, तैयार रहिएगा। अगला सवाल आपके सामने यहाँ स्क्रीन पर बहुत ही आसान सवाल है। Just take your 30 seconds only, आपको 30 सेकंड से ज्यादा का समय नहीं मिलेगा। जेईई मेंस 2022 में ये सवाल आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन पढ़िए, स्मूथ वर्टिकल वॉल, यहां पे ये ऐसे सर्कल में घूम रहा है और साफ-साफ बोला है with a speed of v, इसका स्पीड कांस्टेंट है। Which of the following curve represent the correct relation between the normal reaction on the block by the ball? ये बहुत इंपॉर्टेंट। मुझे याद है कि जब ये क्वेश्चन आया था तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट इस क्वेश्चन को गलत करके आए थे, क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट ने यहां पर आंसर पता है कौन सा टिक किया था, थर्ड। क्या लगता है आपको? बोलो भाई, क्या third answer will be the correct? बोलो क्या लग रहा है तुम्हें, क्या थर्ड करेक्ट होगा? देखो यहां दो तरीके के नॉर्मल फोर्स लग रहे होंगे, पहले इस बात को समझो। जब आप इस ब्लॉक का एफबीडी बनाएंगे तो इस ब्लॉक पे एक नॉर्मल फोर्स ग्राउंड सरफेस लगाएगा, मानते हो, और साथ ही साथ एक नॉर्मल फोर्स साइड वाली वॉल्स भी लगाएंगी। तो यहां क्वेश्चन में देखो कि वो जिस नॉर्मल फोर्स की बात कर रहे हैं, मुझे जल्दी से बताना, ये जिस नॉर्मल फोर्स की बात कर रहे हैं ये नॉर्मल फोर्स कहां से लग रहा है? ये नॉर्मल फोर्स बेटा वॉल से लग रहा है।
डन, बोलो क्लियर है? तो देखना जरा, जब मैं इसका एफबीडी बनाता हूं तो मुझे समझ में आता है कि एक नॉर्मल ग्राउंड से लगता है, इसको N1 बोला, और एक नॉर्मल यहां साइड वॉल से लगता है, उसको N2 बोला, और नीचे की तरफ लगेगा mg। तो हमसे यहाँ N2 की बात की गई है, और अगर ये सर्कल में घूम रहा है तो मेरे को एक बात बहुत क्लियरली समझ में आ रही है कि इसका जो एक्सेलरेशन है दैट इज सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन, और वो एक्सेलरेशन कहाँ होगा, टुवर्ड्स द सेंटर। आप जल्दी से बताइएगा कि N2 की वैल्यू क्या लिखेंगे। N2 will be is equal to M V square by R. मानते हो? किस तरीके का ग्राफ है? N2 को y एक्सिस पे प्लॉट किया है और वेलोसिटी को x एक्सिस पे प्लॉट किया है। आप ऑब्जर्व करिएगा, ये जो N2 है ये आपके लिए y है, और यहां पर ये जो वेलोसिटी दिखाई दे रही है ये आपके लिए x है। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है y बराबर के एक्स स्क्वायर। क्या पैराबोलिक कर्व है? बताइए, क्या आपका आंसर वन आ रहा था क्या? N is proportional to v square, तो बेटा आंसर वन होगा, वन। अगर आप ये सोच रहे हैं ये अच्छा थ्री वाला कब करेक्ट होता? अगर वो ग्राफ किसका पूछते, normal by the ground surface, कि जो ग्राउंड सरफेस ने नॉर्मल लगाया उसका ग्राफ अगर आपको ड्रॉ करना होता, then you will tick the third option. बोलो डन, बहुत बढ़िया। Now move to the next question. <clears throat> आ जाइए भाई, अगले सवाल पे आ जाइए। देखिएगा अगला सवाल क्या है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है आपके सामने, ट्राई करिए इस क्वेश्चन को फटाफट। कोटा मेमोरीज, बेटा आंसर बताइए, मेमोरीज। सर साइड वाला समझा नहीं, स्टैटिक फ्रिक्शन कहाँ लग रहा है भाई? फ्रिक्शन तो यहाँ है ही नहीं। अच्छा उस केस में पूछ रहे हो, कार वाले केस में। हाँ आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व करिए जब तक एक इंफॉर्मेशन पूछेंगे। देखिए जब कार किसी सरफेस पे चल रही होती है तो कार के टायर रोल करते हैं, और कार के टायर जब रोल करते हैं तो रोलिंग मोशन का मतलब होता है कि पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट में रिलेटिव स्लिपिंग नहीं है, और अगर रिलेटिव स्लिपिंग नहीं हो रही तो याद रखिएगा उस केस में काइनेटिक नहीं लगता, स्टैटिक लगता है। और स्टैटिक फ्रिक्शन एक वेरिएबल फोर्स है जिसकी वैल्यू जीरो से म्यू एन के बीच में कुछ भी हो सकती है। लेकिन अगर वहां पे बोला जाए कि फ्रिक्शन मैक्सिमम लग रहा है तो उसकी वैल्यू हम म्यू एस इंटू एन लगाते हैं। जब दो सरफेस में स्लिपिंग होती है ना तब काइनेटिक फ्रिक्शन लगता है। तो हमेशा याद रखिएगा, कभी भी अगर कोई कार रोल कर रहा है सरफेस पर या आप नॉर्मली वॉक करते हुए आगे जा रहे हैं और अगर आपके सरफेस पर मतलब आपके फुट पर या कार के टायर पर फ्रिक्शन लगेगा तो वो स्टैटिक होगा ना कि काइनेटिक होगा।
आंसर फोर बताया जा रहा है भाई, आंसर फोर बताया जा रहा है। लेट्स सी, देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन में जैसा कि बोला गया है कि एक कार जो है वो इस तरीके से सर्कुलर ट्रैक पे घूम रहा है। सर्कुलर ट्रैक पे घूमते में क्या हुआ कि ये रहा ट्रॉली और यहां पर ये इस तरीके का सिचुएशन आप देख पा रहे होंगे, ठीक। ट्रैक जिस रेडियस में घूम रहा है वो आपको 40 मीटर दिया गया है। Bob is suspended from the roof of a car by a massless string. Okay nice. Constant speed से घूम रहा है, मतलब ये जो है ये इस तरीके से घूम रहा है भाई, ऐसे हॉरिजॉन्टल में आप समझना चाहें तो ऐसे समझ सकते हैं। ये कार का बैक व्यू है और ये कार इस ट्रैक पे इस तरीके से चल रही है। मेरे भाइयों एक बात बताइएगा, अगर ये एंगल थीटा है, यहाँ टेंशन, नीचे है एमजी, ये किस रेडियस में घूम रहा है? 40 मीटर। मैं यहां पर एक बात कह सकता हूं, क्या ये आपके सामने सिचुएशन बिल्कुल वैसी आ चुकी है जैसे कि आपने कोनिकल पेंडुलम वाली देखी थी? टेंशन का कॉस थीटा कंपोनेंट एमजी को बैलेंस करेगा और टेंशन का जो साइन थीटा कंपोनेंट है क्या वो उसको एक्सेलरेट करेगा? तो यहां पर अपन ये कह सकते हैं कि टी का कॉस थीटा कंपोनेंट एमजी के बराबर होगा और टी का जो साइन थीटा कंपोनेंट है वो बराबर आप क्या लिखेंगे, जल्दी से बताइए। क्या यहाँ पे आपको स्पीड दी हुई है? यस, आपको स्पीड दी हुई है, तो आप इस टर्म को लिख सकते हैं M V square by R. ये है बेटा फर्स्ट इक्वेशन और ये है सेकंड इक्वेशन। क्या ये सभी को इक्वेशन समझ में आ गई? It is similar to the conical pendulum. बोलिए क्लियर? डिवाइड कर दीजिए। टेन थीटा की वैल्यू कितनी आ रही है? टेन थीटा की वैल्यू बेटा V square upon R G आ रही है। वी का वैल्यू हमें पता है ट्वेंटी है, ट्वेंटी का square, this is twenty into twenty divided by R into G, और आर का वैल्यू है फोर्टी और जी का वैल्यू है टेन। अरे वाह, ये टेन थीटा की वैल्यू वन आ रही है और टेन थीटा वन का मतलब theta is forty five degree, theta is forty five degree. क्या आंसर आपका फोर है? यस टेल मी, क्या आंसर आपका फोर है? बहुत बढ़िया, ये लीजिए भाई क्वेश्चन खत्म। बहुत ही आसान, कितने आसान सवाल आपके सामने देखिए। जेईई मेंस में डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आपसे हैं। Just draw the FBD, write down the equation, you will get the answer. बोलो क्लियर है? बहुत बढ़िया। अब मैं आता हूं यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पीछे हमारे रह गए थे, मैंने कहा था कि वक्त आने पे मैं बताऊंगा आपको दोबारा से। वो क्वेश्चन थोड़ा सा टॉप आगे के टॉपिक्स के आगे थे, जैसे कि इस क्वेश्चन पे आते हैं वापस लौट करके। जेईई मेंस 2021 में ये सवाल आपसे पूछा गया, मैं चाहूंगा कि आप लोग खुद इसका आंसर निकालें और मुझे बताएं कि आपका आंसर क्या आ रहा है। यस ट्राई करिए भाई। कुमार अनुप, आपके अगर जो भी डाउट्स हैं वो डाउट आप साथ ही साथ पैरेलली पूछते जाइएगा। देखिए बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, the particle move in a horizontal circle. भैया जैसे ही हॉरिजॉन्टल पढ़ो क्या दिमाग में तुरंत कोनिकल पेंडुलम की इमेज आ जाएगी? यहां पर एक पार्टिकल कोनिकल पेंडुलम जैसा है भाई सिचुएशन, देखिएगा इस तरीके से घूम रहा है लाइक दिस, और ये भी बताया कि किस रेडियस में घूम रहा है। भाई आपको बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन दे दी, आपको उसने थीटा बता दिया। मुझे लगता है कि फटाफट आप बहुत आसानी से अपने आंसर तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि सिचुएशन जरा ऑब्जर्व करेगा। अगर ये एंगल थीटा है, ये लेंथ एल है, तो अभी थोड़ी देर पहले बात करी थी ये रेडियस आर है, और आप जानते हैं आर की वैल्यू क्या लिखेंगे, एल साइन थीटा। लेकिन आर की वैल्यू उन्होंने खुद बता दी है, आर की वैल्यू है बेटा L by root two, R is L by root two and this should be equal to L sin theta. यहां से L से L cancel out, बेटा sin theta की वैल्यू बताओ क्या आ रही है, sin theta is one by root two. इसका मतलब क्या हुआ कि थीटा की वैल्यू 45 डिग्री। बोलो क्लियर? लेकिन हमसे थीटा नहीं पूछा है, समझ रहे हो, इस बार स्पीड पूछी गई है। क्या पूछी गई है? स्पीड। तो आप क्या बोलोगे इस बार? आप कहोगे कि यार टेंशन का वो कंपोनेंट, देखो ये टी, ये आपको दिख रहा है 45 डिग्री, नीचे लगेगा mg। बताओ इक्वेशन क्या लिखोगे? टी का वो कंपोनेंट जो सेंटर की तरफ है, that is what, T cos या साइन, टी साइन 45, और ये बराबर आप किसके करेंगे, m v square by R के। और उसी तरीके से टी कॉस 45 की वैल्यू आप किसके बराबर करेंगे, एम जी। एंगल 45 है तो साफ साफ सी बात है साइन 45 और कॉस 45 की वैल्यू बताना फटाफट से। यहां पे जब आपने कॉस लिखा है तो यहां पे जो 45 है ये दोनों बराबर है, क्या मैं m v square by R को एम जी के बराबर कर दूं? अगर ये दोनों वैल्यूज को आप बराबर कर दें तो देख के समझ आ रहा होगा कि एम वी स्क्वायर बटे आर ये वैल्यू बेटा एम जी के बराबर, एम से एम कैंसिल आउट हुआ, बताओ फटाफट क्या आ रहा है, क्या वी स्क्वायर की वैल्यू आर जी के बराबर आ रही है, आर इंटू जी के बराबर आ रही है? बोलो बोलो भाई, आर इंटू जी के बराबर आ रही है। तो यहां से v की वैल्यू क्या आ रही है, square root of R G. कौन सा ऑप्शन है जो मैच कर रहा है? This is the first option, this is the first option. बोलो क्लियर? सत्य प्रकाश बेटा यहाँ टाइम पास मत करो, है ना, <clears throat> जाकर के पढ़ाई करो, नहीं करनी तो यहाँ डिस्टरबेंस क्यों कर रहे हो? बहुत देर हो गई तुम्हें टाइम पास करते हुए, क्या मतलब है? यहाँ ये सब डिस्कशन करने थोड़ा ना आए हैं, यहाँ पढ़ने आए हैं, तो जो लोग पढ़ रहे हैं उनको पढ़ने दो, तुम्हें नहीं पढ़ना मत पढ़ो, कुछ और करो जा करके, कहीं ऐसी जगह अपनी एनर्जी लगाओ जहां तुम्हें एंटरटेनमेंट तो मिले। यहाँ तुम्हारे मैसेज कोई पढ़ भी नहीं रहा, इतनी देर से इग्नोर कर रहा है, फिर भी लगातार भाई अपना मैसेज किए जा रहा है।
<clears throat> इसे पहले ब्लॉक कर देते हैं। सर लास्ट क्वेश्चन में कोनिकल पेंडुलम जो था उसका रेडियस जो बनाए थे, बेटा ईशान मैंने एकदम सही बनाया था। हम जब रेडियस लेते हैं तो रेडियस वो वाला लेते हैं जिस रेडियस में वो घूम रहा होता है, और रेडियस का मतलब होता है हमें सेंटर से उस पॉइंट का डिस्टेंस लेना होगा, तो वो डिस्टेंस बिल्कुल एग्जैक्टली सही था क्योंकि वही डिस्टेंस हमें गिवन था। ठीक है, हो सकता है तुम क्वेश्चन नहीं समझ पाए हो। यहाँ पे मैं एक क्वेश्चन और यहाँ पे डिस्कस करूंगा, ये वाला क्वेश्चन जरा देखिएगा ध्यान से। ये क्वेश्चन आपको याद होगा शुरुआत में आया था, लेकिन ये डायनामिक्स का क्वेश्चन था तो मैंने कहा था इसको होल्ड करेंगे, बाद में दोबारा सॉल्व करेंगे। यहाँ पर यस आपको ये वैल्यू दी हुई थी, rotating with angular speed omega, ये ओमेगा से घूम रहा है। आप बताइए इस पे अगर एफबीडी बनाएंगे तो बेटा कौन कौन से फोर्स लगाओगे? क्या मैं कह सकता हूं यहाँ पे नॉर्मल लगेगा? बोलो। और यहाँ नीचे लगेगा एमजी। बोलो यहां तक क्लियर है? इस पॉइंट पर अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ कर दूं और मान लो उस टेंजेंट का ये एंगल है थीटा, उस टेंजेंट का ये वाला एंगल क्या है थीटा। मैं यहाँ पे नॉर्मल के दो कंपोनेंट कर सकता हूं भाई, जल्दी से बताना। नॉर्मल का एक कंपोनेंट mg को बैलेंस करेगा और नॉर्मल का एक कंपोनेंट सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन प्रोवाइड करेगा। क्या ये बात समझ आ रही है? कभी भी आपके सामने जब भी इस तरीके के क्वेश्चन आए ना जहां पे आपको कर्व की ही इक्वेशन दी हुई है, तो आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है भाई, क्योंकि अगर आपको कर्व की इक्वेशन दी हुई है ना तो वहां पे आप dy by D x करके, क्या करके, dy by D x करके आप स्लोप निकाल सकते हैं और स्लोप से आपको एंगल पता चल जाएगा। तो देखना भाई, यहां पर एफबीडी बनाने जा रहे हैं, नॉर्मल ये लग रहा है, mg ये रहा, किस प्लेन में घूम रहा है, हॉरिजॉन्टल प्लेन में, तो सेंटर यहां होगा और ये वाला जो डिस्टेंस है, ये वाला डिस्टेंस आपका a होगा। क्या होगा बेटे, a होगा। यहां पे जो आपने टेंजेंट ड्रॉ करी थी ये, इसका ये एंगल आपका थीटा होगा, ये 90 है, ये 90 माइनस थीटा, ये 90 माइनस थीटा, तो ये 90 माइनस थीटा, तो ये एंगल भी थीटा हो गया। चेक करिए, तो यहां पे आप ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे कि n का ये वाला कंपोनेंट cos थीटा और n का ये वाला कंपोनेंट बेटा sin थीटा। तो मैं ये कहूंगा कि cos थीटा कंपोनेंट mg को बैलेंस कर रहा है, मतलब हम लिखेंगे n cos थीटा बराबर क्या बेटे, m इंटू जी, सहमत हो? और n का sin थीटा कंपोनेंट आप किसके बराबर करेंगे, m omega square into r। क्या ये दो इक्वेशंस आ गई? अब इन दो इक्वेशंस को डिवाइड करते हैं, दूसरी वाली इक्वेशन को पहले में से डिवाइड करेंगे तो आपका आएगा tan थीटा। tan थीटा की वैल्यू बताओ क्या आ रही है, omega square a divided by g. लेकिन एक बात बताना, क्या tan थीटा आपका dy by D x होता है?
बोलो, क्या यहाँ पे y बराबर फोर सी एक्स स्क्वायर जो आपको दिया हुआ है, अगर मैं यहाँ पे आपसे dy upon D x पूछ रहा हूं तो इसका मतलब है जब मैं इसका डेरिवेटिव करूंगा क्या ये वैल्यू बेटा एट सी इंटू एक्स के बराबर आ जाएगी? तो यहां पर ये वैल्यू एट सी एक्स के बराबर करेंगे, लेकिन x उस पॉइंट का कितना है, a, कितना है a, तो मैं यहां पर इसको लिख देता हूं एट सी इंटू ए। चेक करो, क्वेश्चन पढ़ो फटाफट से। आपसे ओमेगा पूछा गया है, क्या पूछा गया है? ओमेगा पूछा गया है। क्या ए से ए कैंसिल आउट हो गया? और यहां पर ओमेगा स्क्वायर की जो वैल्यू है वो कितनी आ रही है, एट सी इंटू जी। मतलब यहां पर ओमेगा की वैल्यू की अगर हम बात करें तो वो आएगा square root of eight C G. कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है जल्दी बताइए। इसे लिख सकते हो two root two into G into C. Yes, <clears throat> कुछ लोग कह रहे हैं फोर्थ आंसर आ रहा है, मेरे हिसाब से फोर्थ नहीं आ रहा भाई, जरा चेक करिए दोबारा से, मेरे हिसाब से सेकंड आंसर आ रहा है। Yes, second is the correct answer. Rohit भाई तुमने गलत आंसर बताया, फोर वाले लोग गलत हैं भाई, एकदम गलत हैं। रूट टू के बाहर नहीं आ रहा क्योंकि स्क्वायर रूट में एट है, एट और एट का स्क्वायर रूट बेटा टू नहीं होगा, टू रूट टू होगा। आपने ऑब्जर्व किया कि अभी तक हमने डायनेमिक्स के जितने भी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया उन सभी प्रॉब्लम में एक बहुत ही कॉमन चीज थी जो हमें समझ में आ रही थी कि एफबीडी बनाना था और कंपोनेंट्स में ब्रेक करना था, इसके अलावा किसी में कोई खास चीज नहीं थी। जरा देखिएगा ध्यान से, काफी सारे क्वेश्चन हम लोग ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं। अब मैं बात कर लेता हूं motion of a car in a circular track. अगर एक कार किसी सर्कुलर ट्रैक पे चल रहा है तो, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले बात करना चाहूंगा कि अगर वो ट्रैक जो है ना वो हॉरिजॉन्टल हो, कैसा हो, हॉरिजॉन्टल, मतलब यहां पर ये आपका ट्रैक है भाई इस तरीके का, और इस ट्रैक पर आपका कार चल रहा है। क्वेश्चन इज दिस कि जब इस ट्रैक पर कार चल रहा होगा, एक मिनट मैं सिर्फ कार ही बना देता हूं, बैक व्यू, इस तरीके से घूम रहा होगा। बोलो मानते हो, मानते हो या नहीं? बहुत बढ़िया। मेरे को एक बात बताना कि इस समय अगर इस कार की स्पीड कांस्टेंट है तो फ्रिक्शन किधर लगेगा? देखो प्लेन में अगर ऑब्जर्व करो ना तो प्लेन में सिर्फ फ्रिक्शन ही है, और अगर एक कार सर्कल में घूम रहा है तो उसके पास सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन होगा, मतलब इसके पास सेंटर की तरफ क्या एसी होगा, और अगर एक्सेलरेशन है तो फोर्स होना चाहिए। और जिस प्लेन में ये कार घूम रही है उस प्लेन में अगर तुम ध्यान से देखो तो सिर्फ फ्रिक्शन ही हो सकता है मेरे भाई। तो पहली बात तो तुम्हें यह समझनी होगी कि अगर एक कार कांस्टेंट स्पीड से घूम रहा है ना तो यहाँ पर जो फ्रिक्शन है वो सेंटर की तरफ लगेगा और उसका नेचर कैसा होगा, स्टैटिक होगा। अगर आप यहाँ पे ऊपर देखें नॉर्मल, नीचे क्या लगेगा, एमजी। तो नॉर्मल और एमजी का कंट्रीब्यूशन क्या हो गया, जीरो, क्योंकि नॉर्मल और एमजी तो प्लेन के परपेंडिकुलर लग रहे हैं। तो अपन सीधे सीधे कहेंगे ऊपर वाला फोर्स बराबर नीचे वाला फोर्स, तो इसका मतलब प्लेन में इकलौता एक ही फोर्स है, दैट इज फ्रिक्शन। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा फ्रिक्शन बराबर एम इंटू ए सी, और यहाँ पर इसी चीज को लिख सकता हूँ M into V square by R. अब मुद्दा ये आता है, कई बार हमसे ये पूछा जाता है कि हॉरिजॉन्टल ट्रैक पर मैक्सिमम स्पीड क्या हो सकती है। तो अब आप सोचिए कि जब आप v को मैक्सिमम करेंगे तो इसका मतलब आप यहाँ पे फ्रिक्शन को भी मैक्सिमम करेंगे। और फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू बताओ, जल्दी बताओ, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू क्या मेरे भाइयों म्यू एस इंटू नॉर्मल होती है। तो म्यू एस इंटू नॉर्मल बराबर एम इंटू वी मैक्स का स्क्वायर डिवाइडेड बाय आर लिख सकता हूं। और नॉर्मल की वैल्यू बताओ, यहां पर देख के समझ आ रहा होगा कि इस नॉर्मल की वैल्यू यहां mg पुट की जा सकती है, मतलब mu s multiplied by M G and that should be equal to M V max का स्क्वायर डिवाइडेड बाय आर। तो ऑब्जर्व करिए यहां से मैक्सिमम स्पीड आपकी जो निकल के आती है, this is the square root of mu S R G. इससे ज्यादा स्पीड से अगर आप चलेंगे तो आप स्किड कर जाएंगे। तो आपकी जो स्पीड है वो एक हॉरिजॉन्टल ट्रैक पर for the safe turn mu S R G से कम होनी चाहिए। पॉइंट इज दिस कि अगर यहां फ्रिक्शन नहीं होता, मतलब अगर ये सरफेस स्मूथ होती तो यहां पर ये कार टर्न नहीं ले सकता था, क्योंकि यहां पे फ्रिक्शन ही रिस्पॉन्सिबल है उसे सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन प्रोवाइड करने के लिए। और एक बात हमेशा याद रखिएगा कि अगर स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है तो स्टैटिक फ्रिक्शन उस डायरेक्शन में लगेगा जिस डायरेक्शन में जरूरत है। अभी तो मैंने कहा कि यहां कार कांस्टेंट स्पीड से चल रहा है। आप सोचिए कि अगर यहां पे कार का स्पीड लगातार इंक्रीज कर रहा होता तो इसका मतलब इसके पास एसी भी होता और एटी भी होता। और जनाब आप खुद सोचिए कि अगर एसी और एटी दोनों होते तो वो प्रोवाइड कौन कर रहा है, वो भी फ्रिक्शन ही प्रोवाइड कर रहा होता। मतलब उस केस में फ्रिक्शन सेंटर की तरफ नहीं आता, फ्रिक्शन यहाँ पे एक एंगल पर आता। और मैं ये कहता कि उस स्टैटिक फ्रिक्शन का वो कंपोनेंट जो सेंटर की तरफ है वो उसे सेंट्रीपिटल प्रोवाइड कर रहा है, और फ्रिक्शन का वो कंपोनेंट जो वेलोसिटी की तरफ है वो टेंजेंशियल प्रोवाइड कर रहा है। इसीलिए हॉरिजॉन्टल ट्रैक पर फ्रिक्शन का रोल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि हॉरिजॉन्टल ट्रैक पे नॉर्मल और ग्रेविटी का कंट्रीब्यूशन जनाब जीरो होता है। क्योंकि आप जानते हो कि नॉर्मल और एमजी प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो हॉरिजॉन्टल प्लेन में जिस प्लेन में ये Circular Motion हो रहा है उस प्लेन में सिर्फ और सिर्फ फ्रिक्शन ही अपना योगदान देता है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि हॉरिजॉन्टल ट्रैक पर आपको बहुत केयरफुली टर्न लेना चाहिए, क्योंकि अगर आपकी स्पीड इस वाली स्पीड से ज्यादा हो गई तो भैया ये तय है कि आप स्लिप मार जाएँगे। बोलिए डन।
<clears throat> चलिए आगे बढ़ता हूं इसी के साथ, बहुत बढ़िया, शानदार। यहां पर एक चीज और है इंपॉर्टेंट आप सभी लोगों के लिए, ये फॉर्मूला आपको याद रखना चाहिए, कई बार यूज होता है, radius of curvature. Radius of curvature का जो फॉर्मूला that is V square by A N, और ए एन आप जानते हैं ये क्या होता है, नॉर्मल एक्सेलरेशन। इंपॉर्टेंट बात यह है कि रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है वो किसी भी कर्व की प्रॉपर्टी होती है, वो मटेरियल पर डिपेंड नहीं करता। यहाँ पे देखने के बाद आपको शायद ऐसा फील हो रहा होगा कि यार V square upon A N लिखा है तो स्पीड चेंज होगी तो रेडियस ऑफ कर्वेचर चेंज हो जाएगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि स्पीड चेंज होगी तो ए एन भी चेंज होगा, लेकिन ये आर जो है वो पार्टिकल पर डिपेंड नहीं करेगा, वो कर्वेचर पर डिपेंड करेगा। Radius of curvature straight line path का इनफाइनाइट होता है, बिल्कुल सही बात। यहां पर एक यह फॉर्मूला लिखा हुआ है, कभी आपको कोई एक कर्व दिया हो और आपको कर्व के किसी स्पेसिफिक पॉइंट पर रेडियस ऑफ कर्वेचर पूछा जाए तो आप वहां पर ये फॉर्मूला यूज करके उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर निकाल सकते हैं। ये फॉर्मूला क्या है, one plus D Y by D X का होल स्क्वायर, और इस होल की पूरी पावर है थ्री बाई टू, और डिवाइड में है डबल डेरिवेटिव। डिवाइड में क्या लिखा हुआ है, double derivative. Done, okay nice. चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। तो देखिए Circular Motion की ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो आपको फोर्स एनालिसिस करना आना चाहिए, आपको कंपोनेंट में तोड़ना आना चाहिए, और अदरवाइज यहां पर एज सच कोई खास दिक्कत नहीं है। Now we will move to the next article and this next article will be what? जल्दी बताइए अगला आर्टिकल अब क्या होने वाला है, बोलिए भाई फटाफट। अब हम यहां पर नेक्स्ट टॉपिक या कह सकते हैं नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, and this is work power and energy. Sir relative angular velocity, देखिए मैं आपको बता दूं कि मैं यहाँ पे वो, वो टॉपिक कवर कर रहा हूं जो जेईई मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। कुछ ऐसे भी टॉपिक्स हैं जो जेईई मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, जेईई एडवांस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। मैं अभी उन टॉपिक्स को यहाँ पे कवर नहीं कर रहा हूँ। हाँ भाई तैयार हैं, जल्दी बताइए। तो सभी लोग तैयार हैं? अगला, अगला भाई, अगला चैप्टर स्टार्ट करेंगे भाई, बहुत ही important chapter, work power and energy. Work power and energy. इस सफर को शुरू हुए लगभग हमें दो घंटे हो चुके हैं। अब हमारी स्पीड बन चुकी है, इंजन एकदम गर्म हो चुका है, स्मूथली सटासट निकलते जाएंगे और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को सॉल्व करते जाएंगे। तो बताइए फटाफट से कितने लोग तैयार हैं भाई, फाइल को इंपोर्ट कर लिया जाए भाई। तो how many of you are ready for work power and energy? चलिए स्टार्ट करेंगे भाई। थ्री फोर सिक्स कौन सी फाइल है भाई, ये वाली होगी, देखते हैं भाई। दो मिनट का पॉज है भाई, पानी वानी पी लीजिए, रिलैक्स कर लीजिए, वापस लौटते हैं और फिर एक और शानदार धमाकेदार तरीके से work power energy को खत्म करते हैं।
वर्टिकल circular motion अभी कवर होगा बेटा Work Power Energy में। देखिए ऑफ कोर्स वो सारे टॉपिक्स तो अभी कवर नहीं होंगे। देखिए हम वही टॉपिक कवर कर रहे हैं। अब आप जैसे बोल रहे हैं बैंकिंग ऑफ रोड, ये सारे कोई टॉपिक्स थोड़ी हैं, एक तरीके के क्वेश्चंस हैं। मैंने आपको एफबीडी बनाना सिखा दिया ना, सॉल्व करो सीधे क्वेश्चंस को। चले भाई चले, <clears throat> कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करते जाएँगे। Work Power Energy जैसा कि आप लोग ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, चलिए स्टार्ट करने जा रहा हूं कि यहाँ पे तीन फिजिकल क्वांटिटीज हैं। कितनी क्वांटिटीज हैं? तीन फिजिकल क्वांटिटीज हैं। कौन कौन सी? Work, Power and Energy. काम की बात, मुद्दे की बात, जल्दी से फटाफट से क्विकली रिवाइज करेंगे सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को। क्या सभी लोग तैयार हैं? वर्क की पहले तो डेफिनेशन समझिए। वर्क की बेसिक डेफिनेशन है integral F dot D S. This is a general definition of work. एक minute, wait the program for to respond. Board भी भैया हैंग करने लग गया। हाँ भाई, ये जो डेफिनेशन लिखी हुई है ये वर्क की सबसे बेसिक डेफिनेशन है। जब भी हम वर्क की बात करते हैं तो हमें ये स्पेसिफाई करना बहुत ज़रूरी होता है कि हम किस फोर्स का वर्क निकाल रहे हैं। हम जिस भी फोर्स का वर्क निकाल रहे हैं तो वो वर्क किसी एक इंटरवल में निकाला जाता है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि वर्क की जब बात की जाएगी तो हमें ये बताना होगा कि जिस फोर्स का हम वर्क निकाल रहे हैं वो कहाँ से कहाँ तक निकाल रहे हैं। वर्क कभी भी इंस्टेंटेनियस डिफाइन नहीं होता। There is no meaning of instantaneous work done, क्योंकि आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं यहाँ पे जब हम इंटीग्रल कर रहे हैं तो एफ डॉट डी एस लिखा हुआ है और डिस्प्लेसमेंट किसी इंस्टेंट पे नहीं हो सकता, डिस्प्लेसमेंट हमेशा एक इंटरवल में होता है। अभी मैं यहाँ पे थ्योरी बता रहा हूँ, थोड़ा सा फोकस होकर के सुनिएगा थ्योरी के समय और क्वेश्चंस के समय आप अपना पेन चलाइएगा। बोलो तैयार? हाँ, तो देखिएगा यहाँ पे डीएस का मतलब आप क्या समझते हैं। अगर आपको लग रहा है DS is a displacement of a body, तो मैं आपको बता दूं आप एकदम गलत सोच रहे हैं। यहाँ पे जो डीएस है वो डिस्प्लेसमेंट ऑफ अ बॉडी नहीं होता, डिस्प्लेसमेंट उस पॉइंट का होता है जिस पॉइंट पे फोर्स लग रहा है। सो बी केयरफुल, इस बात को ध्यान से नोट कर लीजिएगा। आगे रोटेशन के क्वेश्चंस में ये सारी चीजें हमारे बहुत हेल्पफुल होती हैं। DS is displacement of point of application of force. मतलब हम ये कह सकते हैं कि जब भी हम किसी भी फोर्स का वर्क देखें तो सबसे पहले हमें ये देखना जरूरी है कि वो फोर्स किस पॉइंट पे लग रहा है, और फिर हम ये चेक करेंगे कि जब वो बॉडी डिस्प्लेस हुई उस मोमेंट पे वो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट जो हो रहा है वो डिस्प्लेसमेंट उस पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का है या नहीं। मैं आपके सामने यहाँ बहुत सारे एग्जांपल्स दे सकता हूं जिसमें यहाँ पे बॉडी डिस्प्लेस हुई है, बॉडी का Centre of mass डिस्प्लेस हुआ है, लेकिन पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन डिस्प्लेस नहीं हुआ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं आपके सामने कहूं कि बेटा ये रॉड है, मैंने कहा यहाँ पे ये हिंज है, मैंने यहाँ से रिलीज किया, आपको पता है थोड़ी देर में ये रॉड यहाँ पे पहुँच जाएगी। बोलो मानते हो? बोलो मानते हो? अब मैं आपसे पूछूँ कि इस मोशन के दौरान, इस मोशन के दौरान what is the work done by hinge force, what is the work done by hinge force, बताइए आपका आंसर क्या होगा। क्या आपकी बॉडी डिस्प्लेस हुई है? हाँ हुई है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ कि इस केस में हिंज फोर्स का वर्क जीरो आएगा, क्योंकि हिंज फोर्स जिस पॉइंट पर लग रहा है वो पॉइंट डिस्प्लेस नहीं हुआ, वो पॉइंट वही है। तो इसलिए मैं यहाँ पर कहूँगा कि हिंज फोर्स का वर्क क्या होगा, जीरो। क्या मेरी बात समझ रहे हैं? इसी तरीके से अगर मैं आपसे ये कहूँ कि जैसे मान लीजिए ये एक डिस्क है, नीचे वाली सरफेस फिक्स्ड है और ये जो डिस्क है ये यहाँ पे रोलिंग मोशन कर रहा है। क्या कर रहा है? Rolling motion. रोलिंग मोशन का मतलब है पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट की वेलोसिटी सेम होनी चाहिए। पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट नीचे वाली सरफेस आपकी फिक्स है तो उसकी वेलोसिटी जीरो है, और आपने अगर रोलिंग बोल दिया तो आपको देख करके समझ में आ रहा होगा कि ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट की वेलोसिटी उस मोमेंट पर, कैन आई से दैट कि अगर ये पॉइंट पी है तो इस पॉइंट पी की वेलोसिटी जीरो होगी। बोलो हाँ या ना? अब एक बात सुनना, ये बॉडी रोल करते हुए आगे जा रहा है, रोल करते हुए आगे जा रहा है, मतलब बॉडी के पास ओमेगा भी है, that is V by R, और Centre of mass के पास वेलोसिटी भी है वी। और अगर मैं आपसे पूछूँ कि इस केस में what is the work done by friction force, यहाँ पे बॉडी पे फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है और उसका वर्क डन पूछा जाए तो आपका आंसर क्या आएगा? In that situation answer will be zero. Body का Centre of mass डिस्प्लेस हुआ, फिर भी मैं कह रहा हूँ कि फ्रिक्शन का वर्क जीरो होगा, क्योंकि फ्रिक्शन जिस पॉइंट पे लग रहा है वो ये पॉइंट है, और ये पॉइंट जैसे ही सरफेस के कांटेक्ट में आता है उस मोमेंट पे इसकी वेलोसिटी जीरो। अगर वेलोसिटी जीरो तो इसका मतलब है कि जिस मोमेंट पर फ्रिक्शन लग रहा है उस मोमेंट पर ये डिस्प्लेस नहीं हो रहा। और जनाब अगर डिस्प्लेस नहीं हो रहा तो बताइए जल्दी, अगर डिस्प्लेस नहीं हो रहा, कैन आई से दैट कि वर्क डन बाय फ्रिक्शन इस केस में जीरो होगा? ऐसे मैं बहुत सारे एग्जांपल आपको दिखा सकता हूँ। आपने एकदम से दौड़ना शुरू कर दिया, क्या करा, दौड़ना शुरू कर दिया, दौड़ने मत लग जाना, खड़े रहना भाई, पता चले अपनी चेयर से उठ के भागना ही शुरू कर दिए, पता चले लोग कहें कि भैया <clears throat> माता आ गई है। आपने एकदम से आगे की तरफ एक्सेलरेट करना शुरू कर दिया। अगर आपका एक्सेलरेशन आगे की तरफ है तो आपको यहाँ पे एक बात समझ में आ रही होगी, डेफिनेटली यहाँ पे कोई एक्सटर्नल फोर्स होगा, क्योंकि अगर किसी भी बॉडी को एक्सेलरेट करना है तो एक्सटर्नल फोर्स की जरूरत पड़ेगी। वो एक्सटर्नल फोर्स जनाब यहाँ पे कौन होगा, फ्रिक्शन होगा। कौन होगा, फ्रिक्शन होगा। तो मैं कह सकता हूँ यहाँ पे आपके ऊपर फ्रिक्शन लग रहा है। लेकिन द पॉइंट इज दिस कि what is the work done by friction, बताइए आंसर क्या है। मतलब मेरे को बस ये मत बताइए कि फ्रिक्शन का वर्क क्या होगा, तुम तो बस ये बताइए कि फ्रिक्शन के द्वारा वर्क होगा या नहीं होगा।
बताइए। नहीं होगा जनाब, नहीं होगा, क्योंकि इस बात को समझिएगा, फ्रिक्शन, ये पैर आपका जमीन पर आया, फ्रिक्शन लगेगा, बोलो लगेगा, ठीक है। अभी इस पर फ्रिक्शन लगेगा, एक पैर हवा में एक पैर जमीन पर है, फ्रिक्शन किस पर लगेगा जल्दी बताओ? फ्रिक्शन उस पर लगेगा जो जमीन पर है, लेकिन इसका डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा। इसका डिस्प्लेसमेंट कब होगा? जब ये हवा में आएगा, मानते हो? पॉइंट इज दिस कि जिस मोमेंट पे फोर्स लग रहा है उस मोमेंट पे डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा, जिस मोमेंट पे डिस्प्लेसमेंट हो रहा है उस मोमेंट पे फोर्स नहीं लग रहा, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट उसका तब हो रहा है जब वो हवा में है, और जब वो हवा में है तो फ्रिक्शन नहीं है, और जब फ्रिक्शन लग रहा है तो वो कॉन्टेक्ट में। I am talking about normal walking. अगर आप माइकल जैक्सन है और इस तरीके से यू मून वॉक कर रहे हैं तो बात अलग है, क्योंकि उस केस में आप स्लिप मार रहे हैं, और स्लिप मार रहे होंगे तो वहाँ स्टैटिक नहीं लगेगा, वहाँ काइनेटिक लगेगा। मैं बात कर रहा हूँ एक नॉर्मल इंसान की जो नॉर्मल वॉक करते हुए रनिंग कर रहा है, तो रनिंग करते समय आप ये कह सकते हैं यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन एक्सेलरेट तो कर रहा है, लेकिन स्टैटिक फ्रिक्शन यहाँ पे कोई भी वर्क नहीं कर रहा। इसका मतलब यहाँ पर किसी भी तरह की कोई भी एनर्जी ट्रांसफर नहीं हो रही। क्या दिमाग चल रहा है? बोलो। बॉडी का डिस्प्लेस होना जरूरी नहीं है, बॉडी का उस पॉइंट जिस पे फोर्स लग रहा है उसका डिस्प्लेस होना जरूरी है, और फोर्स और डिस्प्लेसमेंट ये दोनों एक साथ हो ये भी बहुत जरूरी है, तभी किसी फोर्स का वर्क हो सकता है। इसलिए हम कह देते हैं कि नॉर्मल वॉकिंग के दौरान स्टैटिक फ्रिक्शन के द्वारा किया गया वर्क जीरो होता है। अब सवाल यह आता है कि सर मेरी एनर्जी कम कैसे हो गई? आप कह रहे हो फ्रिक्शन ने वर्क नहीं किया, लेकिन अगर मैं दौड़ता रहूँ दौड़ता रहूँ और मैं यहाँ पर कहूँ 200 मीटर दौड़ लूँ, तो 200 मीटर दौड़ने के बाद मेरा तो झाग निकल जाता है, मैं तो थक जाता हूँ, मैं तो साइड में जाके बैठ जाता हूँ, मेरी एनर्जी तो कम हो गई, और आपने कहा कि फ्रिक्शन ने वर्क नहीं किया, तो फिर किसने वर्क किया? वर्क किसने किया बताइए जल्दी से। वर्क किया है आपके इंटरनल फोर्सेस ने। जब आप दौड़ रहे हैं तो आपकी बॉडी के अंदर जो मसल्स हैं वो लगातार कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स हो रहे हैं, तो उनमें कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होने की वजह से आपके इंटरनल फोर्सेस वर्क कर रहे हैं। तो फ्रिक्शन वर्क नहीं कर रहा लेकिन इंटरनल फोर्सेस वर्क कर रहे हैं। द पॉइंट इज दिस, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। Can internal forces do work? Yes, internal forces can do work, but internal forces can't accelerate the centre of mass of a body. बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बोली है, तुरंत स्टार मार्क करके लिख लीजिएगा, क्योंकि आगे जाकर के Centre of mass चैप्टर में ये एक छोटा सा स्टेटमेंट आपको बहुत परेशान करेगा, जहाँ पे मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन के क्वेश्चन आते हैं वहाँ भी हमें बहुत दिक्कत होती है। क्या मेरी स्पीड से आप मैप हो पा रहे हैं? देखिए भाई इंजन गर्म हो चुका है, स्पीड बहुत तेज रहेगी, इसी तरीके से कनेक्ट करके बैठना पड़ेगा, फोकस एकदम रखना पड़ेगा, जहाँ आपकी नजर हटी वहीं दुर्घटना घटी, इस बात को याद रखिएगा। इसलिए एकदम फोकस होकर के मेरी बात को कनेक्ट करते जाइएगा, एक सांस में सटासट सटासट सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको बताते जाऊंगा, पूरे mechanics के इंटायर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो कि आपको सवालों को सॉल्व करने में आपकी मदद करेंगे, वो सारे कॉन्सेप्ट आज के इस session में बता दिए जाएंगे। आखिरी तक अगर टिके रहे तो आज के इस session को खत्म करने के बाद mechanics के सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। और थोड़े बहुत कॉन्सेप्ट अगर कहीं रह भी गए तो सीधे सवाल सॉल्व करिएगा, सवाल सॉल्व करते करते कॉन्फिडेंस अपने आप आपका चार कदम ऊपर पहुंच जाएगा। <clears throat> बोलिए भाई। Hello sir, if I repeat class 11 then I am eligible for JEE Advance. Anand Awasthi, बेटा तुम्हें यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होना चाहिए था, ठीक है। मैं अभी ऐसे स्टूडेंट को एंटरटेन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। आप किसी काउंसलर से जाकर के मिलिए, मैं यहाँ पर जेईई एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूँ, तो please don't deviate us, okay. आप ऐसी हरकतें करते रहें इसलिए ऐसा सवाल पूछ रहे हैं। <clears throat> चलिए भाई, चलिए आगे बढ़ेंगे इसी के साथ। तो बताइए, स्टैटिक फ्रिक्शन के द्वारा किया गया वर्क जीरो होगा, लेकिन आपकी बॉडी की एनर्जी कम क्यों हो गई? क्योंकि मेरे इंटरनल फोर्सेस ने वर्क किया। अच्छा एक बात बताइएगा, मैं यहाँ पे पुशअप्स मारना शुरू कर देता हूँ, बॉडी बॉडी तो नहीं है लेकिन पुशअप्स मारना शुरू कर दूं, यहाँ पर इस तरीके से पुशअप्स मार दूं। जब मैं पुशअप्स मार रहा हूं तो मेरे द्वारा इस दीवार पर कितना वर्क हो रहा है? दीवार मतलब ये बोर्ड। मैं जब यहाँ पर फोर्स लगा रहा हूं, इस तरीके से फोर्स लगा रहा हूं, जल्दी बताइएगा फटाफट, जब ऐसे फोर्स लगा रहा हूं क्या ये डिस्प्लेस हो रहा है? नहीं हो रहा, लेकिन मैं फोर्स लगा रहा हूं, क्या मेरे द्वारा वर्क होगा? नहीं होगा। अब मैं लगातार पुशअप्स मार लूं, अगर यहाँ पे पचास सौ पुशअप्स मार लूं, मजाक कर रहा हूं, पचास सौ तो नहीं मार पाऊंगा, बीस के बाद झाग आ जाएगा, लेकिन मार लेता हूं। सपोज मैंने पचास पुशअप्स मार दिए, क्या मेरी एनर्जी बढ़ेगी या घटेगी? मेरी एनर्जी बढ़ेगी या घटेगी? जल्दी बताओ फटाफट। मेरी एनर्जी कम हो गई, लेकिन मैंने दीवार के ऊपर वर्क नहीं किया। मुद्दा यह है कि मेरी एनर्जी गई कहां? क्योंकि जब मैं लगातार पुशअप्स मार रहा था तो मेरे यहां पे बॉडी के इंटरनल फोर्सेस वर्क कर रहे थे, और इंटरनल फोर्सेस के वर्क करने की वजह से मेरी एनर्जी जो थी वो in the form of heat और in the form of other form of energy मेरी बॉडी से डिसिपेट हो रही थी, क्योंकि लगातार पुशअप्स मारता रहूंगा तो पसीना भी आ रहा है, बॉडी गर्म भी हो रही है, तो इंटरनल फोर्सेस वर्क कर रहे हैं, लेकिन फ्रिक्शन वर्क नहीं कर रहा। इस पूरे कंक्लूजन से मेरे भाइयों तुम्हें क्या समझ में आया? इस पूरे कंक्लूजन से यह समझ आया कि जब भी वर्क डन की बात करें तो पहला सवाल आपके जहन में यह आना चाहिए किस फोर्स का वर्क आप निकालना चाह रहे हैं। दूसरा सवाल यह आना चाहिए कि वो फोर्स किस पॉइंट पर लग रहा है। तीसरा सवाल यह आना चाहिए कि वो फोर्स जिस पॉइंट पर लग रहा है उस पॉइंट का डिस्प्लेसमेंट और फोर्स, ये दोनों चीजें एक साथ हो रही हैं या फिर नहीं हो रही। कहीं ऐसा तो नहीं कि जब फोर्स लगता है तो डिस्प्लेसमेंट नहीं होता और जब डिस्प्लेसमेंट होता है तो फोर्स नहीं लगता। जैसा कि मैंने आपको बताया नॉर्मल वॉकिंग, जब आप नॉर्मल वॉकिंग करते हैं तो जो पैर जमीन पे होता है उस पर फ्रिक्शन लगता है, लेकिन जो पैर हवा में होता है उसका डिस्प्लेसमेंट होता है। लेकिन आपको समझ में आ रहा है फोर्स भी है डिस्प्लेसमेंट भी है, लेकिन फिर भी फ्रिक्शन के द्वारा किया गया वर्क जीरो है। स्वागत नहीं करोगे क्या हमारा? बोलिए भाई, आनंद आ रहा है, आनंद आ रहा है भाई, बोलिए भाई बोलिए। <clears throat> अच्छा एक बात बताइएगा, वर्क डन जल्दी से बताइए, वेक्टर क्वांटिटी या स्केलर क्वांटिटी है? Work done is a vector quantity और स्केलर क्वांटिटी। अगर आप वेक्टर बोलना चाह रहे हैं तो मैं आपको बता दूं आप गलत जगह आ गए, आप अपनी स्ट्रीम चेंज कर लीजिएगा, आपको साइंस स्ट्रीम में नहीं, आपको किसी और स्ट्रीम में होना चाहिए था। जनाब अगर आपको यही नहीं पता कि वर्क एक स्केलर क्वांटिटी है तो आप कर क्या रहे हैं, तमाशा बना के रखा हुआ है क्या आपने? आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, लेकिन जब हम दो वेक्टर क्वांटिटी का डॉट प्रोडक्ट करते हैं, मतलब हम कह सकते हैं स्केलर प्रोडक्ट करते हैं, मतलब एफ डॉट डी एस, तो जनाब हम यहां पर कह सकते हैं कि हमें जो क्वांटिटी मिलेगी वो एक स्केलर क्वांटिटी मिलेगी। अब मुद्दा यह है कि ये स्केलर क्वांटिटी जो हमें मिल रही है ये पॉजिटिव या नेगेटिव या जीरो कुछ भी हो सकती है, ये पॉजिटिव नेगेटिव या जीरो कुछ भी हो सकती है। बोलो मानते हो इस बात को? तो कभी भी आपको यह देखना हो कि किसी फोर्स के द्वारा किया गया वर्क पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा या जीरो होगा, तो सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज पे फोकस करना, और पता है वो क्या है? क्या है बताओ? वो है एंगल। क्या एंगल? फोर्स वेक्टर और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के बीच का एंगल क्या है, that will decide the sign of the work done. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आगे थर्मोडायनेमिक्स में वर्क डन बाय गैस के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में आपकी बहुत ही मदद करने वाला है। मतलब जनाब मैं यहां पर यह कह सकता हूं कि एक बॉडी का ये पॉइंट सपोज यहां पर डिस्प्लेस हुआ और ये डिस्प्लेसमेंट है आपका डीएस वेक्टर, ये फोर्स है आपका एफ वेक्टर और ये एंगल है थीटा। ये थीटा एक्यूट है, क्यूट नहीं बेटा, एक्यूट है या ऑब्ट्यूज है या 90 है, दैट विल डिसाइड कि इस फोर्स के द्वारा किया गया वर्क पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। वर्क जब भी देखते हैं तो हमें इस बात से कोई मतलब नहीं होता कि जो फोर्स है वो किस दिशा में लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट किस दिशा में लग रहा है, क्योंकि सिर्फ फोर्स डिसाइड नहीं कर सकता कि what will be the sign of the work done, सिर्फ डिस्प्लेसमेंट डिसाइड नहीं कर सकता, ये दोनों मिलकर के डिसाइड करेंगे कि what will be the work done by the force. बोलो तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं, जैसा कि यहां पे आप ऑब्जर्व भी कर पा रहे होंगे, आपके सामने यहां स्टेटमेंट लिखा हुआ है, work can be a positive, negative और जीरो। यहां पर अगर थीटा की वैल्यू जीरो से 90 के बीच में है, 90 नहीं होनी चाहिए, जीरो हो सकता है, तो उस गिवन फोर्स का वर्क पॉजिटिव आएगा। अगर ये वैल्यू 90 से ज्यादा और 180 तक है तो ये वर्क डन नेगेटिव आएगा, और अगर ये वैल्यू 90 है तो वर्क डन, ये भाई बहुत बढ़िया केस है। ये केस बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे के परपेंडिकुलर हुए तो उस केस में मैं ये कह सकता हूं जो फोर्स है, फोर्स उसके द्वारा किया गया वर्क जीरो होगा, या मैं इसी बात को ऐसे कह सकता हूं कि उस केस में वो फोर्स उस सिस्टम को एनर्जी प्रोवाइड नहीं कर रहा होगा। बोलिए, बहुत बढ़िया। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। अब मैं यहां पर दो तरीके के फोर्स के वर्क डन की बात करूंगा, एक है work done by constant force और दूसरा है work done by variable force. Constant force का मतलब जनाब बताइए फटाफट से क्या होता है। एक ऐसा फोर्स जिसका magnitude as well as direction throughout the motion हमेशा कांस्टेंट होता है, जनाब उसे कांस्टेंट फोर्स कहते हैं। ना मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा हो ना डायरेक्शन चेंज हो रहा हो।
हमेशा कांस्टेंट है थ्रू आउट द जर्नी। जब भी मैं वर्क डन की बात करूंगा तो ऑब्वियस सी बात है किसी एक इंस्टेंट पे तो नहीं करूंगा, एक इंटरवल में करूंगा। और मैं जो इंटरवल कंसिडर कर रहा हूं, अगर उस इंटरवल में किसी एक फोर्स का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन कुछ भी चेंज नहीं हो रहा तो उसे कांस्टेंट फोर्स कहा जाएगा। अगर मैं आपसे कहूं कि एक ऐसा फोर्स है जिसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है लेकिन मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो रहा, क्या आप उसे कांस्टेंट फोर्स कहेंगे? नहीं कह सकते। तो बी केयरफुल, अगर मैंने बोला कांस्टेंट तो इसका मतलब direction as well as magnitude दोनों कांस्टेंट होना जरूरी है। आइए अब आपको समझ आ रहा होगा, जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले आपके सामने फॉर्मूला ये लिखा था, इंटीग्रल एफ डॉट डीएस। अब आपको देख के समझ आ रहा है कि अगर फोर्स कांस्टेंट है इंटीग्रल से बाहर आ जाएगा, और अगर ये बाहर आ गया तो work done by constant force आपके पास बनेगा F dot S. This is a formula only for constant force. This is a special case when a force is constant, हमेशा नहीं लिख सकते। अगर फोर्स कांस्टेंट है तो आप कह सकते हैं F vector dot S vector, इसी को लिख सकते हैं F S cos theta. Theta मुझे उम्मीद है आप सभी को पता होगा, जल्दी बताओ क्या है। This is angle between force vector and displacement vector. यहां से देख के समझ आ रहा है कि कांस्टेंट फोर्स का वर्क जीरो होगा अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो है। मैंने बोला कांस्टेंट फोर्स मतलब अगर फोर्स कांस्टेंट है तो डिस्प्लेसमेंट अगर जीरो है तो इसके द्वारा किया गया वर्क भी जीरो आएगा। It is only for constant force. और एक बात बताएगा, जैसे कि for example if I say that कि बॉडी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक गई, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक कैसे गई, क्या डिस्प्लेसमेंट इस बात पर डिपेंड करता है? बोलो नहीं करता। डिस्प्लेसमेंट होता है final position minus initial position. आपको पता ही होगा डिस्प्लेसमेंट जब हम लिखते हैं तो डिस्प्लेसमेंट का क्या लिखते हैं, final position minus initial position. बोलो लिखते हो? क्या डिस्प्लेसमेंट निकालने के लिए पार्टिकल का एग्जैक्ट पाथ पता होना जरूरी है? क्या पार्टिकल की ट्रेजेक्टरी पता होना जरूरी है? बोलो चैट में टाइप करो क्या हो गया, जोश कैसे ठंडा हो गया, अभी तो सफर शुरू हुआ है, अभी तो बेटा दस भी, सॉरी ग्यारह भी नहीं बजे हैं, अभी तो माहौल शुरू है। प्रॉमिस किया था आखिरी तक टिकोगे, क्या हुआ, जोश ठंडा कैसे दिख रहा है? अभी तो इंजन गर्म हो रहा है, स्पीड बढ़ती चली जा रही है। Focus focus, how is the जोश? Okay, nice, wonderful. Now come back to the displacement is the final position minus initial position. जब हम डिस्प्लेसमेंट निकाल रहे होंगे तो जनाब पाथ क्या है मेरे पे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मुझे पता है कि डिस्प्लेसमेंट फाइनल और इनिशियल पोजीशन पे डिपेंड कर रहा है। तो इसका मतलब जनाब मैं यहां पर यह कह सकता हूं कि work done by constant force is path independent. लिख लीजिएगा, लिखा हुआ है तो अंडरलाइन कर लीजिएगा। कांस्टेंट फोर्स का वर्क पाथ पे डिपेंड नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है। इंटरेस्टिंग बात, work done by a force, किसी भी एक फोर्स का वर्क क्या फ्रेम पे डिपेंड करता है? फ्रेम का मतलब बताइए क्या होता है? अरे भाई अभी मैं आप जमीन पे बैठ करके देख रहे हैं, अब आप चलती हुई गाड़ी में बैठ जाएं, उड़ते हुए गुब्बारे में बैठ जाएं, चलती हुई ट्रेन में बैठ जाएं, आपकी इच्छा है ना, आप कहीं भी बैठ करके देख सकते हैं।
तो मुद्दा यह है कि अलग-अलग फ्रेम से किसी भी गिवन फोर्स का वर्क सेम आएगा या अलग-अलग आएगा, बताइए। मेरा मानना एक है कि देखो फोर्स फ्रेम इंडिपेंडेंट है, दुनिया के हर फ्रेम में फोर्स की वैल्यू सेम रहेगी, ठीक, लेकिन डिस्प्लेसमेंट हर फ्रेम में सेम नहीं होगा। डिस्प्लेसमेंट फ्रेम पे डिपेंड करता है, हु इज अ ऑब्जर्वर इस बात पे डिपेंड करेगा। तो किसी एक फोर्स के द्वारा किया गया वर्क अलग-अलग फ्रेम में अलग-अलग आ सकता है। क्या बोला? जैसे कि ध्यान से सुनिएगा, अभी आपको समझ में आ जाएगा अपने आप। यहां पर मैंने ये एक ट्रॉली कंसिडर करी, ये ट्रॉली जो है ये एक हॉरिजॉन्टल ट्रैक पर एक्सेलरेट कर रहा है। क्या कर रहा है जनाब? एक्सेलरेट कर रहा है। क्या सभी को दिख रहा है? बहुत बढ़िया। यहां पे दो ऑब्जर्वर हैं, देखिएगा यहां पे दो ऑब्जर्वर हैं, एक ऑब्जर्वर ये रहा और एक ऑब्जर्वर ये रहा, ठीक है। ये आपको दो ऑब्जर्वर दिखाई दे रहे हैं भाई, एक O1 और एक O2। बोलो क्लियर है? सभी को दिखाई दे रहा है? अब अगर आप ये पूछो कि इस ब्लॉक पर टेंशन का वर्क क्या होगा, तो सबसे पहला सवाल आपको यह पूछना चाहिए आप किसके फ्रेम में देख रहे हैं, मतलब इस ब्लॉक को O1 देख रहा है या O2 देख रहा है, क्योंकि आप ये बात तो समझ पा रहे होंगे कि इस ब्लॉक पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में टेंशन लगेगा और उस टेंशन का वैल्यू m इंटू ए के बराबर होगा। फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन। बोलो सभी लोग मानते हो इस बात को? क्या सभी लोग इस बात से सहमत हो? लेकिन मुद्दा यह है कि अगर O1 देख रहा है, कौन देख रहा है? O1, तो ये पॉइंट आगे मूव ही नहीं कर रहा, क्योंकि O1 के फ्रेम में ये पॉइंट क्या है? रेस्ट पर। तो अगर आप टेंशन का वर्क O1 के फ्रेम में निकालेंगे तो आप जीरो कहेंगे, और वहीं पर आप टेंशन का वर्क अगर O2 के फ्रेम में निकालेंगे, देखिए O2 ये रहा, अगर ग्राउंड फ्रेम से ऑब्जर्व करेंगे तो देखिए टेंशन आगे लग रही है, डिस्प्लेसमेंट भी आगे है। क्या फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का एंगल आपको जीरो डिग्री दिखाई दे रहा है? और अगर ये एंगल आपको जीरो डिग्री दिखाई दे रहा है तो आप यहाँ पे कह सकते हैं कि टेंशन के द्वारा किया गया वर्क यहाँ पे पॉजिटिव होगा। तो इसका मतलब O2 के फ्रेम में क्या बेटा ये वर्क डन आपका पॉजिटिव आ रहा है। वो वर्क जो O1 के फ्रेम में जीरो था वो O2 के फ्रेम में पॉजिटिव आ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि दुनिया के अलग-अलग फ्रेम में देखेंगे तो डिस्प्लेसमेंट अलग-अलग दिखेगा। जब हम O1 के फ्रेम में देख रहे हैं तो इस पॉइंट का डिस्प्लेसमेंट जीरो है, लेकिन जनाब जब हम O2 के फ्रेम में देख रहे हैं तो वो पॉइंट आगे की तरफ डिस्प्लेस हो रहा है। इसका मतलब एक गिवन फोर्स के द्वारा किया गया वर्क क्या अलग-अलग फ्रेम में अलग-अलग आ सकता है? बोलिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब देखिएगा ध्यान से, बहुत ही इंपॉर्टेंट खास बात बताने जा रहा हूं। यहां पे लिखा एफ एस कॉस थीटा, मैंने कहा कॉस थीटा को एस के साथ क्लब कर दीजिए, तो ये एस कॉस थीटा है क्या? अगर आप ऑब्जर्व करें तो ये एस कॉस थीटा यहां पर क्या है?
ये एस कॉस थीटा डिस्प्लेसमेंट का वो कंपोनेंट है जो फोर्स के डायरेक्शन में है। This is a component of displacement in the direction of force. बोलो क्लियर है? तो यहाँ पर हम इसको लिख देते हैं एफ इंटू एस पैरेलल। मतलब आज के बाद कभी भी आपको किसी भी कांस्टेंट फोर्स का वर्क निकालना हो तो आपको डिस्प्लेसमेंट की भी जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ डिस्प्लेसमेंट का वो कंपोनेंट चाहिए जो फोर्स के डायरेक्शन में हो। इसी चीज को एक और तरीके से लिखा जा सकता है। अगर मैं इस कॉस थीटा को एफ के साथ क्लब कर दूँ तो मैं लिखूँगा F cos theta into S. What is F cos theta? Force का ये वो कंपोनेंट है जो डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन में है। तो F cos theta is F parallel into S. मतलब you have a two choice, either this और दिस। मतलब मुद्दे की बात सिर्फ इतनी सी है कि आज के बाद अगर किसी कांस्टेंट फोर्स का वर्क निकालना है तो देखो दो तरीके के सवाल आ सकते हैं कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट आपको वेक्टर फॉर्म में दिए हो। अगर वेक्टर फॉर्म में दिए हो मस्त हो जाओ, सीधे डॉट कर दो, क्या कर दो, डॉट कर दो, काम हो जाएगा। मुद्दा अगर आपको उनका मैग्नीट्यूड दिया हुआ है तो you have a two choices, या तो फोर्स का वो कंपोनेंट निकालो जो डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन में है, या फिर क्या करो डिस्प्लेसमेंट का वो कंपोनेंट निकालो जो फोर्स के डायरेक्शन में है और इनका मल्टीप्लाई कर दो। या तो आप ये मेथड फॉलो करें या फिर आप ये मेथड फॉलो करें। इन दोनों ही मेथड्स की अपने आप में बहुत अच्छी इंपॉर्टेंस है और जनाब ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। जैसे कि मैं आपको बताता हूं यहाँ पे बहुत ही शानदार चीज, देखिएगा ध्यान से। <clears throat> यस, हाँ, जैसे कि मान लीजिए एक मैंने लाइन बनाई यहाँ पर और एक लाइन यहाँ पे बनाई, ये दो वर्टिकल लाइन है और एक फोर्स लग रहा है कांस्टेंट है और ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लग रहा है। इन दो लाइंस के बीच का गैप कितना है पता है? डी। कितना है गैप? डी। मैं यहाँ पर एक पार्टिकल को यहाँ से यहाँ लेकर के गया, ठीक, और इस पाथ को मैंने वन बोला। अगली बार मैं उस पार्टिकल को यहाँ से ऐसे घुमाते हुए यहाँ लेकर के गया और इस पाथ को मैंने टू बोला। In both of the situation अगर आप ध्यान से देखें तो डिस्प्लेसमेंट अलग-अलग होगा, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट क्या होता है बताओ जल्दी, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है जल्दी बताओ। आ, कलर चेंज कर लें भाई, ब्लू कलर, यस। डिस्प्लेसमेंट होता है इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ये है डिस्प्लेसमेंट। तो देखो इस बार ये है आपका डिस्प्लेसमेंट वेक्टर वन और इस बार ये है आपका डिस्प्लेसमेंट वेक्टर टू। बोलो मानते हो, मानते हो कि नहीं मानते? अच्छा एक बात बताना, ये दोनों लेंथ बराबर लग रही है? बोलो नहीं है, लेकिन फिर भी पता है डिस्प्लेसमेंट अलग-अलग है, लेकिन फिर भी इन गिवन सिचुएशन दोनों का वर्क सेम होगा, क्योंकि कांस्टेंट फोर्स का वर्क डिस्प्लेसमेंट पर नहीं डिपेंड कर रहा, डिस्प्लेसमेंट के उस कंपोनेंट पर डिपेंड कर रहा है जो फोर्स के डायरेक्शन में है। अगर मैं आपसे कहूँ इस डिस्प्लेसमेंट का वो कंपोनेंट जो फोर्स के डायरेक्शन में, क्या वो डी है? और इस डिस्प्लेसमेंट का वो कंपोनेंट जो फोर्स के डायरेक्शन में है, क्या वो भी डी है?
तो अगर आप पहले वाले केस में या फिर आप दूसरे वाले केस में, किसी भी केस में आप मुझसे पूछ लीजिए, मैं गारंटी से बोलूँगा दोनों केस में जो वर्क आएगा वो F इंटू डी आएगा, क्योंकि जब कांस्टेंट फोर्स का वर्क निकालते हैं तो डिस्प्लेसमेंट इंपॉर्टेंट नहीं है, डिस्प्लेसमेंट का वो कंपोनेंट इंपॉर्टेंट है जो फोर्स की दिशा में है। समझो आराम से, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, बोलो डन। तो मुद्दा यह है कि जनाब आज के बाद आप जब भी किसी कांस्टेंट फोर्स का वर्क निकालें तो आपको क्या करना है जल्दी बताइए। आपको डिस्प्लेसमेंट पे फोकस करना है या डिस्प्लेसमेंट के उस कंपोनेंट पे जो फोर्स के डायरेक्शन पे, डिस्प्लेसमेंट के उस कंपोनेंट पे जो फोर्स के डायरेक्शन में है। कांस्टेंट फोर्स का सबसे बढ़िया जीता जागता एग्जांपल पता है आपके पास क्या है? Work done by gravitational force. जैसे कि मैं ये कहूं एक पार्टिकल यहां था, मैं यहां से यहां तक लेकर के आया, मैं पार्टिकल को यूं घुमाते हुए नीचे लेके आया, उसका मास है एम, वन से टू आया पार्टिकल, इस पाथ को अपन ने ए बोल दिया। आपसे ग्रेविटी का वर्क पूछा जाए, जब भी आपसे ग्रेविटी का वर्क पूछा जाए आपको क्या करना है, सुनेगा। आपको पता है कि पार्टिकल पर हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में एमजी लगेगा, तो मुझे डिस्प्लेसमेंट का सिर्फ वो कंपोनेंट चाहिए जो फोर्स के डायरेक्शन में, और यहां देख करके बहुत क्लियरली आप सभी को समझ में आ रहा होगा कि मुझे यहां पे डिस्प्लेसमेंट से मतलब नहीं है, मुझे यहां मतलब है वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट से। आज के बाद जब भी ग्रेविटी का वर्क निकालें तो आपको पता है क्या करना है, आपको सिंपल सा यहां पे दो हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर देनी है, ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन ये, एक हॉरिजॉन्टल लाइन ये, और इन हॉरिजॉन्टल लाइंस के बीच का ये गैप निकाल लीजिए। मान लीजिए गैप एच आया, कितना आया, एच आया। बस आप सीधे सीधे यहां पे बोल सकते हैं कि वर्क डन बाय ग्रेविटी जो होगा वो पता है कितना होगा बेटे, एम जी इंटू एच होगा। बात खत्म। मतलब ग्रेविटी का वर्क निकालते समय आप उसका डिस्प्लेसमेंट पे फोकस मत करिएगा, वर्टिकल डायरेक्शन में कितना डिस्प्लेस हुआ है इस पे फोकस करेगा। यहां पे एच जो है वो बॉडी का वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट है। वन और टू के बीच में आने के यहां बहुत सारे पाथ हो सकते हैं, और इवन मैं यहां पर यह कह सकता हूं कि आप इस हॉरिजॉन्टल लाइन से अगर इस हॉरिजॉन्टल लाइन तक दुनिया के किसी भी पाथ को फॉलो करके आइए, कैसे भी घूम करके आइए, किसी भी पाथ से आइए, क्या हर पाथ में ग्रेविटी के द्वारा किया गया वर्क सेम होगा? आपको पता है आप अलग-अलग पाथ से आएंगे, डिस्प्लेसमेंट अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन अगर इस लाइन से चल के इस लाइन तक पहुंचे हैं तो वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट हमेशा सेम होगा। ग्रेविटी का वर्क जब भी लिख रहे हो तो it may be positive, it may be negative, depend करेगा कि आप ऊपर लेके जा रहे हैं या नीचे लेकर के आ रहे हैं। अगर आप उस बॉडी को ऊपर ले जाएंगे तो ग्रेविटी का वर्क नेगेटिव आएगा, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स तो हमेशा नीचे ही लगेगा, और अगर आप उस बॉडी को नीचे ला रहे हैं तो ग्रेविटी का वर्क पॉजिटिव आएगा। बोलो ये बात क्लियर है? बहुत बढ़िया, शानदार। देखिएगा ध्यान से, मैं आपको एक बढ़िया चीज बताता हूं। यहां पर कई सारे लोगों के साथ एक गलती होती है। मान लीजिए एंगल थीटा है और इस इंक्लाइंड प्लेन की लेंथ है एल, ठीक, लेंथ कितनी है भाई, एल। हाँ भाई सन्नाटा कैसे छा गया भाई, <clears throat> देखिएगा देखिएगा, आनंद लीजिए भाई, कोई दिक्कत नहीं है। हमने यहां से एक ब्लॉक को रिलीज किया और वो ब्लॉक कुछ देर में यहां पहुंच गया।
आपसे पूछा जाए ग्रेविटी का वर्क बताइए। देखो ग्रेविटी का वर्क दो तरीके से लिखा जा सकता है। एक तरीका क्या है कि पार्टिकल का जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है ना वो एल है, और डिस्प्लेसमेंट का वो कंपोनेंट निकालिए जो इस डायरेक्शन में, मतलब आप ये निकाल लीजिए हाइट, और ये हाइट आपको देख के समझ रही होगी कितनी आएगी, एल साइन थीटा। तो एक तरीका तो ये है कि ग्रेविटी का वर्क आप ऐसे लिख सकते हैं, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट का वो कंपोनेंट जो कि ग्रेविटी के डायरेक्शन में है। And there is also another way to write down the work done. अभी मैंने डिस्प्लेसमेंट का कंपोनेंट किया है, एक और तरीका है इसी चीज को लिखने का, वो क्या है कि आप ग्रेविटी का कंपोनेंट मत करिए, आप यहाँ पे ग्रेविटी का कंपोनेंट मत करिए, सॉरी डिस्प्लेसमेंट का मत करिए, आप यहाँ पर ग्रेविटी का करिए। नीचे क्या लग रहा है, एमजी, ये एंगल थीटा है, इसका ये वाला कंपोनेंट क्या होगा, mg sine theta. mg sine theta force का वो कंपोनेंट है जो डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन में, बोलो मानते हो इस बात को? तो यहाँ पर इसी टर्म को लिखने का एक और तरीका हो सकता है, m g sine theta, this is a component of force in the direction of displacement multiplied by L, multiplied by L. दोनों तरीकों से लिखा है, एक में फोर्स का कंपोनेंट किया, एक में डिस्प्लेसमेंट का कंपोनेंट किया, कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी भी तरीके को फॉलो करिए, आपको हर बार आंसर सेम मिलेगा। कई बार लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन होता है कि सर कौन सा मेथड फॉलो करूं, मैंने कहा कोई भी फॉलो कर लीजिए, इट्स योर चॉइस। आप ऐसे भी लिख सकते हैं M G sine theta into length of the path, और इवन ऐसे भी लिख सकते हैं M G into the vertical displacement. बोलो क्लियर है? डन। ग्रेविटी का वर्क काफी इंपॉर्टेंट है, आगे यूज करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। That was the work done by the constant force. Constant force में हमें क्या-क्या सीखने को मिला, फटाफट एक बार क्विक रिवाइज करिएगा फटाफट। कांस्टेंट फोर्स के द्वारा किया गया वर्क क्या पाथ पे डिपेंड करता है? बोलो नहीं करता। क्लियर है? क्लोज पाथ में, क्लोज पाथ का मतलब आपकी इनिशियल और फाइनल पोजीशन सेम होनी चाहिए। क्या कांस्टेंट फोर्स का वर्क जीरो होगा? यस बिल्कुल होगा। क्यों होगा बताइए? क्योंकि डिस्प्लेसमेंट जीरो, डिस्प्लेसमेंट जीरो तो कांस्टेंट फोर्स के द्वारा किया गया वर्क भी जीरो होगा। बोलो क्लियर है? बहुत। किसी भी गिवन फोर्स के द्वारा गया, किया गया वर्क पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो कुछ भी हो सकता है, हो सकता है। किस पे डिपेंड करता है? एंगल पे डिपेंड करता है। कौन सा एंगल? फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का। बहुत बढ़िया। कांस्टेंट फोर्स का वर्क जब निकालोगे, तुम्हारे लिए डिस्प्लेसमेंट इंपॉर्टेंट है या डिस्प्लेसमेंट का वो कंपोनेंट जो फोर्स के डायरेक्शन में है? डिस्प्लेसमेंट इंपॉर्टेंट है या डिस्प्लेसमेंट का वो कंपोनेंट जो फोर्स के डायरेक्शन में? बहुत बढ़िया, बताइए। डिस्प्लेसमेंट इंपॉर्टेंट नहीं है, डिस्प्लेसमेंट का वो कंपोनेंट इंपॉर्टेंट है जो अलोंग द फोर्स है। हाँ, आगे आते हैं वेरिएबल फोर्स की तरफ। बहुत ही इंपॉर्टेंट। वेरिएबल फोर्स मतलब एक ऐसा फोर्स जिसका मैग्नीट्यूड या डायरेक्शन कोई भी चीज चेंज लगातार हो रही है। अब आप सोचिए, मैंने आपके सामने यहाँ पे एक फोर्स लिखा और सपोज मैंने कहा कि ये जो फोर्स है, ये फोर्स है आपका F X I cap plus F Y J cap plus F Z K cap. और मान लीजिए एक वेरिएबल फोर्स है भाई, सुन लीजिएगा ध्यान से फटाफट, कैसा फोर्स है? वेरिएबल फोर्स।
लगातार चेंज हो रहा है, ये लगातार क्या हो रहा है, चेंज। आप एक पार्टिकल को किसी पॉइंट वन से लेके गए, पॉइंट वन के कोऑर्डिनेट आपको दिए x one comma y one comma z one. इस पॉइंट से आप पार्टिकल को कहां लेके गए, x two comma y two comma z two, ठीक। ये इनिशियल पोजीशन है, ये फाइनल पोजीशन है। आपसे पूछा जाए कि बताइए वर्क डन क्या होगा, इस केस में आप एफ डॉट एस नहीं लिख सकते क्योंकि फोर्स लगातार चेंज हो रहा है। जब पार्टिकल को पॉइंट वन से टू ले जा रहे हैं तो फोर्स लगातार चेंज हो रहा है, तो यहां पर आपका वो वाला फॉर्मूला नहीं लगेगा। यहां पर आपको किस तरीके से करना होगा वो आप समझिए। For a very small displacement D R vector बराबर मैं लिखूंगा D x i cap plus D y j cap plus D z k cap, ठीक। For a very small displacement लिखा है। यहां से देखने के बाद आपको समझ में आ रहा होगा कि डी डब्ल्यू की वैल्यू हम यहां से लिख सकते हैं force vector dot displacement vector. आप डॉट करेंगे तो यहां पर ये टर्म आपके सामने क्या बनेगा, F x into d x plus F y into d y plus F z into d z. देखिए यही एक्सप्रेशन यहां लिखा हुआ है। क्या ये स्क्रीन पर ये एक्सप्रेशन आपको दिखाई दे रहा है? मैं कहूंगा भैया ये फॉर्मूला याद कर लीजिए, मुझे उम्मीद है सभी को ये फॉर्मूला याद होगा। जब भी किसी भी वेरिएबल फोर्स का वर्क कैलकुलेट करना है तो फोर्स के एक्स कंपोनेंट को एक्स के रिस्पेक्ट में, फोर्स को वाई कंपोनेंट को वाई के रिस्पेक्ट में और फोर्स के जेड कंपोनेंट को जेड के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना हो, ठीक। यहां पर लेकिन लिमिट लगेगी, नीचे वाली जो लिमिट लगेगी हमेशा याद रखना ये इनिशियल पॉइंट्स होने चाहिए। जैसे एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हैं तो एक्स, वाई के रिस्पेक्ट में वाई, जेड के रिस्पेक्ट में जेड। तो नीचे वाली जो लोअर लिमिट होगी वो आपकी हमेशा इनिशियल पोजीशन होगी, ये याद कर लीजिएगा, लोअर लिमिट आपकी हमेशा इनिशियल पोजीशन होगी। और ये जो टर्म ऊपर लिखा हुआ है जो यहां पे आपको दिखाई दे रहा है, ये वाली आपकी फाइनल लिमिट होगी, मतलब फाइनल पोजीशन होगी। ये फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट है, अभी आपको थोड़ी देर बाद समझ में आएगा कि इस फॉर्मूले की इंपॉर्टेंस क्या है। अब आते हैं work done by spring force. ओ हो हो भैया, स्प्रिंग फोर्स का वर्क इतनी बार कैलकुलेट करना होगा ना, इतनी बार कि तुम कहोगे कि लाओ यार इसका फॉर्मूला ही याद कर लेता हूं। इसलिए सीधे फॉर्मूला बताता हूं कि स्प्रिंग फोर्स के वर्क का जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, के बाई टू ब्रैकेट के अंदर एक्स आई का स्क्वायर माइनस एक्स एफ का स्क्वायर। बी केयरफुल, यहाँ एक्स आई और X F is not the length of a spring, ये है change in length of a spring. और जब भी हम चेंज की बात करते हैं तो चेंज हमेशा बताइए कहां से मेजर करते हैं, चेंज मेजर करते हैं with respect to the NLP. Be careful, जब भी आप स्प्रिंग फोर्स का वर्क कैलकुलेट कर रहे हो अपना दिमाग बिल्कुल भी नहीं लगाइएगा, हमेशा इस फॉर्मूले में जब वैल्यू पुट करें तो with proper sign convention values put करिएगा, पहले इनिशियल और बाद में फाइनल का स्क्वायर होगा। ये फॉर्मूला अपने आप बता देगा कि उस फोर्स के द्वारा किया गया वर्क पॉजिटिव है या नेगेटिव है। यहां पर ये वाला टर्म आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहां पर this is not a length of a spring, this is a change in length of a spring, ठीक। <clears throat> Point is this, work done by the spring force जो है ना वो on the path followed by the body नहीं डिपेंड करता। ये क्या कह दिया भाई इसने, अभी मैं आपको बताता हूं नेक्स्ट पेज पर कि ये क्या बात बताई गई है। <clears throat> यस, देखिएगा ध्यान से, वो क्या कहना चाह रहा है सुनना। एक क्वेश्चन दे रहा हूं, करना। ये रिंग है, ये ऐसे स्प्रिंग से कनेक्टेड है, ठीक। इसकी जो नेचुरल लेंथ है, कौन सी लेंथ भाई, नेचुरल लेंथ, वो मान लो आपको दो मीटर दी हुई है। ये जो डिस्टेंस है ये आपको चार मीटर दिया गया है। इस समय ये एंगल जो है वो आपको थर्टी सेवन डिग्री दिया है। कितना दिया है, थर्टी सेवन डिग्री, ठीक। <clears throat> ये रहा पॉइंट ए। कुछ देर बाद ये बॉडी यहां पर पहुंच जाएगी। ये आपका ए पॉइंट है और ये आपका बी पॉइंट है। स्प्रिंग कांस्टेंट की वैल्यू मान लीजिए आपको हंड्रेड न्यूटन पर मीटर दी हुई है। अब आपसे ये पूछा जाए ए से बी में स्प्रिंग फोर्स का क्या वर्क होगा, फटाफट बताइए, अभी पता चल जाएगा कि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं या नहीं है। Just check it. Shivam Yadav, is total work done by internal forces independent of frame of reference? हाँ बेटा, टोटल वर्क डन फ्रेम से इंडिपेंडेंट होता, आगे जाके बात करेंगे, ठीक है। <clears throat> बताइए वर्क बताइए क्या आएगा। पानी वानी पी लेते हैं भाई जब तक। हाँ भाई क्या हुआ, कैसे जोश ठंडा हो गया एकदम से, बोलो बोलो। यस यस, टू फिफ्टी, सिक्स हंड्रेड, सभी के आंसर अलग अलग आ रहे हैं भाई। चेक करता हूं। पहले तो ये समझो कि यार देखो ये चार मीटर दिया गया है और ये एंगल आपको थर्टी सेवन दिया है, तो यहां पर शायद ये समझ पा रहे होंगे कि इस समय ये जो लेंथ है ये आपकी पांच मीटर हो जाएगी। इसे आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि जब मैं यहां पे कॉस थर्टी सेवन की वैल्यू लिखूंगा तो कॉस थर्टी सेवन बराबर बेस दैट इज फोर, और मान लीजिए ये जो लेंथ है इसको अपन ने एक्स बोल दिया और कॉस थर्टी सेवन की वैल्यू फोर बाय फाइव, तो यहाँ से ये लेंथ पाँच आ गई। मुद्दा ये है कि अगर मैं आपसे इनिशियल लेंथ पूछूँ एक्स आई, ये मैं क्या पूछ रहा हूँ, चेंज पूछ रहा हूँ, और change with respect to NLP निकालते हैं। ध्यान से देखना, क्या नेचुरल लेंथ आपको दो मीटर दिख रही है? अगर जनाब नेचुरल लेंथ दो मीटर है तो यहाँ पे जो एक्स आई की वैल्यू है ये ऑब्जर्व करिएगा, यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, पाँच माइनस दो, क्या लिखेंगे बेटे, पाँच माइनस दो, और ये वैल्यू आपके पास कितनी आएगी, तीन मीटर। और जब आप एक्स एफ की बात करेंगे तो देखो <clears throat> यहाँ पर, मतलब मैं ये कह सकता हूँ इनिशियली स्प्रिंग में एलोंगेशन तीन मीटर का है, बोलो डन। अब आते हैं यहाँ पर, जब ये यहाँ पे पहुँचा, इस पॉइंट पर जब ये पहुँचा, अब आपसे पूछा जा रहा है कि देखना अब लेंथ होगी चार और एनएलपी लेंथ कितनी थी, नेचुरल लेंथ दो मीटर, तो बताओ अभी क्या लिखोगे, पांच, सॉरी पाँच नहीं आएगा यहाँ पर, ये अब हो जाएगा चार माइनस दो, क्या बेटा ये दो मीटर आएगा। मतलब इनिशियली स्प्रिंग में एलोंगेशन तीन का था और फाइनली स्प्रिंग में एलोंगेशन दो का है। और जब आप यहाँ पे work done by spring force लिखेंगे तो बेटा फॉर्मूला बताओ, K by two, hundred divided by two, X initial का स्क्वायर मतलब नाइन माइनस फोर, ये टर्म आपके सामने बनेगा and that is what fifty into five, और यहाँ से work done by spring force की वैल्यू आएगी दो सौ पचास joule. Two fifty will be the correct answer. Minus two fifty बताया जा रहा है <clears throat> देखा देखा गलती कर दी ना, माइनस टू फिफ्टी नहीं होगा बेटा, प्लस टू फिफ्टी होगा, इसलिए तो ये क्वेश्चन कराया मैंने। हर्षल गुप्ता ने गलत जवाब दिया है भाई, कुणाल तनवर ने भी गलत जवाब दिया है। Plus two fifty will be the correct answer, minus two fifty नहीं आएगा, चेक करिए। मैंने इसीलिए ये फॉर्मूला कहा था याद करने के लिए। जनाब यहां पर के बाई टू ये जो टर्म लिखा है this is a initial length, और ये जो टर्म लिखा है this is a final length. अपनी तरफ से दिमाग मत चलाइए, फॉर्मूले में सभी वैल्यूज को प्रॉपर तरीके से पुट करिए। यहाँ पे आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं इनिशियल लेंथ तीन है, फाइनल लेंथ दो है, तो यहाँ पे जब मैं work done by spring force लिखूँगा that is K by two X initial का स्क्वायर माइनस एक्स फाइनल का स्क्वायर, तो बेटा प्लस टू फिफ्टी आएगा ना कि माइनस टू फिफ्टी आएगा। तो देखिए फॉर्मूला अपने आप में ना वेल एक्सप्लेनेटरी है, तो मैं अपनी तरफ से दिमाग नहीं लगाना। जिन लोगों ने दिमाग लगाया ना कि नेगेटिव साइन मैं लगा देता हूं, वो वो लोग हैं जो यहां पे दिमाग ज्यादा लगा रहे हैं, सवाल में डायरेक्ट फॉर्मूला में वैल्यू पुट नहीं कर रहे। एक और खास बात बता देता हूं कि यहां पर ये पाथ कैसा रहा, स्प्रिंग का वर्क इस बात पर डिपेंड ही नहीं करता। ऐसा भी हो सकता है कि मैं यहां पे इस रिंग को ऐसे घुमा करके, यू घुमा करके यहां लेकर के आ जाऊं, तो बेटा इस पाथ के थ्रू भी स्प्रिंग के द्वारा किया गया जो वर्क है वो सेम आएगा। अगर मैं बेटा ए से बी तक किसी भी पाथ से लेकर के आऊँ तो भी स्प्रिंग का वर्क आपको सेम मिलने वाला है। उसका मेन रीजन ये है कि आपके फॉर्मूले में पाथ जैसा कोई फंक्शन ही नहीं आ रहा। मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि स्प्रिंग फोर्स के द्वारा किया गया वर्क पाथ से इंडिपेंडेंट होता है।
चलिए आगे बढ़ता हूं। ओ हो हो, this is a beauty, this is a beauty, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनिएगा। वर्क एनर्जी थ्योरम अभी मैं बताने जा रहा हूं, work energy theorem for a particle, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई ये थ्योरम। और जेईई मेंस में अभी मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे सटासट सटासट आप इतने सारे क्वेश्चंस देखेंगे इस थ्योरम के ऊपर। मतलब ये तो तय है कि इस थ्योरम पे आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि जेईई मेंस में सवाल ना पूछा गया हो। देखना ध्यान से, for a particle work energy theorem का स्टेटमेंट क्या है। जब भी हम वर्क एनर्जी थ्योरम लगाएं तो हमें ये डिसाइड करना चाहिए कि किस इंटरवल में लगाना है, मतलब what is the initial and what is the final position. और उस गिवन पार्टिकल पर जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं, सबसे पहले एफबीडी बना ले तो सारे फोर्सेस दिख जाएंगे। तो हम यहां पर ये बोल सकते हैं कि work done by all the forces, अब यहां पे सारे एक्सटर्नल फोर्सेस ही होंगे सिर्फ, क्योंकि अगर आपका एक सिंगल पार्टिकल है तो सिंगल पार्टिकल के केस में इंटरनल तो कुछ है ही नहीं। तो यहां पर हम कहेंगे work done by all external forces is equal to change in kinetic energy. और यहां पर इस चीज को मैं ऐसे लिख सकता हूं, half m v final the square minus v initial का स्क्वायर। ये जो टर्म आपको दिखाई दे रहा है ना, ये टर्म पता है क्या है? Work done by all forces. आप इसको एक्सटर्नल ना भी बोलो तो भी काम चल जाएगा, क्योंकि there is no meaning of internal, क्योंकि सिस्टम में अगर एक ही पार्टिकल है तो इंटरनल का कोई मतलब ही नहीं है। तो आप तो ये कह सकते हैं उस गिवन बॉडी पर जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं उनके द्वारा किया गया वर्क बराबर होगा चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। मान लीजिए गिवन बॉडी के ऊपर तीन फोर्स लग रहे हैं, तो आप यहां पर इस तरीके से लिख सकते हैं work done by F one plus work done by F two plus work done by F three बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। ये बात सभी को पता होती है, लेकिन सबसे बड़ा मुद्दा ये आता है कि सर सवाल को पढ़ने के बाद हमें कैसे पता चलेगा कि हमें वर्क एनर्जी थ्योरम का यूज करना चाहिए। This is one of the most important equation, और कैन आई से दैट कि this is the beauty of the physics. इस इक्वेशन की हेल्प से हम काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशंस को भी बहुत इजीली हैंडल करते हुए आगे निकल जाते हैं। अब मैं जो आपको बताने जा रहा हूं ये आपके लिए एक बहुत ही शानदार ब्रह्मास्त्र है कि हमें कैसे पता चलेगा। जब भी आप सवाल पढ़ें और सवाल में अगर आपसे ये पूछा जाए किसी भी गिवन अननोन फोर्स का वर्क, तो हमारे दिमाग में सबसे पहला थॉट यही आता है कि इंटीग्रल एफ डॉट डीएस। आज के बाद ये थॉट आपका चेंज हो जाना चाहिए। आज के बाद आप ये ना सोचें इंटीग्रल एफ डॉट डीएस, आज के बाद ये सोचें कहीं ऐसा तो नहीं कि उस बॉडी में मान लीजिए तीन फोर्स लग रहे हैं और तीन में से दो का वर्क पता है मुझे, तो तीसरे का वर्क मैं डायरेक्ट वर्क एनर्जी थ्योरम से भी निकाल सकता हूं। तो किसी भी अननोन फोर्स का जब वर्क पूछा जाए तो आपके दिमाग में, आपके जहन में जो सबसे पहला स्टेप जो स्ट्राइक करना चाहिए वो क्या होना चाहिए, उसको समझने का प्रयास करिएगा, उस पर फोकस करिएगा, वो होना चाहिए वर्क एनर्जी थ्योरम। दूसरा, कभी भी आपको अगर velocity as a function of position पूछी जा रही है या आपको velocity as a function of position given है, मतलब गिवन क्वेश्चन में कहीं भी टाइम का जिक्र नहीं हो रहा, कहीं भी टाइम का फंक्शन इन्वॉल्व है ही नहीं, वहाँ अगर चर्चा velocity as a function of position हो रही है, ऐसे क्वेश्चंस में भी आप वर्क एनर्जी थ्योरम से सोच सकते हैं। मान लीजिए अगर आपसे ये पूछा जाए कि पार्टिकल पॉइंट ए से पॉइंट बी तक गया, तो बताइए पॉइंट बी पर उसकी वेलोसिटी क्या होगी। आपके जहन में सबसे पहला यही आता है कि मेरे को यहाँ पे थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन लगाना पड़ेगा, बोलो आता है? लेकिन थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन तो तभी वैलिड होता है जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है। मान लो ए से बी जाते समय एक्सेलरेशन वेरिएबल है, तो फिर क्या सोचोगे कि यार एक्सेलरेशन निकालूँगा, इंटीग्रेट करूँगा, यही सब सोचोगे ना? नहीं, दिस इज ब्यूटी, ऐसे ही थोड़ा ना बोल रहा हूं, कुछ तो खास बात होगी ना इस वर्क एनर्जी थ्योरम में। आपको कुछ नहीं करना, उस बॉडी पर जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं सभी फोर्सेस का वर्क निकालिए और उसको directly change in kinetic energy के बराबर कर दीजिए, आपका काम हो जाएगा। आप यहां से किसी भी पार्टिकल की वेलोसिटी निकाल सकते हैं। तो आज के बाद याद रखिएगा, कभी भी किसी भी गिवन पार्टिकल की किसी भी गिवन पोजीशन पर अगर आपसे वेलोसिटी पूछी जाए तो rather than to solve the mathematical equation you should always think about work energy theorem. और साथ ही साथ मैं यहां पर यह भी कह सकता हूं कि अगर किसी भी अननोन फोर्स का वर्क पूछा जाए तो भी मैं यहां पर इस इक्वेशन का यूज करके उसे फाइंड कर सकता हूं। बोलो क्लियर है? ये मैंने बात करी है फॉर अ पार्टिकल। अगर आपके पास एक सिंगल पार्टिकल है, मान लीजिए ऐसा भी तो हो सकता है आपके पास सिस्टम ऑफ पार्टिकल हो, मतलब एक सिस्टम के अंदर आपके पास एक से ज्यादा नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं, तो यहां पे थोड़ा सा चेंज आएगा। मैं यहां पे बोलूंगा work done by external forces plus work done by internal forces. तो उस बॉडी पर जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं, चाहे वो इंटरनल हो चाहे एक्सटर्नल हो, थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि इंटरनल फोर्सेस भी वर्क कर सकते हैं, तो मुद्दे की बात यह है कि उस बॉडी पर जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं उन सभी फोर्सेस का जो टोटल वर्क है, मतलब work done by all the forces, चुपचाप से इसको किसके बराबर कर देना है, इसे बराबर कर देना है तुम्हें चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के। अब मुद्दा यह है कि जब चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर करेंगे तो सिस्टम के अंदर एक से ज्यादा नंबर ऑफ पार्टिकल होंगे, तो हर इंडिविजुअल पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी का चेंज आपको लिखना होगा। मान लीजिए उस सिस्टम के अंदर तीन पार्टिकल हैं, तो आप ऐसे लिखेंगे change in kinetic energy of first particle plus change in kinetic energy of second particle plus change in kinetic energy of third particle. मतलब हम ये कह सकते हैं जब हम एक सिस्टम की बात कर रहे हैं तो वहां पे एक एडिशनल टर्म और आ जाता है, that is the work done by internal forces, और ये सम आपका इसके बराबर होगा। बोलो सभी को क्लियर है क्या? वर्क एनर्जी थ्योरम की आपको इंपॉर्टेंस समझ में आ गई है क्या? वर्क एनर्जी थ्योरम आप किसी भी पार्टिकल या किसी भी सिस्टम पे लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते? वर्क एनर्जी थ्योरम लगाते समय कोई कंस्ट्रेंट नहीं है, बस आपको यह पता होना चाहिए कि मुझे कहां से कहां तक लगानी है। You should decide what is your initial position and what is your final position, क्योंकि जब तक आपको इनिशियल और फाइनल पोजीशन नहीं पता होंगी तब तक आप किसी भी गिवन फोर्स का वर्क कैलकुलेट नहीं कर पाओगे। बोलो यस और नो? <clears throat> <clears throat> चलिए बहुत बढ़िया, सीधे अब हम इसके बाद क्वेश्चंस की तरफ मूव करेंगे भाई। So all of you are ready? बोलिए एक बार जोरदार तालियां हो जाएं इस धमाकेदार session के लिए। कैसा लग रहा है, हाउ इज द जोश? एक बार अगर जोश हाई है तो जल्दी से चैट में भाई फटाफट दिखना चाहिए आपका जोश कितना हाई है। मैदान में टिकना है, आखिरी मोमेंट तक टिकना है। मैं तो टिकूंगा और मुझे यह देखना है कि मेरा साथ अंतिम दम तक यहां पे कौन देने वाला है। सवाल आ चुके हैं भाई स्क्रीन पर, सवाल आ चुके हैं। देखिए भाई थ्योरी वाला पार्ट खत्म हुआ, मैं समझ सकता हूं जैसी थ्योरी आती है कुछ लोगों को नींद आने लग जाती है, लेकिन मस्त हो जाइए, एकदम एकदम मस्त हो जाइए। थ्योरी खत्म हो चुकी है, अब दनादन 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 सटा से सटा से सटा सट सवाल लगाते जाएंगे, आगे बढ़ते चले जाएंगे। एकदम हाई है भाई, बहुत बढ़िया, माहौल set, all is set, everything is fine. Yes, या पीछे वाली जनता, क्या मेरी आवाज पीछे वाली जनता तक पहुंच पा रही है? सोना नहीं है भाई, सोना किसी को नहीं है। अभी तो 11 बजे हैं, अभी तो सफर शुरू हुआ है, पूरा आनंद लेंगे भाई। दिवाली शुरू होने से पहले एक शानदार धमाका हमारी तरफ से भी तो होना चाहिए, क्यों भाई? इतना शानदार session अटेंड करेंगे कि दिवाली एकदम मस्त जाएगी। आप सोचिए कि एक दिन में एक session के थ्रू अगर आपके mechanics के कॉन्सेप्ट जिसको पढ़ने में आपने अपने जीवन के 4 से 5 महीने लगा दिए, अगर एक session के थ्रू अगर वो सारे कॉन्सेप्ट आपके रिवाइज हो जाए और कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाए, तो इससे अच्छा आपके लिए क्या हो सकता है। Yes yes, Akshay Upadhyay answer बताइए भाई। क्वेश्चन देखते हैं भाई। 10 आ रहा है, 10 बताया जा रहा है, रूट ट्वेंटी माहिर बोल रहे हैं, रूट ट्वेंटी रोहित बोल रहे हैं 10। चलिए लेट्स सी देखते हैं। देखिए क्वेश्चन को देखिएगा, पार्टिकल को यहां से रिलीज किया गया। आई होप कि आपने क्वेश्चन पढ़ लिया होगा, ठीक है। पॉइंट सी के बाद वो पार्टिकल प्रोजेक्टाइल मोशन परफॉर्म करता है और यहां तक पहुंचता है पॉइंट सी के बाद, और इस पॉइंट की हाइट बेटा हमें 1 मीटर दी हुई है। हमसे पॉइंट पी पे पहुंचने के बाद इस पॉइंट पे पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी पूछी जा रही है। मुझे लगता है ये तो बहुत ही आसान सवाल है। जेईई मेंस 2020 में एकदम सस्ता चूरन सवाल पूछा गया। आपको सिर्फ और सिर्फ पॉइंट ए से पॉइंट पी तक you should use a work energy theorem. और आप ये समझ पा रहे होंगे कि इस दौरान सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटी का वर्क होगा, क्योंकि सरफेस स्मूथ है, फ्रिक्शन है नहीं, नॉर्मल का वर्क जीरो होगा क्योंकि नॉर्मल डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लग रहा है। भैया वेलोसिटी नहीं निकालनी है, ये लो भाई वेलोसिटी निकालना है बे, काइनेटिक एनर्जी निकालनी है भाई। क्वेश्चन पढ़ो भाई, मेंस वाले हैं, इतने हाई फाई सवाल नहीं पूछते। आप लोगों का लेवल हो सकता है बहुत ज्यादा हो, आप आईआईटी के लिए ओवर क्वालिफाइड हो सकते हो, you should prepare for MIT, है ना। यस यस, काइनेटिक एनर्जी निकालनी है तो यहां से यहां तक ग्रेविटी का वर्क थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, पाथ पे डिपेंड नहीं करता। इनिशियल ये रही, फाइनल ये रही। वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट बताइए कितना हुआ, वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट एक मीटर है। वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट कितना है? एक मीटर। मैं यहाँ पे लिखूंगा एम जी एच और ये वैल्यू बराबर करूंगा किसके? हाफ एम वी स्क्वायर। बोलो समझ आया मेरे भाई? मुझे लगता है मुझे हाफ एम वी स्क्वायर ही कैलकुलेट करना है। जो लोग यहाँ पे रूट ट्वेंटी आंसर बता रहे हैं वो ध्यान से देखिएगा, उन्होंने स्पीड निकाल दी है। एम की वैल्यू ऑब्जर्व करिए, एम की वैल्यू कितनी दी हुई है? वन। कितनी दी हुई है? वन। तो वन इंटू टेन, यही आपका आंसर होगा बेटे। काइनेटिक एनर्जी मत निकालो, answer will be the ten joule. एकदम फर्जी क्वेश्चन, एकदम फर्जी question. Now come to the next question. आइए अगला सवाल, बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है, जरा ऑब्जर्व करिएगा। वेरिएबल फोर्स का एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। You have to find the work done by the variable force. बताइए, हाँ भाई क्या देखिएगा, work done by this force. एक पार्टिकल को हम यहां से यहां तक लेके गए, ए से बी, इस फोर्स का वर्क पूछा गया। मुझे पता है थोड़ी देर पहले मैंने work done by variable force का आपको एक्सप्रेशन बताया था, तो अगर वो एक्सप्रेशन आपको याद हो तो यहाँ पे वेरिएबल फोर्स का वर्क अगर आप लिखना चाहते हैं तो एक्स कंपोनेंट है minus x into d x, और वाई कंपोनेंट पे लिखेंगे वाई इंटू डी वाई। बोलो यहाँ तक क्लियर है सभी को? बोलो भाई डन, यहाँ तक समझ में आ गया। अब यहाँ पे हमें करना है इंटीग्रेट। लोअर लिमिट बताओ, एक्स की लोअर लिमिट क्या डलेगी? एक्स का इनिशियल कोऑर्डिनेट वन है और फाइनल कोऑर्डिनेट जीरो है, तो यहाँ पे जब इनिशियल लिमिट डलेगी तो वन आएगी, लो अपर लिमिट आएगी जीरो। और जब मैं वाई की बात करूंगा तो वाई की इनिशियल लिमिट जीरो है, अपर लिमिट वन है, तो इसको इंटीग्रेट करूंगा तो लिखूंगा जीरो से वन। डन। आइए इंटीग्रेट करते हैं। माइनस एक्स को इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे minus x square by two, one से जीरो। वाई को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या लिखेंगे, y square by two, zero से one. This is the work done by given force. यहां पर जब हम वर्क डन लिखने जा रहे हैं तो यहां लिखेंगे जीरो और वन पुट करें तो ये आएगा माइनस वन बाई टू, और यहां पे पुट करें <clears throat> नहीं एक मिनट, हाँ वन पुट किया तो ये वन बाई टू, और यहाँ पे पुट करें तो ये कितना आ रहा है भाई, हम्म, प्लस वन बाई टू, जीरो आ रहा है। कहाँ पे गड़बड़ हो गई भाई, जीरो आ रहा है क्या आंसर? कुछ गड़बड़ कर दी क्या? हाँ सॉरी, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये गड़बड़ हो गई थी। हाँ जीरो पुट करेंगे फिर माइनस ये पुट करेंगे तो दो माइनस आ जाएंगे, एक माइनस पहले से एक माइनस इंटीग्रेशन का आएगा, तो मेरे हिसाब से answer will be the one zero. ये देखो कितना आसान question, direct formula based question. क्या आपका भी आंसर वन आ रहा है क्या? क्या आपका आंसर भी वन आ रहा है क्या भाई?
बिल्कुल एकदम सही जवाब, यस आंसर इज, मतलब आंसर वन जूल होगा, लेकिन सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। डन, बहुत बढ़िया। चलिए अगले सवाल की तरफ आते हैं। एक बेहतरीन सवाल आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे, जेईई मेंस 2020 में ये सवाल आपसे पूछा गया। जेईई मेंस 2020 में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। ट्राई करिए इस क्वेश्चन को फटाफट, टेक योर टाइम। मैं आपको समय देता हूं दो मिनट का, क्योंकि इस क्वेश्चन को समझने में थोड़ा सा वक्त लगता है, इसलिए आप दो मिनट का समय ले लीजिए, लेकिन ट्राई करिए और बताइए। यस, टेक योर टाइम। हाँ जी भाई, हाँ जी, क्या हालचाल? सर पोजीशन वेक्टर निकाल के डॉट नहीं कर सकते, इतनी मेहनत क्यों करोगे भाई, वेरिएबल फोर्स है। The total distance through which the box has been moved is 30 meter. What is the work done by the person during the total movement of the box? सोचिए, क्वेश्चन पढ़िए भाई, क्वेश्चन क्वेश्चन सभी को दिखाई दे रहा है क्या? यस, बताइए। Are you able to observe the question? देखिए यहाँ पर अगर आप क्वेश्चन को पढ़ के समझ पा रहे हो तो यहाँ देख करके समझ आ रहा है कि ये जो फोर्स है ना, ये पहले पंद्रह मीटर तक यहाँ पे जो दिया हुआ है ये कांस्टेंट है, उसके बाद ये फोर्स लीनियरली डिक्रीज कर रहा है और यहाँ पे बोला गया टोटल डिस्टेंस थर्टी मीटर चला। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन से एक बात समझ में आ रही है कि अगले पंद्रह मीटर में जो फोर्स है वो दो सौ से सौ लीनियरली चेंज हुआ है। देखो इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हो सकते हैं कि आप एक कांस्टेंट फोर्स का वर्क अलग से लिखें, वेरिएबल फोर्स का वर्क अलग से लिखें, दोनों को ऐड कर दें। लेकिन वेरिएबल फोर्स का वर्क लिखने के लिए सबसे पहले आपको फोर्स का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन लिखना पड़ेगा और फिर उसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। सच बताऊं तो काफी लेंथी मेथड होगा, लेकिन इसका एक और शानदार तरीका है ग्राफिकल मेथड। आप में से कितने लोग इस बात को जानते हैं कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का area under the curve, area under the curve आपको वर्क डन देता है। अगर मैं आपसे ये कहूं कि बेटा इसका ग्राफ ड्रॉ करिए, क्या ड्रॉ करिए? ग्राफ, मतलब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का कैसे बनेगा? पहले कांस्टेंट, ये वैल्यू कितनी है? दो सौ न्यूटन, 15 मीटर। इसके बाद ये वैल्यू डिक्रीज कर रही है, कलर चेंज कर देता हूँ। डिक्रीज कर रही है या नहीं? यस कर रही है, डिक्रीज करती गई। फाइनली बताना ये वैल्यू कितनी होगी, 100 न्यूटन। लेकिन ये डिस्टेंस कहाँ पहुँच गया, 30 मीटर। बोलो दिखाई दे रहा है? पॉइंट इज दिस कि इस ग्राफ का एरिया अंडर द कर्व आपको वर्क डन देगा, इस ग्राफ का एरिया अंडर द कर्व आपको वर्क डन देगा। क्या ये समझ पा रहे हैं? आपको यहाँ पर ये वर्क कैलकुलेट करना चाहिए। तो पहले तो ये वाला एरिया निकाल लेते हैं भाई। अगर मैं आपसे पूछूँ कि इसका एरिया कितना आएगा तो आप देखिएगा इसका एरिया लिखेंगे 200 इंटू पंद्रह, ठीक है। अब हमें ये एरिया निकालना है तो ये एरिया अलग से निकाल लेते हैं। ये वाला एरिया जो आएगा वो कितना आएगा, प्लस यहाँ पे मैं लिखूँगा 100 मल्टीप्लाइड बाय ये वाला डिस्टेंस, और ये वाला डिस्टेंस होगा 15, और ये एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल का एरिया क्या लिखेंगे, हाफ बेस इंटू हाइट। मेरे हिसाब से बेटा ये टोटल तीन टर्म्स बन रहे हैं। यहाँ पर 200 इंटू पंद्रह ये आ गया आपका 3000, डन। 100 इंटू पंद्रह ये देख करके आ रहा है 1500, और ये आ रहा है 750। तीन हजार पंद्रह सौ प्लस साढ़े सात सौ, पांच हजार दो सौ पचास joule. Answer will be the 2। क्या सेकंड आंसर आ रहा है क्या? यस राज, सौरभ यादव, बताइए जल्दी से। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। इसका मतलब second is the correct answer. तो जब भी इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, जो कि आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन बहुत आसान है लेकिन लैंग्वेज थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, और आप देख पा रहे हैं फोर्स का वेरिएशन अगर लीनियर हो रहा है तो सबसे बेस्ट वे पता है क्या होता है ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का, कि you should draw the graph. और यहाँ से इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से हमें क्या सीखने को मिला कि एरिया अंडर द फोर्स और displacement curve will give you the work done. Done, okay. अगले सवाल की तरफ आते हैं भाई। ओ हो हो, this is my favourite question, क्योंकि मैंने देखा है जब भी चेन के क्वेश्चंस आते हैं, आप अगर एससीवी सॉल्व करते हैं तो आपने देखा होगा इवन आपके एससीवी मॉड्यूल में ऐसे क्वेश्चन आपको कई बार देखने को मिलते हैं। मैं आपको समय दूँगा एक मिनट का, इस क्वेश्चन को पढ़िए, डायग्राम को ड्रॉ करिए और अपनी तरफ से ट्राई करिए। आपसे यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया जरा देखिए। एक चेन है जिसका कुछ हिस्सा हवा में हैंग कर रहा है और कुछ हिस्सा इस समय टेबल पे रखा हुआ है। यहां से ये चेन स्लिप करना स्टार्ट करता है। जब ये पूरा स्लिप कर जाता है, इस दौरान आपसे यहां पे पूछा गया है कि what is the kinetic energy of a chain in joule. Yes, Watching live while travelling in train, nice, wonderful भाई, क्या बात है भाई। अनीस राज के लिए जोरदार तालियां भाई। ट्रेन में सफर करते हुए भी ऑनलाइन session देख रहे हैं। इस तरीके का जज्बा अगर किसी जेई एस्पिरेंट के अंदर है तो भाई वो अपनी मंजिल तक जरूर पहुंचेगा, मेरा मानना यह है। Yes, what will be your answer? Question की लैंग्वेज आपको समझ आ गई होगी। मैं यहाँ पे सबसे पहले क्या करता हूँ, डायग्राम बनाता हूँ। देखिएगा, चेन का कितना हिस्सा टेबल पर रखा हुआ है, दो मीटर। यहाँ पे दो मीटर हिस्सा रखा हुआ है। अब दो मीटर हिस्से का मास भी यहाँ पे दो केजी हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन है कि तीन मीटर और मास भी तीन केजी। इसका मतलब यहां पर अगर मैं लैम्डा की बात करता हूं, मास पर यूनिट लेंथ, वो है वन केजी पर मीटर। बोलो क्लियर है? और यहां पर एक मीटर जो हिस्सा है वो यहां पर हैंग कर रहा है, मतलब ये एक मीटर और साथ ही साथ एक केजी। ये है कहानी आपके सामने मेरी मुंह जुबानी। अब ये यहां से स्लिप करते हुए नीचे आएगा। अच्छा एक बात बताइएगा, अगर टेबल स्मूथ है तो एक बात तो समझ में आ रही होगी कि पूरे सिस्टम पे ग्रेविटी का वर्क होगा। पूरे सिस्टम पे अगर ग्रेविटी का वर्क होगा तो कुछ देर बाद ये सिचुएशन यहां आ जाएगी। तो यहां पर इस सवाल को दो हिस्सों में तोड़ते हैं। मैं यहां पे दो हिस्सों को अलग-अलग देखूंगा। एक उस हिस्से को देखूंगा जो हिस्सा ऑलरेडी यहां हैंग कर रहा था। ये हिस्सा जो एक मीटर लेंथ का था वो पूरा का पूरा कितना नीचे आएगा, जितना ये चेन आगे आई है, और ये चेन कितना आगे आई है, दो मीटर। तो इसका मतलब ये वाला हिस्सा जो है जिसका मास आपने वन केजी कहा था, उस हिस्से का जो डिस्प्लेसमेंट है वो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ भाई? सीधे सीधे हम कह सकते हैं कि उसका जो डिस्प्लेसमेंट हुआ वो हुआ दो मीटर। तो इस पर ग्रेविटी का वर्क कैसे लिखेंगे, m into g that is ten into h that is two, M G H. लेकिन वो हिस्सा जो टेबल पर रखा हुआ है, अगर आपको उस पर ग्रेविटी का वर्क देखना है तो पता है क्या देखना चाहिए, उसका centre of mass Y direction में कितना डिस्प्लेस हुआ है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि वो हिस्सा जो टेबल पर रखा हुआ है उसका डिस्प्लेसमेंट हर हिस्से का सेम नहीं है। आपको पता है सबसे ज्यादा ये वाला हिस्सा डिस्प्लेस होगा दो मीटर, और इस वाले हिस्से का वाई डायरेक्शन में जो डिस्प्लेसमेंट है वो जीरो होगा। तो हर हिस्से पे ग्रेविटी का वर्क अलग-अलग होगा। अगर ऐसी सिचुएशन कभी भी आपके सामने फंस जाती है तो आपको ये चेक करना चाहिए कि भैया उस चेन का centre of mass Y direction में कितना गया है। तो मैं कहूंगा पहले Centre of mass यहां पे था इस हिस्से का, अब ये Centre of mass यहां आ गया, ये लेंथ आपके सामने दो मीटर है तो ये कितना नीचे आ गया, एक मीटर। तो इसके ऊपर ग्रेविटी का वर्क लिखना है तो पता है कैसे लिखूंगा, एम मास दो इंटू जी इंटू एच।
तो ये वैल्यू है ट्वेंटी और बगल में लिखी हुई वैल्यू है ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी ये कितनी हो गई फोर्टी, कितनी हो गई फोर्टी। तो मेरे हिसाब से मेरा सही जवाब है चालीस। क्या आपका भी यही आ रहा है क्या? बहुत बढ़िया। सीतू कुमार ने पहले बीस दिया था लेकिन फिर चालीस बताया। राघव गोयल ने चालीस बताया था, श्रुति शर्मा ने चालीस बताया था। बहुत बढ़िया, forty joule will be the correct answer. आप लोग खुद से ट्राई कर रहे हैं, गूगल पे सर्च कर करके बता रहे हैं भाई। <clears throat> बहुत बढ़िया। <clears throat> सर वापस बता दो, दोबारा बता देता हूं, ध्यान से सुनना। देखिए, चेन का वो हिस्सा जो हवा में हैंग कर रहा है उस पर आप ग्रेविटी का वर्क डायरेक्टली एमजीएच लिख सकते हैं। कैसे? क्योंकि मुझे पता है कि जब ये स्लाइड करेगा तो ये पूरा हिस्सा उतना ही तो नीचे आएगा जितना ये आगे स्लाइड किया है। ये कितना आगे स्लाइड करेगा? दो मीटर, तो ये हिस्सा कितना नीचे आ जाएगा? दो मीटर। लेकिन उस हिस्से की अगर मैं बात करूं जो यहां टेबल पे पहले से रखा हुआ था, उसका हर एक एलिमेंट वाई डायरेक्शन में सेम डिस्प्लेस नहीं होता है। ये वाला जो पॉइंट है इसका डिस्प्लेसमेंट वाई डायरेक्शन में जीरो होगा क्योंकि ये यहां से यहां पहुंचा है, और इसका डिस्प्लेसमेंट सबसे ज्यादा होगा, कितना होगा? दो मीटर होगा। तो पॉइंट ये है जो तुम्हें समझना चाहिए और सोचना भी चाहिए कि यहां पर हर एलिमेंट पर ग्रेविटी का वर्क अलग-अलग है। जब भी ऐसी सिचुएशन आए तो आपको उस केस में ये देखना चाहिए कि उस गिवन पोर्शन का जो Centre Of Mass है वो वाई डायरेक्शन में कितना डिस्प्लेस हुआ। जैसा कि यहां देख करके समझ में आ रहा है कि वो पहले दो मीटर टेबल पर रखा हुआ था, फिर ये यहां पे पहुंच गया, ये एक मीटर हो गया। तो इस केस में जो वर्क होगा वो होगा एमजीएच। कितना होगा एमजीएच? तो आंसर आ गया आपका फोर्टी। बोलो डन, आगे बढ़ सकते हैं इसी के साथ। Yes, now come to the next question. बहुत ही आसान सवाल जैसा कि आपसे पूछा है, find the net work done by the force during the displacement. यहां से आपको समझ में आएगा कि what is a beauty of work energy theorem, क्योंकि आपको यहाँ पे velocity as a function of position दिया हुआ है। मेरे भाई एक बात बताओ, इनिशियल पोजीशन पता है, फाइनल पोजीशन पता है, अगर एक्स की वैल्यू यहाँ पुट कर दो, क्या तुम्हें इनिशियल और फाइनल स्पीड नहीं पता चल गई? बोलो, क्वेश्चन पढ़ लो आराम से, देख लो आराम से, देखो आराम से देखो। और एक बात बताओ, मास भी दिया हुआ है, बच्चे की जान लोगे क्या? सिंपल सी बात है, change in kinetic energy is what work done, मानते हो? तो यहाँ पे इनिशियल और फाइनल काइनेटिक एनर्जी का जो डिफरेंस आएगा वहीं से तो हमें वर्क पता चल जाएगा। तो अगर मैं आपसे कहूँ एक्स बराबर जीरो पुट करो, जब आप एक्स बराबर जीरो रखेंगे तो वेलोसिटी कितनी आ रही है? Four metre per second at x equal to zero. X बराबर टू पुट करो, एक्स बराबर टू पुट करोगे कितना आ रहा है? थ्री इंटू टू का स्क्वायर प्लस फोर।
यहाँ पे देखिए समझ आ रहा होगा four into three that is twelve plus four, ये कितना आ गया, मेरे हिसाब से सोलह आ गया। कहां पर, एट एक्स बराबर टू। तो वेलोसिटी आपको पता है जीरो पर चार है और आपको पता है एक्स बराबर टू पर सोलह है। तो अगर मैं आपसे पूछूं चेंज इन काइनेटिक एनर्जी निकालो, बताओ क्या लिखोगे, जल्दी फटाफट, थोड़ा सा हाथ पैर जल्दी चलाएगा भाई, पैर नहीं चलाने की जरूरत है, हाथ ही चलाने। हाफ एम, बताओ भाई एम की वैल्यू क्या लिखोगे, one by two into final, final सोलह, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन माइनस चार, चार का स्क्वायर सोलह। मेरे हिसाब से भाई ये वैल्यू आ रही है एक बटे चार इंटू मल्टीप्लाइड बाय दो सौ चालीस, आंसर आ रहा है सिक्सटी जूल। क्या सिक्सटी जूल कोई आंसर है क्या? Yes, second option is correct. क्या आपका भी सेकंड ही आया था क्या? अर्पिता जैन सर आप वर्टिकल circular motion बताओगे क्या? हाँ भाई बताएंगे, बहुत बढ़िया। देखिए जेईई मेंस दो हज़ार बाईस का ये सवाल है। आप सोचिए कि अगर आपने कुछ बेसिक फंडे क्लियर हैं, आपको वर्क एनर्जी थ्योरम की एप्लीकेशंस पता है, तो ऐसे क्वेश्चंस को अप्रोच करना कितना आसान होता है। आ जाओ भाई, आगे आ जाओ, बढ़ो भाई बढ़ो, बढ़ते रहो, रुकना नहीं है, क्वेश्चन लगाते जाओ, जितने क्वेश्चन लगाओगे कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। Again next question JEE Mains दो हज़ार बाईस में आ चुका है। Momentum of a body is increased by twenty percent, then you have to find the kinetic energy में कितना परसेंटेज चेंज आएगा। यहाँ पे ये फॉर्मूला आपको यूज करना चाहिए कि काइनेटिक एनर्जी जो होती है किसी एक पार्टिकल की, उसे मैं P square by two M लिख सकता हूँ। एक सिंगल पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी, ये बात पता है क्या, P square by two M लिखी जा सकती है। Just use this formula and find the answer. Yes, जल्दी बताइए। मोमेंटम इंक्रीज कर दिया तो इसका मतलब यहाँ पे ये बात समझ आ रही है कि अगर मैं ये कहूं कि यार मेरा इनिशियल मोमेंटम पी नॉट था, तो मैं यहां पर ये कहूंगा कि जब मैं फाइनल मोमेंटम लिखूंगा तो P naught plus twenty percent का चेंज, ट्वेंटी परसेंट का चेंज मतलब पी नॉट बाय फाइव, यहां से ये वैल्यू कितनी आ गई six by five P naught, मतलब this is what one point two P naught. तो मैं यहां पर अगर मैं इनिशियल काइनेटिक एनर्जी पूछूं तो आप कहोगे इनिशियल काइनेटिक एनर्जी थी P naught square by two M. अगर मैं आपसे पूछूं फाइनल काइनेटिक एनर्जी, तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी क्या लिखोगे, वन पॉइंट टू पी नॉट का whole square divided by two M. हमें क्या निकालना है, परसेंटेज चेंज कैलकुलेट करना होगा, फ्रैक्शनल चेंज यही निकालना है ना, काइनेटिक एनर्जी इंक्रीजेस बाय, वो कैसे निकालते हैं, change in kinetic energy divided by the initial kinetic energy. जब हम चेंज लिखेंगे तो आप ऑब्जर्व करिए यहां पर P naught square by two M ये टर्म कॉमन आ जाएगा बाहर, वन पॉइंट टू का whole square, this is what one point double four minus one divided by P naught square by two M. यहां से ये वैल्यू आती है आपकी पॉइंट फोर फोर।
परसेंटेज चेंज निकालना है तो 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड, तो बेटा ये वैल्यू आ गई आपकी 44%। 44% will be the correct answer. 44% मेरे हिसाब से answer should be third, answer should be third. Sameer Kaushik बहुत बढ़िया, अनीस मुखर्जी बहुत बढ़िया, भाई आनंद आ रहा है। आप देखिए मेंस पे किस लेवल के सवाल आते हैं। मुझे लगता है कि आपका जिस तरीके का लेवल है, अगर आज का लेक्चर भी आपने बहुत ध्यान से अटेंड किया है तो आप क्वेश्चंस को बहुत स्मूथली अटेम्प्ट कर पा रहे हैं। भाई मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है? चलन दें भाई, एनर्जी कम तो नहीं हो रही भाई? आनंद लेते रहिए और बढ़ते रहिए, सवालों को सॉल्व करते रहिए। देखिएगा जरा ध्यान से। <clears throat> यहाँ पर अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे भाई। आंसर आ गया थ्री। चलिए आइए, सवाल बहुत है भाई। वर्क एनर्जी थ्योरम बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। आप देखिए जेईई मेंस में लगातार पिछले तीन से चार सालों में कितने क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, आगे बढ़िए भाई, आगे चलन दीजिए भाई, चलन दीजिए, नॉन स्टॉप चलेगा भाई। यस यस, आइए next question, direct variable force का क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन देखते ही आपको समझ में आ गया होगा कि कब कौन सा फॉर्मूला हिट करना है। सर ये आपको कैसे पता चला, जरा देखिएगा ध्यान से। क्या फोर्स का expression four x i cap plus three y square j cap लिखा हुआ है? आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो फोर्स है वो पोजीशन के साथ वेरी कर रहा है। जैसे जैसे पोजीशन चेंज होती जाएगी, मतलब जैसे जैसे एक्स और वाई चेंज होते जाएँगे, क्या यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर ये फोर्स भी वेरी करेगा। ये है इनिशियल पोजीशन और ये है फाइनल पोजीशन। मुझे जल्दी बताइए क्या डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है ये? तो मैं यहाँ पर अगर वर्क डन कैलकुलेट करना चाहता हूं, work done by F, integrate करूँगा बेटा फोर एक्स डी एक्स को, और यहाँ पे इंटीग्रेट करूँगा three y square d y को। क्लियर है? लब, लोअर और अपर लिमिट बताइए। जब एक्स की लिमिट लगाएँगे तो इनिशियल वन है और फाइनल टू है, तो ये वन आएगा, ये फाइनल टू आएगा। जब आप वाई की लिमिट लगाएँगे तो इनिशियल टू आएगा और ऊपर थ्री आएगा। जल्दी देखिए फटाफट, क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। फोर बाहर निकालिए, एक्स का integration x square by two होगा और यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ four minus one plus three y का इंटीग्रेशन करेंगे y cube by three, y cube three का क्यूब माइनस टू का क्यूब। क्या आ रहा आंसर? कैलकुलेशन करिए फटाफट, थोड़ा सा फास्ट मूव करिएगा भाई। यहाँ पे लिखूँगा two मल्टीप्लाइड बाय टू प्लस यहाँ बनेगा आपके सामने twenty seven minus eight and this is nineteen. तो जनाब ये एक्सप्रेशन आपके सामने फोर प्लस नाइनटीन मेरे हिसाब से ट्वेंटी थ्री आ रहा है। एक मिनट, कुछ गड़बड़ कर दी क्या? हाँ सॉरी, फोर माइनस वन ये थ्री होगा, तो two into three six, sorry six plus nineteen, twenty five joule will be the correct answer. How many of you जिनका पच्चीस जूल, मतलब हमारा आंसर थ्री आ रहा है। Third option will be the correct. बोलिए क्लियर है क्या?
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, शानदार भाई, आनंद आ गया भाई। आप लोग जिस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं, जितनी स्पीड से सॉल्व कर रहे हैं, मतलब मुझे ऐसा लग रहा है मेरी स्पीड और आपकी स्पीड लगभग बराबर चल रही है। बोलो मानते हो? मतलब आप सोचिए, आप उतनी तेज सोच पा रहे हैं जितनी तेज मैं सोच रहा हूं। कमाल देखिए, ये आनंद होता है लाइव सेशंस अटेंड करने का। बोलो मजा आ रहा है? बोलो बोलो आनंद। <clears throat> नेक्स्ट, अगला सवाल आपके सामने, ए स्प्रिंग का क्वेश्चन है। Please read the question. JEE Mains 2022 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। जल्दी से फटाफट क्वेश्चन को पढ़िए and try to attempt it. Sir chain वाले क्वेश्चंस को एक बार इंटीग्रेशन से करके दिखा दो भाई। भाई तुम्हें शॉर्ट तरीका बता रहे हैं, तुम्हें इंटीग्रेशन से करवाना है, तुम्हें बता तो दिया भाई, यहाँ पे अभी इतना समय थोड़ी है कि एक सवाल के मैं 10-10 मेथड बताऊंगा। अगर ये सब सीखना है तो आपको डिटेल्ड लेक्चर मेरे Unacademy के प्लेटफॉर्म पे जो अवेलेबल है वो अटेंड करो, वहां से पढ़ो जाकर के। अगर इतना ही डिटेल में पढ़ना है, 15 लेक्चर में पढ़ा है Work Power Energy, एक एक चीज बहुत डिटेल में बताई है। यहाँ पे भैया one shot का मतलब नहीं समझते तुम, लग रहा है one shot का क्विक रिवीजन है यहाँ पर। मैं यहाँ पर ये नहीं है कि एक सवाल को करने के 10 तरीके बताऊंगा भाई ईशान, थोड़ा समझो यार, है ना। ओनली काम की बात बताई जाएगी। यस, बताइए क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन पढ़ लिया। यहां से एक ब्लॉक को रिलीज किया गया, ब्लॉक नहीं है बॉल है भाई। इस बॉल का मास कितना है? 100 gram. Is dropped from a height of 10 centimeter on a platform fixed at a top of a vertical spring. यहां से रिलीज किया, ये आएगा टकराएगा, जब टकराएगा तो कुछ काइनेटिक एनर्जी होगी। क्वेश्चन में दिया गया the ball stay on the platform and platform is depressed by a distance h by two. यहां पर ये स्प्रिंग को कितना और कंप्रेस करता है, h by two. मतलब हम ये कह सकते हैं कि यहां भी स्पीड जीरो थी और यहां पहुंचने के बाद भी स्पीड जीरो हो गई। यही है ना क्वेश्चन, ठीक है। अब देखो मेंस लेवल का क्वेश्चन है, ज्यादा दिमाग मत चलाना। तुम्हारे दिमाग में ये भी आ रहा होगा कि जब ये प्लेटफॉर्म से टकराएगा तो कुछ एनर्जी के लॉसेज होंगे, किस तरीके का कोलिजन है। तो मैं आपको बता दूं कि इन्होंने उन सभी लॉसेज को नेग्लेक्ट किया है। क्वेश्चन में मेंशन नहीं है, लेकिन यही मानते हुए सॉल्व हो पाएगा, क्योंकि अगर तुम यहां पर सही फिजिक्स की बात करोगे तो फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से तो क्वेश्चन में डेटा ही इनसफिशिएंट है। अब मेंस लेवल के सवालों में इतनी ज्यादा फिजिक्स नहीं देखते, हमारा मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि कैसे भी करके हमें सही आंसर तक पहुंचना है।
तो पॉइंट ये है कि भैया यहाँ से छोड़ा और यहाँ पहुँचा, और जब बॉल और प्लेटफॉर्म का इंटरेक्शन हुआ है तो उस इंटरेक्शन के दौरान जो भी एनर्जी लॉसेज हुए उसे नेग्लेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे कोलिजन के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, नेचर ऑफ कोलिजन कैसा है कुछ भी नहीं बताया गया है, तो इसलिए मैं यहाँ पर वो इंपल्सिव फोर्सेस के वर्क को नेग्लेक्ट कर रहा हूँ। आंसर क्या आ रहा है? कृतिका गुप्ता 120 बता रही है। ट्राफलर ये कौन है? ये क्या नाम क्या है इसका, कौन सी लॉ है ये? ये नई लॉ आई है क्या न्यूटन की? बताओ क्या करें। This is the beauty of work energy theorem, you should use a work energy theorem. आपका इनिशियल पोजीशन ये है, फाइनल पोजीशन ये है, बिना दिमाग लगाए आप सीधे वर्क एनर्जी थ्योरम लगाइए। आपको पता है जब वो यहाँ से यहाँ तक पहुंचेगा तो इस दौरान उसके ऊपर दो ही फोर्सेस का वर्क होगा, एक ग्रेविटी का वर्क होगा, एक स्प्रिंग फोर्स का वर्क होगा। जल्दी से बताइए यहाँ पर ग्रेविटी का वर्क आप क्या लिखेंगे? M G into total vertical direction में अगर डिस्प्लेसमेंट देखें तो h plus h by two, तो h plus h by two की वैल्यू जल्दी से बताएँ कितनी हो जाएगी? Three h by two. This is the work done by gravity. Work done by gravity positive होगा क्योंकि जैसे ही हमने ड्रॉप किया वो पार्टिकल नीचे जा रहा है। कहां जा रहा है? नीचे जा रहा है। फोर्स भी नीचे है, डिस्प्लेसमेंट भी नीचे है, इसलिए ग्रेविटी के द्वारा किया गया वर्क पॉजिटिव आएगा। अब आते हैं work done by spring. Spring का वर्क लिखने का फॉर्मूला आता है के बाई टू। एक्स इनिशियल, क्या इनिशियल स्प्रिंग अपनी नेचुरल लेंथ में? यस, इनिशियल अगर स्प्रिंग अपनी नेचुरल लेंथ में है तो जल्दी से बताइए एक्स इनिशियल की वैल्यू मैं जीरो लिख दूँगा। और जब यहाँ पर ये स्प्रिंग मैक्सिमम कंप्रेशन में है उस समय यहाँ पर ये कंप्रेशन एच बाई टू के बराबर है, तो उस समय मैं यहाँ लिखूँगा एच बाई टू का whole square. This is the work done by gravity and this is the work done by spring. मैंने जैसा कि थोड़ी देर पहले बताया था कि जब भी हम वर्क एनर्जी थ्योरम लगाते हैं तो हम सिर्फ और सिर्फ ये देखते हैं कि हमारी इनिशियल पोजीशन क्या है और हमारी फाइनल पोजीशन क्या है। और ये बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी जनाब जब करेंगे तो change in kinetic energy zero हो जाएगा, क्योंकि जिस पॉइंट से रिलीज किया है उस पॉइंट पर जनाब स्पीड जीरो है और फाइनली जहाँ तक पहुँच रहा है वहाँ भी स्पीड जीरो है। तो ऑब्जर्व करें यहाँ पर इस एक्सप्रेशन को अगर मैं उधर ट्रांसफर करूँ तो मैं लिखूँगा three M G H by two बराबर के बाई टू और ये बनेगा एच स्क्वायर बाय फोर। बोलो हाँ है ना? क्वेश्चन पढ़ो फटाफट, बताओ आपसे क्या पूछा है। आपसे स्प्रिंग कांस्टेंट की वैल्यू पूछी गई है, के की वैल्यू पूछी जा रही है। टू से टू वाला फैक्टर कैंसिल, एच से एक एच वाला टर्म क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया। और यहाँ पे अगर हम के कैलकुलेट करें, देखो देखो आराम से देखो, अगर हम यहाँ पर के कैलकुलेट करें तो four into three that is what twelve M G बटे, चेक करना सही है क्या, यस बिल्कुल परफेक्ट, ट्वेल्व एम जी बटे एच ये आ रहा है। बेटा एम की वैल्यू देखो सौ ग्राम, सौ ग्राम का मतलब समझते हो पॉइंट वन के जी, एम की वैल्यू पॉइंट वन, देखें ध्यान से twelve into point one into G divided by H, and what is H, H is ten centimetre, metre में कन्वर्ट किया पॉइंट वन, आंसर इज वन ट्वेंटी। कितने भाई लोगों का एक सौ बीस आया? जिन लोगों का एक सौ बीस आया फटाफट से चैट में टाइप वन अगर आपका आंसर एक सौ बीस आ चुका है। पता तो चलना चाहिए कि भैया सिर्फ प्रैक्टिस मेरी हो रही है या आपकी भी हो रही है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं ही सॉल्व कर रहा हूं, अपने भाई बंधु सॉल्व ही नहीं कर रहे हैं।
एक बार भाई, ओहो क्या बात है, संयम जैन, आदित्य, आयुष, बहुत बढ़िया। अरे क्या बात है यार, तुम लोग मेरे साथ क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो यार। एक बार जोरदार तरीके से अपने लिए तालियां बजा दो यार। आपके इस जज्बे को सलाम करता हूं कि रात के साढ़े ग्यारह बज चुके हैं और इस session को शुरू हुए साढ़े तीन घंटे गुजर चुके हैं, लेकिन आप जिस जज्बे से आंसर निकाल रहे हैं, मैंने Live session अपनी लाइफ में बहुत लिए हैं, लेकिन इस तरीके के Live session जिसमें ऑडियंस इतनी एक्टिव है, साढ़े तीन घंटे के बाद भी लगातार क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं, वाकई में यार जज्बे को सलाम है यार। आपका जो डेडिकेशन है ना जेई के लिए, भाई टारगेट बनाओ कि इस बार 2024 में फिजिक्स में लाएंगे अबव 99 परसेंटाइल, ये हमारा टारगेट होना चाहिए। और अगर आपका साथ मेरे साथ रहा तो मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि मैं दिलवाऊंगा तुम्हें 99%। कोई रॉकेट साइंस नहीं है, तुम खुद देखो जेई मेंस का लेवल है ये। तुम्हें लग रहा होगा सर 99 परसेंटाइल कहीं आपकी जवान तो नहीं स्लिप हो गई। भाई जल्दी से देखो, मैं जितने भी सवाल करा रहा हूं तुम्हारे सामने पीवाईक्यू करा रहा हूं, जानबूझ के पीवाईक्यू करा रहा हूं क्योंकि तुम्हें यह एहसास करा सकूं ये तुम्हारी गलत फहमी है। अगर इंसान को एक सही दिशा मिल जाए, उसको प्रॉपर स्ट्रेटेजी पता चल जाए, तो उसके लिए जेई मेंस जैसे एग्जाम में फिजिक्स में 99 परसेंटाइल के अबव स्कोर करना कोई बड़ी बात नहीं है। यहां बैठे हुए सभी लोग मुझसे प्रॉमिस करो कि तुम्हारा टारगेट फिजिक्स में 99 के ऊपर परसेंटाइल का है, और मैं दिलवाऊंगा। इस चैनल पर जितने भी स्ट्रेटेजी के वीडियो, पढ़ाई कैसे करनी है, कब कौन से चैप्टर कवर करने हैं, रिवीजन पर जितने भी सेशंस हों प्रॉपर अटेंड करते रहना और देख लेना कि इस बार जनवरी का जो अटेम्प्ट होगा उस समय तुम्हारा फिजिक्स का रिजल्ट अलग होगा और बचा हुआ रिजल्ट अलग होगा भाई। <coughs> ओ my God, यहां पर एक भाई साहब कह रहे हैं कि सर मुझे अपने टैलेंट पे डाउट हो रहा है कि मुझसे सवाल कैसे बन रहे हैं। आप खुद देखिए, आप खुद देखिए जेई मेंस में सवाल किस लेवल के आते हैं। तुम सच सच बताओ, क्या काफी सस्ते चूरन सवाल है या नहीं है? और एक और बात मैं आपको बता दूं, आप ये मत सोचिएगा कि आज के session के बाद आपको mechanics पढ़ने की जरूरत नहीं है। आपको इसके साथ पैरेलली असाइनमेंट भी प्रोवाइड किए जाएंगे। जब दिवाली का ब्रेक मिले तो mechanics के उन असाइनमेंट्स को सॉल्व करिएगा। भाई एक परसेंट भी गड़बड़ नहीं कर सकते, निन्यानवे परसेंटाइल के ऊपर लाना है, सिलेक्शन नहीं टॉप रैंक लानी है। तो जितना जैसे गाइड करूं, जो मटेरियल प्रोवाइड करूं, वो मटेरियल बराबर सॉल्व करते जाना है। अब मुद्दा यह है कि सर वो असाइनमेंट कहां पे मिलेगा, सवाल ये भी तो है। तो भाई आप लोग क्या मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़े हुए हो? आप सभी लोग क्या मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़े हुए हो कि नहीं? मैं आपको बता देता हूं, हो सकता है आप में से कुछ स्टूडेंट नए हों, ठीक है। एक टेलीग्राम चैनल नाम है फिजिक्स, नोट कर लीजिएगा, physics R Y J double E aspirants, देखिए बहुत सारे फेक चैनल्स भी होते हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। Physics RY JEE Aspirants, और साथ ही साथ यहाँ पर यह भी बता देता हूं, इसका नाम जो है चैनल का वो है फिजिक्स विद RY। इस चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। आपको आगे आज के इस वीडियो पर जो भी असाइनमेंट्स हैं वो भी प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। तो जब समय मिलेगा, क्योंकि देखो यार आपको ये पता है हर साल पता नहीं कितने पेपर होते हैं, होते हैं या नहीं होते हैं, बिल्कुल होते हैं, और बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो सारे क्वेश्चन तो मैं नहीं करा सकता, कुछ क्वेश्चन अभी आपको करा रहा हूं, कुछ क्वेश्चंस की मैं आपको असाइनमेंट प्रोवाइड कर दूंगा, तो वो आपको सॉल्व कर लेने हैं। बोलो डन, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ें, आगे बढ़ा जाए इसी के साथ। सभी लोग तैयार है मेरे हिसाब से? तो चलिए, हमने देखा अभी वर्क एनर्जी थ्योरम की एप्लीकेशन, और इसके बाद अब मैं शुरू करने जा रहा हूं अगला आर्टिकल। अगला आर्टिकल क्या है? ओहो भाई ये धुंधला हो गया थोड़ा सा, कोई दिक्कत नहीं है। ये है वर्टिकल circular motion, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, जेईई मेंस में ही नहीं जेईई एडवांस में ये टॉपिक से सवाल लगातार पूछे गए हैं। वर्टिकल circular motion बहुत ही आसान सा टॉपिक है। मैं आपको एक बात बता दूं, जो मैं अगले पांच मिनट बताने जा रहा हूं, बस इतनी सी चीजें याद रख लेना, आपसे वर्टिकल circular motion का ऐसा कोई भी सवाल नहीं होगा जो आपसे अटकने वाला है। वर्टिकल circular motion का जब भी कोई सवाल सॉल्व करना हो तो दो इक्वेशन इंपॉर्टेंट होती है, एक वर्क एनर्जी थ्योरम और दूसरी इक्वेशन इंपॉर्टेंट होती है फोर्स एनालिसिस। जैसे कि ध्यान से देखना, वर्टिकल circular motion मतलब स्ट्रिंग लेंथ एल, यहाँ एम मास का पार्टिकल, यहाँ पर वेलोसिटी मैंने we not दी, ठीक, ये इस तरीके से जा रहा है आगे की तरफ। मान लीजिए जब वो यहाँ पहुंचा तो उसकी स्पीड v है, ये एंगल थीटा है। तो क्वेश्चन इस तरीके का पूछा जा सकता है, स्पीड बता दीजिए, या ये पूछा जा सकता है यहाँ पे रस्सी में टेंशन बता दीजिए, एक्सेलेरेशन बता दीजिए, कई क्वेश्चन हो सकते हैं। तो देखिए जब भी आपको स्पीड निकालनी होगी ना, अब आपको समझ में आएगा कि मैं यहाँ पे वर्टिकल circular motion को circular motion में कवर क्यों नहीं किया था, क्योंकि यहाँ पे हमें वर्क एनर्जी थ्योरम की जरूरत पड़ती है और वो आपने वहां पे नहीं पढ़ा था, अब वो आपने पढ़ रखा है, तो अब आपके लिए कनेक्ट करना क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। तो मैं यहां पर यह कहूंगा कि अगर मुझे ये स्पीड निकालनी है ना, तो मैं इस पॉइंट से इस पॉइंट तक लगाऊंगा वर्क एनर्जी थ्योरम। यहां पर ये लेंथ आपकी एल, ये लेंथ आपकी जो है वो होगी एल कॉस थीटा। तो अगर आप देखें वाई डायरेक्शन में जो डिस्प्लेसमेंट है उसको मैं क्या लिख सकता हूं, उस डिस्प्लेसमेंट को मैं लिख सकता हूं L minus L cos theta.
तो जब ये पार्टिकल पॉइंट ए से बी तक पहुंचेगा तो आपको लगानी है वर्क एनर्जी थ्योरम। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब यहाँ पे पार्टिकल मूव कर रहा होगा तो इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटी का वर्क होगा, टेंशन का वर्क होगा नहीं, क्योंकि जो टेंशन फोर्स है वो हमेशा डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि आप ये बात जानते हैं कि टेंशन ऊपर की तरफ होगा, डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में होगा और इनके बीच का जो एंगल है वो 90 होगा। बोलो यस और नो। तो टेंशन वर्क नहीं करेगी, सिर्फ और सिर्फ कौन वर्क करेगा? यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटी वर्क करेगा, और ग्रेविटी के वर्क को पाथ से कोई लेना देना नहीं। जब पार्टिकल ए से बी गया तो वर्टिकल डायरेक्शन में जो डिस्प्लेसमेंट है वही इंपॉर्टेंट है। तो ग्रेविटी का वर्क जब लिखना है तो मैं लिखूंगा माइनस के एम जी एच, और एच की वैल्यू ये लिखी हुई है, यहाँ पे लिख सकते हैं one minus cos theta. Minus क्यों लगाया समझ आ गया हो, क्योंकि पार्टिकल ऊपर जा रहा है, फोर्स नीचे लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट ऊपर है, फोर्स नीचे है, तो ग्रेविटी का वर्क नेगेटिव आएगा, बराबर change in kinetic energy. Change in kinetic energy लिखेंगे तो half m v square minus v naught square. ये भाई पहली इक्वेशन ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, वर्क एनर्जी थ्योरम। जब भी स्पीड निकालनी हो वर्टिकल Circular Motion में तो आप यहाँ पे वर्क एनर्जी थ्योरम लगाएं। दूसरी इंपॉर्टेंट इक्वेशन क्या होगी, इस गिवन पॉइंट पर मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे अपन बोल सकते हैं कि इधर लग रहा होगा टेंशन और नीचे लग रहा होगा एमजी, ये एंगल थीटा, ये एंगल भी थीटा। जल्दी बताना टेंशन का कंपोनेंट करोगे एमजी का। यहाँ पे ऑब्जर्व करो, ये रेडियल डायरेक्शन है, ये वाला, ये डायरेक्शन रेडियल है, तो टेंशन का कंपोनेंट नहीं होगा, एमजी का कंपोनेंट होगा। अगर एमजी का कंपोनेंट करोगे तो यहाँ पे ऑब्जर्व करना एमजी का ये वाला कंपोनेंट जो है वो एमजी कॉस थीटा हो जाएगा, और ये वाला जो कंपोनेंट है जनाब वो एमजी साइन थीटा हो जाएगा। तो अगर सेंटर की तरफ देखो तो सेंटर की तरफ टेंशन लग रहा है और जो एमजी कॉस थीटा है वो सेंटर से अवे लग रहा है। क्या सभी को ये बात दिखाई दे रही है क्या? बोलो ये बात क्लियरली, क्या सभी को चमक रही है? तो बताना अगली इक्वेशन जब लिखोगे वो लिखोगे tension minus M G cos theta और ये वैल्यू बराबर किसके लिखोगे, M V square by L. ये दो चीजें आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी। वर्टिकल Circular Motion जब हो रहा होगा तो एक बात को हमेशा याद रखिएगा कि टेंशन की वैल्यू मैक्सिमम नीचे वाले पॉइंट पर होती है, और अगर ये Circular Motion करते हो ऊपर तक पहुंच गया तो मिनिमम वैल्यू टॉप एज पर होती है। क्लियर है बात? <clears throat> तो ये दो इक्वेशंस की यूज से हम क्वेश्चंस को बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन जो आपके काफी काम आएगी, सुनिएगा। वो इंफॉर्मेशन क्या है, मुझे या, उम्मीद है कि तुम्हें याद होगा कि जब हम यहाँ पे पार्टिकल को वेलोसिटी देते हैं, अगर ये रस्सी है इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग पर पॉइंट पार्टिकल और इसको हमने स्पीड v दिया, तो पहला केस नंबर वन, अगर इस v की वैल्यू रूट फाइव जी एल से ज्यादा या बराबर हुई, रूट फाइव जी एल से ज्यादा या बराबर हुई, तो इस केस में ये पार्टिकल Circular Motion कंप्लीट करेगा। सेकंड केस, केस नंबर टू, अगर ये वेलोसिटी, सॉरी, अगर ये velocity root two G L से कम हुई, मतलब जीरो तो हो ही सकता है, मतलब ये, ये वाला केस, तो इस केस में ये पार्टिकल ऑक्सीलेट करेगा, टू एंड फ्रो मोशन करेगा, लाइक दिस ऑक्सीलेशन होगा। तीसरा वाला केस, अगर ये वेलोसिटी इन दोनों के बीच में है, मतलब रूट फाइव जी एल से कम है और रूट टू जी एल से ज्यादा है, मतलब ये वाला केस है, ये वाला, तो इन दैट सिचुएशन पार्टिकल का Circular Motion डिस्टर्ब्ड हो जाएगा। पार्टिकल एक पॉइंट तक जाएगा और उस पॉइंट पे पहुँचने के बाद पार्टिकल के, सॉरी, ये रस्सी जो है वो स्लैक कर जाएगा और रस्सी के स्लैक होते ही ये पार्टिकल सर्कल में नहीं घूमेगा। उसके बाद ये पार्टिकल जो है वो क्या करेगा, प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा। ये उम्मीद है ये वैल्यू सभी को याद होंगी। क्या ये वैल्यू सभी को याद है भाई? पक्का। लेकिन याद रखिएगा ये केस तभी लिखा है जब स्ट्रिंग का केस है। कई बार आपके सामने सिचुएशन ये भी आ जाती है कि यहां पर ये जो आपको दिया हुआ है ये रॉड है, लेकिन अगर ये मासलेस रॉड हुआ, सुनना ध्यान से, मासलेस रॉड, मासलेस क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि आगे जाके के रोटेशन में आप देखेंगे कि इस रॉड का मास भी होगा। तो हम क्या करते हैं, जब वहां क्वेश्चन आता है तो इसी रिजल्ट को यूज करते हैं और हमें लगता है कि क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है। लेकिन मैं बात कर रहा हूं कि अगर ये रॉड मासलेस है और रॉड के एंड पॉइंट पर, यहां पर जो आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, इस पॉइंट पर यहां पर एक एम मास का पार्टिकल, ठीक। अब आपसे पूछा जाए कि इस केस में इस पॉइंट पर मिनिमम वेलोसिटी कितनी दें कि ये Circular Motion कंप्लीट कर पाए, तो इस बार आंसर आपका रूट फाइव जी एल नहीं होगा, क्योंकि एक रॉड स्लैक नहीं कर सकता। एक रॉड में टेंशन फोर्स भी लग सकता है और एक रॉड में ऐसे कंप्रेसिव नॉर्मल फोर्स भी लग सकता है। तो पॉइंट इज दिस कि इस बार आपको कम वेलोसिटी देनी पड़ेगी और मैं ये कह सकता हूं इस बार जो आप वेलोसिटी दे रहे हैं वो रूट फोर जी एल या उससे ज्यादा दे दीजिए। अगर जनाब आपने ऐसा कर दिया, अगर जनाब आपने ऐसा कर दिया कि रूट फोर जी एल या उससे ज्यादा वेलोसिटी अगर आपने दे दी, तो मैं बता दूं कि Circular Motion पूरा हो जाएगा। कैसे प्रूफ किए, रिजल्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, सीधे काम की बात, मुद्दे की बात, फोकस करो रिजल्ट्स पर, क्योंकि रिजल्ट ही काम आएंगे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। ठीक है, याद रखना ये आंसर तभी होगा जब रॉड मासलेस होगी। कैसी होगी? रॉड मासलेस होगी। तो कई बार जब हमारे सामने क्वेश्चन आता है, मान लीजिए इस प्रोफाइल का कोई क्वेश्चन आया, तो सबसे पहले आपको ये चेक करना बहुत जरूरी होता है कि भैया कि उस क्वेश्चन में जो पार्टिकल है वो सर्कल में जब घूम रहा है तो पूरा Circular Motion होगा या फिर नहीं होगा। डन, बहुत अच्छे। वर्टिकल Circular Motion के क्वेश्चंस आएंगे, आपको समझ में आने लगेगा। Now the next last article of the work done is work done by internal force. अब आपको लग रहा है लास्ट, लास्ट मतलब वर्क का लास्ट आर्टिकल है, इसके बाद अभी हम लोग पावर और पोटेंशियल एनर्जी पढ़ेंगे।
पानी पी लूं भाई, <clears throat> दो मिनट रुकिएगा, पानी वानी आप भी पी लीजिए भाई। हाँ भाई, कैसा लग रहा है भाई, माहौल तगड़ा हो रखा है क्या? बहुत बढ़िया। अक्षय उपाध्याय ने एक बहुत ही शानदार चीज बताई, मुझे स्किप कर गया था लेकिन भाई ने रिमाइंडर दिलाया। एक बात बता दूं, जब एक पार्टिकल सर्कल में घूम रहा होता है और अगर वो सर्कल में लगातार घूम रहा है तो उसकी स्पीड हर एल डिस्टेंस ऊपर जाने पे रूट टू जी एल वाले फैक्टर से कम होती जाती है। कहने का मतलब क्या है सुनिएगा। जैसे मान लीजिए, मान लीजिए मैंने यहाँ पे जो पार्टिकल को वेलोसिटी दी वो रूट एट जी एल है। सुनना ध्यान से, सवालों को सॉल्व करने में बहुत मदद करेगा। अब मैं यहाँ पे कुछ पॉइंट मार्क कर देता हूं। मान लीजिए ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट सी है। क्या आपको तीनों पॉइंट्स दिख रहे हैं? बोलो भाई, तीनों पॉइंट दिख रहे हैं। अब आपसे एक बात पहले मुझे बताइए, क्या इस बार रूट एट जी एल जब आपने वेलोसिटी दी है तो ये क्या पार्टिकल पूरा सर्कल कंप्लीट कर पाएगा? क्या पार्टिकल का Circular Motion हो पाएगा? बिल्कुल हो पाएगा, क्योंकि जनाब ये velocity root five G L से ज्यादा है। अगर आपने ये वेलोसिटी दी है तो क्वेश्चन ये पूछा जाए पॉइंट ए, बी और सी पे वेलोसिटी बताइए, तो मैं आपको बता दूं, वैसे तो आप वर्क एनर्जी थ्योरम लगा के निकाल ही लेंगे, लेकिन हर एल डिस्टेंस ऊपर जाने के बाद ये वेलोसिटी का जो फैक्टर है वो टू के फैक्टर से कम होता जाता है। मतलब यहां पर जब पहुंचेगा तो ये जो वेलोसिटी होगी वो रूट सिक्स जी एल होगी। जब जनाब वो यहां पहुंचेगा इस टॉप एज पर, तो जो वेलोसिटी होगी वो पता है कितनी होगी, रूट फोर जी एल होगी। और जब अगेन इस पॉइंट पे पहुंचेगा तो उसका जो वेलोसिटी है वो रूट सिक्स जी एल होगा। इंटरेस्टिंग बात हमेशा याद रखना, यहां पे टेंशन मैक्सिमम होगा और यहां पे ये टेंशन मिनिमम होगा। और एक और चीज काम की बात बता दूं, अगर उसने पूरा सर्कल कंप्लीट किया है तो इस मैक्सिमम और मिनिमम टेंशन का जो डिफरेंस है वो हमेशा सिक्स एम जी आएगा। डर गए क्या? मैं तो चेक कर रहा था कहीं सो ना जाओ मेरे भाई बंधुओं। मैंने क्या बोला अभी? मैंने आपको बोला कि मैक्सिमम टेंशन और मिनिमम टेंशन का जो डिफरेंस है वो सिक्स एम जी आएगा अगर ये सर्कल में घूम रहा है। कैसे, जरा देख लेते हैं। यहां पर नीचे एम जी लगेगा, बोलो यस और नो। एक बात बताएगा, यहां पर इस पॉइंट पर टेंशन की maximum value minus M G, net force centre की तरफ टी माइनस एम जी, क्या लिख सकता हूं? बराबर किसके लिखूंगा, M V square by R, V square मतलब एट जी एल। जरा चेक करिएगा, एल से एल कैंसिल आउट, टेंशन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी आती है? टेंशन की वैल्यू आती है मैक्सिमम नाइन एम जी। कितनी आती है बेटे? Nine M G. Top edge पे देखते हैं, टॉप एज पे टेंशन भी नीचे है और एम जी भी नीचे है, तो टॉप एज पे आप क्या लिखेंगे? टेंशन की मिनिमम वैल्यू प्लस एम जी बराबर एम बाय एल। बताइए जल्दी से, यहां पर ये वैल्यू कितनी होगी? Root four G L. Root four G L का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा फोर जी एल, एल से एल कैंसिल, तो यहाँ पे टेंशन की मिनिमम वैल्यू आती है आपकी थ्री एम जी।
बताइए, इन दोनों का डिफरेंस निकालिए। देखिए सिक्स एम जी आ रहा है। इंटरेस्टिंग बात पता है क्या है, अगर ये रूट एट जी एल की जगह रूट टेन जी एल भी होता, रूट ट्वेल्व जी एल भी होता, रूट फोर्टीन जी एल भी होता, मुद्दा ये है कि अगर रूट फाइव जी एल से ये वैल्यू कितनी भी ज्यादा होती तब भी मैक्सिमम और मिनिमम टेंशन का जो डिफरेंस है वो हमेशा सिक्स एम जी आता। अगर आप मेरी इस बात से सहमत नहीं है तो मत होइए, कोई दिक्कत नहीं, मुझे कोई दिक्कत नहीं। आप कॉपी निकालिए, पेन उठाइए और सॉल्व करना शुरू करिए किसी जनरल बी के लिए। आपको अपने आप पता चल जाएगा कि मैक्सिमम और मिनिमम टेंशन का जो डिफरेंस है वो आपका सिक्स एम जी के बराबर आ रहा है। बोलिए। <clears throat> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ूं क्या इसी के साथ? चलिए, सफर चलता रहेगा, आगे बढ़ते रहेंगे। Work done by internal forces, मुझे जल्दी से बताइए, इस टर्म की इंपॉर्टेंस समझना बहुत जरूरी है मेरे भाइयों, क्योंकि अगर आपने work done by internal force नहीं समझा ना तो Centre Of Mass के जब वो कंबाइंड एप्लीकेशन वाले क्वेश्चन आते हैं ना, जिसमें momentum conservation of work energy theorem का कंबाइंड एप्लीकेशन होता है, वहाँ जाकर के लोगों को बहुत डाउट आते हैं। तो अगले पाँच मिनट आपके जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और अगले पाँच मिनट में आपको जो भी बताया जाए बहुत ध्यान से सुनेगा, एक एक बात बहुत गहराई तक जाएगी और फोकस होकर के सुनेगा, क्योंकि जहाँ नजर हटी वहीं दुर्घटना घटी। इंटरनल फोर्स, मेरे को सबसे पहले ये बताइए, how many of you know about the internal force? मैं कब कहूँगा कि ये फोर्सेस का जो बंच है ये इंटरनल है? चलिए बताइए। <clears throat> देखना ध्यान से, ये काम जो अभी मैं बताने वाला हूँ आगे बहुत यूज होगा। Sir we want ray optics one shot. बेटा टेंशन मत लो, इस चैनल पर सारे चैप्टर्स के वन शॉट मिलेंगे। दिवाली के बाद धमाकेदार रिवीजन सीरीज आएगी, तो मस्त होकर के अपनी पढ़ाई पे फोकस करो, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो भी लोग इस चैनल से जुड़ गए हैं उनका कल्याण होना तय है, क्योंकि यहाँ पे आपका भाई RY आ गया है। बोलो सहमत हो? नेट वर्क डन अगर सिस्टम के अंदर, हाँ देखिए इंटरनल फोर्सेस का मतलब कुछ लोग बताना तो चाह रहे हैं। हाँ बताओ बेटा क्या बोले। Akshay Upadhyay, Rohit Kumar, action and reaction, बहुत बढ़िया यार। तनिष्क ने बहुत ही आंसर सही दिया, क्या बात है यार, आप लोगों की फिजिक्स तो बहुत ही शानदार है। नहीं नहीं, राम कुमार तो कुछ भी बोल रहे हैं यार। नहीं नहीं, इंटरनल फोर्स का मतलब है ऐसा पेयर जिसका एक्शन और उसका रिएक्शन ये दोनों सिस्टम का ही हिस्सा है, ये दोनों सिस्टम का ही हिस्सा है। मतलब जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कंसीडर करता हूँ, ये पार्टिकल वन है, ये पार्टिकल टू है। पार्टिकल वन ने यहाँ पे फोर्स लगाया एफ वन, सॉरी टू ने वन पे फोर्स लगाया एफ वन, और वन ने टू पे जो फोर्स लगाया वो है एफ टू। और मैं ये कहूँ मेरा जो सिस्टम है ना वो ये है, और उस सिस्टम के अंदर वन भी है और टू भी है। तो यहाँ पे ऑब्जर्व करना, वन ने टू पे जो फोर्स लगाया, टू ने वन पे जो फोर्स लगाया, इसमें से आप किसी एक फोर्स को एक्शन कह सकते हैं, दूसरे को रिएक्शन कह सकते हैं। अगर आपने F1 को एक्शन कहा तो F2 को रिएक्शन कहेंगे, अगर आपने F2 को एक्शन कहा तो F1 को रिएक्शन कहेंगे। अब यहाँ पर यह मत सोचिए कि किसको एक्शन किसको रिएक्शन। एक और बात बता देता हूं, कुछ लोग एक, एक बार मेरे से ऑफलाइन क्लास में एक बहुत ही शानदार डाउट पूछा गया, मुझे एकदम से याद आ गया कि सर पहले एक्शन लगता है या रिएक्शन लगता है? मेरे हिसाब से सर पहले एक्शन लगता है फिर रिएक्शन लगता है। मैंने कहा ऐसा क्यों? क्योंकि सर पहले एक्ट होगा तभी तो रिएक्ट होगा। मैं इस बात को समझ नहीं पाया। फिर उसने एक बहुत ही शानदार एग्जाम्पल दिया कि सर जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं अगर किसी अपने दोस्त के गुस्से में आके चांटा मार दूं, ये है मेरा एक्शन, मेरे चांटा मारने के बाद मेरा दोस्त रोने लगा, ये है उसका रिएक्शन। तो सर मुझे ऐसा लगता है कि पहले एक्शन लगेगा फिर रिएक्शन लगेगा। मैंने कहा वाह भाई वाह, मौज कर दी, अपना भाई तो बहुत हैवी ड्राइवर निकला। मेरे भाइयों बिल्कुल यहाँ पे ऐसा नहीं है, नाम से जिक्र नहीं करें बिल्कुल भी, एक्शन और रिएक्शन हमेशा दोनों एक साथ लगते हैं। अगर आप ये कह रहे हैं कि कौन पहले कौन बाद में लगता है तो आप एकदम गलत सोच रहे हैं। तो यहां पर ऐसा नहीं है कि पहले एक्शन होगा फिर रिएक्शन होगा। तो मुद्दे की बात यह है कि अगर मैंने यहां पर वन प्लस टू को अपना सिस्टम माना, इफ आई से दैट कि वन प्लस टू मेरा सिस्टम है, तो मैं यहां पर यह कहूंगा कि डेफिनेटली वन और टू आपस में जो एक दूसरे के साथ जो इंटरेक्शन कर रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर जो फोर्सेस लगा रहे हैं, वो इंटरनल फोर्सेस होंगे। कौन सा फोर्स इंटरनल होगा और कौन सा फोर्स एक्सटर्नल होगा, it will depend on the choice of system कि आपने किसे अपना सिस्टम माना है। जैसे कि मैं आपसे ये कहूं कि फॉर एग्जांपल मैंने कहा भाई ये एक ब्लॉक है M1 और दूसरा यहां ब्लॉक है M2, हमने इस पे फोर्स लगाया एक F1, ये वाली सरफेस है मान लीजिए रफ और ये वाली सरफेस जो है मान लीजिए स्मूथ है, और मान लीजिए M1 और M2 के बीच में लग रहा है फ्रिक्शन। अब मैं आपसे ये पूछूं कि भैया ये बताइए कि यहां पे जो फ्रिक्शन लग रहा है वो इंटरनल है एक्सटर्नल है? Is this question have some logic? क्या इस क्वेश्चन में कोई लॉजिक है? अगर आप कह रहे हैं इंटरनल बताइए, तो आपको सबसे पहले ये बताना चाहिए कि आपने किसे सिस्टम कंसिडर किया है। अगर जनाब मैं यहां पर सिर्फ M1 को अपना सिस्टम मानता हूं तो M2 के द्वारा M1 पे जो फोर्स लगाया गया है वो एक्सटर्नल हो जाएगा। मतलब उस केस में जो फ्रिक्शन फोर्स आप देख पा रहे हैं वो एक एक्सटर्नल फोर्स होगा। लेकिन वहीं पर अगर मैं बात करूं, अगर मैंने ये कहा कि मेरा M1 और M2 अपना एक सिस्टम है, अगर मैंने M1 और M2 को एक सिस्टम मान लिया, सिस्टम तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है कि तुम किसको मान रहे हो। अगर M1 प्लस M2 को सिस्टम मान लिया तो M1 ने M2 पर और M2 ने M1 पे जो फोर्स लगाया वो इंटरनल हो जाएगा। बहुत सिंपल सी भाषा में मैं ये कह सकता हूं, अगर किसी फोर्स का एक्शन और उसका रिएक्शन, ये दोनों ही सिस्टम के अंदर प्रेजेंट हैं, तो इसका मतलब हम उस फोर्स के पेयर को क्या इंटरनल फोर्स कह पाएँगे? आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि अगर मैं M1 और M2 दोनों को अपना सिस्टम मानता हूँ तो यहाँ पे देख करके बहुत क्लियरली समझ में आ रहा है कि M1 पे जो फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है और M2 पे जो फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है, ये अगर आपका एक्शन है और जनाब ये आपका अगर रिएक्शन है, तो जनाब एक्शन प्लस रिएक्शन दोनों सिस्टम के अंदर हो चुके हैं। तो जब भी ये सवाल पूछा जाए कि कौन सा फोर्स इंटरनल है और कौन सा फोर्स एक्सटर्नल है, तो ये सवाल पूछना तभी जायज होगा जब आपको ये पता होगा कि what is your system. If I consider only M1 as a system, then the force exerted by M2 on the M1 will be the external force. If I will consider M1 plus M2 whole as a system, then the force exerted by M1 on M2 and the force exerted by M2 on M1 will be the internal force. क्यों भाई, क्या हालचाल, क्या हुआ? अरे भाई क्या हुआ, सदमे में आ गए क्या, फोकस नहीं बना पा रहे हो क्या? बोलो बोलो बोलो। सर पाँच मिनट का ब्रेक दीजिए। ब्रेक मिलेगा मिलेगा मिलेगा, लेकिन अभी ध्यान से देखिएगा, अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल चल रहा है। तो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ work done by internal force, इसका मतलब कहीं ना कहीं मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि work done by action plus work done by reaction, इन दोनों का जो सम है उसी को बेटा हम work done by internal force कहते हैं। ठीक है भाई। <clears throat> सर अंग्रेजी समझ नहीं आ रही। <clears throat> यस सुनिए, तो देखना, मान लीजिए पॉइंट इस डायरेक्शन में डिस्प्लेस हुआ और इसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो ds1 है, और ये पॉइंट इस डायरेक्शन में डिस्प्लेस हुआ और इसका डिस्प्लेसमेंट ds2 है। तो मैं यहाँ पे जब वर्क डन बाय F1 लिखूँगा तो मैं वर्क डन बाय F1 क्या लिखूँगा, F1 dot ds1 vector. ये है वर्क डन बाय एक्शन, और वर्क डन बाय रिएक्शन क्या लिखूँगा, F2 vector dot ds2 vector. बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, ध्यान से देखना। अगर इन दोनों का सम कर दूँ, this is the total work done by internal force, मतलब मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ dw1 और dw2, इन दोनों का सम जो है this is the work done by internal force. और इंटरनल फोर्स का जो वर्क होगा वो इन दोनों का समेशन होगा। इन दोनों का समेशन करें तो मैं लिखूँगा F one dot D S one, ध्यान से देखते जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट बताऊँगा यहाँ से इसके माध्यम से, plus F two dot D S two. Point is this, यहाँ पर एफ वन और एफ टू एक्शन और रिएक्शन है, तो आपको समझ में आना चाहिए एक्शन और रिएक्शन हमेशा इक्वल एंड अपोजिट होते हैं। तो मैं यहाँ पर एफ वन की वैल्यू को माइनस ऑफ एफ टू भी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर F1 और F2 में यहाँ पर ये रिजल्ट आ जाएगा। तो अगर आप यहाँ इस एक्सप्रेशन को देख पा रहे हैं तो मेरे भाइयों जल्दी से बताइएगा, क्या ये जो F2 की वैल्यू आपको दिखाई दे रही है, क्या उसे माइनस एफ वन लिख दूँ?
तो देखना ध्यान से, यहां पर आपके सामने बनेगा F1 को कॉमन लेने के बाद ds1 vector minus ds2 vector, और यहां पर अगर ऑब्जर्व करें तो ये टर्म बनेगा F1 dot displacement of 1 in frame of 2। बहुत ही शानदार रिजल्ट जो अब मैं आपको बताने वाला हूं, यहां से देखिएगा। ये था displacement of 1 with respect to 2। इसका मतलब 2 के फ्रेम में जो 1 का डिस्प्लेसमेंट है वो ये लिखा हुआ है। मुद्दे की बात ये है कि ये वाला जो टर्म है ये दुनिया के किसी भी फ्रेम में सेम रहेगा, क्योंकि आपने इसका फ्रेम पहले ही फिक्स कर दिया। आपने कहा 2 पे बैठ के 1 को देखा तो उसका डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, इसका मतलब ये वाली क्वांटिटी जो आप देख पा रहे हैं ये फ्रेम इंडिपेंडेंट है। बहुत ही शानदार बात मैं बताने जा रहा हूं, इंटरनल फोर्सेस का वर्क दुनिया के हर फ्रेम में सेम आएगा। सर शुरू में तो आपने कहा था कि वर्क फ्रेम पे डिपेंड करता है। सुनिएगा, एक्शन का वर्क फ्रेम पे डिपेंड करेगा, बिल्कुल करेगा, अलग-अलग फ्रेम में वर्क अलग-अलग आएगा। रिएक्शन का वर्क अलग-अलग फ्रेम में अलग-अलग आएगा। लेकिन when I am talking about internal forces, then I am saying that we have to consider the work done by action as well as we have to consider work done by reaction. तो जब मैं कहता हूं एक्शन प्लस रिएक्शन मतलब total work done, if I am saying the total work done तो इसका मतलब है this is the work done by internal forces, और इंटरनल फोर्सेस का वर्क दुनिया के हर फ्रेम में सेम आता है क्योंकि वो सिर्फ डिपेंड करता है रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट पर। और इस एक्सप्रेशन को देख के यह भी बात समझ में आ रही है कि अगर वो रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट फोर्स के डायरेक्शन में होगा तभी इंटरनल फोर्सेस का वर्क होगा, अदरवाइज इंटरनल फोर्सेस का वर्क नहीं होगा। मतलब हम यहां पर यह कह सकते हैं बहुत ही क्रिस्टल क्लियर कि 1 पे बैठ के 2 को देखा, हाय हाय क्या बात है भाई, 1 पे बैठ के 2 को देखा और अगर 2, अगर 2 1 की तरफ आता हुआ दिखा या 1 से दूर जाता हुआ दिखा, या हम ये कह सकते हैं कि एक्शन और रिएक्शन जिस डायरेक्शन में लग रहे हैं उसके डायरेक्शन के अलोंग अगर डिस्प्लेसमेंट हुआ तो वर्क होगा, अदरवाइज वर्क नहीं होगा। बोलो clear? Anish Anand sir I am your big fan. Oh my god Anand साहब, अब तो नवंबर शुरू हो चुका है, अब फैन वैन का क्या करेंगे हम? ठीक है भैया, विंटर शुरू हो गई है, फैन तो आपके समर के दौरान काम आएगा। तो बिग फैन जिसके बारे में आप कह रहे हो तो वो बिग फैन अभी तो हमारे किसी काम का नहीं है, है ना भाई? <clears throat> ओके भाई, ओके। कुमार अनूप ब्लॉग, मानसवी, एक बार अटेंडेंस लगा दीजिए भाई, एक बार दो हाथ ऊपर करके अटेंडेंस लगाइए, पता तो चले भाई, जनता पता चले धीरे धीरे निपटती चली जा रही है। जैसा कि देख करके समझ में आ रहा है जनता बहुत तेजी से ड्रॉप कर रही है। शुरुआत में लगभग 250 प्लस थे, अब देखिए जनता गिर रही है। ये तो मुझे पहले ही भी पता था कि आखिरी दम तक मैदान में टिके रहना हर किसी के लिए आसान नहीं है। इसी बात से एक बात याद आ गई, चलता रहूंगा पथ पर, चलता रहूंगा पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊंगा, या तो मंजिल मिल जाएगी नहीं तो मुसाफिर बन जाऊंगा। तो भाई मैं रुकने वाला नहीं हूं, मेरा तो फिक्स है, चलता रहूंगा, या तो मंजिल तक पहुंच ही जाऊंगा, फाइनली फिनिश लाइन को टच कर ही दूंगा, और नहीं किया तो इस बात का गम तो नहीं होगा कि मैंने मैदान को बीच में छोड़ दिया था। चलिए भाई, <clears throat> बहुत बढ़िया भाई, इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। तो यहां से हमें क्या-क्या कंक्लूजन निकाले हैं, वो सारे पॉइंट्स जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन करे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मैंने नेक्स्ट स्लाइड पे वो सारी चीजें लिखी हुई हैं, देखिएगा ध्यान से सुनिएगा। Independent work done by internal forces is independent of the choice of reference frame. आप दुनिया के किसी भी फ्रेम में, चलती हुई ट्रेन में बैठ करके, उड़ते हुए गुब्बारे में बैठ करके, कहीं भी बैठ करके अगर आप इंटरनल फोर्सेस का वर्क निकालने जा रहे हैं तो दुनिया के हर फ्रेम में इंटरनल फोर्सेस का वर्क सेम आएगा। If I am saying that internal, तो इसका मतलब मैं यहां पर यह कहना चाह रहा हूं कि work done by action as well as work done by reaction, मतलब एक्शन प्लस रिएक्शन दोनों के अगर वर्क को आप ऐड कर देते हैं तो दुनिया के हर फ्रेम में ये वर्क सेम रहेगा। अब देखिएगा यहां पे, if a distance between a particle in a given system along the internal force remains unchanged, then the work done by internal force on the system is zero. जैसा कि अभी आपने देखा कि जो वर्क डन था इंटरनल फोर्सेस का वो कितना आ रहा था, F1 vector dot relative displacement. इसी चीज को जनाब तोड़ करके क्या मैं F1 ds1 cos theta लिख दूं? ये क्या है? ये है displacement in the direction of force. अगर displacement in the direction of force zero हुआ तो इंटरनल फोर्सेस का वर्क जीरो होगा। ये स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए आप कहते हैं कि किसी भी गिवन सिस्टम पर टेंशन के द्वारा किया गया टोटल वर्क जीरो होता है अगर वो रस्सी इनएक्सटेंसिबल है। मैंने क्या बोला? अगर किसी भी सिस्टम में रस्सी लगी हुई है और वो वर्क कर रही है तो ये गारंटी है किसी एक ब्लॉक पर उसने जितना पॉजिटिव वर्क किया होगा एग्जैक्टली दूसरे पर उतना ही नेगेटिव वर्क करेगा। क्योंकि अगर आपने ये बोल दिया कि वो इनएक्सटेंसिबल है तो इनएक्सटेंसिबल का मतलब कि उस रस्सी की लेंथ चेंज नहीं हो सकती, मतलब पार्टिकल्स के बीच का रिलेटिव सेपरेशन चेंज नहीं हो सकता। रिलेटिव सेपरेशन चेंज ना होने का मतलब रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट नहीं हो सकता, और रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट अगर नहीं हो सकता तो टेंशन का वर्क पूरे सिस्टम पे जीरो होगा।
मतलब यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि टेंशन के द्वारा किसी एक ब्लॉक पर जितना पॉजिटिव वर्क किया गया एग्जैक्टली उतना ही सेम अमाउंट का नेगेटिव वर्क दूसरे ब्लॉक पे किया जाएगा। यह बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि total work done by tension force पूरे सिस्टम पर, होल सिस्टम, ये बात याद करिए, होल सिस्टम पर हमेशा जीरो होगा। इसी तरीके से नॉर्मल कॉन्टेक्ट फोर्स, ये वाली लाइन जो है ना भाई साहब, ये Centre Of Mass में बहुत यूज होती है। नॉर्मल कॉन्टेक्ट फोर्स का टोटल वर्क पूरे सिस्टम पे, अगर वो सिस्टम रिजिड है तो हमेशा जीरो होता है। मैं यहाँ पर क्या बताना चाहता हूं अभी आपको और बेहतर तरीके से समझ आ जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल देखिएगा ध्यान से, मान लीजिए ये आपका ये एक वेज है, ठीक है, इसका मास कैपिटल एम है और यहाँ पे ये ब्लॉक है, नीचे वाली सरफेस मान लीजिए स्मूथ है, कैसी है, स्मूथ। मेरे को एक बात बताइएगा, ये वाली सरफेस भी मान लीजिए स्मूथ है, ठीक, क्या होगा जैसे यहाँ पर रिलीज करोगे ये ब्लॉक स्लाइड करते हुए नीचे आएगा। जब ये ब्लॉक स्लाइड करते हुए नीचे आएगा तो शायद आप समझ पा रहे होंगे कि ये वेज पीछे जाएगा। क्यों? क्योंकि ये ब्लॉक इस वेज पे नॉर्मल फोर्स लगाएगा और उस नॉर्मल का जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा क्या वो उस वेज को एक्सेलरेट करेगा? बोलो हाँ या ना। तो जब उस वेज को एक्सेलरेट करेगा तो वेज पीछे जाएगा। यहां पर अगर आप सिर्फ वेज को ऑब्जर्व करें, सिर्फ वेज को, तो मैं यहां पर यह कह सकता हूं कि इस वेज पर जो नॉर्मल फोर्स लग रहा है वो वर्क कर रहा होगा to change its kinetic energy. तो इसके ऊपर नॉर्मल फोर्स का वर्क जो होगा किसके ऊपर, वेज के ऊपर, इसके ऊपर work done by normal force positive आएगा। लेकिन एक बात दावे के साथ कह सकता हूं कि नॉर्मल ने जितना पॉजिटिव वर्क वेज पर किया होगा एग्जैक्टली उतना ही नेगेटिव वर्क ब्लॉक पर करेगा। क्योंकि अगर मैं इस पूरे को एक सिस्टम मानता हूं और मैं यहां पर वेज के इस पॉइंट पर बैठ करके ब्लॉक के इस पॉइंट को देखता हूं, तो जब मैं यहां पर वेज के इस पॉइंट पर बैठ करके ब्लॉक के इस पॉइंट को ऑब्जर्व करूं तो मुझे साफ-साफ समझ आ रहा है इन दोनों के बीच का ये गैप चेंज होने वाला नहीं है। और जैसा कि थोड़ी देर पहले मैं आपको बता रहा था कि इंटरनल फोर्सेस के द्वारा किया गया वर्क, इंटरनल फोर्सेस के द्वारा किया गया वर्क रिलेटिव सेपरेशन पे डिपेंड करता है। और जनाब यहां रिलेटिव सेपरेशन जब है ही नहीं तो नॉर्मल का वर्क पूरे सिस्टम पर जीरो होगा। मतलब हम ये कह सकते हैं कि यहां पर मान लीजिए नॉर्मल के द्वारा इस पे जो वर्क हुआ वो प्लस के 15 जूल हुआ, तो यहां से बोल सकता हूं कि वर्क डन बाय नॉर्मल, ये बात कर रहा हूं ऑन ब्लॉक, ये नेगेटिव होगा और साथ ही साथ माइनस के 15 जूल होगा।
इसीलिए याद करना कि अगर आपने इस प्रोफाइल के क्वेश्चन कभी सॉल्व किए हों तो हम वहां ये कहते हैं कि आपको वर्क एनर्जी थ्योरम ब्लॉक पर नहीं लगानी चाहिए या सिर्फ वेज पर नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि अगर आप सिर्फ ब्लॉक पे लगाएंगे तो ब्लॉक पे आज नॉर्मल का वर्क जीरो नहीं होगा। कुछ लोग कहते हैं क्यों नहीं होगा सर, नॉर्मल तो परपेंडिकुलर है। बेटा नॉर्मल आज डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर नहीं है, क्योंकि ये वेज के रिलेटिव इधर आ रहा है, लेकिन वेज खुद पीछे जा रहा है, तो ग्राउंड फ्रेम में उसका डिस्प्लेसमेंट इधर कहीं हो रहा है, तो ये वाला जो एंगल है ना, ये एंगल 90 से ज्यादा आएगा। मतलब नॉर्मल और ग्राउंड फ्रेम में जो डिस्प्लेसमेंट है उसके बीच का एंगल ऑब्ट्यूज होगा, और जनाब अगर ये एंगल ऑब्ट्यूज है तो नॉर्मल का वर्क ब्लॉक पर नेगेटिव होगा। समझे कि नहीं? बोलो क्लियर है? इसीलिए हमें रिकमेंड किया जाता है ऐसे क्वेश्चंस में work energy theorem either block या वेज पे लगाने की बजाय हमें पूरे सिस्टम पर लगानी चाहिए, क्योंकि पूरे सिस्टम पे लगाने का फायदा बताइए क्या है। पूरे सिस्टम पे लगाने का फायदा ये है कि पूरे सिस्टम पे total work done normal force का क्या होगा, जीरो। जैसे मैंने नॉर्मल और टेंशन के लिए जीरो बोला, वैसे याद रखिएगा कि स्टैटिक फ्रिक्शन का वर्क भी पूरे सिस्टम पर जीरो होता है। क्यों? क्योंकि स्टैटिक फ्रिक्शन लगता ही तब जब रिलेटिव स्लिपिंग नहीं होती, और जब रिलेटिव स्लिपिंग नहीं तो रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट नहीं, और जब रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट नहीं तो काय का वर्क। तो स्टैटिक फ्रिक्शन का वर्क पूरे सिस्टम पर total work done by static friction हमेशा क्या होगा, जीरो। और काइनेटिक फ्रिक्शन का वर्क पूरे सिस्टम पर टोटल हमेशा नेगेटिव आएगा ऑलवेज, क्योंकि काइनेटिक फ्रिक्शन रिलेटिव स्लिपिंग को अपोज करता है। इसका मतलब फ्रिक्शन और रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। तो याद रखिएगा काइनेटिक फ्रिक्शन का वर्क पूरे सिस्टम पे, इंटायर सिस्टम पे total work done by kinetic friction negative होगा, टेंशन का जीरो होगा, नॉर्मल का भी जीरो होगा, स्टैटिक का भी जीरो होगा। डन, बहुत बढ़िया। कुणाल तनवर <clears throat> सर दस मिनट का ब्रेक दे दो। ब्रेक देंगे बेटा, देंगे, बस थोड़ी देर में ब्रेक भी दे देंगे, इतना क्या भाई। एक बात बताओ, तुम्हारी एनर्जी कम होनी चाहिए या मेरी? बताओ। मैं मॉर्निंग से अभी तक चार ऑफलाइन क्लासेस ले चुका हूं, ठीक, चार, और लगातार पिछले चार घंटे से तो मैं पढ़ा भी रहा हूं। बोलो मानते हो? पता नहीं कब तक पढ़ाऊंगा, इसके बाद कल भी मैं क्लास लूंगा, मानते हो इस बात को? ऑफलाइन में जाकर के अरे लूंगा ना भाई, तुम तो आराम से चद्दर ओढ़ के सो जाओगे, एक दिन का तुम्हें फुल रेस्ट चाहिए होगा। लेकिन जब मैं इतनी हाई एनर्जी के साथ तुम्हारे साथ टिका हुआ हूं इस मैदान में, मुझे तो जेई का एग्जाम नहीं देना, मेरा तो सिलेक्शन हो गया 2010 में, मानते हो, लाइफ एकदम सेट है। लेकिन फिर भी अगर मैं तुम्हारे साथ टिका हूं तो तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हें भी मेरे साथ टिकना चाहिए? यहाँ भाई लोग कह रहे हैं कि सर ब्रेक दे दीजिए, सर डिनर नहीं किया। मैंने भी डिनर नहीं किया भाई, मैं आठ बजे से क्लास ले रहा हूँ, मेरा उससे पहले मीटिंग हुई, उससे पहले मेरी ऑफलाइन क्लास खत्म हुई, मेरे पास भी तो समय नहीं है। पागलपन चाहिए भाई। कल मैच देखा था, मैक्सवेल, टांग टूट गई भाई की, 91 पे सात विकेट हो गए, किसी ने सोचा भी नहीं था, उसने वो करके दिखा दिया। देखा था? बताओ भाई, क्रिकेट विकेट देखते हो ना? अकेले अपने दम पर उसने मैदान में अंत तक खेल करके मैच जिताया, और वो भी तब जब उसकी बॉडी ने भी साथ देना शुरू कर दिया था, साथ देना छोड़ दिया था। तो भाई गिव अप नहीं करना है। अभी तो चार घंटे निकले हैं, अभी सर ब्रेक दे दो, पानी पिला दो। अरे भाई क्या कर रहे हो यार, मैं इससे पहले बीस घंटे का भी मैराथन ले चुका हूं यार। तो जज्बे के साथ टिके रहो यार। हाउ इज द जोश? चलिए भाई चलिए नेक्स्ट। यहां पर जैसा कि आप लोग देख चुके हैं, वर्क को हम कवर कर चुके हैं। एक बार मैं फटाफट से आपको जल्दी से रिमाइंड करा देता हूं कि हम वर्क में क्या-क्या पढ़ चुके हैं। हम work done by constant force, work done by variable force पढ़ चुके हैं, work energy theorem on a system, on a system of particle पढ़ चुके हैं, work done by internal force पढ़ चुके हैं। बोलो क्लियर है क्या? अब हम बात करने जा रहे हैं यहाँ अगली फिजिकल क्वांटिटी की, and that is what power. Power is a rate of work done per unit time. मतलब जब कोई भी बॉडी पर वर्क किया जा रहा है तो उस वर्क के करने का रेट क्या है। कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि अगर कोई बॉडी पर किसी फोर्स का वर्क हो रहा है तो वो बॉडी पर वो फोर्स या तो एनर्जी दे रहा है या एनर्जी ले रहा है। तो एनर्जी देने का या लेने का जो रेट है वही पावर है। ठीक, सुनेगा, पावर के क्वेश्चन जेईई मेंस में बहुत पूछे गए और मैंने देखा है पावर के क्वेश्चन में स्टूडेंट्स को बड़ी दिक्कत आती है। वो दिक्कत आज समाप्त कर देंगे। पावर पे इतने पीवाईक्यू लेकर के आया हूं कि तुम्हारे पावर के सारे डाउट खत्म हो जाएंगे। स्केलर क्वांटिटी है पता होना चाहिए, ये सब आपको पता ही है। हॉर्स पावर 746 वाट होता है। जब मैं बात कर रहा हूं एवरेज पावर की, तो पहली बात तो जब वर्क किसी फोर्स का होता है तो पावर भी किसी फोर्स का होगा। तो जब भी हम बात करेंगे पावर की तो हमें ये मेंशन करना होगा कि वो पावर किस फोर्स की है। तो यहां पर पावर जैसा कि बताया रेट ऑफ वर्क डन, और जब हम रेट डिफाइन करते हैं तो रेट दो तरीके से डिफाइन हो सकता है, एक इंस्टेंटेनियस और एक एवरेज। तो एवरेज पावर को कैसे लिखा जाता है? एवरेज पावर को लिखने का तरीका है वर्क डन अपॉन टाइम। मतलब इसे हम लिखेंगे टोटल वर्क डन, क्या लिखेंगे? Total work done divided by total time. This is the average power. जब हम बात करते हैं इंस्टेंटेनियस पावर की, तो इंस्टेंटेनियस पावर को लिखेंगे D W by D T. ठीक है, डी डब्ल्यू क्या है बताइए? For a very small displacement work done, that is what F dot D S.
यहाँ पे डी डब्ल्यू की वैल्यू अगर हम पुट करें और यहाँ एक्सप्रेशन को अगर ऑब्जर्व करें तो ये बनेगा F vector dot D S by D T. और ये बताइए D S by D T क्या है आपका velocity vector. This formula is important. अगर आपको किसी भी एक मोमेंट पे पावर निकालनी है तो वो पावर निकालने का तरीका है फोर्स वेक्टर और वेलोसिटी वेक्टर का डॉट। इसी टर्म को ओपन करके मैं ऐसे भी लिख सकता हूं एफ वी कॉस थीटा। अब पावर निकालने के लिए आपके पास दो चॉइसेस होती हैं जब भी आप इंस्टेंटेनियस निकाल रहे हैं। या तो आप वेलोसिटी का वो कंपोनेंट निकाल लीजिए जो फोर्स के डायरेक्शन में है, या फिर आप फोर्स का वो कंपोनेंट निकाल लीजिए जो वेलोसिटी के डायरेक्शन में। मतलब मुद्दे की बात सिर्फ इतनी सी है कि मान लीजिए एक पार्टिकल की वेलोसिटी अगर इस डायरेक्शन में है और उस पर लगने वाला फोर्स इस डायरेक्शन में है और ये एंगल थीटा है, तो हम यहाँ पर इस चीज को दो तरीके से सोच सकते हैं। पहला तरीका क्या होगा, दो लोगों के अपने अपने विचार हैं। पहला तरीका यह होगा कि आप फोर्स के दो कंपोनेंट करिए, फोर्स का एक ये कंपोनेंट होगा एफ कॉस थीटा और फोर्स का एक कंपोनेंट होगा एफ साइन थीटा। बोलो मानते हो? हम ये कहेंगे कि फोर्स का वो कंपोनेंट जो वेलोसिटी के अलोंग है that will be responsible for the power supplied, क्योंकि power is what rate of work done, और वर्क डन फोर्स का वही कंपोनेंट करेगा जो वेलोसिटी के अलोंग होगा। एक तरीका ये है। दूसरा तरीका क्या है सोचने का, वो देखिए। दूसरा तरीका ये है भाई, ये रहा फोर्स और ये रही वेलोसिटी और ये रहा एंगल थीटा। बोलो क्लियर है? आप क्या करिए, यहाँ वेलोसिटी का वो कंपोनेंट निकालिए जो फोर्स के अलोंग हो। तो आप वो कंपोनेंट देखेंगे तो वेलोसिटी का वो कंपोनेंट यहाँ पर आता है v cos theta. क्या आता है? V cos theta. तो यहाँ पर दूसरा तरीका ये भी है लिखने का कि F into V parallel, this is a power. और पहला तरीका क्या था? F parallel into V। Sir कौन सा मेथड फॉलो करें, कौन सा मेथड बढ़िया है, पहला वाला दूसरा वाला? अरे भैया ठंड रखो, दोनों ही अपनी जगह सेम ही है। कई बार क्या होता है कि फोर्स का कंपोनेंट करना आसान होता है, कई बार वेलोसिटी का कंपोनेंट करना आसान होता है। लेकिन एक बात समझ में आ रही है ना, किसी भी गिवन फोर्स की जो पावर है वो पॉजिटिव या नेगेटिव कुछ भी हो सकती है। वो डिपेंड करेगा कि फोर्स और वेलोसिटी वेक्टर के बीच का एंगल क्या है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि फोर्स और वेलोसिटी का हमने डॉट प्रोडक्ट किया है, तो डॉट की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव या जीरो कुछ भी आ सकती है। जैसे अगर कोई आपसे ये पूछ ले कि power delivered by centripetal force, बताइए आंसर क्या होगा? Power delivered by centripetal force. Centripetal बोलने का मतलब ही ये हुआ कि नेट फोर्स जो कि वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है। अगर फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है तो दो वेक्टर जो कि आपस में एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, जल्दी से बताइएगा क्या उसका डॉट जीरो आएगा या नहीं आएगा?
तो हम ये कह सकते हैं जब सेंट्रीपिटल फोर्स के पावर की बात करेंगे तो जीरो आएगी। अगर कोई एक ऐसा फोर्स है जिसका वेलोसिटी वेक्टर और फोर्स वेक्टर के बीच का एंगल अगर वो एक्यूट है, क्यूट नहीं बेटा एक्यूट है, तो उस केस में हम ये कहेंगे कि power delivered by that force will be positive, और अगर वो एंगल ऑब्ट्यूज है तो हम ये कहेंगे कि power delivered by that force will be negative. इसलिए ये वाला फॉर्मूला हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ये भी याद रखिए और ये भी याद रखिए। बोलो यहाँ तक सब कुछ क्लियर है भाई? बोलो यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। <clears throat> आगे बढ़ूँगा भाई। हाँ भाई, अब मैं यहाँ पे आपको कुछ चीजें बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। कई बार क्वेश्चन जो आते हैं ना वो डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आते आपसे, मतलब आपके सामने रेयरली ऐसा कोई क्वेश्चन मिलेगा कि फोर्स दे दिया, वेलोसिटी दे दी, वेक्टर फॉर्म में डॉट कर दो, ठीक है। क्वेश्चन बड़े घुमा घुमा करके पूछे जाते हैं, मतलब सुलटा सुलटा के पूछे जा रहे हैं। मतलब आप सोच रहे हैं इन स्विंग आएगी लेकिन रिवर्स स्विंग आ रही है, ठीक है। क्या होता है सुना, एक और चीज बता देता हूं। जैसे पावर बराबर आपने लिखा D W by D T, बोलो लिखा भाई, मानते हो? यहां पे तुम्हें समझ आ रहा है कि जो वर्क डन है उसे लिखोगे इंटीग्रल पी डी टी। मतलब मैं यहां पर यह कह सकता हूं कि अगर मुझे पावर और टाइम का, पावर और टाइम का ग्राफ दे दिया जाए, भाई तुम लोग नोट भी कर रहे हो कि नहीं? अगर आप नोट नहीं कर रहे हो तो आपके अपने पास क्लास नोट्स होंगे, उसमें ये काम काम की बातें लिखते जाइएगा, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए session खत्म हो गया, सत्संग सुन के चले गए, कुछ याद ही नहीं है, ठीक। <laughs> देखना भाई, ये टी वन, ये T two, lower limit T one, upper limit T two. यहाँ पे इंटीग्रल पी डी टी आपको क्या देगा? एरिया अंडर द कर्व, और ये एरिया अंडर द कर्व आपको क्या देगा? वर्क डन। और वर्क डन क्या होता है? चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। मतलब कहीं ना कहीं मैं यहां पर यह कह सकता हूं, हाँ, लेकिन याद रखिएगा ये तभी पॉसिबल हो सकता है जब ये पावर नेट फोर्स की है, क्योंकि किसी एक गिवन फोर्स का वर्क बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी नहीं होता, नेट वर्क डन बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी होता है। तो मैं जब यहां पे डब्ल्यू लिख रहा हूं तो ये नेट वर्क डन है। नेट वर्क डन का मतलब क्या होता है? नेट वर्क डन का मतलब होता है work done by all the forces. अगर उस गिवन बॉडी पर पांच फोर्स लग रहे हैं तो सभी का जो नेट वर्क डन है वो बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी होगा। तो ये जो पावर है ना, ये नेट पावर है, ठीक। बोलो यहां तक क्लियर है? यहां से तुम्हें एक बात बहुत क्लियरली समझ में आ रही होगी कि अगर पावर कांस्टेंट हुई, सुनना ध्यान से, जेईई मेंस ने लगातार इस प्रोफाइल पे तीन से चार सवाल पूछे अलग अलग साल में। अगर तुम्हारी पावर कांस्टेंट हुई तो तुम यहां पे ऐसे लिख सकते हो power into delta T, this is the amount of energy supplied. अगर मैं ये कहता हूं कि पावर जो है वो मेरी पांच वॉट है, इसका मतलब ये हुआ कि हर एक सेकंड में जो एनर्जी सप्लाई कर रहा हूं वो पांच वॉट कर रहा हूं। तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि ये बताइए कि चार सेकंड में कितनी एनर्जी सप्लाई होगी, तो आप कहेंगे पांच इंटू चार। बोलो क्लियर है? तो यहां पर यह है total amount of energy supplied, और इसको बराबर आप कर सकते हो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के।
ये बात जो मैंने बताई है इसको याद रखना, अभी आपको इंपॉर्टेंस समझ में आ जाएगी। एक और बात बता रहा हूं, ध्यान से देखना, कई बार पावर देकर के वो वेलोसिटी या डिस्प्लेसमेंट के बारे में पूछ लेते हैं। मेरे भाई आपको पता है कि पावर की वैल्यू को मैं यहाँ पर एफ डॉट वी लिख सकता हूँ, लेकिन आप जानते हैं कि जो फोर्स है फोर्स उसे मैं क्या लिख सकता हूँ, मास इंटू एक्सेलरेशन, मतलब एम ए डॉट वी। ठीक, मैं अभी यहाँ पे बात करने जा रहा हूँ वन डी मोशन की। किसकी बात करने जा रहा हूँ, one D motion. One D motion में हम ये कह सकते हैं कि फोर्स और वेलोसिटी वेक्टर या तो पैरेलल होंगे या फिर एंटी पैरेलल होंगे। ठीक, हाँ, तो यहां पर अब ऑब्जर्व करना कि इस वाले टर्म में जो एक्सेलरेशन लिखा हुआ है उसे आप या तो dv by dt लिख सकते हैं, बोलो मानते हो, या फिर यहां पर इस एक्सेलरेशन को मैं v into dv by dx लिख सकता हूं। चेक करो मैंने क्या लिखा है। मैंने कहा कि यार इस एक्सेलरेशन की वैल्यू या तो v into dv by dx होगी, बोलो, अरे बोलो भाई हाउ इज द जोश, या फिर इस एक्सेलरेशन की वैल्यू dv by dt होगी। और अगर वन डी मोशन की बात कर रहे हैं तो मैं थीटा को लेकर के ज्यादा कंसर्न नहीं हूं, क्योंकि थीटा या तो जीरो होगा या वन एट्टी होगा, क्योंकि फोर्स और एक्सेलरेशन के बीच का, सॉरी, फोर्स और वेलोसिटी के बीच का एंगल जीरो या वन एट्टी ही हो सकता है। तो ये मैं क्यों बता रहा हूं, ये, ये रिजल्ट और एक ये रिजल्ट, इनकी जरूरत पड़ सकती है। कई बार क्या होता है कि आपको हो सकता है power as a function of position दिया जाए, and now they are asking you velocity, then you can use that expression. कई बार हो सकता है कि power as a function of time दिया जाए, मतलब जो पावर है वो टाइम का फंक्शन दिया हुआ है, now they are asking you velocity as a function of time, तो we can use that differential equation. और ये वाली इक्वेशन कब यूज करनी है, जब ये as a function of position लिखा होगा। हाँ भाई, हाँ भाई, ऑल इज सेट। चार घंटे इसी के साथ कंप्लीट हो चुके हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, उम्दा परफॉर्मेंस। एक बार सभी लोग अपने लिए शानदार जोरदार तालियां बजा दें भाई। क्या पावर का कॉन्सेप्ट आप सभी को समझ में आया? मैंने इस पेज पे जो भी बातें लिखी है, मुझे पता है कि हो सकता है आपके क्लास नोट्स में ये चीजें ना लिखी हो, तो प्लीज लिख लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए ये सारी चीजें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं अब सीधे यहाँ पे क्वेश्चंस पे आ रहा हूँ। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। ठीक है, आराम आराम से क्वेश्चन सॉल्व करिए, कोई दिक्कत नहीं है, जल्दबाजी मत करिए। ये मान लीजिए कि रिलैक्स करते हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। ठीक, एक मिनट का समय लीजिए और क्वेश्चन को पढ़िए और सवाल को सॉल्व करने की कोशिश करिए। तालियां बजती रहनी चाहिए भाई, बहुत ही शानदार, ऑसम भाई, awesome. Yes yes yes, try try करिए, क्वेश्चन पढ़िए भाई।
<laughs> ये सही है। महावीर भाई साहब कह रहे हैं कि सर मैंने वॉइस धीमी कर ली है क्योंकि घर में सभी लोग सो चुके हैं। अच्छा एक बात बताइएगा कि कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो इस समय अपने घर पर हैं, मतलब होम टाउन पर हैं? क्योंकि आप में से कुछ स्टूडेंट्स तो ऐसे होंगे जो अपने हॉस्टल्स या पीजी में होंगे, कुछ ऐसे भी होंगे ना जो अपने होम टाउन्स में होंगे, मतलब ऑनलाइन बच्चे जो होते हैं। तो भाई ऑनलाइन वाले तो ये <clears throat> घर में तो यार लोग कह रहे होंगे यार ये क्या चल रहा है रात को, इतनी रात को कौन पढ़ाता है, कोई सन की आदमी है क्या है? सीतू कुमार, आदित्य, अक्षत, हरियाणा। अच्छा आप लोग कहाँ कहाँ से हैं, क्या बात है, हरियाणा का भाई फुल सपोर्ट दिखाई दे रहा है, कोटा हरियाणा। <clears throat> क्या सिर्फ हरियाणा के लोग आए हुए हैं क्या यहाँ पर? हाँ अच्छा एक बात बताइएगा, ये जो सवाल आप देख रहे हैं ऐसे सवाल तुमने पहले कभी भी देखे हैं क्या? बिल्कुल देखे होंगे। अगर आप लोग जेई जैसे एग्जाम की preparation कर रहे हैं और आपने ये चैप्टर पहले अपने जीवन में कभी पढ़ा है तो ऐसे क्वेश्चंस देखे हैं। इन क्वेश्चंस में सबसे बड़ा समस्या क्या है भैया, समझ ही नहीं आता करें क्या, यही दिक्कत है ना। ये क्वेश्चन आप लोगों को डिफिकल्ट लगते हैं? बोलो, लगते हैं या नहीं लगते? लगते हैं तो भाई आज के बाद लगना बंद हो जाएँगे, आज के बाद ये क्वेश्चन डिफिकल्ट लगना बंद हो जाएँगे। ये आपका, आपके RY भाई का आपसे प्रॉमिस है। आज जो मैं आपको ब्रह्मास्त्र बताने वाला हूं उस ब्रह्मास्त्र का यूज करते रहिए और ऐसे सवालों के आंसर निकालते रहिए। <clears throat> Sir I am from Madhubani Bihar, क्या बात है यार, <clears throat> बहुत बढ़िया भाई। देखना यहाँ पे क्वेश्चन में एक बात लिखी है, constant power supplying energy source, और वो आपसे पूछ रहे हैं डिस्प्लेसमेंट और टाइम का ग्राफ। क्वेश्चन पहले समझने की जरूरत है, आपसे वो displacement as a function of time पूछ रहे हैं भाई, और पावर कांस्टेंट दी है। अब लगता है यार पावर कांस्टेंट दी है, कुछ लोग कहते हैं स्ट्रेट लाइन होगा, कुछ कहते हैं कांस्टेंट होगा। मैंने एक थोड़ी देर पहले एक बात बताई थी कि अगर पावर कांस्टेंट है तो पावर इंटू टी बराबर टी टाइम में कितनी एनर्जी सप्लाई होगी, पी इंटू टी, और ये एनर्जी गई कहाँ, to change the kinetic energy. हमें वैसे भी प्रोपोर्शनलिटी निकालना है तो हम कुछ एजम्पशन ले सकते हैं। मान लेते हैं कि इनिशियली पार्टिकल रेस्ट पे था, तो हम ये कहेंगे कि टी टाइम में जो एनर्जी सप्लाई हुई पी टी, क्या मैं इसको बेटा हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर कर दूँ? जरा यहाँ से ऑब्जर्व करिएगा, आपके सा-, पास वी स्क्वायर की वैल्यू आ जाती है, वी स्क्वायर की वैल्यू आती है two P T, two P T divided by M.
यहां से देखने के बाद आप लोग ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे कि जो v की वैल्यू है वो हमारे पास आती है square root of two P by m into T की पावर हाफ। इसको अलग से लिख दिया क्योंकि यहां पर ये तो आपने वेलोसिटी की प्रोपोर्शनलिटी निकाली है, लेकिन जनाब सवाल पढ़िए जरा, वेलोसिटी की निकालनी है पोजीशन की, पोजीशन तो देखो हमें प्रोपोर्शनलिटी चेक करनी है, तो ये टर्म तो कांस्टेंट है क्योंकि पावर कांस्टेंट है, मास कांस्टेंट है, तो अगर मैं इसको k लिख दूं तो कोई दिक्कत तो नहीं है, मतलब मैं यहाँ पे ये मान सकता हूँ ना k इंटू टी की पावर हाफ। बोलो डन। अच्छा बहुत बढ़िया, जल्दी आइएगा। यहाँ पर ये v लिखा हुआ है, मैं यहाँ पे v को क्या लिख सकता हूँ, dx by D T. मैं यहाँ पे v को क्या लिख सकता हूँ, dx by D T, और ये वैल्यू किसके बराबर होगी, k इंटू टी की पावर वन बाई टू। तो यहां से देख के समझ आ रहा होगा dx बराबर आप क्या लिखेंगे, k t की power one by two into D T. क्या आप इस एक्सप्रेशन को इंटीग्रेट कर सकते हैं? आप जरा इंटीग्रेट करिएगा, आप ऑब्जर्व करिएगा, यहाँ पे बनेगा k, t की पावर हाफ को इंटीग्रेट करेंगे तो t की power one by two plus one divided by one by two plus one. Again ये टर्म पूरा कांस्टेंट है, इसको k डैश कह देते हैं। मुझे लगता है कि मेरे पास यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट बराबर आ जाएगा k डैश इंटू टी की पावर थ्री बाई टू। देखिए अगर पावर कांस्टेंट है, सुनिएगा ध्यान से, अगर पावर कांस्टेंट है तो वेलोसिटी प्रोपोर्शनल आती है t की पावर वन बाई टू के और डिस्प्लेसमेंट प्रोपोर्शनल आता है t की पावर थ्री बाई टू के। ये छोटी सी बात, लेकिन इस पर जेईई मेंस में पूछे गए कई सवाल। यहां पर यह है थोड़ी सी मैथमेटिक्स, घबराने की जरूरत नहीं है, आराम से देखिए, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। मुझे यहां पर कुछ भी एक्सप्लेन करने की भाइयों जरूरत ही नहीं है। क्यों नहीं है जरूरत बताइए, क्योंकि यहाँ पर प्योर मैथमेटिक्स है। ये आपने काइनेमेटिक्स में पढ़ा है कि अगर मुझे velocity as a function of time पता है तो मुझे अगर पोजीशन तक पहुंचना है तो मुझे इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। अब आ जाओ पीछे सवाल पर। अब यहां पर देखना, तुम्हें यहां पे जो ग्राफ बनाना है वो बनाना है s बराबर k इंटू टी की पावर तीन बटे दो। तो यार ये तो साफ दिख रहा है तीन बटे दो, ये है पावर वन पॉइंट फाइव। तो बताओ कौन सा ग्राफ होगा? मेरे हिसाब से third will be the correct answer. क्या आप लोगों का आंसर भी थ्री आ रहा है? सर आप और सलीम सर बिल्कुल एक जैसा पढ़ाते हो, ऐसा क्यों? एक्चुअली मैं और Salim sir we are very close friends, है ना, और हमारा जो टीचिंग कैरियर है वो एक ही इंस्टीट्यूट से शुरू हुआ है, तो हमारा जो टीचिंग एक्सपीरियंस है वो लगभग एक जैसा रहा है, इसलिए हो सकता है कि तुम्हें लग रहा हो कि एक जैसा पढ़ाते हैं, ठीक है। लेकिन Salim sir is one of the great teacher, बहुत शानदार टीचर हैं, ठीक है, काफ़ी स्टूडेंट्स के लिए इंस्पिरेशन भी है।
ठीक है, ये बहुत पुरानी कहानी है, चलिए मूव ऑन, आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। ठीक <clears throat> तो भाई क्लियर है, आइए अगले सवाल की तरफ आते हैं। चलिए देखो अगला सवाल देखो, अगेन आपके सामने एक और पावर का सवाल जेईई मेंस 2020 में पूछा गया। जेईई मेंस 2020 में पावर का क्या क्वेश्चन है, क्वेश्चन को जल्दी से फटाफट पढ़ेगा भैया। क्वेश्चन को पढ़ के तो लगता है बड़ी बड़ी बातें हो रही हैं, जब मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा तो आपको एहसास होगा ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, constant power of 1 joule per second. The body starts from rest and move in a straight line. After 9 seconds, the body has moved a distance. Again आप फिर से ऑब्जर्व करिए कि पावर कांस्टेंट दी हुई है and they are asking you about the displacement. तुम्हें नहीं लग रहा कि बिल्कुल वैसा ही सवाल है जैसा अभी हम लोगों ने सॉल्व किया, बस इस बार आपको कुछ न्यूमेरिकल डेटा दिया हुआ है और उस न्यूमेरिकल डेटा की हेल्प लेकर के आपको क्वेश्चन को आगे सॉल्व करना है। मेरे भाइयों यहां पर सॉल्व करने का तरीका क्या होगा कि मैं सबसे पहले यहां किसी जनरल टाइम टी की बात करता हूं। जीरो से टी टाइम तक की अगर मैं बात करूं तो इस टाइम इंटरवल में कितनी एनर्जी सप्लाई होगी, तो मैं लिखूंगा पावर इंटू टी। ये एनर्जी गई कहां, ये एनर्जी गई कहां, जैसा क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन है कि रेस्ट से रिलीज किया गया है तो ये एनर्जी गई to change the kinetic energy, तो मैं लिखूंगा हाफ एम वी स्क्वायर। मेरे भाई पावर की वैल्यू 1 दी हुई है, टी की वैल्यू अभी 9 मत रखना। क्यों नहीं रखना, क्योंकि क्वेश्चन पढ़ लो, तुमसे वेलोसिटी नहीं पूछी, वेलोसिटी पूछी जाती तो तुरंत हो जाता। तुम्हें क्या निकालना है, डिस्टेंस। तो मैं सबसे पहले, मेरा जो मेन ऑब्जेक्टिव होगा ना वो क्या होगा पता है, मैं यहां पर सबसे पहले velocity as a function of time निकालूंगा। ये देखना, एक मिनट एक मिनट, हाँ ये देखना, ये भाई एक मिनट रुकना। महापात्रा क्या कह रहे हैं, सर ऐसे नहीं होगा, constant power means constant work means constant force means constant acceleration. Oh my god, गजब कॉन्सेप्ट बताएं। कांस्टेंट पावर मतलब कांस्टेंट वर्क, कहां पढ़ते हो बे, और कांस्टेंट वर्क मतलब कांस्टेंट फोर्स। भैया आपके कॉन्सेप्ट बहुत हिले हुए हैं। क्या नाम क्या आपका भाई? भाई के लिए 21 तोपों की सलामी एक बार। भाई जो कह रहे हैं कि वर्क कांस्टेंट तो फोर्स कांस्टेंट, वाह बेटे वाह, मौज कर दी भाई ने। मैं इस बात को यहीं से प्रूफ कर देता हूं मेरे भाइयों, बताना पावर बराबर एफ डॉट वी होता है, ये कांस्टेंट है, बॉडी पे फोर्स लग रहा है और अगर फोर्स लग रहा है तो क्या उसकी वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही होगी? <clears throat> वाह भाई वाह, मौज आ गई भाई मौज। ये इतने घटिया कॉन्सेप्ट, ये पक्का मेरा स्टूडेंट नहीं है। मेरे स्टूडेंट इस तरीके की वाहियात सवाल तो नहीं कहते। सवाल सुना, power constant, work constant, force constant, velocity constant, acceleration constant, साला सब कुछ कांस्टेंट। अबे तुम्हारी लाइफ कांस्टेंट कैसे है बे? <laughs> गजब। फोकस फोकस, यहां पे आते हैं। हाँ भाई आ जाइए भाई। हाफ एम, एम की वैल्यू कितनी, टू इंटू वी स्क्वायर। बेटा मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पर वी स्क्वायर बराबर टी आ गया, तो यहाँ पर अपन ये कह सकते हैं कि v बराबर टी की पावर वन बाई टू आ गया, लेकिन हमें निकालना है डिस्टेंस, तो मैं यहाँ पर इस v को क्या dx by dt लिखूंगा और dt को उधर ट्रांसफर करूं तो अगेन ये सब आपके सामने कुछ ऐसा बनेगा और we have to integrate that expression. यहाँ पे जब आप इंटीग्रेट करेंगे तो लिमिट जाएगा जीरो से नौ। तो देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे तुम्हारे पास क्या बनेगा, x बराबर t की पावर ये बनेगा three by two divided three by two. तो यहाँ पर x की वैल्यू आएगी आपके सामने टू बाई थ्री इंटू टी की पावर थ्री बाई टू। तो हम ये कह सकते हैं two by three multiplied by t, t की वैल्यू कितनी है नाइन, ओके नाइस, तो नाइन की पावर तीन बटे दो। बोलो क्लियर है? अब जरा देखना, नाइन की पावर तीन बटे दो का मतलब ये हुआ दो बटे तीन इंटू तीन का क्यूब। तो जनाब ये वैल्यू आती है दो बटे तीन इंटू तीन का क्यूब जो कि सत्ताईस है और ये नौ है, तो ये वैल्यू अट्ठारह। मेरे हिसाब से बेटा eighteen joule will be the correct answer. कैसा लग रहा है, मजा आ रहा है? बहुत देर हो गई चूरन चूरन सवाल करके। मैंने पहले ही कहा था कि पावर पढ़ने में बहुत आसान होता है, लेकिन जब पावर के क्वेश्चंस आते हैं ना, दिमाग एकदम से हिल जाता है, समझ ही नहीं पाते। लेकिन अगर आज के लेक्चर में मेरी बातों को तुमने बहुत ध्यान से सुना है तो मैंने आपको यहां पे एक ब्रह्मास्त्र बताया था कि अगर पावर कांस्टेंट है तो power into time will be equal to the change in kinetic energy. ये हिंट आपके लिए सफिशिएंट है क्योंकि यहां से v आपको as a function of time मिलेगा और वहां से आप उसे इंटीग्रेट करके position as a function of time निकाल सकते हैं। क्या आप सभी का आंसर अट्ठारह आ रहा है क्या? बोलो भाई, बोलो भाई, क्या मैं यहां पर कह सकता हूं कि आंसर सभी का अट्ठारह आ रहा है? बोलो भाई। अगला सवाल पावर का तुम लोग करोगे, मुझसे प्रॉमिस करो। अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है, आ जाओ बेटा, शुरू हो जाओ। हैं भैया, पेन चलाने की जरूरत ही नहीं है। वाह, जेईई मेंस दो हज़ार इक्कीस भाई ये क्वेश्चन तो अभी सॉल्व किया, तुम देख रहे हो एक ही कॉन्सेप्ट मल्टीपल सवाल पूछे जा रहे हैं। Distance moved by the body in time t is proportional to, again same question, delivering a constant power. Power constant है मेरे भाई, मेरे को बताओ अभी तो सॉल्व किया था बिना पेन चला, टी की पावर तीन बटे दो, बोलो <laughs> ये तो सॉल्व ही नहीं करना पड़ा बे। बहुत बढ़िया, अगला सवाल, हाँ भाई ये ट्राई करिए भाई, दो हज़ार बाईस में ये क्वेश्चन आ चुका है, जस्ट टेक योर टाइम, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए इस सवाल का आपका आंसर क्या आने वाला है। A stone of mass m tied to a string is being reeled in a vertical circle with a uniform speed. The tension in a string is.
याद से, ध्यान से क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। पार्टिकल वर्टिकल सर्कल में घूम रहा है लेकिन स्पीड कांस्टेंट है। स्पीड कैसे कांस्टेंट रखी गई है, this is not a point of discussion, ये क्वेश्चन में मेंशन है। मतलब हम ये कह सकते हैं पार्टिकल यूनिफॉर्म Circular Motion कर रहा है, ठीक। तो tension in the string is same throughout the motion, minimum at a highest point, minimum आहा, मुझे तो लगता है पेन भी नहीं चलाना पड़ेगा, ये तो लॉजिकली तुम्हें समझ में आना चाहिए कि अगर एक पार्टिकल जब Circular Motion में घूम रहा है इस तरीके से, मेरे भाई जल्दी से बताना, यहां पर देखने के बाद तुम्हें बहुत क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि स्पीड हर जगह कांस्टेंट है। यहां पर एक मिनट, हाँ भाई, स्पीड हर जगह कांस्टेंट है, यहां भी तो यहां पर भी जनाब v है। Speed is same at each and every point, लेकिन टेंशन हर जगह सेम नहीं होगी। अगर आप ये सोच रहे हैं कि टेंशन की वैल्यू मैं M V square by L लिख दूं तो आप गलत सोच रहे हैं। जल्दी बताइए आंसर विल बी व्हाट। बहुत बढ़िया, अक्षय उपाध्याय ने एकदम सही जवाब दिया कि टेंशन की maximum value bottom most point पे होगी और minimum value top most point पे होगी। मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया बात बताता हूँ, पता है जब ये सवाल आया था तो ज्यादातर लोग इस सवाल को गलत करके आए थे, क्योंकि उनने सोचा कि टेंशन बराबर एम इंटू ए सी और ए सी कांस्टेंट है, वी स्क्वायर बाय आर। भैया एम जी कहाँ चला गया? क्वेश्चन में बहुत क्लियरली मेंशन है vertical circle, you have to consider the gravity also. यहाँ पे जब लिखेंगे तो टेंशन ऊपर है, एम जी नीचे, तो नीचे वाले पॉइंट पर अगर टेंशन टी वन है तो आप लिखेंगे T one minus M G और ये बराबर लिखेंगे आप M V square by L. तो यहां से देखने के बाद हमें बहुत क्लियरली समझ आ रहा है कि टेंशन की वैल्यू आएगी टी वन बराबर M G plus M V square by L. जब सेकंड वाली सिचुएशन में बात करें तो बेटा टेंशन भी नीचे है और एम जी भी नीचे है, तो सेकंड वाली इक्वेशन में मैं लिखूंगा टेंशन और एम जी का जो सम है वो बराबर M V square by L, जो कि देख के समझ आ रहा है टी टू बराबर M G minus M V square by L. Same आ रही है, अलग अलग आ रही है, तो यहाँ पे इस same throughout the motion गलत, minimum at the highest position of the circular path ये सही है, इसका मतलब answer should be two, answer should be two. क्या आप सभी का टू आ रहा है क्या? क्या आपका आंसर टू आ रहा है क्या? बहुत बढ़िया। आनंद अवस्थी, बेटा यार यहाँ पे टाइम वेस्ट मत करो, जब पढ़ा रहा हूं तब पढ़ नहीं रहे हो और यहाँ पे ज्ञान दे रहे हो। यार मेरे स्टूडेंट तो नहीं लग रहे, मेरे स्टूडेंट इतना ज्यादा इनडिसिप्लिन नहीं होते, है ना। मेरे स्टूडेंट जो है ना वो बहुत फोकस होकर के पढ़ते हैं, फालतू की कमेंटबाजी कर रहे हैं। बहुत बढ़िया, चलिए अगले सवाल की तरफ। यस यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए, जस्ट टेक योर टाइम। ये क्वेश्चन पता है कहाँ से चोरी किया गया है? इरोडो से। हाँ भाई, इरोडो के भी क्वेश्चंस उठा उठा करके कई बार मेंस में पूछ लिए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे आपसे बहुत छोटा सा हिस्सा पूछा गया है, power delivered by the, uh, to the particle acting by the force. Time लो भाई, इसमें मैं आपको समय देता हूं दो मिनट का। Your timer is going to start, your timer is going to start. Yes, your time starts now, please quick move on, hurry up.
हाँ जी भाई, क्या हाल चाल? थ्री आंसर बताया जा रहा है। शशांक ने थ्री बताया, सौम्यदीप भौमिक ने भी थ्री बताया। थ्री पे टिक कर दें क्या? चलिए भाई सॉल्व करेंगे, ठीक है। हो सकता है कि आप लोगों ने, लेकिन सभी लोग अगर थ्री बता रहे हैं तो इसका मतलब इतना तो तय है कि आप लोगों ने एकदम सही सॉल्व किया है। देखिए क्वेश्चन में क्या है, particle is moving on a circular path of radius constant और इसका ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन दिया हुआ है। The power delivered to the particle. देखो मुद्दा ये है कि जब हम पावर की बात करेंगे तो पावर बराबर मैं लिखूंगा force vector dot velocity vector. और यहां पर ये बात समझ आ रही होगी कि यार देखो जो फोर्स लग रहा है ना, उस फोर्स के दो कंपोनेंट किए जा सकते हैं, एक सेंटर के टुवर्ड्स और एक वेलोसिटी वेक्टर के डायरेक्शन में। मतलब यहां पर मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं F C dot F T vector dot velocity vector. तुम्हें मैंने थोड़ी देर पहले एक बात बताई थी बहुत ही इंपॉर्टेंट कि सेंट्रीपिटल फोर्स के द्वारा जो पावर डिलीवर्ड है वो जीरो होती है, उसको आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, क्योंकि जब एफसी का वेलोसिटी के साथ डॉट करोगे तो एफसी और वेलोसिटी का डॉट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और एफटी और वेलोसिटी वेक्टर पैरेलल होंगे तो यहाँ पर अपन कहीं ना कहीं ये लिख सकते हैं tangential force multiplied by velocity. बोलो यहां तक समझ में आया? ये है पावर, ये क्या है, पावर। अब टेंजेंशियल फोर्स कैसे निकालोगे बेटा, ये बताओ कौन सा एक्सेलरेशन दिया हुआ है, सेंट्रीपिटल दिया हुआ है, मतलब we square बटे आर बराबर क्या होगा, K square into R into T square.
जरा ऑब्जर्व करना, यहाँ से we square की वैल्यू क्या तुम्हारी K square R square into T square आ रही है? जल्दी से बताना यहाँ पर क्या स्पीड की वैल्यू के आर इंटू टी आ रही है। और थोड़ी देर पहले जब हम Circular Motion पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था rate of change of speed आपको क्या देता है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। उस टेंजेंशियल एक्सेलरेशन को अगर मास से मल्टीप्लाई कर दूँ क्या आपको फोर्स मिल जाएगा? मेरे भाई जरा ऑब्जर्व करना कि आपको जब पावर कैलकुलेट करनी है तो आपको क्या लिखना है, tangential force multiplied by velocity vector. Tangential force होगा मास इंटू टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। यहां पर इसको अगर डिफ्रेंशिएट करें तो जरा देखिएगा ए टी बराबर dv बाई डी टी और dv बाई डी टी की वैल्यू आती है के इंटू आर। ये आ गया ए टी, तो यहां से आ गया एफ टी, एफ टी की वैल्यू क्या लिखोगे, एम इंटू ए टी, और इसको मल्टीप्लाई करोगे किससे, वी से। पॉइंट इज दिस कि यहां से, एक मिनट, यहां पे मैंने पावर के ऊपर वेक्टर लगा दिया जो कि मुझे नहीं लगाना चाहिए था, है ना भाई। पावर तो स्केलर क्वांटिटी है, पावर तो क्या है, स्केलर क्वांटिटी। हाँ, तो यहां पर हम लोग क्या लिखेंगे, पावर बराबर m into A T, A T की वैल्यू क्या होगी, K into R multiplied by velocity, और अगर आप ऑब्जर्व करें तो वेलोसिटी कितनी है, के आर इंटू टी। तो यहां से ये वैल्यू आती है m into K square R square into T, and this is the power. आपने एकदम सही जवाब दिया था, answer will be the three, answer will be the three. Done. चलिए आगे बढ़ूं क्या इसी के साथ? बहुत बढ़िया, ओके। तो इसी के साथ पावर के क्वेश्चंस आपके खत्म होते हैं भाई, ठीक है। पावर के इतने ही क्वेश्चंस थे। अगला जो हम आर्टिकल स्टार्ट करने जा रहे हैं that is the last article of this chapter. उसके बाद फिर धमाकेदार शुरुआत करेंगे Centre of Mass की। तो तैयार हैं आप सभी लोग? बोलिए। <coughs> ओके, अभी रुकिए, नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होगा, बस ये लास्ट आर्टिकल खत्म करना है, ठीक है। जल्दी बताऊंगा, फटाफट देखते जाएगा। आपने ये टर्म सुना होगा hopefully, conservative and non conservative forces. देखिए भाई, कंजर्वेटिव फोर्सेस वो फोर्सेस होते हैं जिनका वर्क दुनिया के किसी भी क्लोज पाथ में जीरो होता है। अगर इस बात को मैं लिखना चाहूं एक लाइन में तो ऐसे लिख सकता हूं कि वर्क डन बराबर close integral of force vector dot dl vector बराबर जीरो। अगर दुनिया के किसी भी क्लोज पाथ में किसी गिवन फोर्स का वर्क जीरो है तो बेटा हम उसे कंजर्वेटिव फोर्स कहते हैं। और इसका मतलब इसी बात को थोड़ा सा मॉडिफाई करके मैं ऐसे भी बोल सकता हूं कि कंजर्वेटिव फोर्सेस का वर्क पाथ से इंडिपेंडेंट होगा। आप दुनिया के किसी भी पाथ में कंजर्वेटिव फोर्स का वर्क निकालिए, हर पाथ में उसका वर्क सेम आएगा। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, सुनिएगा ध्यान से। मान लीजिए ये पॉइंट वन है, ये पॉइंट टू है, this is a first point, this is a second point. आप पॉइंट वन से टू गए, वर्क डन हुआ डब्ल्यू वन।
ठीक। अब आप यहाँ पे टू से वन आए, जब आप टू से वन आए तो वर्क डन क्या होगा, माइनस डब्ल्यू वन, क्योंकि क्लोज पाथ में वर्क क्या करना है बेटा, जीरो करना है। लेकिन एक बात बताइएगा, टू से वन आने के कितने नंबर ऑफ वेज हो सकते हैं, how many number of ways जिन तरीकों से आप टू से वन आ सकते हैं, फटाफट बताइए। दो से एक आने के कितने तरीके हो सकते हैं, इनफाइनाइट वे। मैं ऐसे आ सकता हूं, मैं यूं ऐसे घूम करके आ सकता हूं, मैं कैसे भी आ सकता हूं, बोलो आ सकता हूं क्या? How many number of ways are there, यहां पे जो नंबर ऑफ वेज है वो आपके इनफाइनाइट हो सकते हैं। तो जनाब आपको पता है कि हर पाथ में वर्क माइनस डब्ल्यू वन ही आएगा। तो इसका मतलब जो फोर्सेस जिनका वर्क दुनिया के किसी भी क्लोज पाथ में जीरो होता है उसे हम कंजर्वेटिव कहते हैं, क्योंकि उनका वर्क यहां पे यह भी देख के समझ में आ रहा है पाथ से भी इंडिपेंडेंट है। और साथ ही साथ एक और चीज बता दूं, कंजर्वेटिव पता है इनको क्यों बोला जाता है, क्योंकि इनके द्वारा किया गया वर्क लॉस नहीं होता। जब भी आप इन फोर्सेस के अगेंस्ट में वर्क करते हैं तो वो in the form of potential energy store हो जाता है, और अगर वो पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो गया तो उसे वापस लिया जा सकता है। इसलिए तो वर्ड आया कंजर्वेटिव, सॉरी हाँ भाई क्या वर्ड आया, कंजर्वेटिव। कंजर्व का मतलब समझते हैं सेव। सेव क्या हो रहा है, जो इसके अगेंस्ट में वर्क हो रहा है। मतलब अगर आप यहां पर, जैसे कि मैं आपके सामने एक एग्जांपल लूं, मैं यहां से एक ब्लॉक को उठा के ऊपर ले गया, आपको पता है एमजी नीचे लग रहा है, मैंने ग्रेविटी के अगेंस्ट में वर्क किया, तो जब मैंने ग्रेविटी के अगेंस्ट में जो वर्क किया है ना वो लॉस नहीं हुआ, वो in the form of potential energy store हो गया। तो मैं आपको बता दूं यहां पर आगे एक नई एनर्जी के बारे में पढ़ेंगे, पोटेंशियल एनर्जी, लेकिन ये पोटेंशियल एनर्जी का जो टर्म है वो सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस के साथ ही एसोसिएटेड है। एक मिनट रुकिएगा भाई।
हेलो एवरीवन, हेलो। हाँ भाई, थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं, फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे। तीन मिनट का ब्रेक है भाई, ठीक, उसके बाद फिर कंटिन्यू करेंगे। ओके भाई, ऑल इज डन। जब तक आप लोग भी पानी वानी पी लीजिए, या ऑल इज गुड। मैं आता हूँ अभी वापस, तीन मिनट के बाद आता हूँ भाई, ठीक।
हाँ भाई, ऑल इज सेट। मार्कर कहाँ गया भाई? Yes yes, all is set. ओहो, रुक ही नहीं रहा यार। अभी वॉइस आ रही है क्या मेरी?
थोड़ी देर ब्रेक लेते हैं, फिर स्टार्ट करेंगे भाई, ठीक है। आप लोग भी पानी वानी पी लीजिए, उसके बाद session स्टार्ट करते हैं। होल्ड है भाई थोड़ी देर के लिए, काफ़ी देर से ब्रेक भी नहीं मिल पाया ना आप लोगों को। ठीक, पाँच मिनट बाद स्टार्ट करें, कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक।
Hello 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 everyone, क्या हाल चाल? <clears throat> अगेन कम बैक। चलिए शुरू किया जाए। तो तैयार हैं एक बार फिर सभी लोग? नालायकों को ब्रेक मिल ही गया है, बहुत देर से ब्रेक चाहिए था, ब्रेक चाहिए था, ये लो मिल गया, अनइंटेंशनली मिल गया। चलिए मूव ऑन। हाँ, तो बात चल रही थी हमारे बीच में कंजर्वेटिव फोर्सेस की। किसकी बात चल रही थी जनाब? कंजर्वेटिव फोर्सेस की। तो मैं ये कह सकता हूं कि कंजर्वेटिव फोर्सेस का वर्क पाथ से इंडिपेंडेंट होता है और साथ ही साथ कंजर्वेटिव फोर्सेस के करस्पॉन्डिंग हम पोटेंशियल एनर्जी का टर्म डिफाइन कर सकते हैं। मेरी आवाज आ रही है सभी को? बुला लो भाई, बाकी जनता कहाँ चली गई? हाँ, इतनी जनता थी, धीरे धीरे लोग गायब कैसे हो गए? हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि भाई पोटेंशियल एनर्जी ना सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस की होती है। आपने कभी फ्रिक्शन की पोटेंशियल एनर्जी का नाम सुना है? नहीं, क्योंकि फ्रिक्शन एक नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है, उसका वर्क क्लोज, उसका वर्क क्लोज पाथ में जीरो नहीं होता। मैं आपको कुछ यहाँ पे फोर्सेस ऐसे बता रहा हूं जो कंजर्वेटिव होते हैं। जैसे दुनिया में जितने भी कांस्टेंट फोर्सेस होंगे ना, कांस्टेंट मतलब इसका डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों कांस्टेंट हो, वो कंजर्वेटिव होगा। ग्रेविटेशनल फोर्स ये भी कंजर्वेटिव है और स्प्रिंग फोर्स ये भी कंजर्वेटिव है। इसके अलावा कुछ और भी फोर्सेस हैं जो कि हम ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हैं, लाइक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है ना, वो भी कंजर्वेटिव है। इन फोर्सेस के करस्पॉन्डिंग हम पोटेंशियल एनर्जी वाला टर्म डिफाइन कर सकते हैं। मतलब मैं यहां पर यह कह सकता हूं कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन है, स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन है, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन है। हाँ भाई, आगे बढ़ते हैं। अब देखिएगा यहां पर, जैसा कि मैंने आपको बताया था पोटेंशियल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी में मैं यहां जो बताने जा रहा हूं ध्यान से सुनना, ये बहुत ही काम की चीज बता रहा हूं। पोटेंशियल एनर्जी को कैसे डिफाइन किया जाता है, जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी होता है ना, चेंज मतलब फाइनल माइनस इनिशियल, इसे बराबर पता है हम लोग क्या लिखते हैं, negative of the work done by internal conservative forces. This is important कि डिफाइन किस तरीके से किया गया है। ये सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए डिफाइन है और पहली बात ये किसी एक पार्टिकल के लिए डिफाइन नहीं है, ये सिस्टम के लिए डिफाइन है। और अगर सिस्टम के लिए डिफाइन कर रहे हो इसलिए यहाँ पे इंटरनल वर्ड यूज किया गया है। और आप ये जानते हैं कि वर्क डन अगर इंटरनल फोर्सेस का आप निकालना चाहते हैं, मतलब मैं यहाँ पर ये कह सकता हूँ यू फाइनल और यू इनिशियल का जो डिफरेंस है वो बराबर आप ऐसे भी लिख सकते हैं integral of force vector dot displacement vector.
आज के बाद जब भी आपसे चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी पूछा जाए, देखो दो तरीके के सवाल पूछे जाते हैं कि या तो आपको फोर्स दे दिया जाएगा और चेंज पूछा जाएगा। तो ये चेंज निकालना तो बहुत ही आसान है, क्योंकि आपको अगर वर्क डन कैलकुलेट करना आता है तो भाई वर्क डन कैलकुलेट करें और उसमें नेगेटिव साइन लगा दीजिए कि आपका चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगा। लेकिन याद रखिएगा यहाँ पे जो वर्क डन है वो टोटल वर्क डन नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ इंटरनल कंजर्वेटिव फोर्सेस का वर्क डन है। ठीक, हाँ सुनिएगा ध्यान से, जैसे कि मैंने बताया ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, तो मैं आपको बता दूं, जैसे आप यहां से एक ब्लॉक को एच हाइट ऊपर तक लेकर के गए, तो पहली बात तो ये जब ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की बात कर रहा हूं तो ये ब्लॉक की पोटेंशियल एनर्जी नहीं है। There is no meaning of the gravitational potential energy of the block. ये जो पोटेंशियल एनर्जी यहाँ डिफाइन की गई है ये ब्लॉक प्लस अर्थ पूरे सिस्टम की है। कहने के लिए हम कुछ भी कह देते हैं, लेकिन यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी का जो टर्म है वो इंटरनल फोर्सेस के लिए डिफाइन है। और इंटरनल फोर्सेस का मतलब क्या हुआ, जिसका एक्शन और रिएक्शन सिस्टम का ही हिस्सा है। और यहाँ पर जब भी हम बात करते हैं तो चेंज निकालते हैं, और यहाँ पे वो चेंज जो है वो किसके बराबर आएगा बेटा, एम जी एच के बराबर आएगा। किसके बराबर आएगा भाई, एम जी एच के बराबर आएगा। बोलो क्लियर है? <clears throat> हाँ आगे बढ़ता हूं। यहां पर हमेशा याद रखिएगा कि अगर तुमने इस पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी you not मानी तो एच हाइट ऊपर जाने के बाद जो आप पोटेंशियल एनर्जी मानेंगे ना, इस पॉइंट की पोटेंशियल एनर्जी आप पता है क्या लिखेंगे, U naught plus M G H. इसी तरीके से यहाँ पे एक और टर्म डिफाइन किया जाता है स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी। वहां पे स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी को भी आप ऐसे लिख सकते हैं हाफ के एक्स स्क्वायर। लेकिन याद रखिएगा हाफ के एक्स स्क्वायर हम तभी लिख पा रहे हैं जब हमने अपनी रेफरेंस पोजीशन, रेफरेंस पोजीशन होती है नेचुरल लेंथ, वहां नेचुरल लेंथ पे पोटेंशियल एनर्जी क्या मानी है, जीरो मानी। ठीक, ये दो फॉर्मूले आपके मेंस लेवल के लिए काफी काम आते रहते हैं। एक तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी और एक होता है स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी। ये पोटेंशियल एनर्जी के टर्म आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे जो टर्म हम डिफाइन करने जा रहे हैं वो है potential energy associated with a force. ठीक, यहां पर एक मिनट, हाँ देखिए दो तरीके के सवाल आते हैं कि आपको फोर्स दे देगा और डेल्टा यू पूछ लेगा। अब डेल्टा यू पूछेगा तो आपको ये तो बताएगा ही डेफिनेटली कि what is the initial of final positions. तो वहां पे आप वर्क डन कैलकुलेट करके मतलब डेल्टा यू बराबर माइनस ऑफ डब्ल्यू लिख सकते हैं, ये कोई दिक्कत नहीं है। कई बार सवाल किस तरीके के आते हैं कि पोटेंशियल एनर्जी दे करके they are asking you force. यहां पर पता है यार थोड़ी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। एनी वन ऑफ यू जो बता सकता है कि पोटेंशियल एनर्जी दी है तो वहां से फोर्स कैसे निकालते हैं?
देखना ध्यान से, मान लीजिए अगर मेरे पास potential energy as a function of position दिया हुआ है, तो मेरे को अगर फोर्स निकालना है तो फोर्स का जब एक्स कंपोनेंट निकालेंगे ना तो वो एक्स कंपोनेंट पता है क्या होगा, partial derivative of this function. इसी तरीके से आप जब वाई कंपोनेंट निकालेंगे ना तो पता है क्या होगा, partial derivative of with respect to Y. और जब आप एफ जेड निकालेंगे ना तो वो क्या होगा, partial derivative with respect to Z. मेहनत ज्यादा है क्योंकि स्केलर से आपको एक वेक्टर क्वांटिटी तक पहुंचना है। तो यहाँ पे बेटे हम ये कह सकते हैं कि अगर मैं फोर्स लिखना चाहता हूं तो फोर्स को लिखने का तरीका क्या होता है, F X I cap plus F Y J cap plus F Z K cap. तो यहां पर नेगेटिव साइन को अगर बाहर निकाल रहे हैं तो ये बनेगा पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ एक्स, ये बनेगा पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ वाई, और जनाब ये टर्म बनेगा पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ जेड। लेकिन यहां पर आई कैप, जे कैप और के कैप लगाना मत भूल जाइएगा, क्योंकि फोर्स स्केलर क्वांटिटी नहीं वेक्टर क्वांटिटी है। मुझे उम्मीद है एक पार्शियल डेरिवेटिव तो आप सभी को करना आता है ना भाई, क्या भाई पार्शियल डेरिवेटिव कर पाओगे कि नहीं? अगर मैं यहां पे तुम्हारे सामने एक फंक्शन दे दूं, ध्यान से सुनना, u बराबर two x square y into z cube, ठीक है, क्वेश्चन सुनना ध्यान से। अब मैं आपसे पूछूं कि फाइंड द फोर्स, फोर्स का एक्सप्रेशन लिखिए, कैसे लिखेंगे? आप जब इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो पहले x के रिस्पेक्ट में करेंगे। मतलब मैं यहां पर अगर एफ एक्स निकालना चाहता हूं तो देखो भाई माइनस लगा दो बाहर, और यहां पर अब करेंगे x के रिस्पेक्ट में। अब x के रिस्पेक्ट में करोगे तो मुद्दे की बात यह है कि x के अलावा यहां जितने भी टर्म्स आपको दिखाई दे रहे हैं वो सारे बाहर आ जाएंगे, क्योंकि x के अलावा जितने भी टर्म्स हैं वो सारे कांस्टेंट होंगे। तो भाई यहां पे जब हम करेंगे तो minus two y into z cube बाहर रखेंगे और एक्स स्क्वायर के डेरिवेटिव को क्या लिखेंगे, टू एक्स। लेकिन याद रखिए यहां से तुम्हें फोर्स का सिर्फ एक ही कंपोनेंट मिला है। जैसे मैंने एक कंपोनेंट निकाला उसी तरीके से आप अदर टू कंपोनेंट्स भी निकाल सकते हो। अब मुझे ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। जैसे मैं वाई कंपोनेंट निकालना चाह रहा हूं, माइनस बाहर, पार्शियल डेरिवेटिव करना है वाई के रिस्पेक्ट में। मेरे भाई एक बात बताओ, वाई के अलावा जितने भी टर्म्स है क्या सारे कांस्टेंट है क्या? बोलो हाँ या भाई ना। क्या हुआ भाई जनता? यस, क्या सारे कांस्टेंट है क्या? बहुत बढ़िया। अगर कांस्टेंट है तो इसका मतलब है y के अलावा सारे टर्म बाहर आ जाएंगे। तो यहाँ पे अंदर आपके सामने जो टर्म बचेगा वो क्या बचेगा, माइनस टू, यस माइनस टू, एक मिनट क्या हुआ भाई, <clears throat> Minus two x square into z cube, ये आ गया, और y का डेरिवेटिव यहाँ क्या होगा, वन। ये आपके पास फोर्स का y कंपोनेंट आ गया। इसी तरीके से आप फोर्स का z कंपोनेंट निकाल सकते हैं। बेटा जब z कंपोनेंट निकालोगे तो ये सब कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, तो टू एक्स स्क्वायर वाई बाहर आ गया, और z क्यूब को इंटीग्रेट करोगे तो थ्री जेड स्क्वायर आ जाएगा। तो two into three that is what six, तो माइनस के six x square y into z square. मेहनत तो करनी पड़ रही है, लेकिन आप समझ पा रहे हैं कि मेहनत करनी है, दिमाग नहीं चलाना। अबे दिमाग चलाना है क्या, बोलो जल्दी बताओ, क्या दिमाग चलाना है क्या? बिल्कुल नहीं चलाना। आपको क्या करना है, जो भी एक्सप्रेशन दिया हुआ है उसको पार्शियली तीन बार डिफरेंशिएट करना होगा। बोलो क्लियर है भाई? ओके नाइस वंडरफुल। देखिए यहाँ पर ये एक्सप्रेशन आपके सामने लिखा हुआ है, तो ये एक्सप्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आपको पोटेंशियल एनर्जी देकर के फोर्स पूछा जाता है। अब मैं यहाँ पर लास्ट आर्टिकल की जो बात करने जा रहा हूँ दैट इज इक्विलिब्रियम। आप जानते हैं कि इक्विलिब्रियम के कितने सवाल पूछे जाते हैं, बहुत ही आसान सा टॉपिक है। जब भी कोई बॉडी इक्विलिब्रियम में होती है तो उस पर नेट फोर्स जीरो होता है, बोलो सही बात है, नेट फोर्स जीरो तो वो इक्विलिब्रियम है। अब मुद्दा यह है कि वो इक्विलिब्रियम स्टेबल है, अनस्टेबल है या न्यूट्रल है, ये चेक करने वाली सिचुएशन है। तो देखो इक्विलिब्रियम तो कोई भी हो, सबसे पहले तो ये समझ में आना चाहिए कि वहां फोर्स जीरो होगा, और अगर फोर्स जीरो है तो डी बाई डी एक्स की वैल्यू जीरो होगी। अब कि सर वो स्टेबल होगा या अनस्टेबल होगा, तो मैं आपको बता दूं, इसके लिए ये ग्राफ आपने देखा है इस तरीके का। अगर एक पार्टिकल इधर है और एक पार्टिकल इधर है, तो ये वाली जो सिचुएशन है ना, ये स्टेबल इक्विलिब्रियम की सिचुएशन, और ये वाली जो सिचुएशन है ना, वो अनस्टेबल इक्विलिब्रियम की सिचुएशन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पार्टिकल को अगर मैं स्लाइटली डिस्प्लेस करके छोड़ूंगा ना, तो पार्टिकल दोबारा से अपनी गिवन पोजीशन पे आ जाएगा, क्योंकि स्टेबल इक्विलिब्रियम में पार्टिकल की पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होती है। जब मैं बात करता हूं इस वाली पोजीशन की ना, तो यहां पर पार्टिकल को जैसे ही स्लाइटली डिस्प्लेस करूंगा ना, तो पार्टिकल पे फोर्सेस उसी डायरेक्शन में लगेंगे जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेस किया है, और अगर फोर्सेस उसी डायरेक्शन में लगे तो पार्टिकल भाग जाएगा, और पार्टिकल अगर भाग गया तो ये वाली पोजीशन आपकी अनस्टेबल इक्विलिब्रियम होती है। याद रखना कि अनस्टेबल इक्विलिब्रियम वाले केस में पार्टिकल की जो पोटेंशियल एनर्जी है भाई वो मैक्सिमम होती है, और स्टेबल इक्विलिब्रियम वाले केस में भाई उसकी पोटेंशियल एनर्जी है वो मिनिमम होती है। पॉइंट क्या है चेक करने का तरीका, अगर आपका डबल डेरिवेटिव उस गिवन पॉइंट पे पॉजिटिव आ जाए तो याद रखना वो स्टेबल इक्विलिब्रियम होगा। या आपने मैथ्स में पढ़ा होगा कॉन्केविटी चेक करने का सबसे बढ़िया टूल क्या है, डबल डेरिवेटिव, डबल डिफरेंशिएशन। अगर डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव तो स्टेबल, बोलो क्लियर। अगर डबल डेरिवेटिव नेगेटिव तो अनस्टेबल, और अगर न्यूट्रल है तो डबल डेरिवेटिव जीरो आ जाएगा। बोलो क्लियर है भाई?
यहां पर ये देखना, एक लास्ट आर्टिकल बचा है, mechanical energy and its conservation principle. ये क्या है सुनना, देखना किसी भी बॉडी पे जब फोर्सेस लगते हैं तो उन फोर्सेस को ऐसे लिख सकता हूं, work done by external forces plus work done by internal forces, और ये बराबर लिखूंगा चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। क्या वर्क एनर्जी थ्योरम सभी को याद है? लेकिन इंटरनल फोर्सेस दो तरीके के हो सकते हैं ना। अब जो इंटरनल फोर्सेस लग रहे हैं भाई, वो इंटरनल फोर्सेस कंजर्वेटिव भी हो सकता है और नॉन कंजर्वेटिव भी हो सकता है। वो इंटरनल फोर्स कंजर्वेटिव भी हो सकता है और नॉन कंजर्वेटिव भी हो सकता है। बोलो इस बात से सहमत हो? तो मैं भाई यहां पर ये बोलूंगा कि यार ये इंटरनल फोर्स जो तुमने लिखा है ना, ये कंजर्वेटिव भी हो सकता है, सी फॉर सबस्क्रिप्ट, और ये इंटरनल फोर्स जो है वो नॉन कंजर्वेटिव भी हो सकता है। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि इंटरनल कंजर्वेटिव फोर्स का वर्क क्या तुमको याद है कि negative of the change in potential energy होता है। तो अगर मैं इस वैल्यू को यहां पे पुट करूं तो मैं यहां पर जो अपना एक्सप्रेशन लिखूंगा वो कैसे लिखूंगा, work done by external force, सुनना इस वाले टर्म को उधर भेज दूं, plus work done by internal non conservative forces बराबर change in kinetic energy plus change in potential energy. ये टर्म क्या है याद करो, this is a change in mechanical energy. मतलब हम यहां पर ये कह सकते हैं अगर एक्सटर्नल फोर्सेस और इंटरनल नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस का सम, अगर ये वाला एडिशनल टर्म जो आप यहां पे देख पा रहे हैं, अगर ये टर्म जीरो होगा, अगर ये टर्म जीरो होगा तो बॉडी के ऊपर, सॉरी, बॉडी की जो मैकेनिकल एनर्जी है, कौन सी एनर्जी, मैकेनिकल एनर्जी जो है वो कांस्टेंट रहेगी। डन। तो आज के बाद मैं ये कह सकता हूं कि अगर किसी बॉडी पर सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस लग रहे हैं, सुनना ध्यान से, या सिर्फ उसके ऊपर कंजर्वेटिव फोर्सेस का ही वर्क हो रहा है, तो सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी चेंज नहीं हो सकती। सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी को चेंज कौन करता है? सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी को चेंज करता है एक्सटर्नल फोर्सेस और इंटरनल नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस। अगर ये दोनों का वर्क टोटल जीरो हो जाए तो सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी चेंज नहीं होगी। ये बात याद रखिएगा, ये बहुत ही यूजफुल रिजल्ट बताया, that is based on the mechanical energy conservation principle. अगर मैं इस रिजल्ट का यूज करूं, एक मिनट क्वेश्चन बाद में करेंगे, एक पेज और ऐड करता हूं। हाँ देखिएगा मैं आपको क्या बता रहा हूं, अगर किसी गिवन बॉडी के ऊपर सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस ही वर्क करते हैं, सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस का ही वर्क हो रहा है, तो मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व होगी। बोलो हाँ या ना? बोलो भाई, पक्का मानते हो इस बात को? बहुत बढ़िया। सुनना भाई, अगर किसी सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व है और मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व है, इसका मतलब इनिशियल मैकेनिकल एनर्जी बराबर फाइनल मैकेनिकल एनर्जी।
एक बात बताना, जो मैकेनिकल एनर्जी है इसे लिखते कैसे? इसे आप इस तरीके से लिख सकते हो, change in kinetic energy plus change in potential energy. हाँ सॉरी, जब मैं बात कर रहा हूं मैकेनिकल एनर्जी की तो ये क्या होगा, kinetic energy plus potential energy. यहां पे लिखेंगे इनिशियल वाली और यहां पे लिखेंगे kinetic energy plus potential energy final वाली। डन। मतलब ये है इनिशियल और ये क्या है, फाइनल। ऐसा हम तभी कर पाएंगे जब उस बॉडी पर सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस का ही वर्क हो रहा है। बोलो डन। एक और बात बता रहा हूं बहुत ही काम की, सुनना। क्या मैं काइनेटिक एनर्जी बराबर mechanical energy minus potential energy लिख सकता हूं? बोलो बोलो हाँ या ना, जब जवाब दो। एक बात बताना, ये जो टर्म आपको लेफ्ट हैंड साइड में दिखाई दे रहा है काइनेटिक एनर्जी, जल्दी से देख करके बताओ, क्या काइनेटिक एनर्जी किसी गिवन बॉडी की नेगेटिव हो सकती है क्या कभी? सर एक्सटर्नल फोर्सेस कंजर्वेटिव नहीं होते बेटा, कंजर्वेटिव फोर्सेस वाला टर्म जो है वो सिर्फ इंटरनल के लिए ही डिफाइन है। पोटेंशियल एनर्जी का जो टर्म है वो इंटरनल के लिए डिफाइन है, वो एक्सटर्नल के लिए डिफाइन ही नहीं है, डिफाइन ही इस तरीके से किया गया। हाँ मैं क्या बता रहा था कि देखो ये काइनेटिक एनर्जी आपको पता है कि ये जो टर्म है वो हमेशा या तो पॉजिटिव होगा या जीरो हो सकता है। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि मैकेनिकल एनर्जी माइनस पोटेंशियल एनर्जी, ये वाला टर्म ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो हो सकता है। इसका मतलब क्या हुआ कि मैकेनिकल एनर्जी या तो पोटेंशियल एनर्जी से ज्यादा होगी या फिर बराबर होगी। पार्टिकल सिर्फ और सिर्फ उसी रीजन में ट्रैप हो सकता है या पार्टिकल सिर्फ और सिर्फ उसी रीजन में पाया जा सकता है जिसमें मैकेनिकल एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी से ज्यादा या फिर बराबर हो। ये सारी चर्चाएं जो मैं कर रहा हूं वो सिर्फ और सिर्फ तब कर रहा हूं जब उस गिवन बॉडी के ऊपर सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस का ही वर्क हो रहा है। अगर उस गिवन बॉडी के ऊपर कंजर्वेटिव फोर्स वर्क नहीं कर रहे तो, तो फिर इसकी बात ही नहीं करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि भैया फिर तो मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व ही नहीं होगी। इस बात को याद रखना, ये रिजल्ट आगे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में आपकी हेल्प करेगा। तो एट द एंड मैं फाइनली कंक्लूड कर देता हूं जल्दी से फटाफट कि पोटेंशियल एनर्जी में हमारे लिए क्या-क्या चीजें काम की है। पोटेंशियल एनर्जी किसके लिए डिफाइन है, कंजर्वेटिव या नॉन कंजर्वेटिव? कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए। कैसे डिफाइन किया? चेंज डिफाइन है, एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन नहीं है। चेंज क्या है? चेंज बराबर negative of the work done by internal conservative forces. बोलो क्लियर है? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या लिखते हैं? एमजीएच, अगर हमने सरफेस पे जीरो माना है तो। Spring potential energy half K X square, अगर हमने नेचुरल लेंथ पे जीरो माना है तो। मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन कब लगेगा? जब एक्सटर्नल और इंटरनल फोर्सेस का, इंटरनल वो भी कौन से वाले, नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस का वर्क क्या हो, जीरो हो। डन।
बिल्कुल सर, जब भी पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी। हाँ बेटा बिल्कुल मैक्सिमम होगी। क्या सवाल करने के लिए सभी लोग तैयार हैं एकदम? चलिए इसी के साथ आगे की तरफ बढ़ेंगे। पहला सवाल आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे आ चुका है, ट्राई टू सॉल्व इट। पहला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर, चलिए सॉल्व करिए इसको। हाँ भाई बताओ भाई क्या आ रहा है आंसर, बताओ भाई आंसर क्या आ रहा है। क्वेश्चन देख लिया? ऐसे क्वेश्चन कई बार आपने, इससे पहले कितने लोग हैं जिन्होंने ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व किया? हाउ मैनी ऑफ यू जो ऐसे क्वेश्चंस को पहले भी सॉल्व कर चुके हैं? हाँ भाई सोमनाथ मुखर्जी बताइए, क्या आपने ऐसा क्वेश्चन कभी सॉल्व किया है? क्वेश्चन को देखिएगा आपसे क्या पूछा गया। पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन दे दिया, then they are asking you कि भैया आपको यहाँ पर निकालना है इक्विलिब्रियम सेपरेशन। जब पार्टिकल इक्विलिब्रियम में होंगे तो उनके बीच का सेपरेशन क्या होगा और पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है। मेरे भाई एक बात बताना, इक्विलिब्रियम का मतलब कैन आई से दैट कि फोर्स जीरो होगा, और फोर्स जीरो होने का मतलब कैन आई से दैट कि D U by D R जो है वो जीरो होगा। मतलब ये जो फंक्शन मुझे दिया हुआ है, अगर मैं इसका डेरिवेटिव निकाल करके जीरो कर दूं क्या मेरा काम बन जाएगा? जल्दी से फटाफट देखना, यहाँ पे u बराबर मैं क्या लिख सकता हूँ, a इंटू आर की power minus six plus b into R की पावर माइनस ट्वेल्व। बोलो लिख सकता हूं कि नहीं? बोलो भाई। ओ भाई स्टूडियो में तो चूहा घूम रहा है बे, देखो भाई ये चूहे कहाँ से आ गए, वाह ये भी रात को ही आते हैं लग रहा है। हाँ यहां तक समझ आया? एक बात बताइएगा, यहां पर अगर मैं इसका डेरिवेटिव करूं, मतलब d u by d r, derivative जब करूंगा तो देखना ए कांस्टेंट यहां पे माइनस सिक्स इंटू आर की पावर माइनस सेवन प्लस यहां पर आप क्या लिखेंगे बी माइनस ट्वेल्व नीचे, और यहां पर क्या आएगा आर की पावर माइनस थर्टीन। बोलो यहां तक समझ आया? हाँ मैं यहाँ पे आपको एक बात बता दूं, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मिसिंग है। यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी लिखी हुई है ना, इसमें यहाँ एक नेगेटिव साइन भी आएगा। कुछ हो सकता है आप लोगों का शायद आंसर मैच नहीं कर रहा हो। हाँ भाई बोलिए, यहाँ पर जरा देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे एक माइनस भी आएगा, यहाँ पर आना चाहिए तभी आपका आंसर आ पाएगा। ये प्रिंटिंग एरर है, मुझे एकदम से याद आ गया। तो ये वाला टर्म पॉजिटिव हो जाएगा। बेटा इसको जीरो कर दें। ये क्लिक क्यों किया? क्योंकि ये टर्म जीरो होना चाहिए था। अगर वो वैल्यू नेगेटिव नहीं होती तो ये टर्म जीरो हो ही नहीं पाता।
अब ऑब्जर्व करना, तुम्हारे सामने टर्म क्या बना बेटे, सिक्स ए, बोलो हाँ या ना? अरे पीछे वाली जनता सोना नहीं है, आखिरी दम तक मैदान में टिके रहेंगे। सिक्स ए अपॉन आर की पावर सेवन बराबर ट्वेल्व बी अपॉन आर की पावर थर्टीन, सात पावर कट गई मेरे भाइयों, यहां से आर की पावर सिक्स बराबर, यहां से ये टर्म कैंसिल हुआ टू, तो ये आया टू बी बाय ए। तो यहां से देखने पे पता चला कि आर की वैल्यू आती है टू बी बाय ए की power one by six, two B by A. अभी या तो आंसर थ्री होगा या फिर आंसर फोर होगा, या तो आंसर थ्री होगा या फिर आंसर फोर होगा। बोलो क्लियर है भाई? बताओ। यहाँ पे आप आर निकाल चुके हो, मुझे लगता है अब ये सवाल आपके लिए बहुत ही आसान हो गया। इस आर की वैल्यू को जस्ट आपको पोटेंशियल एनर्जी वाले टर्म में पुट करना है। जैसे आप पोटेंशियल एनर्जी वाले टर्म में पुट करेंगे क्या आपको आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पे ऑब्जर्व करिएगा, जब मैं यहाँ पे यू की वैल्यू की बात करूं तो यू क्या लिखूंगा, माइनस ए अपॉन आर की पावर सिक्स। आर की पावर सिक्स जो है वो क्या है, टू बी अपॉन ए, ठीक है, प्लस बी अपॉन आर की पावर ट्वेल्व। अब आर की पावर ट्वेल्व का मतलब क्या है, इसका स्क्वायर कर दें, और बताना जब इसका स्क्वायर करोगे तो ये क्या बनेगा, four B square into A square. यहां पर ये वाला टर्म कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये टर्म बनता है बेटे minus A square by two B plus A square by four B. मेरे हिसाब से answer minus A square by four B. बताइए कौन सा आंसर आ रहा है, थ्री या फोर? बहुत बढ़िया यशराज, सौम्यदीप, आंसर आपका थ्री आ रहा है, एकदम सही है। बताइए पोटेंशियल एनर्जी के जब भी क्वेश्चन आते हैं इक्विलिब्रियम वाले, क्या बहुत टफ है क्या? कभी भी सवाल में अगर बोला जाए कि बॉडी इक्विलिब्रियम में है तो इसका मतलब फोर्स जीरो है, और अगर फोर्स जीरो करना है तो D U by D R को जीरो कर देना है। बोलो डन, बहुत बढ़िया सीतू कुमार, बहुत शानदार। आगे बढ़ते हैं, आइए भाई अगला सवाल। ये सवाल आप पढ़िए भाई, ध्यान से पढ़िएगा इस सवाल को, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन लगातार आपसे पूछे गए हैं, प्लीज रीड दिस क्वेश्चन। मैं साइड में हो जाता हूं जिससे आप क्वेश्चन को रीड कर पाए। Yes please read this question. Sir clear नहीं आ रहा क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन आपको क्लियरली नहीं दिख रहा है क्या?
मैं आपको बता देता हूं क्या है, मोटा मोटा बता देता हूं क्वेश्चन क्या है। देखिए क्वेश्चन में आपको क्लियरली बोला गया है कि आपको पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन दिया हुआ है in which a particle is in one dimensional motion while a conservative force act on it. ये जो स्टेटमेंट है ना कि कंजर्वेटिव फोर्स ही एक्ट हो रहा है, इसका मतलब ये चिल्ला चिल्ला करके कह रहा है कि सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व है। क्वेश्चन में यहाँ पे क्लियरली मेंशन है कि मैकेनिकल एनर्जी आठ जूल है and you have to find the incorrect statement. तो भाई पहली बात तो आपको ये समझ में आ जानी चाहिए कि अगर ये पोटेंशियल एनर्जी का कर्व दिया हुआ है ना, तो यहाँ पे आठ जूल पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर दो। It is like a mechanical barrier. Particle इस बैरियर को कभी भी क्रॉस नहीं कर पाएगा, क्योंकि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि पार्टिकल सिर्फ उसी जोन में प्रेजेंट हो सकता है जिस जोन में पार्टिकल की मैकेनिकल एनर्जी उसकी पोटेंशियल एनर्जी से ज्यादा या फिर बराबर हो। बोलो याद आ रहा है? बोलो याद आ रहा है? आ जाओ बेटा, स्टेटमेंट पढ़ना। At x greater than x four kinetic energy is constant throughout the region. बेटा ये तो क्लियर, क्लियर मतलब सही है। यहाँ पे देखना एक्स फोर को जब क्रॉस कर रहे हैं, क्या यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट है? अब पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट हो गई तो काइनेटिक एनर्जी भी तो कांस्टेंट हो जाएगी ना यार। तो पहला स्टेटमेंट सही है। At x less than x one kinetic energy is smallest and the particle is moving at a slowest speed. Point is this, एक मिनट, कि पार्टिकल कभी भी x1 वाले रीजन को क्रॉस करके इधर जा ही नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि x बराबर x1 पे जरा ऑब्जर्व करिए कि जब पार्टिकल पहुंचेगा तो वहां पे मैकेनिकल किसके बराबर है? पोटेंशियल के बराबर। अगर मैकेनिकल और पोटेंशियल बराबर हो गए तो इस गिवन पोजीशन पे बेटा काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी? जीरो। तो मैं यहां पर यह कह सकता हूं ये पार्टिकल की एक्सट्रीम पोजीशन है। पार्टिकल कभी भी x1 को क्रॉस करके लेफ्ट साइड में जा ही नहीं सकता। क्या ये बात समझ आ रही है भाई? सौम्यदीप, बहुत बढ़िया, इसका आंसर टू आ रहा है। तो इस, और ये कह रहा है at x less than x one kinetic energy is smallest and the particle is moving at a slowest speed. भैया पार्टिकल कभी उस तरफ गया ही नहीं है, और जब नहीं गया तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन क्या हो गया? गलत। मुझे लगता है आगे मुझे बढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको देख के समझ आ गया है कि हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। जेईई मेंस का सवाल है, सिंगल करेक्ट क्वेश्चन होगा, तो इसका मतलब है कि सेकंड ऑप्शन जो है वही आपका आंसर हो जाएगा। और आगे पढ़ लेते हैं ऑप्शन। अच्छा एक बात बताइएगा, यहाँ पे x2 पर क्या आपकी पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है? इस ग्राफ के हिसाब से क्या पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है? पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होने का मतलब यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी, बिल्कुल सही बात। और यहाँ पे x बराबर x3 पर एक बात बताना, x3 पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी है? चार जूल। टोटल मैकेनिकल एनर्जी कितनी है? आठ जूल। मेरे भाइयों मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन से मैं कह सकता हूं पोटेंशियल एनर्जी चार प्लस काइनेटिक एनर्जी। यहां से देखने पे आपको क्लियरली समझ में आ रहा है क्या काइनेटिक एनर्जी आपकी चार जूल आ चुकी है, क्या काइनेटिक एनर्जी जनाब आपकी चार जूल आ चुकी है।
बोलिए डन। हाँ भाई, Situ Kumar, Shivkant Mishra, Aditya Varnwal, all is good, everything is fine. मुझे लगता है इसी के साथ हम आगे बढ़ सकते हैं। बस। हम्म, एक मिनट, क्या हुआ भाई, यहाँ पे सिर्फ मेरा ही लिखा हुआ दिखता है। ठीक है, मुझे लगता है कि आ, हाँ, मतलब सारे लगभग क्वेश्चंस ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुके हैं। तो इसी के साथ WPE आपका कंप्लीट हुआ and now we are going to move to the next chapter and this is the centre of mass and collision. चलिए स्टार्ट किया जाए फिर। हाँ भाई बोलिए, स्टार्ट करें फिर। इस पीडीएफ को करते हैं बंद और अगले चैप्टर, पानी वानी पी लीजिए। सर आपको स्टूडियो में अकेले डर नहीं लगता? ओहो डर, डर के आगे जीत है, माउंटेन ड्यू। हाँ कैसा रहा भाई WPE में? कुछ नया सीखने को मिला आप लोगों को? कुछ पुराने कॉन्सेप्ट रिवाइज हुए, कुछ एडिशनल नई चीजें सीखी? कैसा रहा अभी तक का session भाई? थोड़ा सा अपना फीडबैक दीजिए भाई। तुम्हारा रिव्यू जो है, तुम्हारा फीडबैक है, वो मुझे मोटिवेट करेगा भाई आगे इस session को कंटिन्यू रखने में भाई। अभी यहाँ पे वेट करिएगा दो मिनट, ये फाइल सेव हो जाए फिर उसके बाद हम नई, नई फाइल ओपन करते हैं। भाई बोर्ड ही हैंग करने लग गया, ऐसा लग रहा है, ऐसा लग रहा है बोर्ड ने गिव अप कर दिया, रिस्पॉन्ड ही नहीं कर रहा है। Yes yes, wait for few minutes, जब तक मैं नई फाइल को अपलोड कर देता हूँ भाई। जबरदस्त, शानदार, अच्छा रहा, बहुत सही, मजा आ गया sir. Late night study without feeling of sleep, कैसा करें? हम्म, क्या हुआ भाई, ये तो बोर्ड ही भाई गिव अप करने लग गया, ओपन ही नहीं हो रही फाइल।
भाई यहाँ तो सिस्टम ही हैंग हो गया भाई। <clears throat> सर ये पीडीएफ भेज दीजिएगा। हाँ भाई पीडीएफ कल आपको मिल जाएगी मॉर्निंग में, ठीक है। रुको भाई रुको भाई, टेक्निकल एरर आ गया भाई, सिस्टम ही हैंग हो गया भाई। दोबारा ट्राई कर लेते हैं। सर चूहे ने अंदर से खराब कर दिया, हो सकता है भाई, बहुत बड़ा चूहा था यार। अब समझ में आ रहा है यहाँ पे रात में स्टूडियो में कौन कौन आता है। ये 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 ओपनिंग। यार कोई है भी नहीं स्टूडियो में। तुम यार डरा रहे हो भूत भूत बोल के मुझे, कहीं तुम्हें डर नहीं लग जाए यार। यस यस फाइनली ओपन। तो अगला चैप्टर हमारा है Centre of Mass. चलिए, आपकी दुआएँ कबूल नहीं हुई भाई, फाइनली ओपन हो गया। क्या बात है भाई, 108 current viewers, chat rate. Yes yes, जल्दी से फटाफट चैट में वन टाइप करिए भाई। हाउस द जोश, जोश बराबर दिखता रहना चाहिए, आग लगाते रहो भाई। वेट कर रहा हूँ भाई, वेट कर रहा हूँ, फाइल इंपोर्ट हो रही है, थोड़ा सा सिस्टम हैंग कर दिया भाई ने, ठीक है। लगता है जो चूहा आया था वो वायर को काट गया भाई, कोई दिक्कत नहीं है। फाइल इतना टाइम क्यों ले रही है भाई इंपोर्ट होने में, इतनी देर में तो हम पूरा सिलेबस कर देते हैं कंप्लीट।
अबे ये क्या हो गया, शटडाउन? अबे गजब बेइज्जती है यार, ऐसे कौन करता है भाई? अबे हम तो मजाक कर रहे थे, ये क्या हो गया? ये दोबारा ओपन हो रहा है। चलो भाई एक बार फिर ट्राई करता हूँ, जब तक तुम कॉन्सेप्ट रिवाइज कर लो यार। ये फिर से वही ओपन हो गई। हाँ भाई क्या हाल चाल? सर मैं एक तांत्रिक बाबा को जानता हूँ। तू ही सबसे बड़ा तांत्रिक है बे, तुझसे बड़ा तांत्रिक कौन है? सर आज तो पाँच घंटे में सिस्टम हैंग हो गया। वही मैं सोच रहा हूँ यार, आज तो कोई है भी नहीं यार स्टूडियो में जो मेरी हेल्प भी कर पाए। सर एक शायरी हो जाए, शायरी तुम सुना दो भाई, शायरी तुम सुना दो भाई। अबे कल कब होगी भाई फाइल इंपोर्ट? मॉर्निंग हो जाएगी क्या?
भाई अर्चित क्या हुआ, इतना चुभने लगा हूं सबको। ये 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 finally finally come back come back, स्वागत नहीं करेंगे। यस यस, अपना पीपीटी स्टार्ट हो चुका है, ग्रेट। आ गया भाई, आ गया आ गया, आ जाइए वापस आ जाइए। चलिए बीच बीच में आपकी मदद करने के लिए भी कुछ अनवांटेड चीजें ऐसी हो जाती हैं जिससे ना चाहते हुए भी आपको बीच में ब्रेक मिल जाता है। कुछ लोग तो बहुत खुश रहे थे, कुछ लोग तो ये सोच रहे थे भगवान ये चूहा आकर के इसको वायर को क्यों नहीं काट गया। चलो भाई <clears throat> कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा है कि बीच में ना चाहते हुए भी भाई लोगों को बराबर ब्रेक मिल रहा है। सर क्या आप मुझे इग्नोर मार रहे हैं? अरे भैया किसी को इग्नोर नहीं कर रहे। हाँ भाई, तो चलिए स्टार्ट करेंगे Centre of Mass. बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, बहुत ही हाई वेटेज का टॉपिक, नॉन स्टॉप। फिर से अपनी सीट की पेटी को बांध लीजिएगा। बीच में थोड़ा सा तूफान आने की वजह से हमें अपनी रफ्तार को थोड़ा सा धीमा करना पड़ा था, लेकिन अब तूफान और वो बादल की घटाएं वापस से जा चुकी हैं, तो दोबारा से लौट करके आते हैं, अपना एक और धमाकेदार session को फिर से आगे की तरफ बढ़ाते हैं। और अब हम चर्चा करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर की, this is centre of mass and collision. क्या सभी लोग तैयार हैं? सीट की पेटी बांध के बैठ जाइए। मुझे उम्मीद है बीच में टेक्निकल ग्लिच की वजह से जो आपको ब्रेक मिला उसमें आप एक बार फिर से रिफ्रेश हो चुके हैं और मैदान में आखिरी दम तक टिके रहने का जज्बा अभी भी आपके अंदर बरकरार है। बोलिए बोलिए भाई, all of you are ready? चलिए यस, देखिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि Centre of Mass क्या होता है। मुझे उम्मीद है कि सभी को पता होगा। Centre of Mass का मतलब ये नहीं होता कि वो बॉडी का सेंटर ही हो। Centre of Mass का मतलब क्या होता है सुने। जैसे कि फॉर एग्जांपल मेरे पास मान लीजिए रॉड है, मैंने इस रॉड को फेंका। जब मैंने इस रॉड को फेंका तो इसके अलग अलग पॉइंट बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सा मोशन परफॉर्म कर रहे होंगे, लेकिन अगर जितना रॉड का मास था उतने ही मास का अगर मैं यहां पर एक पॉइंट पार्टिकल ले लूं और उस पर मैं अगर फोर्स एफ लगाऊं तो सेम एक्सटर्नल फोर्स लगाने पर इसका मोशन जैसा होगा वैसा ही मोशन उस रॉड पे जिस पॉइंट का होगा उस पॉइंट को बोला जाता है centre of mass. Centre of mass जरूरी नहीं है बॉडी के ऊपर हो, Centre of Mass बॉडी के बाहर भी हो सकता है। ठीक है, मैंने क्या बोला दोबारा रिपीट कर देता हूं। जब मैं किसी भी एक एक्सटेंडेड बॉडी को फेंकता हूं तो उस एक्सटेंडेड बॉडी के ऊपर या कोई भी एक ऐसा इमेजिनरी पॉइंट हो सकता है जिस इमेजिनरी पॉइंट का मोशन बिल्कुल वैसा ही हो जैसा कि सेम मास के किसी एक पॉइंट पार्टिकल का मोशन होता है। मतलब हम यहां पर यह कह सकते हैं, जब हम लिखते हैं नेट एक्सटर्नल फोर्स divided by the total mass. तो यहाँ पर ये जो ए जिस पॉइंट का निकल करके आता है ना, उसी पॉइंट को आप Centre of Mass कह सकते हैं। External force divided by mass, यहाँ से ये जो एक्सेलरेशन जिस पॉइंट का निकल के आएगा वो आपका Centre of Mass कहलाएगा। बोलो क्लियर है सभी को? हाँ जी, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ूँगा इसी के साथ। अब बात आती है calculation of centre of mass. जब भी हमें Centre of Mass calculate करना होता है तो हमारे पास दो तरीके के सिस्टम होते हैं, एक डिस्क्रीट होता है और एक कॉन्टिन्यूअस होता है। तो देखो जब भी Centre of Mass निकालना है, जैसे मेरे पास यहाँ पे ये सिस्टम है भाई, मान लीजिए यहाँ पर ये पार्टिकल, यहाँ ये पार्टिकल, यहाँ ये पार्टिकल, इस गिवन पार्टिकल का ये पोजीशन वेक्टर है आर वन, इस गिवन पार्टिकल का ये पोजीशन वेक्टर है आर टू, इस गिवन पार्टिकल का ये पोजीशन वेक्टर है आर थ्री, ये एम वन, ये एम टू, ये एम थ्री। तो अगर मैं कह रहा हूं कि Centre of Mass निकालिए तो इसका मतलब है we have to find the position. क्या फाइंड करनी है? पोजीशन। पोजीशन किसके रिस्पेक्ट में फाइंड होगी? ओरिजिन के रिस्पेक्ट में। एक इमेजिनरी पॉइंट है जिसकी पोजीशन, पोजीशन का मतलब we have to find the coordinates. जैसे मैंने यहाँ पे माना कि मेरे पास एक डिस्क्रीट पार्टिकल सिस्टम है। बेटा डिस्क्रीट पार्टिकल सिस्टम का मतलब ये हुआ कि मैं यहाँ पर ये कह सकता हूं कि मेरे सिस्टम के अंदर टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल जो है वो एक दो नहीं है, वो टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल कितने हैं? तीन है। तो यहाँ पर जब मैं पोजीशन वेक्टर लिखूँगा Centre of Mass का, तो मैं लिख सकता हूं M one into R one vector plus M two into R two vector plus M three into R three vector divided by the total mass. क्या ये फॉर्मूला सभी को याद है? क्या ये फॉर्मूला सभी को याद है? बहुत बढ़िया। आपको एक और बात बता दूँ कि ये फॉर्मूला तब लगाएँगे जब ये सिस्टम आपका कॉन्टिन्यूअस होगा या डिस्क्रीट होगा। जब आपका ये सिस्टम कॉन्टिन्यूअस होगा या डिस्क्रीट होगा भाई? नहीं नहीं, आप गलत सोच रहे हैं। अगर आप ये सोचते हैं कि Centre of Mass वो पॉइंट होता है जहाँ पूरा मास कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं, एकदम गलत। ये फर्जी डेफिनेशन है, प्लीज इस तरह की फर्जी डेफिनेशंस का आप बिल्कुल भी यूज ना करिएगा। तो मैं यहाँ पे बोला this is a position vector of centre of mass. हाँ, अगर मान लीजिए सिस्टम कॉन्टिन्यूअस होता, ये तो डिस्क्रीट के लिए, अगर ये सिस्टम कैसा होता, कॉन्टिन्यूअस होता, तो कॉन्टिन्यूअस सिस्टम के लिए पोजीशन जब हम निकाल रहे होते तो मैं यहाँ पर एक मिनट कॉन्टिन्यूअस को बाद में बताऊँगा। यहाँ पर अगर आपको एक्सीएम निकालना होता तो पता है कैसे लिखते, M one X one plus M two X two plus M three X three divided by the total mass M one plus M two plus M three. This is a way. जैसे एक्सीएम लिखा उसी तरीके से आप यहाँ पे वाईसीएम भी लिख सकते हैं, उसी तरीके से आप जेडसीएम भी लिख सकते हैं। हाँ, कुछ ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं जहाँ पे अगर आपने पूरा मास Centre of Mass पे कॉन्सेंट्रेट कर दिया तो भी आपको सही आंसर मिल जाता है। जैसे कि मैं अगर आपसे बात करूँ तो ऐसी क्वांटिटी में पता है कौन-कौन सी क्वांटिटी आती है। अगर आप ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी निकाल रहे हैं, आप अगर बॉडी का टोटल मोमेंटम निकाल रहे हैं, मोमेंटम, मतलब मैं ये कह सकता हूं ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज जिनकी पावर में सिर्फ वन है, जैसे मोमेंटम m इंटू we, मतलब मास और वेलोसिटी, क्या दोनों की पावर वन है? तो अगर आप किसी भी सिस्टम का मोमेंटम निकाल रहे हैं तो you can assume that whole mass is concentrated at centre of mass. ऐसे ही आप बात करो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की, क्या होती है? एम जी एच, बोलो होती है। तो जब मैं लिखता हूं एम जी एच तो वहां पे एम जी और एच तीनों की पावर वन है, तो आप वहां भी ये एज्यूम कर सकते हैं कि पूरा मास कहाँ कॉन्सेंट्रेटेड है, Centre of mass पर। इसी तरीके से आप आगे जाकर के पढ़ेंगे टॉर्क ऑफ ग्रेविटी रोटेशन में, ग्रेविटी का टॉर्क निकालते समय भी हम वहां पे एम जी को डायरेक्ट कहां लगा सकते हैं, Centre of mass पर। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जीवन में आप हमेशा कर सकते हैं। जब आप काइनेटिक एनर्जी लिखने जाएंगे तो आप ऐसा नहीं कर सकते। जब आप किसी भी सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी लिखें तो हमेशा याद रखिएगा, अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी ये लिख दूंगा half total mass multiplied by velocity of centre of mass का स्क्वायर, तो बेटा ये एकदम गलत है। क्योंकि यहाँ खुद देखिए जो फिजिकल क्वांटिटीज यहाँ यूज हो रही हैं, this is mass and this is velocity, this is mass and this is velocity. Mass की पावर वन है लेकिन वेलोसिटी की पावर टू है। तो यहाँ पे देख करके आपको बहुत ही क्लियरली समझ में आ रहा है कि this is not a linear relation. तो आप टू कैलकुलेट काइनेटिक एनर्जी ऐसा नहीं कर सकते। बोलो सहमत हो सभी लोग? बोलो हाँ या ना में जवाब दो। Momentum, gravitational potential energy, torque of gravity, in cases में आप ऐसा एज्यूम कर सकते हैं। आज के बाद जब भी पोजीशन निकालनी होगी आपको ये फॉर्मूले यूज करने होंगे अगर आपके पास सिस्टम डिस्क्रीट है। और मान लीजिए आपका सिस्टम डिस्क्रीट नहीं है, एक मिनट एक पेज और ऐड करता हूं यहां पर। अगर आपका सिस्टम डिस्क्रीट नहीं है, कॉन्टिन्यूअस है, कैसा है? कॉन्टिन्यूअस, मतलब जो मास है वो किसी एक पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेटेड ना होकर के, जैसे कि यहाँ पे सिचुएशन देखिएगा, सिचुएशन क्या है, मान लीजिए ये बॉडी है, अब आपसे पूछा जाए इसका Centre of mass कहाँ होगा, तो यहाँ पे हमें एलिमेंट लेना होता है। और मान लीजिए हमने यहाँ पे एक एलिमेंट लिया, मान लीजिए मास है डीएम, अगर मुझे इसका एक्स कोऑर्डिनेट निकालना है तो x coordinate of centre of mass निकालने का तरीका होगा integral of x dm divided by the integral of dm. इसी तरीके से अगर मुझे वाई सी एम कैलकुलेट करना है तो मैं लिखूंगा integral of y dm divided by integral of dm. बोलो क्लियर है? याद रखना ये जो एलिमेंट आपने लिया है ये उसका मास है, ये मास किसका है? एलिमेंट का, एलिमेंटल मास। और ये जो x लिखा हुआ है x, ये x क्या होगा? ये जो एलिमेंट लिया है उसका Centre of mass जहां पर है उसका कोऑर्डिनेट होगा। तो जब भी आपके पास कॉन्टिन्यूअस बॉडीज होंगी तो उस केस में आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? इंटीग्रेट करना पड़ेगा। और जब भी आपके पास डिस्क्रीट होंगी तो आप डायरेक्टली एडिशन वाला मेथड यूज कर सकते हैं, क्योंकि आपको ये बात तो देख के समझ आ ही रही है ना यार कि अगर नंबर ऑफ टर्म्स फाइनाइट है तो एक सिंपल एडिशन होगा, लेकिन अगर आपके पास नंबर ऑफ टर्म्स इनफाइनाइट हैं तो यही वाला टर्म आपका इंटीग्रेशन फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा।
और कुछ चीजें बता देता हूं, इंपॉर्टेंट बात, centre of mass divides the distance between the two particle in the inverse ratio of their masses. ये लाइन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि मैं अगर ये कहूं कि एक एम वन मास और एक एम टू मास, इनके बीच का ये डिस्टेंस डी है, ठीक है। तो ये बात तो तय है कि इन दोनों का जो Centre of mass होगा वो कहीं बीच में आएगा। और अगर मैंने ये कहा कि यार ये डिस्टेंस आर वन है और ये वाला डिस्टेंस कितना है आर टू, तो एक बात हमेशा याद रखिएगा कि अगर Centre of mass यहां पर है ना, तो बेटा M one into R one बराबर पता है किसके होगा, M two into R two के होगा। मतलब मैं यहां पर ये कह सकता हूं एम वन और एम टू का ये जो रेशियो है, ये रेशियो आपका R two upon R one के बराबर आएगा। मतलब जो डिस्टेंस है ना Centre of mass से, वो इनवर्स रेशियो में डिवाइड होता है। ये बात आगे जाकर के आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये समझ में आना शुरू हो जाएगी। इससे आप ये कह सकते हो कि Centre of mass किसके पास होगा, हैवी बॉडी के पास या लाइटर बॉडी के पास? हाँ भाई जल्दी बताओ, Centre of mass किसके पास होगा, हैवी बॉडी के पास या लाइटर बॉडी के पास? It will always be near to the heavy body, it will always be near to the heavy body, क्योंकि मास के इनवर्स रेशियो में बढ़ रहा है। एक और काम की बात कि अगर कोई भी बॉडी यूनिफॉर्म है और सिमेट्रिकल है, यूनिफॉर्म और सिमेट्रिकल बॉडी है, तो उस बॉडी का याद रखना कि जो Centre of mass होता है वो उसके ज्योमेट्रिकल सेंटर पे होता है। जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल बात करूं एक रिंग, बात करूं एक डिस्क की, बात करूं एक स्क्वायर प्लेट की, तो इनके Centre of mass कहां पर होंगे, इनके Centre of mass इनके ज्योमेट्रिकल सेंटर पे ही होंगे। हाँ, for the calculation of center of mass we can assume that whole mass of a body is concentrated at its center of mass. इसका मतलब क्या है? ये तीसरी वाली लाइन कौन बताएगा? एनी वन ऑफ यू जो आप में से ये बता सकता है कि इस तीसरी वाली लाइन का क्या मतलब है? बताओ भाई, ये तीसरी वाली लाइन का मतलब क्या है? तीसरी वाली लाइन का मतलब ये है, जैसे कि मैं ये कहूं तुम्हारे पास कॉम्बिनेशंस ऑफ मल्टीपल बॉडीज है। मान लो तुम्हारे पास एक बॉडी ये है, एक बॉडी ये है और एक बॉडी ये है। इस बॉडी का मास है मान लो एम थ्री, इस बॉडी का मास है मान लो एम टू और इस बॉडी का मास है मान लो एम वन। और तुम्हारे सिस्टम के अंदर ये तीन कॉन्टिन्यूअस बॉडीज हैं और तुमसे ये पूछा जाए कि बताओ इस पूरे सिस्टम का Centre of mass कहां पे होगा, तो कैसे करोगे? क्या करना है सुनना। इंडिविजुअल अगर हर बॉडी का Centre of mass पता है ना, तो आप क्या करो, इसे मेल्ट करके इसके Centre of mass पे रख दो और इसका पोजीशन वेक्टर निकाल लो। ठीक है भाई, इसी तरीके से इसे मेल्ट करके इसके Centre of mass पे रख दो, उसका पोजीशन वेक्टर निकाल लो। ठीक है भाई, उसी तरीके से इसे मेल्ट करके इसके Centre of Mass पे रख दो, उसका पोजीशन वेक्टर निकालो, ठीक है भाई। अब जब तुमने हर बॉडी को मेल्ट करके उसके Centre of Mass पर रख दिया तो ये कॉन्टिन्यूअस बॉडी का कॉन्फ़िगरेशन जो है, क्या ये तुम्हें एक डिस्क्रीट पार्टिकल सिस्टम जैसा दिखाई देगा? अब आपके सामने ये सवाल ऐसा हो चुका है जैसे कि it is a combination of three different particles, क्योंकि अगर आप Centre of Mass निकालना चाह रहे हैं तो हर इंडिविजुअल बॉडी का अगर आपको Centre of Mass पता है तो आपने उसे मेल्ट करके उसके Centre of Mass पर रख दिया। तो अब आप यहाँ पे डायरेक्टली जब आप Centre of Mass की पोजीशन निकालने जाएँगे तो यहाँ पे जनाब आप ऐसे लिख सकते हैं M one R one vector plus M two R two vector plus M three R three vector divided by the total mass that is m1 plus m2 plus m3। बोलो क्लियर है? क्या ये सारी बातें आपको बेहतर तरीके से समझ में आ चुकी हैं? अब देखना हम यहाँ पर कैसे इनका यूज करेंगे, देखिएगा ध्यान से। हाँ भाई, यूज कैसे करेंगे, जैसे कि मैं आपके सामने यहाँ पर एक क्वेश्चन देता हूँ। क्वेश्चन क्या है सुनिएगा। मैंने कहा कि यार एक रॉड ये है और एक रॉड ये है, ये दोनों रॉड आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है। ये वाली रॉड एक्स एक्सिस के अलोंग रखी हुई है और ये वाली रॉड जो है वो वाई के अलोंग रखी हुई है, लेकिन इस रॉड का मास है टू एम और इस रॉड का मास है एम। लेकिन ये जो लेंथ है ये मुझे दी है दो मीटर, लेकिन ये जो लेंथ है ये सपोज मुझे दी है एक मीटर। अब आपसे पूछा जाए कि find the location of centre of mass, आपसे अगर पूछा जा रहा है कि बताइए Centre of Mass कहाँ पे हो, तो आप कैसे सॉल्व करेंगे? भाई एक बात बताओ, ये वाली रॉड जो वाई एक्सिस के अलोंग रखी हुई है ये यूनिफॉर्म है, जो रॉड एक्स एक्सिस के अलोंग रखी हुई है वो भी यूनिफॉर्म है, तो जो रॉड एक्स एक्सिस के अलोंग रखी हुई है उसे क्या उसके Centre of Mass पे रख सकते हैं? लेकिन उस Centre of Mass का एक्स कोऑर्डिनेट होगा वन बाई टू और वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा जीरो। बोलो क्लियर है? इसी तरीके से यहाँ पे इस रॉड को मेल्ट करके क्या इसके Centre of Mass पे रख सकते हो? इसका मास है टू एम, लेकिन इसके Centre of Mass का कोऑर्डिनेट होगा जीरो कॉमा वन और ये होगा टू एम। इंटरेस्टिंग बात पता है क्या, अगर मैं इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर दूँ, इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर दूँ, तो एक बात तो तय है कि Centre of Mass इन दो पॉइंट्स के बीच में ही आएगा। अगर मैं इस लाइन की इक्वेशन लिख पाया ना, तो एक बात तय है कि जो Centre of Mass के कोऑर्डिनेट्स होंगे, मेरे भाइयों ध्यान से सुनिएगा, निगाहें स्क्रीन पे ही रहनी चाहिए। क्या आपको समझ में आ रहा है? हाँ, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि Centre of Mass इन दोनों पॉइंट्स के बीच में ही आएगा। क्या ये बात सभी को समझ आ रही है? और अगर समझ में आ रही है तो जरा ध्यान से सुनिएगा। अगर मैं आपसे कहूँ कि Centre of Mass के कोऑर्डिनेट्स लिखिए, बताइए कैसे लिखेंगे? मास इनटू यहां पर one by two I cap इसके लिए क्या लिखेंगे, प्लस टू एम, लेकिन इसके पास कोऑर्डिनेट है J cap, divide by three M, divide by three M. जल्दी से देखना, ये वैल्यू आती है one by six I cap plus two by three J cap, मतलब एक्स कोऑर्डिनेट एक बटे छः और वाई कोऑर्डिनेट दो बटे तीन। क्या यही आ रहा है? एक बटे छः और दो बटे तीन। बोलो क्लियर है? डन डन डन। <clears throat> चलिए आगे बढ़ता हूं भाई। अब मैं यहाँ पे कुछ कॉन्टिन्यूस बॉडीज के जो Centre Of Mass हैं उनके कुछ स्टैंडर्ड फॉर्मूले, प्रूफ अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, जो फॉर्मूले हैं वो मैं आपको बता दूं कि एक अगर आपके पास सर्कुलर आर्क दिया हुआ है, सुनना ध्यान से, फॉर्मूले याद रखना बहुत जरूरी है। आर्क मतलब इस तरीके का आर्क है, ये रहा आर्क, और मान लीजिए ये आर्क जो है वो सेंटर पे जो एंगल बना रहा है वो थीटा है और इसका रेडियस है आर, कितना है रेडियस आर। तो इस आर्क का जो Centre Of Mass होगा वो यहां कहीं होगा, और ये जो डिस्टेंस है जिसको मैंने y कहा, याद रखिएगा इस y की वैल्यू होगी r sine theta by two. Sine के अंदर जितना एंगल है ना उसी एंगल से डिवाइड कर दो। बोलो याद रहेगा? पहला इंपॉर्टेंट फॉर्मूला भाई याद कर लीजिएगा सभी लोग, काफी काम आएगा। R sine theta by two divided by theta by two. Next, अगर ये आर्क आपका सेमी सर्कुलर आर्क हुआ, अब मेरे भाई खुद बताना, अगर ये सेमी सर्कुलर हुआ तो थीटा की वैल्यू क्या होगी? बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अगर ये सेमी सर्कुलर हुआ तो आप समझ पा रहे हैं ये है थीटा, और थीटा की वैल्यू पाई होगी। और अगर थीटा की वैल्यू पाई है तो अगर मैं y पूछूं तो y की वैल्यू लिखोगे r sine theta by two. Theta by two का मतलब कितना हुआ, pi by two divided by pi by two. Sine pi by two की वैल्यू वन होती है तो बेटा ये वैल्यू आ गई टू आर बाय पाई। कितनी आ गई, टू आर बाय पाई। ये F by two, F by two जो लिखा हुआ है ये पाई बाय टू है, यहां से ये टू आर बाय पाई आ गया। तो याद रखना, पहली बात तो ये कि देखो यहां पर अपन ने ये जो लाइन ड्रॉ करी है इसे बोलते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर ही यहां पे Centre Of Mass आएगा। अगर आपको ये याद है ना तो डिस्क का तो वैसे ही याद हो जाएगा। डिस्क के केस में बस यहां पर एक फैक्टर आता है टू बाई थ्री का। क्या रिंग का सबको याद है? Not a ring, I should say arc. क्या आर्क का सभी को याद है? आर्क में टू बाई थ्री का मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको रिंग का अपने आप ही याद हो जाएगा। ठीक, मैं क्या कहना चाह रहा हूं अभी आपको क्लियर कर देता हूं। जैसे कि मैंने अगर यहां पे बात करी सुनना भाई ध्यान से, ये एक सेक्टर है। सेक्टर समझते हो? पिज्जा खाए हो? पिज्जा क्यों भाई, कभी पिज्जा खाए हो? तो अगर तुमने पिज्जा खाया है तो पिज्जा की जो एक स्लाइस है ना, वही सेक्टर है। मुंह में पानी आ गया, यही सोच रहे होगे ना कि सर आज भी एक बार खिला देते, कटोरा ले लो तुम लोग हाथ में। क्यों भाई, ये एंगल थीटा है, तो याद रखना इसका Centre of mass यहां होगा, और अगर ये डिस्टेंस वाई है तो मैं इस वाई की वैल्यू आपको बता रहा था, जैसे कि मैंने वहां पे बताया था r sine theta by two divided by theta by two, इसे बस किस फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दोगे, दो बटे तीन से। अब आप सोचो कि अगर ये सेमी सर्कुलर डिस्क होती, क्या होती, सेमी सर्कुलर डिस्क होती भाई, तो सेमी सर्कुलर डिस्क के केस में थीटा की वैल्यू पाई, और आपको पता है सेमी सर्कुलर रिंग का कितना बताया था, टू आर बाय पाई, बोलो बताया था, कितना बताया था, टू आर बाय पाई। इसको किससे मल्टीप्लाई कर दो, दो बटे तीन से, आंसर क्या आ जाएगा, four R by three pi. बोलिए भाई <clears throat> बताइए, डन। इसी तरीके से ये याद कर लेना हॉलो स्फीयर, ये हॉलो स्फीयर का भाई याद रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि हॉलो स्फीयर बहुत फेमस पता है क्यों है, क्योंकि हॉलो स्फीयर के केस में Centre of mass यहां होता है। अब यहां होने का फायदा क्या है सुनना, ये डिस्टेंस कितना है, आर बाई टू, ये डिस्टेंस भी कितना है, आर बाई टू, मतलब Centre of mass से ऊपर वाले पॉइंट और नीचे वाले पॉइंट का डिस्टेंस सेम होता है। क्लियर? अब यहां पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया के क्वेश्चन बहुत बार बनते हैं। अगर मैंने यहां पर ये एक्सिस ले ली और अगर मैंने ये एक्सिस ले ली और मैं ये कहूं कि इस एक्सिस के about moment of inertia I one है और इस एक्सिस के about moment of inertia I two है, तो भाई पता है तुम्हें इंटरेस्टिंग बात, ये डिस्टेंस सेम होने की वजह से आपने पैरेलल एक्सिस थ्योरम पढ़ी होगी, मुझे उम्मीद है कि वो कितना होता है, I C M plus M D square. क्या ये टर्म सभी को याद है? तो देखो भाई ये वो एक्सिस है जो Centre of mass से पास हो रही है, इसको अपन ने आई सी एम कहा। क्या कहा? आई सी एम। ये डिस्टेंस आर बाई टू, ये डिस्टेंस आर बाई टू, तो इस एक्सिस के अबाउट और इस एक्सिस के अबाउट एम ओ आई सेम होता है। ये बात आपको आगे जाकर के rotational mechanics में समझ में आएगी, लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट अभी मैं आपको समझा रहा हूं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको कहा कि एक हॉलो हेमिस्फीयर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि उसका centre of mass R by two पर होता है।
ठीक है, यहाँ पर ये हॉलो स्फीयर नहीं है, बिल्कुल ये स्फीयर, ये स्फीयर नहीं है, ये सारे टर्म जो लिखे हुए हैं ये याद रखिएगा ये हेमिस्फीयर है। टाइपिंग एरर है भाई, ये सॉलिड स्फीयर नहीं है भाई, ये सॉलिड भी क्या है आपके पास हेमिस्फीयर है। बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप लोग, क्योंकि भाई अगर स्फीयर होगा तो उसका Centre of Mass तो ज्योमेट्रिकल सेंटर पे ही होगा ना मेरे भाई। अगर मान लो ये गोला बना दिया, पूरा स्फीयर हुआ, तो उसका Centre of Mass तो इधर ही होगा, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि सिमेट्रिकल बॉडीज का, किसका, सिमेट्रिकल बॉडीज का Centre of Mass क्या उनके ज्योमेट्रिकल सेंटर पे लाई करता है। ठीक है, बहुत बढ़िया, ये सारी चीजें आपको याद रहेंगी। ठीक है, आगे बढ़ूं क्या? नाइस। अब इस पेज पे जो बताने जा रहा हूं ध्यान से सुनना, बहुत काम की चीज है। आपको एक बात पता है, velocity of centre of mass बताओ क्या लिखते हो? M one V one plus M two V two, ऐसे लिखते हो ना? अपॉन क्या लिखते हो? टोटल मास, इस तरीके से। यह है टोटल मास। मैं इसको अगर इधर मल्टीप्लाई कर दूं तो आपके सामने यहाँ पे आएगा summation of M I V I, I varies from one to N, बराबर क्या आएगा? ये है total mass multiplied by V C O M. ये क्या लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है ध्यान से देखना, ये है total momentum of the system. किसी भी सिस्टम का आज के बाद हमेशा याद रखना, जब भी मोमेंटम लिखना हो तो आपका फोकस सिर्फ किस पे होना चाहिए, Centre of Mass की वेलोसिटी पर। अगर आपको Centre of Mass की वेलोसिटी पता है तो टोटल मास से मल्टीप्लाई कर दीजिए, अपने आप आपके पास टोटल मोमेंटम निकल करके आ जाएगा। लेकिन ये काम आप काइनेटिक एनर्जी में नहीं कर सकते। जब हम काइनेटिक एनर्जी लिखते हैं तो काइनेटिक एनर्जी इस तरीके से लिखते हैं, सुनना ध्यान से, kinetic energy of centre of mass plus ये होता है के डैश फैक्टर। ये के डैश फैक्टर पता है क्या होता है? ये होता है kinetic energy in frame of centre of mass. Centre of mass पे बैठ करके उस सिस्टम की जो काइनेटिक एनर्जी दिखाई दे रही है वो ये टर्म है, और ये है kinetic energy of centre of mass. मतलब हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि अगर काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करना चाहते हो तो आप सीधे इसके बराबर नहीं लिख सकते, क्योंकि उसमें ये वाला एडिशनल टर्म भी ऐड होता है। सो बी केयरफुल। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि if you have a two particle system, सुन लेना ध्यान से, काम की बात बता रहा हूं। अगर आपके पास टू पार्टिकल सिस्टम है, मैंने आपसे कहा कि एक एम वन मास है जो we one velocity से मूव कर रहा है और एक एम टू मास है जो सपोज we to velocity से मूव कर रहा है। इसकी काइनेटिक एनर्जी आज से पहले आप कैसे लिखा करते थे, जल्दी बताओ। आप ऐसी तो लिखोगे, हर इंडिविजुअल पार्टिकल के पास जाओगे और कहोगे बता तेरी रजा क्या है, हाँ बोलो क्या लिखोगे। जब मैं एम वन की काइनेटिक एनर्जी लिखूंगा तो एम वन की काइनेटिक एनर्जी लिखूंगा half M one into V one square. जब एम टू की लिखूंगा तो क्या लिखूंगा, half M two into V two square. और यहाँ पे दो ही पार्टिकल हैं तो दो टर्म आएंगे।
अगर टू पार्टिकल सिस्टम है तो आज के बाद इस काइनेटिक एनर्जी को एक और तरीके से लिखा जा सकता है। सुनिएगा ध्यान से, ये वाला formula, kinetic energy of centre of mass मतलब half total mass M one plus M two into V C M का स्क्वायर। पहला टर्म ये आएगा। दूसरा टर्म क्या है, K dash factor. K dash factor क्या है, इसकी वैल्यू जब कैलकुलेट करते हैं तो पता है क्या आता है, half M one M two upon M one plus M two into velocity of one in frame of two का होल स्क्वायर। ये बात कितने लोगों को पता है, जल्दी बताओ फटाफट। ये बात कितने लोगों को पता है कि काइनेटिक एनर्जी ऐसे भी लिखी जा सकती है? क्या हुआ भाई, जोश कैसे ठंडा हो गया? जोश बरकरार रहना चाहिए भाई। चैट में जल्दी से फटाफट वन टाइप कर दीजिएगा भाई, please type one in the chat. <clears throat> बहुत बढ़िया। तो मैं यहां पर यह कहूंगा कि देखो भाई, काइनेटिक एनर्जी ऐसे लिखो या ऐसे लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको ऐसे भी लिखना आना चाहिए। यहां पर ये वाला जो टर्म है ना, ये रिड्यूस मास है। इंटरेस्टिंग बात पता है आपको क्या है, ये वाला जो टर्म है ना, ये दुनिया के हर फ्रेम में सेम रहता है, क्योंकि आपने इसका फ्रेम पहले ही फिक्स कर दिया, आपने इसके ऊपर पहले ही एक स्टिकर चिपका दिया कि this is a kinetic energy in frame of centre of mass. मतलब अलग-अलग फ्रेम में ये टर्म अलग-अलग आएगा, लेकिन दुनिया के हर फ्रेम में ये वाला टर्म क्या आएगा, सेम आएगा। अगर आपसे कोई ये पूछे दुनिया का ऐसा कौन सा फ्रेम है जिसमें काइनेटिक एनर्जी मिनिमम होती है, तो याद रखना वो frame centre of mass frame है। Centre of mass पे बैठ करके Centre of mass से ही पूछ रहे हो और बता तेरी काइनेटिक एनर्जी क्या है। मेरे भाई एक बात बताना, Centre of mass पे बैठ करके अगर तुम ये वाला टर्म कैलकुलेट करोगे, जो कि यहां पे आपके सामने लिखा है half total mass into VCOM, और वीसीओएम मतलब Centre of mass की वेलोसिटी, उस पे बैठ के उसी से पूछ लिया और बता तेरी वेलोसिटी क्या है, क्या वो जीरो आएगी? याद रखना दुनिया में ऐसा कौन सा फ्रेम है जिस फ्रेम में काइनेटिक एनर्जी मिनिमम होती है, तो वो फ्रेम है आपका सीओएम फ्रेम। कौन सा फ्रेम है? COM frame. और काइनेटिक एनर्जी की मिनिमम वैल्यू अगर कोई आपसे पूछ ले कि वो क्या होगी, तो याद रखना इसको बोलते हैं के डैश। और एक और बात बता दूं, बहुत ही काम की बात, मोमेंटम आपने क्या लिखा, total mass into VCM, centre of mass के फ्रेम में, in frame of centre of mass, किसी भी सिस्टम का मोमेंटम Centre of mass के फ्रेम में हमेशा जीरो आएगा। बहुत ही काम की बात बता रहा हूं, बहुत ही काम की बात बता रहा हूं आप लोगों को, क्योंकि Centre of Mass के फ्रेम में Centre of Mass की वेलोसिटी जीरो होगी तो इसलिए मोमेंटम जीरो होगा। मोमेंटम जीरो होगा लेकिन काइनेटिक एनर्जी जीरो नहीं होगी। आप ये कहेंगे कि काइनेटिक एनर्जी आपकी मिनिमम होगी। तो दुनिया का वो फ्रेम जिसमें kinetic energy minimum, centre of mass. दुनिया का वो फ्रेम जिसमें momentum always zero, centre of mass. Done, बोलो क्लियर? ओके नाइस, बढ़े आगे बढ़े। चलिए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस स्टार्ट की जाए इसी के साथ। मुझे लगता है कि लगभग मैंने सारे कॉन्सेप्ट्स आपको बता दिए। क्वेश्चन जैसे जैसे सॉल्व करते जाएंगे हमारे सारी चीजें जो हैं वो क्लियर हो जाएंगी। पहला सवाल आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पर, जल्दी से ट्राई करिए और बताइए आपका आंसर क्या आ रहा है। हाँ भाई बहुत बढ़िया यार, काफ़ी सारे लोग अभी तक टिके हुए हैं, मतलब आपकी एनर्जी देख करके काफ़ी अच्छा फील हो रहा है। श्रुति शर्मा, सुहानी, तनिष्क, आदिति, अंतरा, राजीव सारस्वत, अक्षत, ग्रेट, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। थ्री पॉइंट पार्टिकल, तीन पॉइंट पार्टिकल है आपके पास, एक के जी, वन पॉइंट फाइव के जी और ये two point five K G are placed at the three corners of a right angle triangle. Okay, nice. The center of mass कहां पर होगा? एक काम करते हैं, इसे ओरिजिन मान लेते हैं, ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस। अगर मैं आपसे पूछूं इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट बताइए तो एक्स कोऑर्डिनेट तीन होगा और वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा। अगर मैं आपसे पूछूं इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट बताइए तो एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होगा और वाई कोऑर्डिनेट फोर होगा। ठीक है, अब निकालते हैं चलिए एक्स यू एम। देखिए वन वाला ओरिजिन पर रखा है तो वन इंटू जीरो, बहुत बढ़िया, nice. One point five into three, nice, plus two point five into zero. Zero क्यों किया? क्योंकि टू पॉइंट फाइव वाले का एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है। डिवाइड में आएगा टोटल मास, वन पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव, इन दोनों का sum four plus one that is five. मेरे भाइयों जल्दी से बताना कैलकुलेशन करने पर ये टर्म कितना आ रहा है। ये हो गया four point five divided by five, ये आ रहा है पॉइंट नाइन, लेकिन ये तो एक्स यू एम आया। अभी हमें एक्स यू एम भी चाहिए और वाई सी एम भी चाहिए। नहीं नहीं, मुझे लगता है काम ही हो गया, क्योंकि point nine centimetre towards the right तो एक ही ऑप्शन दिख रहा है। क्या आपका यही ऑप्शन है क्या? मुझे लगता है टू टिक कर दिया जाए। बहुत बढ़िया, तो two will be the correct answer, two will be the correct answer. कितने लोगों का एकदम यही सेम आंसर आया था भाई? हाउ मेनी ऑफ यू जिसका यही सेम आंसर आया था? बहुत अच्छे, अक्षय, आदित्य, चलिए now come to the next question. देखिए यहाँ पर ये एक वेरिएबल रॉड का क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन लगातार जेईई मेंस पूछता रहा है और मैंने जनरली देखा है कि आसान होने के बाद भी कई सारे स्टूडेंट्स को चैलेंज फेस होता है। मैं आपको यहाँ पे दो मिनट का समय देता हूं, आप इस क्वेश्चन को ट्राई करिए प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है, क्योंकि जब तक आप ट्राई नहीं करेंगे ना भाई, आपको पता ही नहीं चलेगा कि प्रॉब्लम कहाँ हो रही है। All is set. Mahir official, study with Hemant, Kiran Mishra, गजब गजब नाम रखते हुए तुम लोग, श्रेया यादव, यस नाइस। चलिए समय आपका शुरू हो चुका है। I will give you the two minutes, try to solve it, try करिए। हम्म, सर छह घंटे हो चुके हैं, बहुत बढ़िया, स्वागत है आप सभी लोगों का आज की इस महफिल में। क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा भाई। यस यस, ओहो आराध्य, वीडीसी आराध्य भाई है क्या अपना? क्या भाई क्या हालचाल Aaradhya, all is good? Yes sir, रात के दो बज गए हैं, पता है मेरे को भाई। तुम क्वेश्चन सॉल्व करो फटाफट, ज्ञान मत दो यहाँ पे। मजा आ रहा है, कितने लोग एंजॉय कर रहे हैं भाई आज के session को। जल्दी जल्दी फटाफट। तुम सोचो, अगर मैं तुमसे कहूँ कि एक चैप्टर रिवाइज कर लो, तो मैं तीन दिन का समय दूं ना, तो तुम ये कहोगे अरे सर तीन दिन में कहाँ रिवाइज हो पाएगा। लेकिन यहाँ मेरे साथ पिछले छह घंटे से टिके हुए हो, दो चैप्टर रिवाइज हो चुके हैं, तीसरा चल रहा है, अगले एक घंटे में ये भी रिवाइज हो जाएगा। तो देखो लाइव सेशंस कितने इफेक्टिव होते हैं। चलिए समय समाप्त। क्या आप में से कोई जनाब आंसर निकाल चुका है क्या? Let's see, देखते हैं। रो का फंक्शन हमें दिया हुआ है, ये लीनियर मास डेंसिटी दी हुई है भाई, A plus B into X square upon L square. ये बेटा आपको रो दिया हुआ है। ऐसे सवालों को सॉल्व करने का तरीका क्या है, सुनिएगा ध्यान से। मैंने यहाँ पे रॉड ली, यहां से x डिस्टेंस दूर जाके एक छोटा सा एलिमेंट कंसिडर किया और उसका मास है dm, और dm की वैल्यू लिखूंगा रो इंटू dx। आपको फॉर्मूला मैंने बताया था थोड़ी देर पहले कि Centre of Mass का लोकेशन निकालने का तरीका क्या होता है। Integral of x dm divided by integral of dm। बोलो याद आ रहा है? यहां पर dm की वैल्यू ये लिखी हुई है, ये वैल्यू आपने पुट करनी है और x का मल्टीप्लाई करना है। तो यहां पर ये टर्म बनेगा ax और बगल वाला टर्म बनेगा b x क्यूब बटे एल स्क्वायर, जिसे हमें करना है integrate with respect to dx। Maths देखना भाई, सिंपल सा इंटीग्रेशन बनेगा, घबराने की जरूरत नहीं है। नीचे वाला जो टर्म है बेटा वो बनेगा b plus b x square divided by L square, और ये भी dx, और इसको भी करना है इंटीग्रेट, लेकिन इंटीग्रेशन की लिमिट जाएगी जीरो से l। क्या आ रहा है आंसर? <clears throat> सर सी ऑप्शन में मिस्टेक है, अभी देख लेंगे भाई, आंसर देख निकाल लेते हैं। पहले यहां पर इसको किया इंटीग्रेट, ये बनेगा ए एक्स स्क्वायर, ठीक है भाई, ये क्या बनेगा b इंटू एक्स की power four divided by L square, limit zero से एल, डिवाइड किया, डिवाइड में नीचे जो टर्म दिखाई दे रहा है यहाँ पे ऑब्जर्व करिएगा, इस वाले टर्म को लिखोगे ए एक्स, बगल में जो टर्म लिखा है उसे लिखोगे बी बाय एल स्क्वायर, और ये टर्म जो है वो बनेगा एक्स क्यूब बाय थ्री, वही सेम जीरो से एल इंटीग्रेट करना है। जब आप इंटीग्रेट करेंगे जीरो से एल तो यहां पर जो पहला वाला टर्म है एक्स यू एम का वो आपके पास बनेगा A L square plus B, एक मिनट, यहां पे एक्स क्यूब को इंटीग्रेट किया तो नीचे फोर बी आएगा, बिल्कुल ठीक है, B L square upon four divided by A into L plus B L by three. बोलो भाई समझ आ रहा है? चलिए देखना यहाँ पे एल एल, एक एल यहाँ से एक एल यहाँ से कैंसिल आउट, ऊपर वाला जो टर्म बनेगा वो बनेगा four A plus B, four A plus B into L, और नीचे वाला जो टर्म बन रहा है वो बन रहा है थ्री ए प्लस बी, और ये पूरा फैक्टर जो मल्टीप्लाई हो रहा है उसमें तीन ऊपर आ रहा है, चार नीचे आ रहा है। यार ये इंटीग्रेशन को सॉल्व करने पर ये आंसर आ रहा है, कोई ऑप्शन है क्या? Let's check it. Four A plus B, four A plus B, एक मिनट भाई, यहाँ तो कोई ऑप्शन ही नहीं दिख रहा क्या? और नीचे आ रहा है थ्री ए प्लस बी, एक मिनट, कोई ऑप्शन, हाँ हाँ मैच तो कर रहा है भाई, नहीं नहीं, लेकिन यहाँ पे टू ए आ रहा है, कुछ गड़बड़ की है लगता है अपन ने, एक बार इंटीग्रेशन चेक कर लें। हाँ गड़बड़ पकड़ गई भाई, जब आप ए एक्स, एक्स को इंटीग्रेट करेंगे तो एक्स स्क्वायर बाई टू आएगा ना यार, my mistake, sorry for this भाई, ठीक है, गलतियाँ हो जाती हैं थोड़ी बहुत। एक्स स्क्वायर बाई टू आएगा तो ये वाला टर्म जो है वो फोर ए नहीं बनेगा, ये वाला टर्म आपका टू ए बनेगा, यहाँ पर ये टू वाला फैक्टर भी आएगा एक, तो इसीलिए आपका आंसर यहाँ पे फोर होना चाहिए। This will be the correct answer, check करो, हाँ अभी सही है, डन डन डन। आगे बढ़ते हैं भाई, अगला सवाल। ओहो वाह, कैविटी वाले क्वेश्चंस ना पूछे जाएँ ऐसा हो नहीं सकता। ये डायग्राम थोड़ा सा गलत बना हुआ है, मुझे याद आ गया। इसका सही डायग्राम तो ये होगा कि ये डिस्क है, आपको जैसा कि दिखाई दे रहा होगा, और इस गिवन डिस्क में से यहाँ से जनाब एक डिस्क कट करके निकाल दिए। देखो ये सही डायग्राम है, ये उतना स्केल पर नहीं बना हुआ है इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है। इसका रेडियस ए है और इसका रेडियस ए बाई टू है और ये मसाला है। क्या ऐसे क्वेश्चन आपने क्लास नोट्स में सॉल्व किए होंगे बताओ? ऐसे क्वेश्चन यहाँ कोई भी स्टूडेंट नहीं होगा जिसने सॉल्व ना किए हों। क्या सभी लोग ऐसे क्वेश्चन पहले भी सॉल्व कर चुके हैं? जेईई मेंस 2021 में सेम सवाल आपसे पूछा गया और अब आपसे पूछा जा रहा है what is a location, answer बताइए क्या होगा। <clears throat> हाँ देखें मैं आपको बताता हूं, यहां पे हम यूज करते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ सुपरपोजिशन। एक बात बताओ, जिस डिस्क को कट करके निकाला है, अगर मैं उस डिस्क को यहीं पे रख दूं तो एक कंप्लीट डिस्क बन जाएगी। और एक बात आपको समझ आ रही होगी कि अगर ये डिस्क है तो डिस्क का जो मास होगा वो एरिया के प्रोपोर्शनल होगा, और एरिया यहाँ पे आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ पर अगर मैं ये कहूं इसका मास एम है, ये क्या हुआ भाई, हाँ अगर मैं ये कहूं कि ये पोर्शन जो मैंने कट करके निकाला है उसका मास एम है, तो पूरी डिस्क अगर बिना कैविटी के होती तो मास कितना होता बताओ, फोर एम होता, क्योंकि उसका रेडियस ए है और उसका ए बाई टू है। तो यहाँ पर जब Centre Of Mass का कोऑर्डिनेट निकालेंगे ना तो बेटा कैसे लिखेंगे पता है, अगर टोटल मास होता फोर एम तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट होता है यहाँ पर, और ये कोऑर्डिनेट बताओ कितना होता ए, बोल डन, बहुत बढ़िया। लेकिन फोर एम में से एम मास किया कट तो मैं लिखूँगा माइनस एम, और इसका डिस्टेंस अगर देखोगे तो आएगा A plus A by two, A plus A by two and this is three A by two, तो मैं यहाँ लिखूँगा थ्री ए बाई टू और डिवाइड में आएगा बेटा फोर एम माइनस एम। बोलो क्या ये बात समझ आई? तरीका देखिए, तरीका क्या है कि कैविटी अगर नहीं होती तो centre of mass geometrical centre पे होता। तो मैंने कहा एक पूरा डिस्क लीजिए और उस डिस्क में से ये पोर्शन कट किया है तो यहाँ माइनस कर दीजिए। जरा ऑब्जर्व करिएगा यहाँ से बेटे, एम एम ये वाले टर्म कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो टर्म बनता है आपके सामने वो बनता है four A minus three A by two divided by three. एक मिनट भाई, four A minus three A by two divided by three. तो ये ऑब्जर्व करना, ये आएगा eight, eight minus three that is five A divided by six. Answer बताइए कौन सा आ रहा है? यशवर्धन सिंह आंसर बता रहे हैं थ्री, एकदम सही जवाब, आपका आंसर थ्री हो जाएगा। क्या three will be the correct answer? बोलो जल्दी बोलो फटाफट, क्या सभी को समझ में आया? Yes, three will be the correct answer. चलिए आगे बढ़ूं इसी के साथ। Okay nice, wonderful. Momentum, kinetic energy, ये दोनों चर्चा मैं आपके साथ काफी डिटेल में कर चुका हूं ऑलरेडी। थोड़ी देर पहले हमारे बीच में मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी की चर्चा हुई थी, तो मैं यहाँ पर इस टॉपिक को स्किप करते हुए आगे बढ़ता हूं। ठीक है भाई, हाँ अब आते हैं Newton second law, Newton second law for the system of particle. देखिएगा ये इक्वेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि किसी भी सिस्टम पर नेट एक्सटर्नल फोर्स बराबर क्या होता है, total mass into acceleration of centre of mass. यहां से आपको एक बात समझ आ रही होगी कि Centre of mass के एक्सेलरेशन को सिर्फ और सिर्फ एक्सटर्नल फोर्सेस ही अफेक्ट कर सकते हैं। मतलब इंटरनल फोर्सेस कभी भी Centre of mass के एक्सेलरेशन के लिए जिम्मेदार नहीं होंगे। मतलब मैं यहां पर यह कह सकता हूं कि इंटरनल फोर्सेस जो हैं वो इंडिविजुअल किसी भी गिवन पार्टिकल के एक्सेलरेशन को चेंज कर सकते हैं, लेकिन ओवरऑल Centre of mass के एक्सेलरेशन को चेंज करेगा अगर कोई तो वो सिर्फ और सिर्फ एक्सटर्नल फोर्स होगा। अब यहां से तुम्हें एक बात समझ आ रही होगी कि अगर मैं ये कहूं कि किसी सिस्टम के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है और एक्सटर्नल फोर्स अगर मैंने जीरो कहा तो इसका मतलब कहीं ना कहीं मैं ये कहना चाह रहा हूं कि acceleration of centre of mass zero है, और अगर मैंने कहा कि acceleration of centre of mass zero है तो इसका मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि वेलोसिटी कांस्टेंट है। किसकी? Centre of mass की। भैया यहीं से आता है आपका पता है क्या, conservation of linear momentum, one of the most useful equation. Yes yes, आप सही सुन रहे हैं। अगर किसी सिस्टम पर नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो होता है तो उस बॉडी का टोटल मोमेंटम कंजर्व होता है। क्या होता है? टोटल मोमेंटम कंजर्व होता है। क्योंकि आप जानते हैं कि जब हम बॉडी का मोमेंटम लिखते हैं तो टोटल मास इंटू वीसीएम लिखते हैं, और वीसीएम को चेंज कौन करेगा? एसीएम, और एसीएम जीरो है क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स जीरो है। तो क्या मैं यहां से ये कह सकता हूं अगर सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स जीरो होगा तो पूरे सिस्टम का टोटल मोमेंटम चेंज नहीं हो सकता। मतलब मान लीजिए उस सिस्टम के अंदर ऐसा हो सकता है कि तीन पार्टिकल हैं, तो मैं ये बोलूंगा ये था मोमेंटम इनिशियल, और फाइनल जब लिखूंगा तो क्या लिखूंगा, P one dash, P two dash और पी थ्री डैश। ये पूरे सिस्टम का इनिशियल, और यहाँ पे जो लिखा हुआ है ये है इनिशियल मोमेंटम पूरे सिस्टम का, और यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है ये है पूरे सिस्टम का फाइनल मोमेंटम। ये बराबर होगा, कब होगा ऐसा बराबर? जब उस सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्सेस जीरो होंगे। इसी को हम बोलते हैं conservation of linear momentum. Sir pi A square by four का मास एम था तो पाई स्क्वायर का मास फोर एम, क्या दिक्कत क्या आ रही है? उसका मास फोर एम क्यों लिया? क्योंकि mass is proportional to area है ना, इसीलिए। हाँ भाई, तो देखना भाई, अगर मैंने कहा एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो यहाँ पे दो केस बन सकते हैं तुम्हारे सामने। पहला केस ये बन सकता है कि अगर initially centre of mass rest पे था तो वो रिमेन्स रेस्ट पे रहेगा, और दूसरा कंडीशन ये बन सकता है कि अगर इनिशियली Centre of mass के पास वेलोसिटी है तो मैं ये कह सकता हूं कि centre of mass constant velocity से मूव करता रहेगा। मतलब हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो Centre of mass है उसकी वेलोसिटी अगर कोई चेंज करेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ एक्सटर्नल फोर्सेज ही होंगे। डन। चलिए, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, ये पता है, ये this is one of the most important tool. जैसे आपने थोड़ी देर पहले देखा था ना वर्क एनर्जी थ्योरम बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है, एग्जैक्टली उसी तरीके से कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम भी अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है। आज के बाद याद रखना कि कभी भी इस तरीके के सवाल आते हैं जिसमें कोई एक इवेंट हुआ, इवेंट किस तरीके के कि कोई एकदम से सडन जंप कर गया, या दो बॉडीज का कोलिजन हो गया, या सडन एक्सप्लोजन हो गया। इस तरीके के जो इवेंट होते हैं उन इवेंट में हम जनरली जो यूज करते हैं वो है principle of conservation of linear momentum. अगर उस सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो। और याद रखिएगा ये जब आप इक्वेशन लगाएं तो इस इक्वेशन को आप इनर्शियल फ्रेम में ही लगाएं, मतलब जो ऑब्जर्वर है जहां से वो ऑब्जर्व कर रहा है वो इनर्शियल फ्रेम ही होना चाहिए। ऐसा ना हो कि जो ऑब्जर्वर है वो एक नॉन इनर्शियल फ्रेम में। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि ऐसा हो सकता है कि अगर ऑब्जर्वर नॉन इनर्शियल फ्रेम में हुआ तो पहली बात तो वहां पे न्यूटन सेकंड लॉ वैलिड ही नहीं है, क्योंकि फोर्स बराबर एम ए आपको याद होगा ये कहां वैलिड होता है, सिर्फ इनर्शियल फ्रेम में। तो नॉन इनर्शियल फ्रेम में हम ऐसी इक्वेशंस ना लगाएं, इसका हमें विशेष ध्यान रखना होगा।
चलिए क्वेश्चंस पे आते हैं, देखते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चन जेईई मेंस में हमसे कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के रिगार्डिंग पूछे गए। ठीक, क्वेश्चन पढ़िए फटाफट और ट्राई करिए। हाँ भाई बताओ भाई क्या आ रहा है क्वेश्चन, क्या देखना। अब ब्लॉक मूविंग हॉरिजॉन्टली 40 मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा है, दो पार्ट में टूट गया। जो स्मॉलर पार्ट है उसकी स्पीड 60 दी हुई है, तो पूछा है fractional change in its kinetic energy. Situation का सबसे पहले डायग्राम बनाइए। मतलब मैं ये कहूँगा मेरे पास एक एम मास है जो कि मेरे को साफ-साफ दिख रहा है 40 मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा था, वन रेस टू टू के रेशियो में टूट गया, इसका मतलब एक मास बचेगा एम बाई थ्री, क्लियर। दूसरा मास जो यहाँ बचेगा वो कितना होगा बेटा, टू एम बाई थ्री। जो एम बाई थ्री वाला मास है वो मुझे साफ-साफ दिख रहा है आगे की तरफ 60 मीटर पर सेकंड से जा रहा है। टू एम बाई थ्री के बारे में पता नहीं है, चलिए निकाल लेंगे थोड़ी देर में। मेरे को एक बात बताइएगा, जब यहाँ पे ये स्प्लिट हुआ, जैसे मैं थोड़ी देर पहले कह रहा था कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि हमें कब कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम लगाना चाहिए, मैं यही चर्चा आपके साथ यहाँ पे कर रहा हूं। अगर कोई इवेंट हुआ या इवेंट क्या एकदम से स्प्लिट हो गया, एकदम से ब्रेकडाउन हुआ, तो जब ब्रेकडाउन हुआ तो मेरे भाई एक बात बताना, क्या यहाँ पर कोई एक्सटर्नल फोर्सेस लगे? नहीं। ब्रेकडाउन क्यों हुआ? क्योंकि एकदम से इंटरनल फोर्सेस लगे होंगे। इंटरनल फोर्सेस इंडिविजुअल बॉडीज का मोमेंटम चेंज कर सकते हैं, लेकिन पूरे सिस्टम का मोमेंटम चेंज नहीं कर सकते। तो यहां पर अगर मैं ये कहूं कि यार इसका स्पीड अगर v1 है, तो can you find the speed v1 with the help of momentum conservation? एक बात बताइएगा, इनिशियल मोमेंटम आप क्या लिखेंगे, 40 इंटू एम, और इस मोमेंट पे आप क्या लिखेंगे, m by three into sixty plus two m by three into v one. बोलो यहां तक क्लियर है? यहाँ पे जरा ऑब्जर्व करिएगा, ये वैल्यू आ गई 20, forty m minus twenty m, this is twenty m, और ये वैल्यू आ गई two m by three into v one. M से एम कैंसिल, टू से यहाँ पे 10, और यहाँ पे मुझे लगता है वी वन की वैल्यू आ चुकी है आई थिंक 30। लेकिन अभी आंसर नहीं आया बेटा, क्योंकि यहाँ पे हमें fractional change in kinetic energy निकालना है, तो उसके लिए हमें इनिशियल और फाइनल काइनेटिक एनर्जी निकालनी पड़ेगी। अगर मैं इनिशियल काइनेटिक एनर्जी की बात करूं तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी मैं क्या लिखूंगा, half m into v square, और वी का मतलब 40 का स्क्वायर। तो यहां से देखने पे आपको क्लियरली समझ आ रहा है 800 एम आ गया। फाइनल काइनेटिक एनर्जी जब लिखेंगे तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी में दो काइनेटिक एनर्जी आएंगी, एक एम बाई थ्री की आएगी और दूसरी टू एम बाई थ्री की आएगी। क्या लिख पाओगे? चलिए एम बाई थ्री की लिखते हैं। एम बाई थ्री की बताओ क्या लिखोगे? Half m by three, half mass into v square, v square मतलब thirty six hundred plus half two m by three into v one का स्क्वायर, वी वन कितना आया था? थर्टी, कितना आया था? थर्टी, थर्टी का स्क्वायर मतलब नाइन हंड्रेड। बोलो डन। यहां पे जरा ऑब्जर्व करना, थ्री इंटू टू सिक्स, एक मिनट सॉरी, यस ये सिक्स, ये क्या हुआ, हाँ सिक्स, ये आएगा सिक्सटी, छः से कटेगा ना, हाँ छः सौ आएगा सॉरी, और यहाँ पे टू से टू कैंसिल आउट, ये आ गया three hundred M. Calculation check कर लीजिएगा। फाइनल काइनेटिक एनर्जी लिखेंगे छः सौ प्लस आठ सौ, कितना आ जाएगा आपका फोर्टीन हंड्रेड, नहीं सॉरी तीन सौ है ना, छः सौ प्लस तीन सौ, तो ये मेरे हिसाब से नाइन हंड्रेड हो गया, नाइन हंड्रेड एम। बेटा फ्रैक्शनल चेंज निकालना है, थोड़ी देर पहले मैंने आपको फ्रैक्शनल चेंज निकालना बताया था, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फ्रैक्शनल चेंज आप किस तरीके से लिखेंगे, upon initial kinetic energy. Final है नाइन हंड्रेड, इनिशियल है एट हंड्रेड, तो मैं लिखूंगा nine hundred M minus eight hundred M, this is a change divided by the initial kinetic energy, जो कि आपके पास कितनी है एट हंड्रेड एम। एम वाला फैक्टर कैंसिल आउट हुआ, ये बचेगा सौ बटे आठ सौ, one by eight, answer will be the three. कितने लोगों का तीन आ रहा है भाई? कुणाल, तनवर, मानसवी, कीर्ति प्रिया, बहुत बढ़िया भाई, वीडी, आराध्य का भी यही आ रहा है, बहुत अच्छे, नाइस। देखिए सवाल आसान है, थोड़ा सा कैलकुलेशन लेंदी था, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है। मुद्दे की बात यहाँ पे जो हमें समझ में आनी चाहिए वो क्या है वो देखिए। <clears throat> बोलो आगे बढ़ूं, आगे बढ़े भाई। धीर मेहता सर कब का आ गया, बहुत अच्छे। इसको करने का एक और तरीका था, कौन बताएगा दूसरा तरीका? इसको करने का एक और तरीका है, बताओ जल्दी से, कोई बता सकता है? आप काइनेटिक एनर्जी इस तरीके से ना लिख करके वैसे भी लिख सकते थे। टू पार्टिकल सिस्टम का एक फॉर्मूला बताया था ना, kinetic energy of centre of mass plus kinetic energy in frame of centre of mass, याद आ रहा है? तो वहां से आपका एक लाइन में ही आंसर आ जाता, आपको इतनी कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ती, क्योंकि यहां पर पहले तो ये एक सिस्टम था, एक पार्टिकल था, तो यहां पर के डैश फैक्टर जीरो था, क्योंकि Centre of mass पे बैठ के Centre of mass की वेलोसिटी जीरो दिख रही थी। तो यहां पर अगर तुम इनिशियल काइनेटिक एनर्जी लिखते तो देखो इनिशियल में पहला टर्म आता के सी ओ एम और दूसरा आता के डैश, लेकिन इनिशियली के डैश वाला फैक्टर क्या था, जीरो, क्योंकि एक ही सिस्टम था, Centre of mass पे बैठ के Centre of mass खुद रेस्ट पे आ जाता। लेकिन जब आप फाइनल काइनेटिक एनर्जी लिखते तो देखो पहला वाला टर्म तो चेंज नहीं होता, क्यों? क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स है ही नहीं, एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो Centre of mass की velocity constant, Centre of mass की वेलोसिटी कांस्टेंट, तो इसका मतलब ये तो टर्म सेम रहता। और जो दूसरा वाला टर्म है वो क्या लिखते, half reduce mass M by three और टू एम बाई थ्री। बताओ रिड्यूस मास कितना होगा, M one M two upon M one plus M two. तो यहाँ पर ये वैल्यू जो है वो आपकी बन जाती है टू एम बाई नाइन। कितनी बनती है, टू एम बाई नाइन। तो रिड्यूस मास आता है two M by nine into relative velocity. Relative velocity बताओ कैसे, ये तीस आती है और ये साठ है, तो साठ माइनस तीस ये कितना हो गया बताओ, नौ सौ। टू से टू कैंसिल, ये आ गया हंड्रेड। तुम खुद देखो जब तुम डिफरेंस निकालोगे तो ये वाला टर्म तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो जो चेंज है वो तुम्हारा हंड्रेड आ जाएगा। तो चेंज वही आ रहा है जो यहाँ पे आपने निकाला था, तो हंड्रेड आ गया चेंज, डिवाइडेड बाय एट हंड्रेड कर दो, यहाँ से भी आंसर आपका वन बाय एट आ जाएगा। बोलो डन। सर इस session के बाद हम मॉड्यूल करें या सीधे पीवाईक्यू? बेटा इस session के बाद आपको दो हज़ार उन्नीस से लेकर के दो हज़ार तेईस तक के सारे पीवाईक्यू अटेम्प्ट करने हैं। देखिए मैं यहाँ पर ऐसा तो है नहीं कि दो-, उन्नीस से लेकर के तेईस तक के सारे पीवाईक्यू करा रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं देखूँ सारे पीवाईक्यू तो तुम्हें पता है Centre of mass चैप्टर में सौ क्वेश्चन से ज़्यादा है, क्योंकि पेपर ही इतने सारे होते हैं, multiple shift, multiple attempt, Covid के समय पे तो चार चार अटेम्प्ट हुए थे। तो मैं तो बहुत सेलेक्टिव क्वेश्चंस ही करा रहा हूँ आप लोगों को। लेकिन इसके बाद जो अभी आपको दिवाली ब्रेक मिलेगा उसमें दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार तेईस तक के आपको सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। अब मुद्दा ये है कौन से रिसोर्सेज का यूज करें। आपको पता है हमारा इस चैनल का एक जेई लैंडिंग पेज है जिसका डिस्क्रिप्शन आपको इस video के नीचे मिल जाएगा, उस पर जाकर के आप देखिएगा आपको चैप्टर वाइज पीवाईक्यू मिल जाएँगे। तो आप उन चैप्टर वाइज पीवाईक्यूज को सॉल्व करना है भाई, ठीक है। सर इसके बाद आप जेई एडवांस का भी session लेंगे क्या? देखिए जेई एडवांस का session अभी तो नहीं लूंगा, लेकिन जेई मेंस के बाद लूंगा, ठीक है। अभी तो सिर्फ जेई मेंस के ही session होंगे। यस, चलिए ये वाला क्वेश्चन ट्राई करिए। ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, मुझे लगता है कि आप क्वेश्चन पढ़ने के बाद बिना पेन चलाए भी आंसर निकाल सकते हैं। Just take your time and find the answer. बताइए क्या होगा।
आपके पास दो ब्लॉक हैं, एक टेन केजी का और अगला ब्लॉक है थर्टी केजी का, ठीक है। टेन केजी वाला ब्लॉक यहाँ रखा हुआ है और थर्टी केजी वाला ब्लॉक यहाँ कहीं रखा हुआ है। The block of 10 kg is move on a same line through a distance of 6 centimeter towards the other block. The distance through which the block of 30 kg. भाई ये डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। मैं यहाँ पर एक बात बोल सकता हूँ कि जो displacement of centre of mass है उसे आप क्या ऐसे लिख सकते हैं क्या, M one delta R one, M one into delta R one. Delta R one क्या है, जो एम वन मास है उसके स-, उसका displacement plus M two into delta R two. Delta R two क्या है, जो एम टू मास है उसका डिस्प्लेसमेंट अपॉन टोटल मास। लेकिन जैसा कि क्वेश्चन अगर आपने पढ़ा हो तो यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात लिखी गई है, to keep the position of centre of mass of a system remains unchange. Remains unchange का मतलब वो ये कहना चाह रहा है कि डेल्टा आर सी ओ एम की वैल्यू जीरो है, और अगर आप कह रहे हो delta R C M zero है तो इसका मतलब ये जो आपके सामने ये जो टर्म लिखा हुआ है it should be equal to zero. मेरे भाई ये बताओ, पहला मास दस KG into delta R one, delta R one की जो वैल्यू है पहले के लिए सिक्स होगी, बोलो क्लियर है। अब आते हैं दूसरे वाले पे, दूसरे का मास है तीस, लेकिन उसका डिस्प्लेसमेंट नहीं पता, लेकिन भाई ये वैल्यू क्या हम जीरो कर दें? जीरो करेंगे तो आपको देख के समझ आ रहा है कि डेल्टा आर टू की वैल्यू यहाँ पर आ जाती है माइनस सिक्सटी बाई थर्टी, जो कि आप लिख सकते हैं माइनस टू। क्या लिख सकते हैं, माइनस टू। माइनस ये बता रहा है कि उसको आप दूसरे वाले ब्लॉक के पास लाएँगे या दूर ले जाएँगे, पास लाना पड़ेगा, सिंपल सी बात है भाई। ये दस केजी इसको डिस्प्लेस करके इधर ले गए, तो यहाँ पे जो तीस केजी रखा हुआ है इसको डिस्प्लेस करके इधर ले आइए, क्लियर। इसलिए यहाँ पे आंसर क्या होना चाहिए, टू सेंटीमीटर अवे या टुवर्ड्स, ये सॉरी अवे नहीं होगा, टुवर्ड्स होगा। Answer should be three, answer should be three. Kirti ने आंसर दिया दो, अंतरा ने आंसर दिया दो। बेटा दो आंसर नहीं होगा, दो आंसर एकदम गलत है। हिप हॉप तीन, yes third will be the correct. Yes Raj Singh, नींद आ रही है भाई साहब को। एक बात समझ रहे हैं कि एक को इधर ले गए तो दूसरे को उसके पास लाना पड़ेगा ना, दूर ले जाएँगे तो Centre of mass आगे चला जाएगा। ये नेगेटिव साइन यही बताना चाह रहा है कि टुवर्ड शिफ्ट करना पड़ेगा। ठीक है भाई, अब हम आते हैं यहाँ पे कोलिजन पर। चलिए, कोलिजन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्या सभी लोग तैयार हैं भाई कोलिजन अटेम्प्ट करने के लिए? सभी लोग तैयार हैं? देखिए भाई एक काम करते हैं, मुझे लग रहा है अपनी जनता काफी ज्यादा थक चुकी है, ठीक, कुछ लोगों की मॉर्निंग में भी क्लासेस हैं, आ, आज का session अपन लोग Centre of Mass तक का ही रखते हैं, रोटेशन के लिए एक अलग से लेकर के आएंगे session, ठीक है, और उसमें सिर्फ रोटेशन कवर करेंगे। इतना तो कर सकते हो ना अभी, कि इतना भी नहीं हो पा रहा तुम लोगों से, समझ रहा हूँ थोड़ा लेट हो चुका है। अब भाई देखो क्या था कि सुबह तो ले नहीं सकता था session क्योंकि मेरी ऑलरेडी क्लासेस थी, तुम्हें भी पता है, है ना, ऑफलाइन में मेरी क्लासेस रहती हैं, तो ये session हम रात को ही रख पाते हैं, और वो भी आठ बजे के बाद रखा है तो वक्त तो लगता ही है। <clears throat> हाँ भाई चलो चलो ठीक है, कोलिजन पे आते हैं। ध्यान से देखना, कोलिजन दो तरीके के होते हैं, एक हेड ऑन और दूसरे कौन से होते हैं बताओ जल्दी, ऑब्लिक। हेड ऑन तुम्हें पता ही होंगे। हेड ऑन कोलिजन वो कोलिजन्स होते हैं जिसमें जो वेलोसिटी वेक्टर्स होते हैं पार्टिकल्स के, वो along the line of impact होते हैं, मतलब आमने सामने से जो टक्कर होती है ना उसको हेड ऑन बोलते हैं, ठीक है। और जो हेड ऑन नहीं है वो ऑब्लिक है। तो अभी मैं सबसे पहले जो चर्चा करने जा रहा हूँ वो हेड ऑन कोलिजन के बारे में करने जा रहा हूँ। मैं आपको यहाँ पे कुछ चीजें बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। जैसे बॉडी है एम वन, और मान लीजिए ये यहाँ पर you one velocity से जा रहा है, दूसरा बॉडी है एम टू जो कि you to velocity से जा रहा है। इन दो बॉडीज में कोलिजन हुआ। कोलिजन के बाद ये वाली बॉडी we one से जा रही है और ये वाली बॉडी we to से जा रही है। U one U two initial velocities हैं और V one V two final velocities हैं। कोई भी क्वेश्चन आता है, मैं आपको बता दूं, अभी मैं हेड ऑन कवर कर रहा हूं, और हेड ऑन भी भाई तीन तरीके का होगा, एक इलास्टिक, एक इनइलास्टिक और एक और होगा इसी का special case perfectly inelastic. Elastic का मतलब ई का वैल्यू वन, इनइलास्टिक का मतलब ई का वैल्यू वन और जीरो के बीच में होगा, और परफेक्टली इनइलास्टिक का मतलब ई का वैल्यू जीरो होगा। ई क्या है? कॉफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, आप सभी को पता ही होगा। तो देखिए जनरली आपके सामने ये सिचुएशन आती है जो कि मैं अभी हेड ऑन में आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। तो यहाँ पे दो तरीके होते हैं करने के, एक तरीका होता है मोमेंटम कंजर्वेशन से पहली इक्वेशन और दूसरी इक्वेशन ई वाली से। मैं यहाँ पे एक दूसरा मेथड फॉलो करता हूँ, होपफुली आप में से कुछ लोगों को पता भी हो और हो सकता है कुछ लोगों को ना भी पता हो, ठीक। सर कोलिजन थोड़ा बेसिक से पढ़ाना, एकदम इलेवेंथ में भी नहीं पढ़ा था अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है, मैं जो बता रहा हूँ ध्यान से सुनते जाओ, तेरे कॉन्सेप्ट सारे क्लियर हो जाएंगे। तो देखना यहाँ पर अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ये कोलिजन हो रहा है दो बॉडीज में, तो ये बात समझ में आनी चाहिए कि यहाँ पे कोई और एक्सटर्नल फोर्स नहीं है। मतलब M1 ने M2 पर और M2 ने M1 पे जो फोर्स लगाया ना वो इंटरनल फोर्सेज हैं, और अगर इंटरनल फोर्सेज हैं तो मोमेंटम कंजर्व होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि Centre of mass की जो वेलोसिटी है वो चेंज नहीं होगी, क्योंकि Centre of mass की वेलोसिटी को सिर्फ कौन चेंज करता है, एक्सटर्नल फोर्स। मैं एक फॉर्मूला बता रहा हूँ, V1, V1 है बॉडी 1 की फाइनल वेलोसिटी, उसका फॉर्मूला पता है क्या है, 1 plus E times of VCOM minus E times of U1, this is V1। और अगर आपसे मैं कहूं V2 निकालिए तो V2 की वैल्यू लिखूंगा 1 plus E times of VCOM minus E times of U2। These are the final velocities. ये फॉर्मूले अगर आपको याद रहे तो आप इन क्वेश्चंस को बहुत आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। आपको पता है इलास्टिक कोलिजन कौन सा कोलिजन होता है? इलास्टिक कोलिजन वो कोलिजन होता है जिसमें मैकेनिकल एनर्जी throughout the motion remains conserve रहती है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि ड्यूरिंग द कोलिजन किसी भी तरह की मैकेनिकल एनर्जी का लॉस नहीं होता, लेकिन ऐसा किसमें होता है? इलास्टिक कोलिजन में। इन इलास्टिक कोलिजन वो कोलिजन होते हैं जिसमें मैकेनिकल एनर्जी का लॉस होता है, और परफेक्टली इन इलास्टिक कोलिजन वो कोलिजन होते हैं जिसमें मैकेनिकल एनर्जी का लॉस सबसे ज्यादा होता है। ठीक, तो पहले तो ये फॉर्मूले आप होपफुली याद रख पाएंगे। ठीक है, अब मैं इसके आगे बढ़ता हूं। ये V1 और V2 मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अभी मैं चर्चा हेड ऑन कोलिजन की कर रहा हूं। किसकी कर रहा हूं? हेड ऑन कोलिजन की। यहाँ पे जो टर्म आया E, ये E क्या होता है? E होता है इंपल्स ड्यूरिंग द रिफॉर्मेशन और इंपल्स ड्यूरिंग द डिफॉर्मेशन का रेशियो, मतलब I2 divided by I1। आपको पता है जब दो बॉडीज कोलाइड करती हैं तो पहले बॉडी की शेप चेंज होती है, मतलब बॉडी डिफॉर्म होती है, और बाद में बॉडी दोबारा से रिफॉर्म होती है, बॉडी दोबारा से अपने एक्चुअल शेप और साइज को रिगेन करने का कोशिश करता है। तो डिफॉर्मेशन और रिफॉर्मेशन के दौरान उस बॉडी पे जो इंपल्स लगता है ये उसी का रेशियो है। जैसा कि मैंने बताया कि जो E का वैल्यू है वो 0 से 1 के बीच में कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे इक्वलिटी भी लगा लीजिएगा, मतलब E का वैल्यू 1 तो इलास्टिक, E का वैल्यू 1 और 0 के बीच में है तो इनइलास्टिक, E का वैल्यू 0 तो perfectly inelastic. Newton's law of collision के हिसाब से यहाँ पे जो E की वैल्यू है ये बराबर यहाँ पे किसकी होती है, वेलोसिटी। ये जो टर्म ऊपर लिखा हुआ है, बी केयरफुल, ध्यान से देखिएगा, ये टर्म आपके सामने लिखा है velocity of separation, velocity of separation. और ये टर्म जो नीचे लिखा है ना बेटा, ये पता है क्या होता है, velocity of approach. Point is this, important point क्या है कि ये जो वेलोसिटीज है ना, जैसे हेड ऑन कोलिजन में तो बोलने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि इनिशियल और final velocity line of impact के अलोंग ही होती है। लाइन ऑफ इंपैक्ट का मतलब कितने लोगों को पता है? हाउ मेनी ऑफ यू जो जानते हैं कि लाइन ऑफ इंपैक्ट का मतलब क्या होता है?
लाइन ऑफ इंपैक्ट का मतलब होता है जब दो बॉडीज में कोलिजन हुआ। जैसे कि ध्यान से सुनना, ये एक M1 बॉडी है, ये एक M2 बॉडी है। मान लीजिए ये बॉडी इस डायरेक्शन में U1 से जा रहा है और ये U2 से जा रहा है। कुछ देर बाद ये दोनों बॉडीज एक दूसरे से टकराएंगे। तो जब ये टकराएंगे तो दोनों एक दूसरे पे फोर्स लगाएंगे। जो फोर्स है वो फोर्स किधर लगेगा? मैं कह सकता हूं वो फोर्स इस लाइन के अलोंग लगेगा। इस लाइन को अपन कहेंगे कॉमन नॉर्मल। तो यहां पर हेड ऑन कोलिजन में तो ये वेलोसिटी ऑलरेडी इस कॉमन नॉर्मल के अलोंग ही होती है और इसी को पता है क्या बोला जाता है? लाइन ऑफ इंपैक्ट। क्या कहा जाता है? Line of impact. आगे जाके जब आप ऑब्लिक कोलिजन पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि ये जो वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन और वेलोसिटी ऑफ अप्रोच ले रहे हैं ये हमें along the line of impact लेनी होती है। बी केयरफुल, यहां ध्यान से देखना, ऊपर अगर टू माइनस वन कर रहे हैं तो नीचे वन माइनस टू करिएगा। मतलब ऊपर टू वाली बॉडी में से अगर पहली वाली बॉडी की वेलोसिटी को माइनस किया है तो नीचे पहली वाली में से दूसरी वाली वेलोसिटी को माइनस करिएगा। बहुत बढ़िया। अगर कोई आपसे पूछे कि यार सर ये इस ई से क्या होगा, इस ई से क्या होगा, तो मैं कहूंगा अगर हमें ई का वैल्यू पता चल जाए क्वेश्चन में तो हम ये बता सकते हैं कि कोलिजन किस तरीके का हो रहा है। अब देखना ध्यान से, जैसे मैं एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन देता हूं, आपको अपने आप ही सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। जैसे मैंने कहा ये एक वन केजी का बॉडी है जो आगे की तरफ थ्री मीटर पर सेकेंड से मूव कर, और यहाँ पर एक और बॉडी है टू केजी का, वो इस समय रेस्ट पर है। और सपोज इन दो बॉडीज में कोलिजन हुआ और मुझे ई का वैल्यू हाफ दिया हुआ है, और now they are asking you कि बताइए कि कोलिजन के बाद बॉडी वन और बॉडी टू का वेलोसिटी क्या होगा। क्वेश्चन समझ आया आप लोगों को? यहाँ पे बहुत अलग-अलग तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, जिसमें से एक क्वेश्चन ये है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। ये बॉडी वन है, ये बॉडी टू है। कोलिजन हुआ बॉडी वन और टू की, हमें फाइनल वेलोसिटीज निकालनी है। फटाफट से सॉल्व करिए और बताइए। ये पूछ रहे हैं शिवा चंद्रमौली कि sir how will you find the VCM of a unknown body. अरे बेटा एक बात बताओ, क्या यहाँ पे तुम इस सिस्टम का वीसीएम नहीं निकाल सकते? क्या लिखोगे? One into three plus two into zero divided by the total mass. VCM कितना आ गया? वन। अब मुझे अगर we one निकालना है, क्या वो फॉर्मूला आप सभी को याद है? One plus E, one plus E, E का value one by two multiplied by, बताइए जल्दी से क्या था? One plus E multiplied by VCM, VCM कितना है? वन माइनस ई, ई की value one by two into U one, U one कितना है? तीन। फॉर्मूले की इंपॉर्टेंस समझिए भाई, अभी फॉर्मूला बता आप लोगों को यहाँ पे देखो ये रहा।
अगर आप बॉडी वन का फाइनल वेलोसिटी निकाल रहे हैं तो यहाँ पर बॉडी वन का ही इनिशियल वेलोसिटी आएगा, और अगर आप बॉडी टू का फाइनल वेलोसिटी निकाल रहे हैं ये, तो यहाँ भी बॉडी टू का इनिशियल वेलोसिटी आएगा। बोलो क्लियर? बताओ यहाँ पर इसको सॉल्व करने पे बेटा कितना आएगा? ये वैल्यू आपको बहुत क्लियरली समझ में आ रही होगी यार, three by two minus three by two, अरे यार मेरा तो जीरो आ रहा है, क्या आप लोगों का भी जीरो आ रहा है क्या? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इसका मतलब कोलिजन होने के बाद ये वाली बॉडी तो रेस्ट पे आ चुकी है भाई, ये वाली बॉडी तो किस पे आ जाएगी, रेस्ट पे आ जाएगी। अब मैं बात करूँ अगर टू केजी वाले की तो वो हम निकाल सकते हैं, वो कैसे लिखोगे बताओ? देखो पहला टर्म तो वही रहेगा, one plus one by two into one minus क्या करोगे, वन बाई टू इंटू इसका इनिशियल वेलोसिटी जो कि कितना है जीरो। तो बताइए यहाँ पर ये टर्म कितना है, थ्री बाई टू। क्वेश्चन निकालने के बाद मेरे भाइयों अगर आपके मन में कॉन्फिडेंस ना आए तो घबराने की जरूरत नहीं है। मैं आपको तरीका बताऊँ, अगर आपको लग रहा हो कि पता नहीं मेरी कैलकुलेशन सही है गलत, तो आप क्या करना कि उस सिस्टम का इनिशियल मोमेंटम और फाइनल मोमेंटम एक बार चेक कर लेना। अगर इनिशियल और फाइनल मोमेंटम बराबर है तो आपका आंसर एकदम सही है। जरा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे इनिशियल मोमेंटम तीन है, इसका तो जीरो था। फाइनल मोमेंटम में जरा देखिए दो और इंटू तीन बटे दो, जरा चेक करिए क्या यहाँ पे मोमेंटम कंजर्व है या नहीं। मोमेंटम कंजर्व है, इनिशियल भी तीन है फाइनल भी तीन है, इसका मतलब हमने आंसर अपना एकदम सही निकाला है। पक्का? ओके नाइस वंडरफुल। चलिए अब मैं यहाँ पे आगे बढ़ता हूँ। यहाँ पर एक और सवाल बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि what is a change in kinetic energy, what is a change in kinetic energy, उसे मैं यहाँ पर बताता हूँ कैसे कैसे निकालोगे बताओ। एक आम आदमी कैसे निकालेगा? अगर आपसे ये पूछा जाए कि मैकेनिकल एनर्जी में कितना लॉस हुआ है, जैसे कि आपने अभी थोड़ी देर पहले फ्रैक्शनल चेंजेस निकाले थे, आपसे क्या पूछा गया, चेंज इन मैकेनिकल एनर्जी। आप कहीं ये तो नहीं सोच रहे कि जीरो आएगा? कितने लोगों को लग रहा है कि आंसर जीरो आएगा? बेटा आंसर जीरो नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे ऑब्जर्व करो ई का वैल्यू वन बाई टू है, ई का वैल्यू वन बाई टू का मतलब इनइलास्टिक कोलिजन है, और अगर इनइलास्टिक कोलिजन है तो ये तो तय है कि मैकेनिकल एनर्जी लॉस होगी। जीरो तब आता जब ई की वैल्यू वन होती। बताओ कैसे निकालोगे? इनिशियल काइनेटिक एनर्जी लिखो कितनी आ रही है, हाफ मास वन इंटू थ्री का स्क्वायर, मेरे हिसाब से नाइन बाई टू जूल आ रही है। और फाइनल काइनेटिक एनर्जी बताओ कितनी आ रही है, हाफ मास दो इंटू नौ बटे चार, मेरे हिसाब से नाइन बाई फोर आ रही है। डन। तो बताना यहाँ पे चेंज कितना आ रहा है। चेंज लिखना है मैकेनिकल एनर्जी का, इनिशियल वाली ज़्यादा है नौ बटे दो और फाइनल वाली कम है नौ बटे चार। मेरे हिसाब से ये जो चेंज है वो चेंज कितना आ गया, नाइन बाई फोर जूल आ गया।
मैं आपको यहाँ पर एक और तरीका बताता हूँ, देखना चाहोगे? ये जो तरीका आपको बताने जा रहा हूं अभी, सुनना ध्यान से। अच्छा अब आई ना काम की बात। मैं वही सोच रहा था, एक टूल था हमारे पास जिसका हम यूज करते थे, बहुत शानदार। वो टूल मैं बहुत देर से यूज नहीं कर पा रहा था, अब यूज कर सकता हूँ। यस परफेक्ट। हाँ जी देखिएगा मैं आपको क्या बता रहा था। देखो ये वाला मेथड बड़ा लेंदी है। अगर कभी आपसे चेंज इन मैकेनिकल एनर्जी या fractional change in kinetic energy पूछ लिया तो तुम इतनी मेहनत करोगे, फाइनल स्पीड निकालोगे, फिर फाइनल काइनेटिक एनर्जी निकालोगे। इस बार तो फिर भी आसान था क्योंकि तुम्हारी किस्मत अच्छी थी। क्यों अच्छी थी? क्योंकि इनिशियल कोलिजन से पहले एक बॉडी रेस्ट पे थी और कोलिजन के बाद दूसरी बॉडी रेस्ट पे आ गई थी, इसलिए तुम्हारी किस्मत अच्छी थी। अगर ये यहाँ पे दोनों बॉडी मूव कर रही होती तो तुम खुद सोचो तुम्हारे सामने कितना बड़ा एक्सप्रेशन बनता। तो मैं यहाँ पे आपको बताने जा रहा हूँ एक formula loss in kinetic energy का। अगर कभी भी कोई भी कोलिजन होता है और उसमें काइनेटिक एनर्जी का अगर आपने लॉस निकालना है, क्या निकालना है? लॉस। तो बेटे इस लॉस को आप कैसे लिख सकते हो पता है? Half M one M two upon M one plus M two, ये है reduce mass, into initial relative velocity का square multiplied by one minus E square. ये आपके नोट्स में हो सकता हो, नहीं है तो याद कर लो, मैं यही कहूंगा। जिन लोगों ने मेरे लेक्चर्स काफी डिटेल में पढ़े हुए हैं उनको पता होगा कि हाँ ये फॉर्मूला मैंने ड्राइव किया है क्लास में। तो मेरे भाई एक बात बताना, अब यहां से ये सवाल सॉल्व करना बहुत आसान हो जाता है। जैसे कि इस क्वेश्चन में मुझे लॉस अगर कैलकुलेट करना है ना, लॉस, तो मैं कैसे लिखूंगा पता है? Half reduce mass, reduce mass क्या होगा? One into two upon one plus two into relative velocity का स्क्वायर। इनिशियल रिलेटिव वेलोसिटी थ्री है तो थ्री का square nine into one minus E square, मतलब one minus one by four. यहाँ पे ये टर्म कैंसिल आउट, ये टर्म कैंसिल आउट, थ्री। तो यहाँ पे जब हम लॉस लिखेंगे तो three into four minus one that is three by four, और ये वैल्यू देखो नौ बटे चार जूल। बताओ कितना समय लगा। इस फॉर्मूले से आपको काफी सारी चीजें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन भी हो रही हैं कि अगर इलास्टिक कोलिजन होगा तो ई वन होगा, बोलो होगा या नहीं? अगर इलास्टिक कोलिजन है तो ई वन होगा, और ई वन है तो what is a loss in kinetic energy? Zero, क्योंकि इनिशियल काइनेटिक एनर्जी और फाइनल काइनेटिक एनर्जी बराबर होती है इलास्टिक कोलिजन में। अब आप सोचिए कि लॉस मैक्सिमम किस में होगा, उसमें मैक्सिमम होगा जहां पे ई की वैल्यू जीरो होगी, और ई का वैल्यू जीरो किस में होता है? परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन में। परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन में just after the collision velocity of separation zero हो जाता है। मतलब जस्ट आफ्टर द कोलिजन मैं ये कह सकता हूं बोथ ऑफ द ब्लॉक्स की जो वेलोसिटी है वो सेम हो जाती है।
ओके ठीक है, डन, आगे बढ़ते हैं भाई। ये इनइलास्टिक हो गया। स्पेशल केसेस, देखिए दो स्पेशल केसेस हैं जो हमें पता होने चाहिए। पहला स्पेशल केस क्या है, केस नंबर वन जो मैं यहाँ पे डिस्कस कर देता हूँ आप लोगों के साथ। अच्छा ये लोगो होता है तो ये मूव करता है फिर, डन डन, समझ गया, ये दिक्कत थी उस समय। हाँ पहला केस क्या है कि मान लो ये बॉडी एम वन जो कि आगे की तरफ यू वन से जा रहा है, और ये दूसरा बॉडी है एम टू जो आगे की तरफ यू टू से जा रहा है, इनके बीच में कोलिजन हुआ इलास्टिक। कैसा कोलिजन हुआ? इलास्टिक। तो पता है क्या होता है, अगर इलास्टिक कोलिजन हो रहा है दो बॉडीज के बीच में, लेकिन इन दोनों बॉडीज के मासेज अगर बराबर हो जाए, मतलब अगर एम वन एम टू के बराबर हो जाए तो ये वेलोसिटीज इंटरचेंज हो जाती हैं। हाँ हाँ आपने बिल्कुल सही सुना, मतलब मैं ये कह सकता हूं कि कोलिजन के जस्ट बाद इसकी जो वेलोसिटी है जिसको आप v1 कह रहे थे, और कोलिजन के जस्ट बाद इसकी जो वेलोसिटी है जिसे आप v2 कह रहे थे, तो जो v1 है वो u2 हो जाएगा और जो v2 है वो u1 हो जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों, लेकिन ऐसा हमेशा नहीं, तभी होगा जब आइडेंटिकल बॉडीज में हेड ऑन इलास्टिक कोलिजन हो। प्लीज नोट डाउन कर लीजिएगा इस बात को कि अगर हेड ऑन इलास्टिक कोलिजन दो आइडेंटिकल बॉडीज में होता है तो वेलोसिटीज इंटरचेंज हो जाती हैं। इस बात को मैं प्रूव भी कर सकता हूं यहाँ पर। अगर मैं आपसे पूछूं वीसीएम निकालिए तो आप लिखेंगे m into U one plus m into U two, दोनों मास सेम है, डिवाइड बाय टू एम। ये देखो कितना आ गया, U one plus U two divided by two. एक minute, yes, U one plus U two divided by two. बोलो डन। अब देखना ध्यान से, मुझे अगर we one निकालना है, फॉर्मूला बताया था थोड़ी देर पहले, one plus E, one plus E, E की वैल्यू वन है तो one plus E that is two into V C M, V C M कितना है U one plus U two divided by two minus U one, ये वैल्यू कितनी आ गई यू टू। अगर मैं आपसे पूछूं वी टू बताइए, वी टू कैसे लिखेंगे, two multiplied by U one plus U two divided by two minus of U two, ये देखिए कितना आ गया यू वन। चेक करो, क्या मैंने जो बात बोली थी क्या वो आपको समझ में आ रही है? मैंने अगर बोला ना वेलोसिटीज इंटरचेंज हो जाती हैं तो इसका मतलब you should conclude the direction also. मतलब अगर मैं यहां पर आपके सामने ये सिचुएशन दे दूं, ध्यान से सुनना यार, मैंने कहा एक केजी का बॉडी आगे की तरफ जा रहा है दो मीटर पर सेकंड से, और यहाँ पे एक केजी का बॉडी इस डायरेक्शन में आ रहा है वन मीटर पर सेकंड से, और इनके बीच में जो कोलिजन है वो इलास्टिक है। इनके बीच में जो कोलिजन है वो कैसा है, एक है। क्या हुआ भाई, हाँ कोलिजन कैसा है, इलास्टिक है भाई।
ठीक, अब तुम सोचना वेलोसिटीज इंटरचेंज हो जाएँगी तो क्या होने वाला है। वेलोसिटीज इंटरचेंज हो जाएँगी तो अगर मैंने इसको बॉडी को ए बोला और इसको बॉडी को बी बोला तो जस्ट आफ्टर द कोलिजन जो बॉडी ए है वो अपोजिट डायरेक्शन में वन मीटर पर सेकंड से चलेगी। ये है आपकी ए बॉडी, और जो बॉडी बी है ना बेटे वो इस डायरेक्शन में आपकी टू मीटर पर सेकंड से चलेगी। बोलो भाइयों, समझ में आया कि नहीं आया? क्या ये बात याद रहेगी? <clears throat> Velocity interchange special case, sir इसमें वेलोसिटी इंटरचेंज नहीं होगा। किस केस में नहीं होगा बे? मिस्टर किलर डेक ये बकवास कर रहा है बहुत देर से। नहीं नहीं सही है, ठीक। तो पहला स्पेशल केस ये है, दूसरा स्पेशल केस और बताता हूं आपको इसके अलावा। हम्म, यहाँ पे यस, एक और स्पेशल केस देखिएगा कि मान लीजिए कि दो ऐसी बॉडीज में कोलिजन होता है जिसमें से एक बॉडी का मास पहली वाली बॉडी से बहुत ज्यादा है। मतलब मैं ये कह सकता हूं ये वाली कंडीशन, मतलब मान के चलिए एक प्लास्टिक की बॉल फेंक करके मारी एक ट्रक में, <laughs> किसमें मारी? ट्रक में, या एक प्लास्टिक की बॉल किसी बहुत हैवी ऑब्जेक्ट में फेंक करके मारी। अब ये मान लो आगे v1 से जा रहा है, ये आगे v2 से जा रहा है, और मान लो इनमें कोलिजन हुआ, coefficient of restitution E1। Collision के बाद एक मिनट इसको v1 v2 से चेंज कर लेते हैं, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा। इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या थी u1 और इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या थी u2। तो कोलिजन के जस्ट बाद इसकी वेलोसिटी है v1 और इसकी वेलोसिटी क्या है v2। ये है m1 और ये है m2। बोलो दिख रहा है सभी को भाई? हाँ भाई। अब बात ये आती है कि v1 और v2 क्या होंगे। तो पहली बात तो अगर मैं आपसे ये कहूं VCM निकालो, VCM क्या लिखोगे? m1 u1 plus m2 u2 divided by m1 plus m2। देखो यहाँ पे काम की बात बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। जो हैवी मास है ना उसको कॉमन ले लो। हैवी कौन है, m1 या m2? हैवी कौन है जल्दी बताइए, m1 और m2 में से हैवी कौन है यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको देख के समझ आ रहा है कि जो m2 है वो हैवी है तो वो बाहर आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा? अंदर बनेगा आपका m1 upon m2 into u1 plus u2 upon, यहां से भी आप m2 को बाहर कॉमन निकाल लीजिए, अंदर बचेगा आपके पास m1 upon m2 plus one. m2 से m2 कैंसिल आउट। यहां पे ऑब्जर्व करना, ये वाला टर्म अप्रोक्सीमेटली जीरो को अप्रोच करेगा, क्योंकि जो हैवी मास है वो नीचे है, जो लाइटर मास है वो ऊपर है। और यहाँ पे भी जरा ऑब्जर्व करना, ये वाला टर्म भी अप्रोक्सीमेटली जीरो को अप्रोच करेगा। तो यहाँ पर वीसीएम अगर ऑब्जर्व करो तो बेटा ये U2 के बराबर आ रहा है। काम की बात, मुद्दे की बात यही है, इसी रिजल्ट को बस याद रखिएगा कि जो Centre Of Mass की वेलोसिटी होती है वो अप्रोक्सीमेटली जो हैवी ऑब्जेक्ट है उसकी जो वेलोसिटी है उसी के बराबर होती है। अगर ये बात याद है तो ये स्पेशल केस के क्वेश्चन आप बहुत जल्दी से डील कर सकते हैं। कैसे, सुनना। अगर आपसे ये पूछा जाता है V2 क्या होगा, तो आप V2 का फॉर्मूला क्या लिखते हैं, one plus E into V C M, लेकिन VCM को क्या लिखोगे, U2 minus E times of U2। तो देखना ये बराबर किसके आ रहा है, क्या ये U2 ही आ रहा है। अगर एक लाइटर ऑब्जेक्ट बहुत हैवी ऑब्जेक्ट से टकराएगा तो मेरे भाई एक बात याद रखना कि जो हैवी ऑब्जेक्ट है उसकी वेलोसिटी में चेंज नहीं आएगा, या हम ये कह सकते हैं चेंज इतना कम आएगा कि हम उसे नेग्लेक्ट कर सकते हैं। अब आप सोचिए एक ट्रक जा रहा है, उसकी स्पीड पांच मीटर पर सेकंड है और आपने एक बॉल फेंक के मारी पचास मीटर पर सेकंड से, तो ट्रक पे क्या कोई फर्क पड़ेगा बताइए? ट्रक तो कहेगा कि ऐसी पचास बॉल भी मार लो तब भी मेरे पे फर्क जो पड़ेगा वो बहुत कम होगा, है ना भाई, क्लियर। लेकिन हाँ, इसकी वेलोसिटी पे अच्छा खासा फर्क पड़ जाएगा। अगर आप v1 निकालोगे तो ये आएगा one plus E times of VCM, VCM क्या होगा, U2 minus E times of U1। तो इसमें फर्क देखने को मिलेगा, लेकिन इस वाले केस में, पहले वाले केस में आपको, सॉरी, हैवी ऑब्जेक्ट वाले केस में फर्क देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, बस काम की बात तुम्हें यही याद रखनी है कि अगर हैवी ऑब्जेक्ट है तो उसका जो वीसीएम होगा वो उसके हैवी ऑब्जेक्ट की जो वेलोसिटी है उसके बराबर होगा। अब जैसे कि मैं यहाँ पर ये क्वेश्चन दे सकता हूँ आप लोगों को, एक क्वेश्चन ट्राई करिएगा। जैसे मैं आपको ये कहूँ कि देखना भाई, एक ऑब्जेक्ट ये इस डायरेक्शन में जा रहा है टू मीटर पर सेकेंड से, और यहाँ पर एक हैवी वॉल है जो आगे की तरफ जा रही है वन मीटर पर सेकेंड से, और इनके बीच में कोलिजन होता है भाई, और सपोज ई का वैल्यू मुझे हाफ दिया है, ये क्वेश्चन है। जब ऐसे क्वेश्चंस आते हैं ना, जब बोला जाता है कि एक हैवी ऑब्जेक्ट है, तो उस केस में आपको इवन बॉडी के मासेस देने की भी जरूरत नहीं है। अगर मुझे यहाँ पे इवन ये भी नहीं पता ना कि बॉडी के मासेस क्या हैं, तो भी मैं आंसर निकाल सकता हूं, क्योंकि मैंने ये बोल दिया ना कि यार ये जो बॉडी है ना M2, वो बहुत ज्यादा हैवी है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जो M2 है उसकी वैल्यू M1 के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा है। तो अब आप खुद सोचिएगा, अगर इस केस में मैं आपसे पूछूं VCM क्या होगा, तो आप कहेंगे कि ये वन ही होगा। तो यहां पर अगर आफ्टर द कोलिजन आप इसकी वेलोसिटी निकालना चाहते हैं, जिसको मैंने v1 कहा, आप v1 बताइए कैसे लिखेंगे? V1 लिखेंगे one plus E, one plus E that is one by two.
multiplied by V C O M. V C O M की वैल्यू क्या लिखेंगे, 1 minus one by two multiplied by two. देखो भाई ये टर्म क्या आ रहा है, three by two minus one, और मेरे हिसाब से ये वन बाई टू आ गया। क्या वन बाई टू आ रहा है क्या? जल्दी से कंफर्म करो भाई, कौन कंफर्म करेगा इस बात को? कुशल बंसल वन बाई टू, बहुत बढ़िया। इसका मतलब ये वैल्यू जो है वो वन बाई टू हो जाएगी और हम ये कहेंगे कि एम टू पर कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, एम टू अभी भी मस्त होकर के मस्त मौला चाल चलता जाएगा आराम से, खूब टकराओ, हमारी वेलोसिटी पे कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला। हाँ भाई क्लियर। यहाँ पर कई कई बार ये सवाल पूछ लिया जाता है, इंपल्स बताओ। आपको पता है इंपल्स बराबर क्या होता है? इंपल्स बराबर होता है चेंज इन मोमेंटम। अगर आपसे यहाँ पे ये सवाल पूछा जाए कि ये बताओ कि ये जो एम वन मास था इसके इंपल्स में कितना चेंज आया, वो भी हम निकाल देंगे। इसकी इनिशियल वेलोसिटी 2 है, फाइनल वेलोसिटी वन बाई टू है, लेकिन हाँ उसके लिए मास की जरूरत पड़ेगी। मान लो मास इसका वन के जी है, तो क्या आप इंपल्स निकाल सकते हो? ओके डन, नाइस। अरे भाई ये क्या है, चूहा है क्या? हम्म। भाई चूहा तो भाई पैरों तक पहुंच गया, डरा ही दिया इसने तो। <laughs> Yes yes yes, hello everyone, how is the जोश, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सभी लोग? All is good, everything is fine. अभी भी काफी सारे लोग मैदान में टिके हुए हैं, लगभग रात के दो बज के सत्तावन मिनट हो चुके हैं, लेकिन अपने भाई लोग अभी भी मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। आपके इस जज्बे को मेरा पूरा सलाम है भाई। सर बोर्ड को कुछ नहीं कर पाया तो आपके पीछे पड़ गया, मुझे भी वही लग रहा है यार, मुझे भी डर लग रहा है। एक तो इतने बड़े बड़े चूहे हैं ना, एक्चुअली में वो भी ये सोच रहा होगा ना कि यार इस टाइम पे तो कोई आता ही नहीं है, ये भाई आज कौन आ गया, ये कौन सन की आदमी है यार, रात को हमें अपना काम ही नहीं करने दे रहा। हम आराम से रात को आते हैं बारह बजे के बाद, यहाँ पे जो सोफे वोफे डले हुए हैं उन पे मौज मस्ती करते हैं, आराम से लोट मारते हैं सुबह तक छः सात बजे तक। आज तो भाई पता नहीं लाइटें ऑफ ही नहीं हो रही, ये भाई जा ही नहीं रहा, इतनी देर हो गई, तो वो लोग भी परेशान हो गए। आज क्या है ना, उनका कंफर्ट जो है, जो कूदते थे ना इधर उधर, आज बेचारे वो कूद नहीं पा रहे हैं।
हम्म, उसकी नींद नहीं, उसकी मौज मस्ती खराब कर दी है। एक्चुअली चूहों के साथ क्या होता है ना, वो लाइट में नहीं आते, जब अंधेरा हो जाता है तो आके मौज मस्ती करते हैं, तुम्हारी तरह हैं बिल्कुल। चलिए चलिए, Shiva Chandramouli, thank you sir, thank you for what sir. कल जीबी वन में कितने बजे क्लास है? आई थिंक सेवन फोर्टी पर है। कल पीटीएम होने की वजह से क्लासेस का ड्यूरेशन कम कर दिया गया है ना भाई। बढ़े आगे बढ़े भाई। <clears throat> चूहा भैया, चूहा भी फिजिक्स पढ़ पढ़ के इतना एक्साइटेड हो गया है ना कि उसकी काइनेटिक एनर्जी भी नॉन जीरो आ रही है। आप सोचिए चूहा भी यहाँ पे आके पैरों पे कोलिजन कर रहा है, उसे भी कोलिजन की फील आ गई। भाई तुम्हें कोलिजन की फील आई या नहीं आई ये बताओ तुम। ठीक है, भगवान जाने क्या लिखा हुआ है। हाँ देखना, मैं सबसे पहले बता दूं, कोलिजन ऑन फिक्स सरफेस बात करने वाला हूं। मान लीजिए ये सरफेस है आपकी, ये फिक्स है, यहाँ पे एक पार्टिकल यहाँ से आता है और यूँ टकराता है। वो जिस स्पीड से आया वो you one है और टकरा करके वो इधर जाता है, जिस स्पीड से जाता है वो we one है। टकराने से पहले ये लाइन ऑफ इंपैक्ट है, इसके साथ वो एंगल अल्फा बना रहा था और टकराने के बाद वो बीटा बना रहा है। मेरे भाइयों एक बात बताओ, क्या सभी को हेड ऑन कोलिजन समझ में आ गया? अगर आपको हेड ऑन कोलिजन समझ में आ गया ना, तो अब आप ये मान के चलिए ऑब्लिक कोलिजन तो अगले दो मिनट में आपको समझ आ जाएगा। जब दो बॉडीज में कोलिजन होता है तो जो फोर्स है वो लाइन ऑफ इंपैक्ट के अलोंग लगते हैं। तो लाइन ऑफ इंपैक्ट के अलोंग सब कुछ वैसा ही होता है जैसा आपने हेड ऑन कोलिजन में पढ़ा था, और लाइन ऑफ इंपैक्ट के परपेंडिकुलर कुछ होता ही नहीं है। मतलब मैं यहाँ पर ये कह सकता हूँ, जब ये पार्टिकल यहाँ पे आया तो आप शायद यहाँ पे ये समझ पा रहे होंगे कि इसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, हाँ इसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में you one थी। कितनी थी? You one. इस you one के दो कंपोनेंट किए जा सकते हैं, है ना, ये एंगल अल्फा, ये एंगल अल्फा, तो इसका ये वाला जो कंपोनेंट है वो कंपोनेंट क्या होगा? वो कंपोनेंट था you one cos alpha, और इसका ये वाला कंपोनेंट क्या था? You one sine alpha. इसी तरीके से जब वो टकरा के जा रहा था तो ये एंगल बीटा, तो ये वाला कंपोनेंट जो है वो होगा वी वन कॉस बीटा, और ये वाला जो कंपोनेंट है वो होगा वी वन साइन बीटा। मुद्दे की बात यह है कि लाइन ऑफ इंपैक्ट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कुछ भी नहीं होता। कुछ भी ना होने का मतलब है कि कोलिजन से जस्ट पहले और कोलिजन के जस्ट बाद जो वेलोसिटीज हैं वो एज इट इज सेम रहती हैं। जैसे कोलिजन से पहले ये वाला कंपोनेंट बताओ कितना, U one sine alpha. Line of impact मतलब समझ पा रहे हैं, कॉमन नॉर्मल। जब दो बॉडीज एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आते हैं तो जो कॉमन नॉर्मल है उसी को लाइन ऑफ इंपैक्ट कर रहा हूं। यहाँ पे ऑब्जर्व करिएगा, ये लाइन ऑफ इंपैक्ट है आपका, ठीक, हाँ, तो मैं यहाँ पर ये कहूँगा u one sine alpha, कौन सा alpha, u one sine alpha बराबर आपके किसके होगा, we one sine beta के। ये है पहली इक्वेशन। कौन सी इक्वेशन है, पहली इक्वेशन है। बोलो क्लियर है भाई? Sir, I don't have your subscription, but I have seen from some part of you. It's totally good lecture. Thank you so much भाई अंशु दयाल। <clears throat> हाँ, अब देखना लाइन ऑफ इंपैक्ट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में क्या होगा। लाइन ऑफ इंपैक्ट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में सब कुछ वैसा ही होगा जैसा इलास्टिक कोलिजन में होता है। यहाँ कोलिजन फिक्स सरफेस से हो रहा है, तो मैं यहाँ पर ये कह सकता हूँ कि ये जो फाइनल वाली वेलोसिटी है जिसको मैंने we one cos beta लिखा हुआ है, एक मिनट, यहाँ पर इस तरीके से लिखते हैं। हाँ, इनिशियल कितनी थी, you one cos alpha, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे आप ई से, ये बराबर पता है किसके होगा, we one cos beta के होगा। This is your second equation. दोनों इक्वेशन को डिवाइड मार दीजिए, डिवाइड मारेंगे you one से u one cancel, v one से we one cancel, तो यहाँ पर ये टर्म बनेगा टेन अल्फा अपॉन ई बराबर क्या, टेन बीटा। ये रिजल्ट भाई इंपॉर्टेंट है, अगर हो सके तो याद रखिएगा। अल्फा और बीटा पता होना चाहिए, यही रिजल्ट यहाँ पे इस पेज पर शायद लिखा हुआ था, टेन अल्फा अपॉन ई बराबर टेन बीटा। आपको यहाँ से देख करके समझ में आ रहा होगा कि ई की जो वैल्यू है वो जनरली लेस देन वन या इक्वल टू वन होती है। यहाँ पर अगर ये कोलिजन इलास्टिक होगा तो इलास्टिक कोलिजन में बॉडी जिस एंगल पर आ रही है उसी एंगल पे जाएगी। अगर एक बॉडी ऐसे टकराया तो ऐसे गया, यहाँ पे टकराने से पहले अगर ये एंगल 30 डिग्री था तो टकराने के बाद भी ये एंगल 30 डिग्री ही होगा। बोलो क्लियर है? और अदरवाइज ये वाला जो एंगल आप देख पा रहे हैं बीटा, ये वाला बीटा जो एंगल है वो अल्फा के बराबर या फिर उससे छोटा ही आएगा। कहानी क्या है ये समझने का प्रयास करिएगा कि ऑब्लिक कोलिजन में दिमाग मत चलाइए। ऑब्लिक कोलिजन में लाइन ऑफ इंपैक्ट के अलोंग, किसके अलोंग, लाइन ऑफ इंपैक्ट के अलोंग वही सारे रूल लगेंगे जो हेड ऑन में, और लाइन ऑफ इंपैक्ट के परपेंडिकुलर आपको कुछ भी नहीं करना। ठीक है भाई। सर लैपटॉप में से धुआँ निकलने लग गया है, बताओ यार तुम्हारे धुआँ निकलने लगा। मैं इससे पहले तुम्हें पता है एक बार 20 घंटे का भी session ले चुका हूँ। जिन लोगों ने लास्ट ईयर 20 घंटे का वो session अटेंड किया होगा उनका <clears throat> क्या हाल हुआ होगा भाई।
हाँ, अब मैं एक डायरेक्ट जल्दी से फटाफट वेरिएबल मास सिस्टम का एक फॉर्मूला बता देता हूँ आपको। ये फॉर्मूला आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब भी कोई बॉडी मूव कर रही होती है और उससे मास लगातार चेंज हो रहा होता है या मास का कॉन्टिन्यूस फ्लो हो रहा होता है, तो उस बॉडी के ऊपर एक फोर्स लगता है जिस फोर्स को हम थ्रस्ट फोर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? Thrust force. और इस थ्रस्ट फोर्स की जो वैल्यू होती है ना, ये बराबर होती है minus V into D M by D T. यहाँ पे जो वी लिखा है ना, ये वी आर है। ये वी आर क्या है? ये है रिलेटिव वेलोसिटी। देखो, तुम्हें अगर सिर्फ ये फॉर्मूला भी याद रह गया ना, तो तुमसे थ्रस्ट फोर्स के क्वेश्चन बन जाएंगे। क्या माइनस साइन क्या बता रहा है? माइनस साइन ये बता रहा है, जैसे कि फॉर एग्जांपल ये रॉकेट है, अब इस रॉकेट से गैसेज इजेक्ट हो रही हैं और गैसेज बाहर की तरफ जा रही हैं, और उन गैसेज की वेलोसिटी अगर रॉकेट के रिस्पेक्ट में वी आर है, तो इस पे जो फोर्स लगेगा ना, वो वेलोसिटी के अपोजिट डायरेक्शन में थ्रस्ट फोर्स लगेगा। अब इसका प्रूफ वगैरह अभी मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहा, मुद्दे की बात, काम की बात सिर्फ इतनी सी है कि ये फॉर्मूला याद कर लीजिए। और ये फॉर्मूला हमें तब यूज करना होगा जब किसी भी सिस्टम में आइदर मास या तो ऐड हो रहा हो या सब्ट्रैक्ट हो रहा हो। जब मास आइदर ऐड या सब्ट्रैक्ट होता है तो एडिशनल ये फोर्स लगता है जिसकी वैल्यू यहाँ पे आपके सामने लिखी हुई है, minus of V R into D M by D T. D M by D T क्या है बताइए जल्दी से। यहाँ पे D M by D T है rate of flow of mass. Done, rate of flow of mass. आइए क्वेश्चंस आ चुके हैं आपके सामने, फटाफट से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जेईई मेंस के पीवाईक्यू और इस चैप्टर को बाइंड अप करते हैं। क्या सभी लोग तैयार हैं भाई? फटाफट, अभी मुझे सभी की एकदम हाई एनर्जी चाहिए भाई। अब हम इस session के लगभग अंतिम पड़ाव पे पहुंच चुके हैं और आपके 10 से 15 मिनट पूरी हाई एनर्जी के साथ हम इस चैप्टर को बाइंड अप करना चाहेंगे। क्या सभी लोग मेरे साथ एकदम जोरदार तरीके से तैयार हैं? सो हाउस द जोश? यस, तैयार हो जाइए भाई। Aditya, Kirti, everyone is ready. आइए क्वेश्चन देखिए भाई, फटाफट क्वेश्चन पढ़िए। A body of mass 0.1 kg has an initial velocity of 3 i cap. It collide elastically with another body B of a same mass which has a velocity of 5 j cap. Okay, nice. ठीक है, after collision A moves with this velocity. Okay, the energy of B after the collision. Question समझ में आया? Collision हुआ है, collision के बारे में नहीं बताया गया, लेकिन आपको पता है during the collision momentum conserve होगा। आपको इनिशियल भी मोमेंटम पता है, और आपको फाइनली बॉडी ए का मोमेंटम पता है, तो मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन जो है वो एक मोमेंटम कंजर्वेशन का क्वेश्चन है, और अगर ये मोमेंटम कंजर्वेशन का क्वेश्चन है तो हम बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जरा बताइए क्या करना चाहिए। बी केयरफुल, एक बात का ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो इनिशियल वेलोसिटीज दी हुई है ना वो सेम डायरेक्शन में नहीं है। मतलब मुझे यहाँ पे मोमेंटम कंजर्वेशन आइदर एक्स या वाई के अलोंग नहीं लगाना होगा, मुझे यहाँ पे मोमेंटम कंजर्वेशन थ्री डी में लगाना होगा। तो मैं यहाँ पर अगर पहली वाली बॉडी की बात करूं, <clears throat> जरा देखते हैं, body B of a same mass, momentum conservation point one multiplied by three I cap. बोलिए क्लियर है? बोलो यस और नो। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ता हूं। Point one multiplied by five J cap, समझ में आया? This is a initial momentum. Final momentum बताइए क्या लिखेंगे? Point one multiplied by four and आगे आएगा यहां पे I cap plus J cap, बोलो क्लियर है? Plus point one into velocity vector. देखो भाई ये टर्म आपके सामने बनेगा, ये टर्म आपके सामने बनेगा, क्या ये बात सभी को क्लियर है? यहां पर इसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। पहला टर्म थ्री आई कैप, ये वाला टर्म प्लस फाइव जे कैप बराबर। यहाँ पे ऑब्जर्व करें तो ये टर्म है आपके सामने four I cap plus four J cap plus velocity vector. यहाँ पे इधर लेकर के आए तो वेलोसिटी वेक्टर की जो वैल्यू है वो आती है माइनस के आई कैप, और यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करें तो ये आती है प्लस जे कैप। क्या यही आ रहा है? ये वेलोसिटी आ गई तो बेटा जल्दी बताना फटाफट से, यहाँ से तुम्हारा मैग्नीट्यूड क्या आया? क्या ये मैग्नीट्यूड रूट टू आ रहा है क्या? चेक करो, क्या सभी का मैग्नीट्यूड रूट टू आ रहा है क्या? आंसर वन बताया जा रहा है। लेट्स सी, चेक कर लेते हैं। एनर्जी पूछिए बी की, बी की स्पीड पता चल गई तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी क्या लिखे होगे बताओ? हाफ एम, एम की value one by ten into V square, answer should be one by ten. हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, बहुत बढ़िया। यहां से एक्स की वैल्यू वन आ गई, यहां से एक्स की वैल्यू वन आ गई। भाई फटाफट सेशन को लाइक करो यार। <clears throat> एक बात बताओ, आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो जेई लैंडिंग पेज विजिट कर चुके हैं? How many of you? अगर नहीं किया तो करना है भाई, ठीक है? पता तो चले तुम्हारे लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं और पता चले तुम ही उसका प्रॉफिट नहीं ले पा रहे, कोई और प्रॉफिट ले रहा है, तो इस बात का ध्यान रखना। बोलो आसान सवाल है ये, गॉट इट? काफी लोग कर चुके हैं, बहुत बढ़िया। कैसा लगा? अभी उसमें अपडेट चल रहा है, ठीक है। मटेरियल बढ़िया है, काफी सारी चीजें हैं या नहीं आप लोगों के लिए फायदेमंद। इसके अलावा अब आपको टॉपिक वाइज असाइनमेंट भी प्रोवाइड किए जाएंगे भाई।
Okay, now come to the next. चलिए अगला सवाल, ये सवाल आप सॉल्व करने के लिए समय ले सकते हैं। आ, मैं आपको यहाँ पे बेटा दो मिनट का समय देता हूँ। Take your time, your time starts now. Yes, let's start. चलिए स्टार्ट हो जाइए भाई। हाँ जी भाई, देखो यार ये क्वेश्चन अच्छा है, ये क्वेश्चन वाकई में अच्छा है। किसने आंसर निकाला? यार तुमने आंसर निकाल भी दिया, क्या बात है यार अक्षय, तुमने खुद से निकाला है या फिर तुम कहीं से कॉपी किए हो? Yes, answer is four, root three by two is a correct answer. Aditya ने भी निकाल दिया, वंडरफुल यार, बहुत बढ़िया यार। ऐसे क्वेश्चन अगर आप कर पा रहे हो तो क्या बात है। देखना ध्यान से, सिचुएशन क्या है मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ।
देखिए यहाँ से एक पार्टिकल को रूट टू जी एच से ऊपर की तरफ फेंका गया और यहाँ से एक पार्टिकल को जस्ट ड्रॉप किया गया, मतलब उसकी स्पीड जीरो है और इनके बीच का एक गैप एच है। तो क्या होगा कि ये पार्टिकल नीचे आ रहा है, ये पार्टिकल ऊपर जा रहा है, तो कुछ समय बाद इन दोनों पार्टिकल का कोलिजन होगा। तो पहली बात तो ये है कि ये कोलिजन होने के बाद दोनों स्टिक कर गए, तो कोलिजन से जस्ट पहले इनकी स्पीड क्या है वो निकालना जरूरी है। तो कोलिजन कब हुआ अगर ये पता चल जाए, मतलब अगर हमें टाइम पता चल जाए तो हमारा काम हो जाएगा। अब आप ये सोचिए कि इन दोनों का एक्सेलरेशन तो जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो रिलेटिव एक्सेलरेशन क्या हो गया, जीरो। तो टाइम निकालने के लिए मैं रिलेटिव का कॉन्सेप्ट यूज कर सकता हूं। मैं कहूंगा कि इसके फ्रेम में इसकी स्पीड है रूट टू जी एच। बोलो यस और नो, बोलो पक्का? ओके नाइस। तो देखिएगा मैं यहां पर यह कह सकता हूं कि यहां से यहां तक पहुंचने में जो समय लगेगा वो होगा distance divided by velocity root two G H, और यहां से ये वैल्यू निकल के आएगी आपकी क्या, root H divided by two G. आ गया। अगर ये टाइम आ गया तो आपको ये पता चल जाएगा कि ये पार्टिकल कितना नीचे आ गया होगा। कैसे पता चलेगा? क्योंकि इसका एक्सेलरेशन पता है बेटा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में कितना है, जी है। तो मैं इस गिवन पार्टिकल के लिए जब बात करूंगा तो मैं इसके लिए क्या लिखूंगा, <clears throat> v बराबर u प्लस ए टी, और a की वैल्यू कितनी है g इंटू टी, और t की वैल्यू कितनी है square root of h upon two g. यहां से देख करके शायद आप समझ पा रहे हो कि ये वैल्यू आपके पास कितनी आ जाती है, जी एच बाई टू। बहुत बढ़िया, ठीक। अच्छा नेक्स्ट इज कि यार ये पार्टिकल यहां से यहां पहुंचा है, तो जब ये पार्टिकल यहां से यहां पहुंचा है तो इतने टाइम में इसकी वेलोसिटी कितनी चेंज हो गई होगी। ये तो पार्टिकल वन की वेलोसिटी है, पार्टिकल टू की बात कर लेते हैं। टू की बात करेंगे तो मैं यहां पे लिखूंगा square root of two G H. हाँ जी भाई क्लियर है भाई, बहुत बढ़िया। Two G H minus of, अच्छा सवाल है भाई, मेंस लेवल का सवाल है लेकिन काफी अच्छा लग रहा है, कैलकुलेशन है थोड़ी सी। आ, v बराबर u plus A T, g into T, और t की वैल्यू क्या लिखूंगा, h अपॉन टू जी। यहां से देखने के बाद यहां पे बहुत ही क्लियरली समझ में आ रहा है कि ये value root two G H, एक मिनट एक मिनट, एक काम करते हैं, मैं इतनी मेहनत कर क्यों रहा हूं, जब मेरे पास टाइम आ गया तो मेरे पास ये तो पता ही चल गया ना ये कितना नीचे आया है। अगर इसको रेस्ट से रिलीज किया है तो इतने टाइम में ये कितना नीचे आया, सीधे निकालते हैं ना यार, कैसे निकालोगे हाँ, बताइए। S बराबर U T plus half A T square, तो हाफ ए, ए की value G into T square H by two G, ये कैंसिल आउट हुआ, ये वैल्यू आ गई एच बाई फोर। इसका मतलब जनाब ये वाला पार्टिकल यहां से नीचे आ गया, कितना आ गया नीचे, एच बाई फोर, और एक पार्टिकल यहां से ऊपर चला गया, वो कितना गया, थ्री एच बाई फोर।
तो अगर ये h by four नीचे आ गया तो इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी जल्दी बताओ, अभी वैसे निकाल चुके हो, root two g h that is h by four, कितना आ गया बेटे, जी एच बाई टू। और ये यहाँ से यहाँ तक पहुँचा है तो इसकी वेलोसिटी भी अगर तुम निकालोगे तो देखना कितनी लिखोगे, v स्क्वायर बराबर third equation of motion, v square बराबर u square plus two a s two g into three h by four, ये टर्म कैंसिल आउट हुआ, ये आता है जी एच बाई टू। ये इस क्वेश्चन की पंच लाइन है। पता है पंच लाइन क्या है? कि जब ये दोनों पार्टिकल टकरा रहे होंगे, जिस मोमेंट पे टकरा रहे होंगे उस मोमेंट पर इस गिवन पार्टिकल की वेलोसिटी नीचे की तरफ अगर v है तो इस पार्टिकल की वेलोसिटी ऊपर की तरफ v होगी। मतलब both of the particle must have the same speed. अब आप सोचिए सेम स्पीड, मास भी सेम, तो कोलिजन जैसे ही होगा, इनिशियल मोमेंटम कोलिजन से पहले जस्ट जीरो है तो जस्ट आफ्टर द कोलिजन भी मोमेंटम जीरो। तो हम ये कह सकते हैं सिचुएशन ये होगी कि जस्ट आफ्टर द कोलिजन ये अब नीचे आएँगे डायरेक्ट, और ये फ्री ड्रॉप वाली कंडीशन हो जाएगी। और ये डिस्टेंस कितना चलना है, थ्री एच बाई फोर। टाइम पूछा गया मेरे हिसाब से, टाइम कैसे निकालोगे? अगर कोई चीज ड्रॉप की गई है तो टाइम निकालते हैं square root of two h by g, यहां से ये कैंसिल आउट हुआ और आपका आंसर आएगा थ्री एच बाई टू। बिल्कुल सही। बताइए आप लोगों ने भी ऐसे ही सॉल्व किया था क्या? मेरे हिसाब से answer will be the fourth. क्या आप लोगों ने ऐसे ही अप्रोच किया है क्या? इंटरेस्टिंग क्या है पता है इस क्वेश्चन में कि कोलिजन के जस्ट बाद फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गई है। This is a interesting fact. Yes, now come to the next question. या this question is also nice, wonderful question, बहुत ही शानदार क्वेश्चन। प्लीज एक बार इस क्वेश्चन को जरूर रीड करिएगा। क्वेश्चन क्या है मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। एक पार्टिकल है जिसे 60 डिग्री पे प्रोजेक्ट किया गया, देखिएगा सिचुएशन, मतलब यहाँ से एक पार्टिकल को यूँ फेंका गया, जब पार्टिकल को यहाँ से फेंका गया तो उसका स्पीड u है, और कितने एंगल पे फेंका जल्दी बताना, 60 डिग्री पे फेंका है, ऐसा लिखा हुआ है। When it reaches to the maximum height, भाई कुछ देर बाद ये मैक्सिमम हाइट पे पहुँच जाएगा। मैक्सिमम हाइट पे जब ये पहुंचेगा तो इसके पास वेलोसिटी का सिर्फ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, जो कि कितना होगा u cos 60, जो कि कितना होगा u by two. अब अच्छा एक और बात बताना, जब ये मैक्सिमम हाइट पे पहुँचा तो ये हाइट मैक्सिमम है। अगर मैं आपसे पूछूँ कि वो मैक्सिमम हाइट की वैल्यू क्या होगी, प्रोजेक्टाइल मोशन सभी ने पढ़ा है, मुझे उम्मीद है कि आपको याद होगा, u square Sine square 60 divided by two g. यहां पर इस एक्सप्रेशन को क्या लिखूंगा, u square by two g into root three by two का whole square, that is what three by four. ये वैल्यू कितनी आ जाती है बेटा, three u square by eight g. This is the maximum height. Done. Sir यहाँ पे जी कंजर्वेटिव फोर्स है, that's why momentum is conserve. क्या बोल रहे हो बेटा मानस? नहीं नहीं, हम जब मोमेंटम कंजर्व कर रहे हैं तो जस्ट बिफोर और आफ्टर द इवेंट कर रहे हैं उस शॉर्ट इंटरवल में, लेकिन उस शॉर्ट इंटरवल में ग्रेविटी एक नॉन इंपल्सिव फोर्स है और एक नॉन इंपल्सिव फोर्स की वजह से मोमेंटम में कोई खास चेंज नहीं आएगा। That is a main reason, conservative होना रीजन नहीं है। हाँ, अब देखना जब ये टॉप मोस्ट पॉइंट पे पहुंचा तो इसकी स्पीड you by two है, ये कोलाइड करता है दूसरे पार्टिकल से with another particle of same mass and velocity u i cap. Collision हुआ, वो भी आगे की तरफ जा रहा है, तो आपसे पूछा है कि फाइनल। अच्छा एक बात बताना, can I conserve the momentum just before और आफ्टर द इवेंट? दोनों का मास सेम है क्या? यस सेम है। तो बताना यहां लिखूंगा m into u by two plus m into u बराबर two m multiplied by velocity vector. यहां से देख करके बताना ये वैल्यू कितनी आ रही है, three u by two and that is velocity vector. This is the final velocity vector. Collision के जस्ट बाद ये जो वेलोसिटी है ये थ्री you by four हो जाएगा। डन। लेकिन आपसे क्या पूछा, horizontal distance cover by the combined mass before reaching the ground. अब आपको पता है कि इसके बाद ये ग्राउंड पे जहां पहुंचेगा ना, तो ये डिस्टेंस पूछा जा रहा है। तो it is like a horizontal projection. अब एक बात बताओ, अगर हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन हो रहा है तो मैं यहां पर ये कह सकता हूं ये वाला डिस्टेंस अगर x है ना, तो x बराबर क्या लिख सकते हैं, वेलोसिटी, क्योंकि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कभी चेंज नहीं होगा, तो ये हो जाएगा थ्री you by four. बोलो यस और no, multiplied by t, time क्या लिखोगे, square root of two by g into h, और एच की वैल्यू होगी यहां पे three u square divided by eight g. ये एक्सप्रेशन आपके सामने आएगा। यहां से आप देखें तो ये टर्म कैंसिल आउट हो जाएगा, यहां से ये u बाहर आ जाएगा। तो देखिएगा मेरे हिसाब से ये जो टर्म बन रहा है वो क्या बन रहा है भाई, एक मिनट, थ्री थ्री, ये तो रूट अंदर रह गया, तो sorry three root three u square divided by that is two and two into four that is eight into g. Yes, this will be the answer. कोई आंसर मैच कर रहा है क्या? चेक करिए फटाफट। यस, ये आंसर मैच कर रहा है। This will be the correct answer. Third answer will be the correct, third will be the correct. समझ आया क्या? चेक करिए, काफी अच्छा सवाल है। प्रोजेक्टाइल मोमेंटम कंजर्वेशन, इन दोनों का कंबाइंड एक बढ़िया एप्लीकेशन है। अच्छा, कोई आप में से ये बता सकता है कि मैंने यहां पर जबकि ग्रेविटी लग रहा है फिर भी मैंने मोमेंटम क्यों कंजर्व किया?
Yes, any one of you जो मुझे एक्सप्लेन कर सकता है कि मैंने यहाँ पे मोमेंटम क्यों कंजर्व किया? क्योंकि मैं यहाँ पे मोमेंटम कंजर्व कर रहा हूँ इवेंट के जस्ट पहले और इवेंट के जस्ट बाद। और इवेंट के जस्ट पहले और इवेंट के जस्ट बाद मोमेंटम इसलिए कंजर्व कर पा रहा हूँ क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स एक नॉन इंपल्सिव फोर्स है। हाँ, हॉरिजॉन्टल में किए, ये भी बात सही है। हमने वैसे भी एक्स के अलोंग किया तो एक्स के अलोंग तो वैसे भी कोई फोर्स नहीं है। हाँ बिल्कुल आपकी बात से सहमत हूँ, मैं तो भूल ही गया, मैंने तो मोमेंटम वैसे भी एक्स के अलोंग कंजर्व किया है। Done done, okay clear, come to the next. JEE Mains 2020 का सवाल था भाई ये। आ जाइए अगले सवाल पे आ जाइए भाई, सवाल करते जाइए, थकना नहीं है, हारना नहीं है। A particle of mass m collide perfectly elastically with a mass 3m which is at rest and it moves with a velocity v j cap after collision. पहला तो ये बताइए, ये जो क्वेश्चन आप पढ़ पा रहे हैं, क्या आप सभी लोग ये क्वेश्चन स्क्रीन पे देख पा रहे हैं? जल्दी से इस क्वेश्चन को पढ़िए और मुझे ये बताइए ये क्वेश्चन हेड ऑन कोलिजन का है या ऑब्लिक कोलिजन का है? This question is from head on और ऑब्लिक कोलिजन। जल्दी से सोच करके बताइए। आप ऑब्जर्व करिएगा इस एम मास का इनिशियल वेलोसिटी एक्स एक्सिस के अलोंग है और कोलिजन के बाद इसका वेलोसिटी वाई एक्सिस के अलोंग है, तो यहाँ से देख करके समझ आ रहा होगा this is not a example of head on collision, क्योंकि वेलोसिटी पहले एक्स के अलोंग है, बाद में ये वाई के अलोंग है। 7 hour is not a joke, hats off to your sir. भाई को हल्के में ले रहा है, भाई को ये बताओ कोई 20 घंटे का भी ले चुका हूं मैं, अभी तो 7 ही घंटे हुए हैं। हाँ भाई, अच्छा एक बात बताओ, हमें यहाँ पे क्या निकालने के लिए बोला गया? हमें यहाँ पे v की वैल्यू को निकालना है। क्वेश्चन क्या है मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको। सबसे पहले डायग्राम बनाना बहुत जरूरी है। ये है भाई m मास जो कि इस डायरेक्शन में u वेलोसिटी से मूव कर रहा था और ये 3m मास रेस्ट कर रहा था। कोलिजन हुआ, e का वैल्यू 1 है। कोलिजन के बाद ये m मास अब y डायरेक्शन में v से जा रहा है और ये बचा हुआ जो 3m मास है इसके बारे में हमें अभी पता नहीं, ठीक है। मान लेते हैं ये भी किसी डायरेक्शन में जा ही रहा होगा, मान लेते हैं वो इस डायरेक्शन में v1 से जा रहा होगा, ठीक है। पॉइंट इज दिस कि हमें यहाँ पे v और u में रिलेशन निकालना। अब ये ऑब्लिक कोलिजन है तो यहाँ पे वो फॉर्मूला यूज मत करिए। यहाँ पे एक इक्वेशन तो आप लगा सकते हैं मोमेंटम कंजर्वेशन। क्या लगा सकते हैं? Momentum conservation.
और एक इक्वेशन आप यहाँ पे जो लगा सकते हैं वो है एनर्जी कंजर्वेशन, क्योंकि इनिशियल काइनेटिक एनर्जी और फाइनल काइनेटिक एनर्जी बराबर होनी चाहिए। क्लियर? डन। हाँ एक minute, a particle mass collide elastically, ठीक है डन। हाँ मैं ये मान लेता हूँ कि यार इसका ये वेलोसिटी का जो कंपोनेंट है वो we x है और ये वाला वेलोसिटी का जो कंपोनेंट है वो वी वाई है। तो हम यहाँ पे मोमेंटम कंजर्वेशन एक्स और वाई दोनों के अलोंग लगाते हैं, या फिर एक काम करते हैं इसका वेलोसिटी हम इस डायरेक्शन में we one मान लेते हैं और वेक्टर फॉर्म में लिख देते हैं। चलो बताओ मोमेंटम इक्वेशन क्या लिखोगे? M into U I cap plus three M into zero. बोलिए क्लियर है क्या? आइए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या लिखोगे? M into V J cap plus three M, ये क्या आ गया भाई इतना बड़ा सा वी वाई, पता नहीं ये कहां से आ गया, three M multiplied by V one dash vector. यहां से आप देखिए एम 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 वाला ये टर्म कैंसिल आउट हुआ और यहाँ पे थ्री से आप डिवाइड मार सकते हैं, तो ये टर्म बनेगा आपके सामने U by three I cap minus V by three J cap. अरे भाई, और ये वैल्यू आ गई आपकी we one vector के बराबर। अगर आप इसका मैग्नीट्यूड निकालना चाहें तो बेटा जल्दी से बताना we one vector का मैग्नीट्यूड क्या लिखोगे? <clears throat> जल्दी बताओ भाई। ये है you square, ये है we square, तो यहाँ पर वन बाय थ्री को बाहर रखें तो यहाँ रख सकते हैं U square plus V square, यहाँ तक आ गए। लेकिन भाई हमें यू और वी में रिलेशन निकालना है, अब वो रिलेशन कैसे निकालोगे? एनीथिंग और आइडिया दो भाई, किसी को और आइडिया है क्या? वो रिलेशन कैसे निकालोगे फटाफट बताओ। वो रिलेशन निकालने के लिए आपको इनिशियल काइनेटिक एनर्जी और फाइनल काइनेटिक एनर्जी बराबर करनी होगी। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है half M U square, final जब लिखूंगा तो मैं लिखूंगा half M V square plus half three M. एक बात बताना, क्या इस थ्री एम वाले की, ये क्या हुआ, यस थ्री एम वाले की क्या आपको ये स्पीड पता है? इसका करेंगे स्क्वायर, इसका क्या कर देंगे भाई स्क्वायर। जब स्क्वायर करोगे तो यहां पे तुम्हारे सामने वो टर्म बनेगा U square plus V square divided by nine, divided by nine. ये क्यों किया? क्योंकि आपने क्वेश्चन पढ़ा हो तो आपने देखा होगा कि ये क्वेश्चन इलास्टिक कोलिजन है, तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी और फाइनल बराबर होती है। अब मुझे लगता है इस इक्वेशन को बस सिंपली सॉल्व करना है। Half M, half M, half M, क्या ये कैंसिल आउट हो गए? बहुत बढ़िया। You square बराबर बेटा मैं क्या लिखूंगा, we square plus, यहां पर ये टर्म आएगा आपका थ्री, तो यहां पर ये बन जाएगा आपका U square plus V square divided by three. यहां पर <coughs> यू स्क्वायर वाले सारे टर्म एक तरफ ले लो, u square minus u square by three, और यहाँ पर ये टर्म लिखोगे v square plus v square by three. बेटा जल्दी बताओ ये टर्म क्या आ रहा है, two u square by three, और ये आ रहा है three plus one that is four v square by three. यहाँ पर v की वैल्यू बताइए, v स्क्वायर बराबर क्या लिखोगे, u स्क्वायर। सही चल रहा है क्या भाई मामला? U स्क्वायर बाई टू, मतलब हमारे पास v की वैल्यू आती है u बाई रूट टू। जरा चेक करिए, v की वैल्यू u बाई रूट टू आ रही है, क्या कोई आंसर है क्या? हाँ भाई बिल्कुल, fourth will be the correct, fourth will be the correct. तो कभी भी ऑब्लिक कोलिजन के जब भी आपके सामने क्वेश्चंस आए तो you should follow the basic method. जैसा कि आपने देखा पहला मोमेंटम कंजर्वेशन लगाया और दूसरे केस में हमने इनिशियल और फाइनल काइनेटिक एनर्जी को बराबर कर दिया। बोलो डन। क्यों भाई अक्षय उपाध्याय, कीर्ति <clears throat> क्लियर है भाई, आराध्य, all is good, okay nice. ओहो, वेरिएबल मास सिस्टम का इतना आसान सवाल, मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक फॉर्मूला बताया था, अगर वो फॉर्मूला भी आपको याद है ना तो ये क्वेश्चन आपसे तुरंत हो जाएगा। आप जस्ट क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। A spaceship in a space sweep stationary interplanetary dust, भाई साहब नाम तो बड़े बड़े यूज किए गए, घबराने की जरूरत नहीं है एक भी। Its mass increases as, oh my god, dm by dt की वैल्यू दी हुई है। They are asking you acceleration. मेरे भाई एक बात बताओ, क्या आप यहां से थ्रस्ट फोर्स निकाल सकते हो? थ्रस्ट फोर्स का फॉर्मूला कितने लोगों को याद है? हाउ मैनी ऑफ यू? मेरे भाई बंधुओं जल्दी बताना, क्या मैंने आप लोगों को थ्रस्ट फोर्स का फॉर्मूला बताया था? Minus V into D M by D T, और वही थ्रस्ट फोर्स बराबर होगा mass into acceleration. D M by D T का वैल्यू ये लिखा हुआ है, यहां पर minus V into V V square, और ये बराबर लिखूंगा एम इंटू ए के। यहां डिवाइड कर दीजिए, एक्सेलरेशन की वैल्यू आपके पास अपने आप आ जाएगी। <coughs> सॉरी, एक्सेलरेशन की वैल्यू आएगी minus V cube divided by M. ये लीजिए, <coughs> सॉरी <coughs> पानी पिया जाए। कोई ऑप्शन है क्या देखना? ये लो, ये है जेईई मेंस के सवालों का लेवल। लोग कहते हैं वेरिएबल मास सिस्टम बहुत टफ पढ़ते हैं, जेईई मेंस में देखो कितना आसान डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। मैंने जब क्वेश्चन डाला था तो मैंने ये सोचा था ये क्वेश्चन बहुत अच्छा होगा, क्योंकि मैंने देखा था ये D M by D T की वैल्यू लिखी है, तो आई वॉज थिंकिंग कि यहाँ पे इंटीग्रेशन वगैरह करना पड़ेगा, लेकिन उन्होंने तो एक्सेलरेशन ही पूछ लिया। ये सवाल पता है कब अच्छा होता, जैसे अगर वो velocity as a function of time पूछ लेते तो आपको यहाँ पे एक्सेलरेशन को डीवी बाई डी टी लिख के फिर आगे फर्दर उसको इंटीग्रेट करके सॉल्व करना पड़ता। लेकिन ये तो भाई हमारी सोच से भी दो कदम पीछे ही रह गए, ये एक्सेलरेशन निकाल के ही खुश हो गए।
Sir any suggestion for MEC and EMI, love from. भाई इसके लिए क्या सजेशन दूं आपको? एमईसी और ईएमआई तो चैप्टर्स के नाम है, मतलब इसमें क्या सजेशन चाहिए? चलो आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन। हम्म, हाँ भाई बताओ, द मैक्सिमम कंप्रेशन क्वेश्चन पढ़ लेना भाई। Identical blocks resting on a smooth horizontal floor, बढ़िया। Third block of mass M moving with speed line joining A and B collide with A, बहुत बढ़िया। यहाँ पर ये चेक करिए क्या कोलिजन का नेचर दिया हुआ है क्या ए और इसमें कैसा कोलिजन हो रहा है। भाई देखो आगे जो भी सेशंस होंगे ना दिवाली के बाद उसका पूरा शेड्यूल आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा। अब जो भी लेक्चर होंगे वो दिवाली के बाद ही हो पाएंगे, दिवाली से पहले तो पॉसिबल नहीं है। हाँ, two identical each of mass resting are connected. Question देखना भाई, कुछ इंफॉर्मेशन कम लग रही है। Third block C of mass M moving with speed along the line collide with A. देखो यहाँ पे ये बताया ही नहीं है कि ए और सी का जो कोलिजन हो रहा है उसका नेचर क्या है। अगर कुछ भी नहीं बताया तो एक काम करते हैं, हम ये मान लेते हैं कि ये जो कोलिजन हो रहा है वो इलास्टिक कोलिजन है। <clears throat> अगर कुछ भी मेंशन नहीं है तो आपको इलास्टिक मानना है। डन। तो देखो सी का ए के साथ कोलिजन होगा। एक स्पेशल केस बताया था कि दो आइडेंटिकल बॉडीज में अगर कोलिजन होता है तो वेलोसिटीज इंटरचेंज हो जाती है। भाई अगर वेलोसिटी इंटरचेंज हो जाती है तो सिचुएशन ये होगी कि कोलिजन के बाद ये वाला ब्लॉक की वेलोसिटी आगे की तरफ वी हो जाएगी। अब पूछा है मैक्सिमम कंप्रेशन। अच्छा एक बात बताओ, ऐसे सवालों में कंप्रेशन मैक्सिमम कब होता है? कंप्रेशन मैक्सिमम तब होता है जब both of the blocks will have a common velocity and both of them are moving together with a common velocity and that is same as centre of mass. ठीक, मानते हो इस बात को? हाँ, तो देखो अगर ये बात आपको समझ में आ रही है तो अब आप क्वेश्चन को बहुत आसानी से अप्रोच कर सकते हैं। मैं यहाँ पे डायरेक्टली बोल सकता हूँ कि जब मैक्सिमम कंप्रेशन होगा उस समय kinetic energy, sorry work done by spring लिखूंगा हाफ के एक्स स्क्वायर, और ये बराबर पता है किसके होगा, minus of K dash factor. Change in kinetic energy जब निकालेंगे ना तो final kinetic energy centre of mass के फ्रेम में जीरो होगी। <clears throat> क्यों? क्योंकि फाइनली जब कंप्रेशन मैक्सिमम होगा तो दोनों की वेलोसिटी क्या होगी, कॉमन होगी। तो मैं यहां पर ये बोल सकता हूं ये बराबर के डैश फैक्टर, और के डैश फैक्टर क्या लिखोगे, half reduce mass that is what M by two.
Clear? Into relative velocity that is v square. बस बराबर करना है, बराबर करिए, हाफ से हाफ कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ पर आप ये कह सकते हैं बेटा के एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू है वो आपकी m v square by two के बराबर आ गई। आपको क्वेश्चन अगर आपने पढ़ा हो तो एक्स निकालना था, यहाँ पे एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू है वो आएगी आपकी m v square by two K के बराबर, और यहाँ पे कर दो इसका स्क्वायर रूट, तो एक्स की जो वैल्यू है वो आ जाती है एम बाई टू के का स्क्वायर रूट इंटू we के बराबर। कोई ऑप्शन है क्या? जरा चेक करो, कोई ऑप्शन है क्या? M by two K into V, मेरे हिसाब से A will be the correct answer, A will be the correct answer, मतलब फर्स्ट वन करेक्ट है। ओके नाइस। <coughs> चलिए भाई अगले सवाल की तरफ आते हैं। हाँ भाई, all is good, everything is fine. क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सभी लोग? आज इस रात की महफिल में तीन बज के छत्तीस मिनट हो चुके हैं, लेकिन मेरे भाई बंधु अभी भी टिके हुए हैं। बहुत ही शानदार। कैसा लग रहा है आपको? क्वेश्चंस करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे इसी के साथ जनाब। अगला सवाल आपके सामने एक बहुत ही सिंपल सा सवाल। ये सवाल आपसे जेईई मेंस 2021 में पूछा गया था। जेईई मेंस 2021 में एक बहुत ही बेसिक फंडामेंटल क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया है। ये सवाल मैंने आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पर लिख दिया है। मैं चाहूंगा कि बिना पेन चलाए आप इसका आंसर बता दीजिए। आपसे यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया, ratio of a magnitude of impulse imparted to the ball A and ball B by the ball along the x direction. क्या आप जानते हैं कि इंपल्स बराबर चेंज इन मोमेंटम होता है? इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहां पे भी पहले u से जा रहा था और फिर वापस भी ये u से ही लौटा है। तो यहां पे अगर मैं आपसे पूछूं कि मोमेंटम में चेंज क्या है, कहीं आप ये तो नहीं सोच रहे कि जीरो बोल देंगे। भैया मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी होती है और यहाँ पे डायरेक्शन चेंज हो गया है, तो यहाँ ध्यान से देखिएगा, जब आप चेंज इन मोमेंटम निकालेंगे that is impulse, तो उसकी वैल्यू यहाँ पे टू एम यू के बराबर आएगी, क्योंकि पहले मोमेंटम आगे की तरफ था, बाद में मोमेंटम पीछे की तरफ है, तो उसका जो मैग्नीट्यूड है वो टू एम यू हो जाएगा। बोलो डन, बहुत बढ़िया। यहाँ पे जरा देखिएगा, यहाँ पे जब टकरा रहा है तो वेलोसिटी you थी, टकरा के अब यहाँ पे जा रहा है तो भी वेलोसिटी you. लेकिन इस बार मोमेंटम अगर एक्स एक्सिस के अलोंग देखोगे तो एक्स एक्सिस के अलोंग जब आ रहा था तो स्पीड u cos 45 जनाब आगे की तरफ थी, और टकरा के जब पीछे जा रहा था तो उसकी वेलोसिटी u sin 45 थी। तो अगर मैं आपसे इस केस में ये पूछूं कि इंपल्स बताइए, क्या बताइए, इंपल्स बताइए, तो इस केस में जब आप इंपल्स लिखने जाएंगे तो उस इंपल्स की वैल्यू क्या होगी? एक मिनट, यहाँ पे टू कॉस 45, ऐसे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, साइन और कॉस दोनों की वैल्यू सेम ही होती है। हाँ भाई, तो यहाँ पे जब ये डिफरेंस निकालेंगे तो ये वैल्यू आप क्या लिखेंगे, two M U cos 45।
बोलो डन। मुझे लगता है रेशियो निकालना है तो ये मास और ये स्पीड इन सब की तो जरूरत ही नहीं पड़ेगी। हाँ ये तो सॉल्व हो गया भाई, ये तो बहुत ही फर्जी क्वेश्चन है यार। कॉस 45 की वैल्यू कितनी होगी, वन बाय रूट टू। तो यहाँ से वैल्यू क्या लिखोगे, root two times of M U, और ये वैल्यू कितनी है, टू एम यू। आपको रेशियो ऑफ इंपल्स निकालना है तो मेरे हिसाब से I one upon I two, I one की वैल्यू बेटा मैंने लिख दिया टू एम यू और आई टू का वैल्यू लिख देता हूँ root two times of M U. M U से एम यू कैंसिल आउट हुआ और ये वैल्यू आ जाती है root two raise to one. क्या I one upon I two का रेशियो यही आ रहा है? चेक करिए, चेक करिए फटाफट। यस, बहुत ही बढ़िया। हिप हॉप, ये हाल चाल, कैसे हैं आप सभी लोग? मजा आ रहा है भाई, मजा आ रहा है। <clears throat> यार देख रहे हो, मतलब कभी कभार तो मुझे भी ये समझ में नहीं आता कि जेईई मेंस वाले पूछना क्या चाहते हैं यार। मतलब डायग्राम देख के ऐसा लग रहा था भाई साहब इस क्वेश्चन में कुछ ट्विस्ट होगा। देखो पता है ये जो आज का session हो रहा है इसके पीछे लास्ट दस दिन से मेहनत चल रही है। अब तुम कहोगे सर कैसे? अब इसमें थ्योरी वाले पार्ट में क्या रखना है क्या नहीं रखना, उसके लिए मैंने शॉर्ट नोट्स कट करके दिए ऑपरेटर को। फिर उसके बाद पीवाईक्यू में से कौन से क्वेश्चन रखने हैं कौन से नहीं, वो टिक किए ऑपरेटर ने, टाइप किए। उसके बाद मैंने प्रूफ रीड किया, आंसर्स करेक्शंस करवाए। तो जब मैं क्वेश्चन सेलेक्ट कर रहा था तो मैं क्वेश्चन सॉल्व तो नहीं कर रहा था, मैं बस क्वेश्चंस के फोटो देख रहा था। जब ये क्वेश्चन मेरे सामने आया, पता है मैंने क्या सोचा, यार ये क्वेश्चन बहुत अच्छा लग रहा है, मतलब बताओ यहाँ पर पहले कोलिजन ऐसे फिर ऐसे, और बताओ भाई मुझे ये समझ नहीं आ रहा ये मास दिया क्यों है, ये स्पीड क्यों दी है, जब तुमने रेशियो ही पूछना है। गजब है भाई साहब। इसलिए जेईई मेंस वालों पे ज्यादा विश्वास नहीं होता। इसलिए मेरा मानना ये है कि भाई अगर हम अपनी स्ट्रेटेजी के हिसाब से चलेंगे ना तो 99 परसेंटाइल के ऊपर पहुँचना हमारे लिए कोई खास बड़ी बात नहीं है। आनंद लेते रहिए भाई, दिवाली आ रही है, मौज लीजिए। आइए आइए अगले सवाल की तरफ, आइए आइए जल्दी बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ आ चुके हैं। यहाँ पर जैसा कि आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, you have a three blocks A B C are kept in a straight line. Yes, take your time, समय लीजिए भाई अपना और बताइए आंसर क्या आ रहा है। भाई आप लोग उस 15 डे हार्ड चैलेंज को फॉलो कर रहे हैं? देखो भाई मैं तो कर रहा हूँ, मैं तो 15 घंटे से भी ज्यादा काम कर रहा हूँ, ये तुम्हें दिख रहा होगा। बताओ भाई क्वेश्चन पढ़ो। <laughs> A moves towards B, A जो है वो बी के टुवार्ड्स मूव कर रहा है।
और हमें ये दिया हुआ है। ओके, ए का बी के साथ इलास्टिक कोलिजन हुआ, thereafter B makes a completely elastic collision with C. Nice. अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, पेन चलाने की जरूरत नहीं है। ये डेटा देख करके मुझे कुछ याद आ गया। कुछ देर पहले मैंने आपको एक क्वेश्चन कराया था जिसमें ई की वैल्यू हाफ दी थी, क्या कुछ याद आ रहा है? <laughs> बिल्कुल ध्यान से देखना, यहाँ पे ए का बी के साथ कोलिजन हो रहा है and makes an elastic collision with it. पहले तो देखो यहाँ पर, अरे भाई फिर से चूहा आ गया, ओ भाई ओ भाई मुझे डर लग रहा है ये कहीं कूद के हमारे ऊपर ही ना आ जाए। क्या एसी के अंदर घुस गया चूहा? एक तो रात के साढ़े तीन बज रहे हैं, ऊपर से पूरी बिल्डिंग सुनसान, स्टूडियो में मेरे अलावा कोई है नहीं, और बीच बीच में चूहा कूद कूद के डरा और रहा है यार। यस यस, हाँ तो देखिए पहले ए और बी का कोलिजन कंसिडर करिए, और ए और बी के बीच में जो कोलिजन हो रहा है ना उसमें ई की वैल्यू वन दी हुई है, जैसा कि क्वेश्चन बता रहा है। A move towards B with a speed of nine metre per second and makes an elastic collision with it, और उसके बाद बी का सी के साथ परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन होगा। तो पहले तो ये एक इलास्टिक कोलिजन का सवाल हो गया ना, तो बताइए कैसे सॉल्व करेंगे। आप निकालेंगे यहाँ पे वी सी ओ एम, हमें पता है ये मान लो वी नॉट से मूव कर रहा था, तो मैं लिखूंगा वी सी एम, क्या लिखूंगा M V naught divided by three M. ये वैल्यू जनाब कितनी आ जाती है वी नॉट बाई थ्री। मुझे लगता है वी नॉट मुझे दिया हुआ है, यस वी नॉट की वैल्यू बेटा नाइन दी हुई है, कितनी दी हुई है नाइन, तो मैं यहाँ पे पुट करता हूँ नाइन डिवाइडेड बाई थ्री, ये वैल्यू आ जाती है थ्री मीटर पर सेकेंड। बोलो सहमत हैं सभी लोग? This is V C O M, this is what V C O M. लेकिन अभी फाइनल वेलोसिटी नहीं आई। अगर मैं आपसे कहूं कि बी की फाइनल वेलोसिटी बताइए, बताइए बी की फाइनल वेलोसिटी क्या आ रही है, जल्दी बताइए भाई आदित्य भाई, बी की फाइनल वेलोसिटी बताइए कैसे निकालेंगे। We to बराबर लिखूंगा one plus E that is two into V C O M, V C O M is what three, V C O M is what three minus E, E की वैल्यू तो वन थी लेकिन उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, तो इसका मतलब ये वैल्यू मेरे पास सिक्स मीटर पर सेकंड आती है। लेकिन याद रखिएगा six metre per second will not be the final answer, क्योंकि सिक्स मीटर पर सेकंड तो बेटा बी ब्लॉक की वैल्यू है। यहां पर हमें निकालना है सी का। अब आपके लिए एक नया सवाल बन चुका है, अब ये सवाल आपके लिए एकदम नया बन चुका है कि अब आप ये कहेंगे कि ये ब्लॉक टू एम सिक्स मीटर पर सेकंड से जा रहा था और ये टकराया सी से, जो कि इनिशियली रेस्ट पे था। जब इन दोनों का कोलिजन होगा तो आपको पता again you can use a momentum conservation two m into six बराबर फोर एम इंटू we. बोलो क्लियर है? क्योंकि इनइलास्टिक कोलिजन में वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन जीरो होगा, just after the collision both of the blocks का वेलोसिटी सेम होगा। बोलो सहमत हो? यस, नाइस, वंडरफुल। यहां से टू से टू कैंसिल आउट हुआ और यहाँ पे टू से टू अगेन कैंसिल आउट हुआ, तो v की वैल्यू मेरे हिसाब से थ्री मीटर पर सेकंड आ रही है। क्या कोई ऑप्शन है जो मैच हो रहा है? Yes, answer will be the four. देख रहे हो ऑप्शन देखो, आंसर तीन मीटर पर सेकंड है, आंसर तीन मीटर पर सेकंड है, लेकिन ऑप्शन फोर सही होगा। यहां होती है हमसे सिली मिस्टेक, आंसर निकाले तीन और पता चले हमने टिक कर दिया ये। अभी यहां पे जो तीन लिखा हुआ है वो तो ऑप्शन है। ये काफी सारे लोग जो यहां पर आंसर बता रहे थे, इन लोगों ने ये जो तीन बताया था, ये, ये वाला बताया था या ये वाला बताया था? Option four will be the correct. ओहो, nice, wonderful. Again you have a question from the variable mass system. मुझे लगता है कि अब ज्यादा क्वेश्चन बचे हुए नहीं है शायद, नहीं अभी तो हैं भाई, लगे रहो लगे रहो, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, आ जाओ, variable mass system, variable mass system, variable mass system. देख रहे हो जेईई मेंस वाले कहाँ खेल रहे हैं, अच्छे सवाल तो पूछे नहीं जा रहे, तो ऑप्शन में ही खेल रहे हैं। चार की जगह तीन और तीन की जगह चार। लो भैया गलती करो। क्वेश्चन देखना भाई। <clears throat> The gases come out at a relative speed of 500 meter per second with respect to the rocket. यहां पर आपको रॉकेट का मास दिया है, रॉकेट का एक्सेलरेशन आपको दिया है। मेरे भाई एक बात बताना, अगर मैं ये रॉकेट की बात करूं, रॉकेट का एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ आपको 20 मीटर पर सेकंड स्क्वायर दिया है, रॉकेट पर नीचे लगेगा ग्रेविटेशनल फोर्स जो कि कितना होगा 10,000, ऊपर लगेगा थ्रस्ट फोर्स, इसकी वैल्यू बताओ कितनी होगी, V relative into D M by D T. मुझे यहाँ पे साफ-साफ देख करके समझ में आ रहा है कि मुझसे पूछा क्या गया है। मुझसे D M by D T पूछा है, बिल्कुल। Calculate at what rate fuel will come out, तो मैं यहाँ लिखूंगा 500 into D M by D T. बोलो क्लियर है क्या? बोलो क्लियर है क्या? बताओ। एक्सेलरेशन आपको पता है, ऊपर वाला फोर्स माइनस नीचे वाला फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन लिख सकते हैं। तो यहां पे जब मैं इक्वेशन लिखूंगा तो बताइए इक्वेशन क्या लिखने वाला हूं, 500 into D M by D T, this is the force in the upward direction minus नीचे वाला फोर्स, नीचे वाला फोर्स क्या लिखूंगा 10,000, ये है नेट फोर्स। बताओ नेट फोर्स बराबर क्या लिखोगे, मास, मास कितना है बेटा जल्दी देखो 1000 इंटू एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन कितना है 20। बोलो समझ आया? बोलो, बहुत बढ़िया। यहां क्या लिखूंगा 500 into D M by D T बराबर, ये टर्म आपके सामने बनेगा 20,000 और ये है 10,000, तो ये टर्म आपके सामने बनेगा 30,000।
तो यहाँ पर ये कैंसिल आउट हुआ और dm by dt की वैल्यू हमारे सामने आती है 300 डिवाइडेड बाय 5 और ये वैल्यू आती है 60 kg पर सेकेंड। कोई ऑप्शन है क्या? 60, ओ हो हो, देख रहे हो यहाँ भी खेल रहे हैं, डेसिमल में खेल रहे हैं। मुझे पता है पहली बार में क्या स्ट्राइक किया, पहला ही होगा आंसर, टिक कर दो, क्योंकि मैंने देखा कि यार मेरा आंसर 60 आ रहा है तो मुझे लगा पहला ही होगा। जनाब नालाई को पहला नहीं होगा, पहला सिक्स इंटू टेन की पावर टू छह सौ लिखा हुआ है। वाह वाह बेटे वाह, मौज कर। ये ये क्वेश्चन टफ है क्या? मैंने आपसे कहा था बस एक थ्रस्ट फोर्स का फॉर्मूला याद रखिए, V relative into DM by D T, JEE mains के सवाल आपसे हो जाएंगे। लोग कहते हैं वेरी वेल मास समझ नहीं आ रहा, अरे समझना थोड़ी है, सवाल लगाने हैं भाई। कौन कल पूछने वाला है सिलेक्शन के बाद तुमसे, बस मुझे ये बता देना कि तुम्हें कॉन्सेप्ट आते थे या नहीं आते थे। जिस दिन तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा हर कोई ये कहेगा कि भाई ने बहुत मेहनत करी है, भाई के सारे कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर थे और भाई दिन रात बहुत मेहनत कर रहा था। तो भाई जो बताया जा रहा है काम की बात, मुद्दे की बात, उस पर फोकस करो, जबरदस्ती का जीवन में रायता मत फैलाओ। सिलेक्शन चाहिए, पीएचडी थोड़ा ना करनी है। जब कॉलेज में पहुंच जाओ, टॉप कॉलेज में पहुंच जाओ, उसके बाद सोच लेना पीएचडी करनी है या नहीं करनी है। <clears throat> चलिए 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 आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, रुकेंगे नहीं, ना रुकना है ना थकना है। इसी बात से मुझे एक शायरी याद आ गई, क्या आप लोग सुनना चाहेंगे? सुनना चाहेंगे भाई? बताइए भाई, आपके लिए कुछ शब्द याद आ गए हैं मुझे। क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए और कुछ लाइनें सुनिए भाई। क्या सुना दिया जाए? हाँ, सीढ़ियां, सीढ़ियां समझते हैं, स्टेयर्स। सीढ़ियां उन्हें मुबारक हों जिन्हें छत तक जाना है। क्या बोला मैंने? सीढ़ियां उन्हें मुबारक हों जिन्हें छत तक जाना है। अरे वाह वाह भी करना था यार, माहौल एकदम इतना बढ़िया हो रखा है। हमारी मंजिल तो आसमान है, हमें तो रास्ते खुद बनाने हैं। <clears throat> इसका मतलब समझ में आ रहा है? इसका मतलब यह है कि भैया हम मेंस पे जाके नहीं रुकेंगे, एडवांस भी फोड़ के आना है। एडवांस के भी ऐसे धमाकेदार session लेकर के आएंगे कि भाई साहब ऐसे ऐसे क्वेश्चंस लेकर के आएंगे, एक एक क्वेश्चन को करने में पंद्रह पंद्रह मिनट लग जाए, खून पसीना एक कर देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। <clears throat> चलिए भाई आगे बढ़ेंगे भाई, आगे। ओ हो हो, इससे आसान सवाल मैंने अपने जीवन में नहीं देखा। मुझे ये समझ में नहीं आता ये मेंस वाले लोग फिजिक्स के साथ ऐसा मजाक क्यों कर रहे हैं। A billiards ball moving in opposite direction with 10 meter colloid and rebounds with the same speed. मतलब अगर आप किसी भी एक बॉल को ऑब्जर्व करें तो ये बॉल पहले 10 मीटर पर सेकंड से भाई आगे जा रही थी, बाद में ये बॉल 10 मीटर पर सेकंड से अब वापस लौट रही है। आपसे पता है क्या पूछा है? फोर्स। यहां पर एक फॉर्मूला यूज होता है, वो मैं आपको बता दूं। एवरेज फोर्स बराबर होता है दिस वन, और ये जो टर्म लिखा है ना ये है इंपल्स। तो फोर्स पूछा है, इंपल्स पता चल जाए, चेंज इन मोमेंटम और टाइम से डिवाइड कर दें, क्या फोर्स आ जाएगा? कितना आसान सवाल है। आप सोचो पहले आगे 10 से जा रहा था, पीछे 10 से जा रहा है, चेंज इन मोमेंटम क्या होगा? टू एम यू। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा two M, M is a mass, mass की वैल्यू है पॉइंट जीरो फाइव, इसका मतलब मैं लिख सकता हूँ पांच बटे सौ। बोलो सहमत हो? क्लियर? इंटू यू, यू की वैल्यू है ten, divided by time, time कितना दिया है point zero zero five, point zero zero five. यहाँ पर ये दो पंजे दस, ये कट जाएगा वन। तो बेटा यहाँ पर एफ एवरेज की वैल्यू अगर मैं लिखना चाहूँ एक दो तीन, तो यहाँ पर आएगा ऊपर बटे पाँच। चेक करना भाई, मेरे हिसाब से दो सौ आ रहा है। Two hundred newton should be the correct answer. आपका आंसर भी दो सौ ही आ रहा है क्या? <clears throat> स्नेह वर्मा, स्नेह वर्मा टू हंड्रेड, बहुत बढ़िया। शिवम कुमार, वाह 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 वाह। चैट में जल्दी फटाफट वन टाइप करिए यार, क्विक क्विक क्विक। वन नहीं टू टाइप करिए, आंसर टू है, वन नहीं है। अटेंडेंस लगाओ भाई सभी लोग। ये देखिए सेम क्वेश्चन है, मुझे लगता है उसी प्रोफाइल का। पिछली बार आपसे फोर्स पूछा गया था, इस बार आपको टाइम पूछ रहे हैं। वाह मौज कर दी मौज। सेम उसी तरीके का क्वेश्चन है, इस बार आपको उसने फोर्स दे दिया है। दे आर सेइंग दैट कि ये फोर्स आपके सामने हंड्रेड न्यूटन है। <clears throat> Initial speed बारह and bounce back without changing its initial speed. क्या यार कैसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बहुत ही आसान सवाल। यहां पर मैं दोबारा से चेंज इन मोमेंटम लिख सकता हूं, that is what two M, M की वैल्यू क्या होगी point one five, point one five का मतलब पंद्रह बटे सौ, और यहां लिखूंगा इंटू बारह। बोलो क्लियर है? ये आएगा चेंज इन मोमेंटम, यहां से क्या आएगा चेंज इन मोमेंटम। ये कितना हो गया टू इंटू फिफ्टीन, ये हो गया थर्टी इंटू बारह बटे सौ, ये आएगा thirty six by ten. This is the change in momentum. Force आपको दिया हुआ है, अभी थोड़ी देर पहले बताया था three point six divided by time, time के बारे में नहीं पता, बराबर लिखूंगा हंड्रेड। मेरे हिसाब से यहाँ से टाइम की वैल्यू आ जाएगी three point six divided by hundred. क्या आपका आंसर टू ही आ रहा है क्या? ये लीजिए इंपल्स के डायरेक्ट क्वेश्चन, आसान आसान। आइए भाई आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ।
देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये वाला, ये मैं यहाँ पे डिलीट कर रहा हूँ क्योंकि इस क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ है, इसमें कुछ डेटा मिसिंग था, इसलिए मैं गड़बड़ इसको वो कर रहा हूँ, क्या बोलते हैं, डिलीट। तुम ये मत सोचना कि ये क्वेश्चन क्यों नहीं करा रहे सर, क्योंकि मुझे याद है मैंने करेक्शन करने के लिए बोला था, लेकिन इस क्वेश्चन में भाई ने करेक्शन नहीं किया, कुछ प्रिंटिंग एरर है। हाँ अगला सवाल आ जाइए। ये तो आप बता दो यार, अब ज़्यादा क्वेश्चन बचे नहीं है, दो क्वेश्चन बचे हुए हैं भाई, दो क्वेश्चन बचे हुए हैं भाई Centre of Mass के, फटाफट क्विक। यस जल्दी बताओ क्या है, डायग्राम बनाओ। यहाँ पर एक केजी हेड ऑन इलास्टिक कोलिजन हो रहा है, बढ़िया, होने दो, चलने दो। किसके साथ? एक स्टेशनरी बॉडी के साथ, मतलब तीन केजी की बॉडी जो कि ऑलरेडी किस पे थी, रेस्ट पे थी, ठीक है। After collision the smaller body reverses its direction of motion and moves with the speed of two metre per second. ठीक, मतलब इनिशियल इसकी वेलोसिटी नहीं पता अपन को, वो वी नॉट रही होगी, लेकिन कोलिजन के बाद बताया है कि इसकी वेलोसिटी रिवर्स हो चुकी है, मतलब इस डायरेक्शन में दो मीटर पर सेकेंड है, ठीक है। और हमसे क्या पूछा है, initial speed of a smaller body before collision. भाइयों क्या सॉल्व किया जा सकता है? इस बार ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट हुआ है। इस बार एक्चुअली में क्या है, फाइनल वेलोसिटी दी गई है और आपसे इनिशियल पूछी गई है। लेकिन एक बात बताइएगा, क्या आप यहाँ पे वी सी एम कैलकुलेट कर सकते हैं? वी सी एम क्या लिखेंगे, one into V naught divided by the total mass, और टोटल मास क्या होगा फोर, और ये वैल्यू यहाँ से आएगी वी नॉट बाई फोर। ये जनाब वी सी ओ एम आया। अब मेरे को अगर इसकी फाइनल वैल्यू पता चल गई है और कोलिजन इलास्टिक है तो फाइनल वैल्यू है माइनस टू बराबर वन प्लस ई, ई का value one, that is two into V naught by four minus initial velocity is V naught. ये टर्म आपके सामने बनेगा माइनस के वी नॉट बाई टू। यहां से ये कैंसिल आउट हुआ और बेटा मेरे हिसाब से वी नॉट का वैल्यू चार आ रहा है। चेक करना, आपका भी आंसर फोर आ रहा है क्या? हाउ मैनी ऑफ यू जिनका आंसर फोर ही आ रहा है? बहुत बढ़िया, धीर मेहता, कुणाल तनवर, अंतरा कुकरेती, नाइस, वंडरफुल। आसान सवाल है यार, जेईई मेंस 2023 का सवाल है भाई, जेईई मेंस 2023 का सवाल। Yes, this is a last question, this is a last question. ये सवाल आप लोग खुद करेंगे भाई, बताइए। सेम एज इट इज ऐसा सवाल जो कि जेईई मेंस 2023 में पूछ रहा है, एग्जैक्टली इसी प्रोफाइल का वो क्वेश्चन पता है जेईई एडवांस में भी पूछ चुका है। क्वेश्चन पढ़िए, आखिरी सवाल भाई। <clears throat> कैसा रहा भाई session? How was the session भाई?
सर अब दिमाग नहीं चल रहा, इसीलिए चलिए आखिरी सवाल है, इसके बाद हम वाइंड अप करते हैं। रोटेशन के लिए अलग से एक स्पेशल session रखेंगे जिसमें रोटेशन को कवर करेंगे, क्योंकि रोटेशन इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अभी कवर करेंगे दिमाग आपका चलना बंद हो गया तो मेरे एफर्ट्स भी जाएंगे, एनर्जी भी जाएगी, लेकिन आपको समझ में नहीं आ पाएगा। हाँ जी भाई, हाँ बताइए। <laughs> भाई जोरदार तालियां। एक बात बताइएगा, आज से पहले कभी जीवन में आपने लगातार आठ घंटे बैठ करके एक पोजीशन में पढ़ाई करी है? राजीव सारस्वत सर मजा आ गया, thank you sir for such a great session. अबे आंसर बताओ, अभी thank you क्यों बोल रहे हो? कभी नहीं करी। आप सोचिए मेरे साथ अगर आप इसी तरीके से मेहनत करते रहे तो एक दिन वो दिन दूर नहीं होगा जिस दिन तुम 20-20, 24-24 घंटे वन स्टॉप में पूरी इलेवेंथ पूरी ट्वेल्थ कवर कर रहे होगे। ये मैं बता रहा हूं, और ये दिन जल्दी ही आएंगे। तुम्हें लग रहा होगा ऐसा कैसे, यस ये होगा। आप खुद सोचिए कि आज मैंने अभी मात्र सात से आठ घंटे में आपको तीन चैप्टर में काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता दी, इतने बता दिए कि आपसे मेंस लेवल के सवाल तो हो रहे हैं ना भाई। सर एसएचएम का, एसएचएम आएगा बेटा, दिवाली के बाद आएगा, ठीक है। जो भी टॉपिक्स हैं अभी तो देखो, ये पता ये, ये जो जैसे आपको याद होगा कल पीजे सर ने आपका कोनिक सेक्शन पे लिया था, जैसे आज मैंने लिया, ये तो सिर्फ ट्रेलर है, ट्रेलर। एक्चुअली में कई सारे स्टूडेंट ये कह रहे थे कि सर चैनल लॉन्च कर दिया, कुछ कंटेंट नहीं आ रहा सॉलिड सा। मैंने कहा ये ले लो, दिवाली से पहले एक बड़ा धमाका। तो ये तो सिर्फ ट्रेलर है, ये सिर्फ तुम्हें बताया जा रहा है कि एकेडमिकली कितना शानदार कंटेंट तुम्हारे लिए अब इस चैनल पे आएगा। मैं ऐसी हवाबाजी थोड़ी कर रहा था, तो अगर तुमसे प्रॉमिस किया गया है तो उसको पूरा किया जाएगा भाई। हाँ भाई क्वेश्चन पे आ जाओ, क्वेश्चन पे, ठीक है। बॉल ऑफ मास 200 ग्राम। देखो क्वेश्चन क्या मैं बता दूं, ये इस तरीके का वर्टिकल पोस्ट है, ठीक, इसकी हाइट है 20 मीटर और इसके ऊपर यहाँ पे एक बॉल रखी हुई है जिसका मास 200 ग्राम है। कितना है? 200 ग्राम। यहां पर एक बुलेट आ रही है इधर से, उस बुलेट का मास है 10 ग्राम। A bullet of mass 10 gram traveling in a horizontal direction hit the center of the ball. After collision both travel independently. Okay, आता है, हिट करता है, हिट करने के बाद दोनों मूव करते हैं। और यहां पर एक बात बताई गई है, the ball hits the ground. जो बॉल है ना वो तो यहीं पे हिट कर जाता है, कहाँ पे? 30 मीटर पे। लेकिन जो बुलेट है जो आर पार गई है ना, वो जिस पॉइंट पे हिट करती है ना, वो पॉइंट यहाँ से 120 मीटर की दूरी पे, यहाँ पर ये, दिस इज 120 मीटर। पढ़ो क्वेश्चन पढ़ो, ठीक। From the foot of the post the value of a initial velocity of a bullet will be. देखो एक बात तुम्हें शायद समझ में आनी चाहिए कि कोलिजन के जस्ट बाद इसने जो डिस्टेंस चला है और इसने जो डिस्टेंस चला है उसका रेशियो देखें तो वन रेस टू फोर है। एक्चुअली में ये हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन है और हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन में आपको शायद एक बात पता होगी कि जो टाइम ऑफ फ्लाइट है ना वो वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता, क्योंकि जो टाइम ऑफ फ्लाइट है जहाँ तक मुझे याद है वो टाइम ऑफ फ्लाइट होता है square root of two H by G. H की वैल्यू कितनी है? 20। तो जनाब जल्दी से बताइएगा यहाँ पर क्या मैं two into twenty divided by G, क्या यहाँ पे 2 सेकंड लिख दूं? मतलब मैं ये कह सकता हूं कि बुलेट और इस बॉल को जो समय लगेगा वो 2 सेकंड होगा। बोलो क्लियर है सभी को? थोड़ा सा फास्ट क्विक मूव करते हैं क्योंकि आखिरी सवाल है तो एनर्जी अपने पीक पर होनी चाहिए। तो तैयार हैं सभी लोग उस एनर्जी को देखने के लिए जिस एनर्जी की वजह से हम और आप लोग लगातार इतने लंबे लंबे सेशंस में टिके हुए हैं। तो चलिए, बीच में थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आया था, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हाँ, मैं ये कहूँगा कि अगर आपके प-, पास टाइम ऑफ फ्लाइट 2 सेकंड आया, टाइम ऑफ फ्लाइट ये जो 2 सेकंड है ना, ये बुलेट का भी होगा और बॉल का भी होगा, क्योंकि हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन में जो टाइम ऑफ फ्लाइट है वो हाइट पर डिपेंड करता है। वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट दोनों का सेम है, अगर वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट दोनों का सेम है तो दोनों का टाइम ऑफ फ्लाइट सेम होगा। मेरे भाइयों आपको यहाँ पर रेंज दिखाई दे रही है, एक्स एक्सिस के अलोंग क्या यहाँ कोई भी एक्सटर्नल फोर्स है? एक्स एक्सिस के अलोंग जब कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो मैं ये कह सकता हूं कि दोनों की वेलोसिटी सेम होगी। मतलब जनाब हम यहां पर एक बात तो कह ही सकते हैं कि अगर कोलिजन के जस्ट बाद बुलेट की वेलोसिटी v2 है और इस बॉल की वेलोसिटी v1 है, तो मैं यहां पर एक बात कहूँगा कि जो 30 बराबर लिखा है वो लिखूँगा v1 into two और यहाँ से मेरे पास v1 की वैल्यू आएगी 15। बोलो क्लियर है? इसी तरीके से मैं अगर इसकी बात करूँ तो ये है 120 और ये बराबर लिखूँगा v2 into two, तो यहाँ से v2 की वैल्यू आएगी 60। आंसर अभी आप लोगों का नहीं आया है क्योंकि ये कोलिजन के जस्ट बाद आपने बॉल और बुलेट का वेलोसिटी निकाला है। अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें तो आपसे यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी ऑफ बुलेट पूछा है। मैं यहाँ पर कह सकता हूँ एक्स एक्सिस के अलोंग कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, can I conserve the momentum? Event से जस्ट पहले, कोलिजन से जस्ट पहले और कोलिजन के जस्ट बाद कैन आई से दैट कि यहाँ पर मोमेंटम कंजर्व रहेगा। और अगर मैं कहता हूँ कि मोमेंटम कंजर्व रहेगा तो जल्दी से देख के बताइएगा 10 ग्राम है तो 10 इंटू वेलोसिटी क्या लिखूँगा we not, बोलो यस और नो, हाँ या ना में जवाब दीजिएगा। बहुत बढ़िया। अगला 10 इंटू, जब मैं बात करूँगा बुलेट की, किसकी बात करूँगा? बुलेट की। बुलेट की फाइनल वेलोसिटी है 60, तो मैं लिखूँगा 10 इंटू 60 प्लस 200 इंटू 15।
क्या किया गया है, क्या आप समझ पा रहे हैं? एक्स एक्सिस के अलोंग जस्ट बिफोर और आफ्टर द इवेंट क्या मैंने मोमेंटम बराबर कर दिया है? जैसे ही मैंने यहाँ पे मोमेंटम बराबर किया, जीरो जीरो जीरो, ये कैंसिल आउट हुआ। यहाँ पे वी नॉट की वैल्यू आती है सिक्सटी प्लस बीस इंटू पंद्रह, बीस इंटू पंद्रह ये आएगा तीन सौ। मेरे हिसाब से आंसर शुड बी थ्री सिक्सटी। क्या थ्री सिक्सटी कोई ऑप्शन है? Yes, fourth answer, answer should be the four. क्या बेटा आपका भी फोर्थ ऑप्शन आ रहा है क्या? अक्षय उपाध्याय, यस वंडरफुल, बढ़िया सवाल था। देखिए मैं ये नहीं कहूँगा कि जेईई मेंस में बहुत ही सिंपल सवाल पूछे जाते हैं। आज आपने अगर सपोज हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व किए, सपोज लेट अस एज्यूम, तो उन हंड्रेड में से आपने देखा होगा कि लगभग तीस से चालीस परसेंट क्वेश्चन वाकई में अच्छे सवाल होते हैं। अब मेंस है तो सारे सवाल टफ नहीं होते, लेकिन आपको पता है कि अगर आपका टारगेट बहुत अच्छा परसेंटाइल है तो आपको हर सवाल सही करना जरूरी है। और आउट ऑफ द ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपका टारगेट ही होना चाहिए कि आपको बीस से ज्यादा सवाल सही करने हैं, तभी आप एक बहुत अच्छी रैंक तक पहुँच पाएँगे। तो इस तरीके के सवाल तो आएँगे जिसमें मिसलेनियस टाइप के सवाल होंगे भाई। तो इसी के साथ आज के इस session को हम करते हैं समाप्त। तो how was the session, please एक बार अपना कमेंट बॉक्स इस वीडियो को एंड करने के बाद जो कमेंट सेक्शन है उसमें अपना फीडबैक देकर के जरूर जाइएगा। और मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आपको किस तरीके की हेल्प चाहिए, आपकी एकेडमिक <clears throat> हेल्प हम कैसे कर सकते हैं, और आपको किन-किन चैप्टर्स के वन शॉट वीडियोस चाहिए उसके बारे में कमेंट्स पे जरूर लिख के जाइएगा। क्योंकि मैं आपसे ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हमारे Mohit Bhargava sir regularly comments box को ऑब्जर्व करते हैं और उस कमेंट्स में जिन टॉपिक्स की ज़्यादा डिमांड रहती है या जो इस समय टॉपिक्स स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा चैलेंजिंग होते हैं, हम उन्हीं टॉपिक्स पे वीडियो लेके आते हैं। और आपको एक बहुत ही शानदार अपडेट दे दूँ फॉर द जेईई एस्पिरेंट कि दिवाली के बाद हम लोग लेकर के आ रहे हैं एक बहुत ही धमाकेदार रिवीजन सीरीज आप सभी लोगों के लिए, जिसमें एक महीने के अंदर हम इफेक्टिवली जेईई मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना शानदार रिवीजन करेंगे कि आप अपना परसेंटाइल में देखेंगे कि निन्यानवे परसेंटाइल के करीब पहुँच जाएँगे। तो चलें फिर इसी के साथ तैयार हैं। धन्यवाद आप सभी का कि आप इतने लंबे समय तक मेरे साथ जुड़े रहे। लगातार आपने भी कोशिश करी, मुझे ये देखकर के बहुत अच्छा लगा कि लगातार आप लोग आंसर्स निकाल रहे थे, क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे थे। आठ घंटे तक दिमाग चलाना आपकी एज में बहुत डिफिकल्ट होता है, क्योंकि आप सिर्फ फिजिक्स नहीं पढ़ रहे, आप मैथ्स भी पढ़ते हैं, केमिस्ट्री भी पढ़ते हैं। मैं तो सिर्फ पूरे दिन सुबह शाम एक ही सब्जेक्ट पढ़ता हूँ, एक ही सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ, मेरे लिए आसान है। लेकिन आप लोगों के लिए इतना सब कुछ एक साथ पैरेलली लेकर के चलना, वाकई में आपके जोश को सलाम है। Thank you so much.
तो इसी के साथ अलविदा, मुलाकात फिर होगी। दिवाली एकदम मस्त होकर के बनाइए, दिवाली फेस्टिवल एंजॉय करिए, ठीक है भाई। Okay, thank you so much. Okay.